नमस्कार मैं आसीज पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बार जोड़दार तरीके से सेसर कर दें शेयर कर दें मैं लाइफ आ चुका हूँ सभी लोग एक बार शेशन को सेयर करिये महाकाल का नाम लेकर एक बार सभी लोग जल्दी से सेयर करिये शेशन को फिर आज दम धुआधार क्लास होगी कंप्यूटर के MS Office Suit का खात्मा होगा तो जो भी बच्चे JCA का एक्जाम देने ज आ रहे हैं क्योंकि JCA ने आप लोग एक बहुत बड़ा सा रप्राइस दिया जो आप सोच रहे थे कि हाँ कहीं अक्टूबर नवंबर में एक्जाम होगा वो आपके सितंबर में 26 27 को एक्जाम डेट देके आप लोगों को एकदम आश्चर चेकित कर दिया है तो आपको इस में क्या करना है कि एक स्टेटेजी अपनाना है और उसी स्टेटेजी से आपको तैयारी करना है कि जो कंप्यूटर है क्योंकि यहां कंप्यूटर को इंडिविजूल पास करना भी जरूरी है और उतना जरूरी जितना JCA वालों के लिए है उतना ही UPPCR वालों के लिए है तो एकदम सही मिलेगी दीपक जी बोलने सपने में मिने कोई नहीं सोचा था कि ऐसा सर्प्राइज मिलेगा येस कुरु जी सस्त्रियकाल शत्यावती जी वेरी वेरी गुड इवनिंग हितेंद्र जी नमस्कार सभी का स्वागत है सभी लोग का एक बार सभी लोग एक जोड़दार तरीके से सेर करिए प्रियंका जी वेरी वेरी गुड इवनिंग इतने बच्चे जुड़े हैं कोर्स में फिर सीरियसनेस क्यों नहीं है आपके अंदर आप लोगों के लिए टीम जिस दिन से पता चला तुरंत आ गई है कि भईया आपके क्लासे जल्दी से जल्दी स्टार्ट किया जाए तो क्लास स्टार्ट किया जा रहा है और आज की क्लास से मैं बता रहा हूँ कि आपके MS Office के जितने प्रस्न आएंगे वो यहीं से आएंगे वो यहीं से आएंगे जितना मैंने ASI में कराया था पूछना सभी बच्चों से कैसा रहा था पेपर ठीक है वो 1000 MCQ अगर वो देख के गए थे तो उनका पूरा का पूरा और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी तो मागाल का नाम लोग एक बार सब लोग से एर करो और पहला प्रशन आपके स्क्रीन पर आ रहा है पहला प्रशन स्क्रीन पर आ रहा है इसका आंसर कमेंड करिए क्या सही होगा इसमें से सबसे बेस्ट तरीका का है MS Word को डिस्क्राइब करने का जल्दी दता हो निमलिकित में से कौन से MS Word Software को सबसे अच्छा वड़न करेगा ठीके मादेओ का नाम लोग निया पार हो जाएगी कितना भी समस्या हो स्टेटेजी अपना हो अच्छी कि इस 25 कोश्चन में मुझे किसी हालत में 23 प्लस करना है क्या करना है 23 प्लस करना और इंगलिस में कितना करना है आपको कम से कम जो पचास कुश्चन है 46 प्लस करना है इसमें इंगलिस में यही दिलाएगा सेलेक्षन चलो बहुत बढ़ी अस्ब बोल रहे हैं वर्ड प्रोसेसर होगा एकदम जाहीर सी बाद फर्मवेर क्या होता है फर्मवेर एक प्रकार का सॉफ्ट्वेर होता है ठीक है जो आपके हाडवेर के साथ जैसे माउस है तो माउस के अंदर उसका सॉफ्ट्वेर पढ़ा होता है उसको कैसे फंसन करता है तो ऐसे सॉफ्ट्वेर को फर्मवेर करते हैं जो हाडवेर के जैसे आपका Windows हैं यह सभी आपके क्या है ग्राफिकल है हाँ रोम हुआ यहां देखो system software system software में operating system आ जाता है ठीक है और क्या utility software आ जाता है ठीक है compiler हो गए interpreter हो गए loader हो गया linker हो गया सब किसके है system software के पार्ट है ms excel का यह प्रस्ण है आपका कि इसका solution क्या होगा अगर ms excel का यह formula लिखा हुआ है किसी में तो इसको कैसे solve करोगे सब divide का है तो जब equal priority होती है तो हम कैसे solve करते हैं question left to right करते हैं तो एक बार सभी लोग share करो हाँ English GS aptitude मिलाकर एक cut up बनेगी computer की अलग cut up clear करनी पड़ेगी फिर overall दोनों mix की जाएगी share करो share करो बुना बोले एक class पढलो और तेजी से answer भी बताओ 64 होगा हमकूर भीम बता रहें D जी सी answer वागीज जी बता रहें और सभी लोग note करते रहना कितना सही कर रहे हो आज चार बता रहें आयूज जी सी आ रहा है maximum बच्चों के सी आ रहें कुछ लोग 64 पे जा रहे हैं 256 को आठ से divide करोगे कितना आएगा आठ 3 के 24 और 8 दुनी 16 32 आएगा 32 डिवाइड भाई फिर 4 करोगे तो कितना आएगा 4 तो लास्ट में answer कितना आएगा चार आएगा भाई ऐसे डिवाइड करते चलेंगे एकदम चार वाले एकदम सही होते हैं सी वालों के मिलता है हमारे तरफ से इनाम कि सबका सेलेक्शन होगा अगला प्रश्ण यह रहा which of the following function की can be used edit as sale on a ms excel यह मैंने आपको पढ़ाया है और question भी कराया है कि अगर excel का सेल है इस सेल को अगर edit mode में करना है तो हम function के किस की से कर सकते हैं बहुत बढ़िया आयूस शुभाम शचीन राहुल शिम्रन शुभाम शचीन अवनाश अंकूर प्रदुमन शचीन सिव सब एक ही repeat हो रात f2 function की क्या किसलिए होता है भाई f7 किसलिए होता है spelling के लिए होता ह और f2 किसके लिए होता आपका f2 जो होता है वह edit के लिए होता है c answer एकदम जबरदस तरीके से सही answer है आप सभी का eğ 2 एकदम सही है ठीक है anchor cell के लिए होता anchor cell के लिए आपका क्या होता f4 होता है आपका खुला होता है एट लिस्ट कितने वर्क सीट कम से कम कितना वर्क सीट कंटेंड कर सकती है नहीं थ्री वर्क सीट तो बाई डिफॉल्ट होता है यूस लेंग्वेज पे जाना मस्ट कंटेंड एट लिस्ट एट लिस्ट मतलब कम से कम हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत जबर्दस्त एक होगा कम से कम एक तो रहेगा ही रहेगा इसका अंसर बाई डिफॉल्ट तीन होते हैं ठीक है आजाओ विच अपड़ फॉल्वें यह स्टेटमेंट इस आज ट्रू यह सभी प्रीविएस यह कुश्चन है कौन से स्टेटमेंट ट्रू है इन एमेस वर्ड अटेक्स के नौट बहुत इटलाइज एंड बोल्ड इटलिक हो सकता है मतलब के नौट भी बहुत इटलिक और बोल्ड नहीं हो सकता है इन मैस वर्ड अटेक्स कें नौट बी फांट साइज लेंस दें आ बोल ला आ कि फांट इस किसी भी फांट का आठ से कम नहीं सोकता-अइसा होता है क्या जल्दी से बताओ इसका सही जबाब क्या होगा अगर हम कहें बात तो यह थोड़ा सा कोष् 유료 सब्सक्राइब का उसमें जब in almost definition जो आता है और को ठीक है लेकिन अप Umm every उसको सकता एक हो सकता है थो सकता है थीक मिनिमुम एक साइज हो सकता है फॉन्ट का तो यहां बोला है आठ से लेच यहीं होगा होगा क्यों नहीं होगा हम करेंगे तो लेकिन जब अगर हम उस हिसाब से मांगेंगे तो कहेंगे नीदर ना तो पहला ना तो दूसरा लेकिन हमें इसको सोचना ऐसा है कि जो फार्मेटिंग का होता है उसमें कि आठ से कम जो है नहीं जाता है उसमें तो उसके according देखें तो ये आपका second सही हो जाएगा लेकिन ये depend करता है देखो ये आया हुआ question है इसलिए मैं इसका answer बता रहा हूँ आयोग ने इसका answer माना था only second क्योंकि इसने ये बताया नहीं clear नहीं किया कि वो font size क्या है यहाँ वाला है drop down वाला है या manually है तो हम इतना मान के चलेंगे जो हमें दिखता है आठ और 72 उससे कम नहीं कर सकते लेकिन ये actually हो सकता है ये गलत है statement ठीके बोथ wrong answer एकदम सही होगा इस पे objection भी देली पुलिस का ये question है देली पुलिस में आया हुआ question है S.S.C. के जवारा जो कराये जाता है मिलना चाहिए सबको चलो आयोग के answer की में बोला गया था कि second सही है only second लेकिन आप जब मेरे हिसाब से ये दोनों होना चाहिए क्योंकि याँ जिक्र नहीं किया गया है इसलिए मैंने आपको बता दिया what is the keyboard shortcut to select all content of a document in MS Word MS Word में सभी document के जो भी आपके हैं उसको select करने के लिए कौन सा shortcut की use करते हैं एक बार सभी लोग share करो जोड़दार तरीके से भाई ये तो एकदम simple है सभी के answer आजाने चाहिए बहुत बढ़े है सुभम A, सिमरन B, वागिस G, D के साथ जा रहे अरे इसमें तुम लोग के गलत नहीं होना चाहिए पूरा select करने के लिए क्या दवाते हो इसका answer तो एकदम आसानी से दभाई है हाँ ये तो एकदम रटा होना चाहिए control A से हम कोई भी चीज पूरा select कर लेते हैं ऐसी छोटी गलतियां करोगे तब तो दिक्कत हो जाएगी तो ये गलतियां नहीं होना चाहिए control A, control C से copy होता है which of the following is not a valid paragraph alignment in MS Word MS Word में जो alignment होता है left, right, center और justify यही alignment होते हैं text को किदर align करना है दाएं, बाएं, center में या justify पूरे दोनों तरफ से तो इसमें क्या मोला है, which of the following is not a valid paragraph alignment कौन सा इसमें से valid paragraph alignment नहीं है एकदम तुम लोगों मैं image खीच के पाया हूँ एकदम, कि ये देखो, nagging की तरह ये ये रहा, यहाँ, यहाँ, यहाँ ठीक है, तो वो गलती ना करना, top इसमें नहीं होता है टॉप alignment, excel में पाया जाता है, या ms word के किसमें पाया जाता है बच्चो, table जब बनाओगे ना, तो table की content को इधर उधर जब align करना होता है क्योंकि table एक्सल में भी बनता है, और table आप जब word में भी बनाओगे तो उसमें भी alignment आपका top हो जाता है, center हो जाता है, bottom हो जाता है ठीक, तो यहाँ पर top alignment नहीं मिलता है हमें अगला प्रस्न है, the font size of 36 point in ms word 2007 is equal to how many inches यहाँ पर version लिखेगा 2007, 2010, 2016, 2013, कुछ भी उसका मतलम नहीं निकालना है तो एक बार share करो सभी लोग, भी answer इसका क्या होगा, अगर 36 point पे कोई font है तो बोलना है वो inch में कितने के बराबर होगा, बताओ, देखो total क्या होता है आपका 72 maximum size होता है, उसका font का जो drop down होता है तो actually एक का 1.72 होता है, तो 36 into 1 upon 72, लंग सम, यह करेंगे तो 36 दुनी बातर, जीतना भी font size हो उसको 1 by 72 से क्या करते हैं, multiply करेंगे तो 36 दुनी बातर मतलब 1 by half, मतलब 0.5 आपका क्या हो जाएगा, वो आपका क्या होगा, उसका inch होगा, उतने inch के बराबर होगा तो D answer correct होगा, यह भी question पूछा हुआ है, 0.25 नहीं सुभा हम, 0.5 होगा, 1 by 72, maximum जो आपके drop down में आता है, उससे हम क्या करते हैं, उसको divide करते हैं, जो भी आपका font size हो, तो कुछ भी पूछ सकता है होँआ पर, अब बोला, which of the following is not a text function of MS Excel 2007, 2007 में कौन सा MS Excel का text function नहीं है, mid, left, या right, या combine, combine नहीं होता है, same day होगा typing test, एक दम सही है, same day ही होगा, इसका answer बताओ, सब लोग BB जा रहे हैं, combine कोई भी फंसन नहीं होता है, मैंने आपको एक अलग से PDF upload कराई है, उसमें पूरा abbreviation है, shortcut key है, और क्या है आपका, Excel का formula है, जो मैंने आपको JCA में Excel दिया है, और UPPCL में मैंने वो अलग से Excel का formula दे दिया है, कि भाईया, रट मारो यह सब, ठीक है, तो यह आपका formula नहीं होता है, middle value के लिए होता है, left value के लिए होता है, right value के लिए function use होते हैं, यह सभी formula है, तुम लोग share नहीं कर रहे हैं एक दम मन से, लग रहा हैं मन से पहाई नहीं कर रहो, by default, how many worksheets are there in the MS Excel workbook, हाँ, ऐसा प्रशना आ जाए, 2007 में, देखो, क्या होता है, जब आगे बरोगे, 2007 लिखा है, सही बात है, क्यूंकि जब आप 2015 सूला में जाओगे, तो एक मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर by default, 2007 में MS Excel का default worksheets कितना होता है, तो यहाँ अंसर दोगे, कि तीन होगा, एकदम सही बोले हो, एकदम सही पकरे हो, चलो, बहुत बढ़िया, अगला प्रशन ये रहा, which of the following is not an option of a sale alignment, in a table in MS Word 2007, देखो, MS Word के table 2007 हो, 10 हो, 11 हो, 13 हो, कोई मतलम नहीं, ठीक है, यह ध्यान रखो, 2000 कुछ भी हो, आपको कोई मतलम नहीं है, ठीक, अब इसमें पूछ रहा है कि कौन सा alignment table में नहीं होता है, align bottom right, align center, align top left, या align across, तो मैंने बता है, MS Word में जब आप table बनाओगे, तो top, bottom, center, left, right सभी alignment होते हैं, 3, 3, 6, 3, 9 होता है, जब आप जाओगे न, table पे click करोगे, तो जब उसका layout आएगा तो उस पे देखना, ठीक है, तो उसमें सिर्फ align across नहीं होता है, D answer इसका सही जवाब होगा, align across, सुभम जी, कुलदीब जी, भीम जी, सभी का आणसर आ गया है कि D answer होगा, सिवांगी जी, करन जी, कामनी जी, आसीज जी, एर भारती जी, रहुल जी, सभी लोग ने D के साथ आंसर दिया, अगला प्रस्न, which of the following is not a option of Minubart in MS Word 2007, ठीक है, 2007 हो चाहे, 2015 हो चाहे, 16 हो चाहे, 1900, कौन सा इसमें से menu नहीं होता है, एकदम फोटो दिखाया था, तुम लोगों को पढ़ाते समय, याद करो वो फोटो जब पढ़ा रहा था मैं तुम लोगों को MS Word, तो क्या नहीं था, उसमें insert होता है, page layout होता है, लेकिन internet कहां से आ जाएगा, भाईया, home होता है, तो internet नहीं होता है, इसलिए मैंने का एकदम जो है, किस तरह होना चाहिए, आखें, आखें ऐसी होने चाहिए, नागिन की तरह जो देखो, खीच लो फोटो, अगला प्रस्न रहा ये, इसको match करना है, ऐसे प्रस्न भी मिल सकता है, इंटिये करा रहा है तो, थोड़ा सा बड़ा प्रस्न मिल सकता है, तो घबडाना नही है, बोला है इंटर, इंटर को क्या होगा, shift plus tab, arrow की, बोला है, move you to the next cell to the right, move you to the next cell to down, move you in the direction of the arrow, move you in the next cell to the left, जल्दी से बताएए, इसका सही आंसर, सही मिलान क्या होगा, सही मिलान इसका क्या होगा, बस अभी लोग share करते रहें और इसका answer comment करिए क्या सही होगा, देखो इसमें क्या है इंटर से क्या होगा आपका किसमें दिया यह दे देम देखो यह सेल editing cell की चले ओओ तो पहले का बी होगा इसमें भी है उसके से सिफ्ट प्लास टाप जब दोगें तो यहाँ पर क्या मूविघे अदग से सिफ्टोप न मैं तो हम लोग सिंफ से सिफ्टोठ Ming और जब हम लोग राइट में सिफ्टोथा तो अम लोगuku said टैल्ज में सिफ्टोते ठीक है हाँ थर्ड जब हम right में shift होते हैं तो tab से shift होते हैं तो यह वाला पहले का B दूसरे का D ठीक है और तीसरे का A answer वाला होगा यही option B होगा and fourth का जो arrow की होगा वो क्या वोलेगा move you in the direction of arrow जो arrow की होगा जैसा arrow का direction होगा up down वैसे move करेगा ठीक है सभी लोग ध्यान देना B answer correct होगा एक दो चलो अगला प्रस्न border and setting आता है ऐसे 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 करके photo खीचा होगा table वाले में आता है जहां border को आप अलग color दे सकते हो option in a table property can be used to apply which of the following in MS Word 2007 mailing margin, orientation या border तो इसी पर border होता है इसी पर जब करोगे setting वाला border and setting तो पूरा dialogue box खुल के आता है यहां पर आपको दिया रहता है border के option double dotted उसके बासे color roller दिया रहता है तो वो क्या हो जाएगा border option पे होता है किसमें होता है border पे होता है तो इक बार सभी लोग से करो assis d answer दे रहे हैं सभी का सही है बाई अपना अपना correct लिटते जाना अगला प्रस्न रहा which of the following display of both the name of the application and the name of the speed seat in MS Excel ठीक है title bar कहां पर आपका display करता है क्या-क्या name of the application application का नाम और spread seat का नाम excel का नाम कहां पर display करता है title bar में, tool bar में, task bar में या menu bar में अब by default excel का जो आपका खुलता है excel वाला spread seat खुलता है by default उसका file का name क्या होता है वो अभी प्रस्ण पूछा है कई बार तो कहोंगे book one ठीक है, क्या होता है book one होता है उसके बास से ये किस पर होता है title bar में होता है नाम जो होता है वो कहां होता है title bar में होता है जबर्दस एकदम banker तो share करो, कहे नहीं share कर रहे हो आजाओ अगले प्रस्ण पर आते है which of the following is false with the reference of cell editing in MS Excel MS Excel में cell editing के लिए कौन सा आपका गलत है select the cell click on the formula bar and edit the content edit the cell by double clicking the cell where the content is located select the cell and paste F2 function key on the keyboard to edit the content of the cell select the cell and paste F5 function key on the keyboard to edit the content of the cell क्या बोला क्या false है with reference to the cell editing देखो cell editing के बारे में cell को select करो formula bar पर जाओ edit करो ये भी हो सकता है double click करोगे तभी भी आपका cell edit हो सकता है F2 से तो होता ही होता है लेकिन F5 से कहा होने लगा तो यही false है आपका यहाँ पर answer D correct हो जाएगा अगला प्रशन यह रहा which of the following can be used to change the width of the column in a table in MS Word जो width है आपका चोड़ाई जो है column की table की MS Word में वो कहां से change कर सकते हो insert से, translate से define से या table property से तो कहां से करोगे बच्चो इसका answer बताओ insert से नहीं insert नहीं देना है insert से table insert कर सकते हो insert से table insert कर सकते हो D answer आगा easy Simran, Asis tapping test same day होगा सुरज डी बता रहे हैं सचिन, Simran डी बता रहे हैं सुरज जी, अभिनो जी चलिए अभिनो सभी ने डी बताए table property एकदम जबार दस्त हो D सही answer होगा D एकदम सही answer होगा जब ओपेन हो जाएगा ना table वाला उस पे जब click करते हो तो उसके property में जाके उसके width को height को arrange कर सकते हो which of the following shortcut is used to select sentence in a paragraph in ms word एक sentence आपको paragraph में लेना है तो कैसे लोगे, क्या shortcut की होगा odd click on a sentence to select it triple click on a sentence to select it control click on a sentence to select it double click on a sentence to select it क्या इसमें सही answer होगा कभी ऐसा किये हो देखे हो कि आपको मासूस हुआ हो कभी ऐसा किये हो control के साथ अगर click दबाते हो तो पूरा sentence, एक sentence आपका क्या हो जाएगा select हो जाता है ms word में और triple click कर दोगे तो पूरा paragraph select हो जाता है किसी paragraph पर रखके triple click कर दोगे न माउस का तो पूरा paragraph select हो जाता है इस बात को देहान रखना the alien function in ms excel belong to which of the following category अभी उसी दिन ms excel के जब mcq करा रहा था तो यह function बताया था किसलिए होता है किसी भी text का length निकानने के लिए alien use किया जाता है कि length कितनी है उसके लिए होता है तो वही बोला है आपसे किस से belong करता है financial से logical से text से या math और technometry से ना ही math technometry का function है ना ही logical है ना ही financial है यह text का है क्योंकि text की length निकानने के लिए use होता है PDF मिलेगी एकदम जबरदस्त मिलेगी tension ना लो पहले यहाँ पढ़ लो PDF के चक्कर में ना पढ़ो ठीक है तो C answer इसका जबरदस्त तरीके से सही होगा under which of the following menu tag page setup option page का setup जो option आता है available in ms word 2007 चाहे 2007 हो 8 हो 10 हो page setup किस में आता है जो आप देखे होगे उपर कौन सा menu बार होता है बताओ एक बार सभी लोग जल्दी से बताओ home होता है insert होता है उसके बाद वाला कौन सा होता है page layout उसी में page setup कर सकते हो बंदू B answer सही होगा एकदम जबरदस्त सभी के answer आ रहे है 21 which of the following is not a character formatting option in ms word character formatting का formatting का मतलब उसका style बदलना, रंग बदलना, color बदलना, बड़ा छोटा करना, font से related चीज़े कौन सा character formatting में नहीं आता है font style, font, size, alignment एकदम आक बंद करके मारो इसका answer, आकास बोलना है alignment होगा, एकदम जबरदस्त, font कैसे होगा सिमरन, बोला character formatting, एक character को format करना हो तो उसका font भी देखना पड़ता है, कैलिबरी है, निर्मल है, ठीक है, aerial black है, ठीक है, यह से font देखना पड़ता है न, तो यह भी होता है, formatting में यह भी होता है, alignment तो आपका paragraph के command section में होता है, formatting section में नहीं होता है, command group जब paragraph में जाओगे, वहाँ alignment होता है, एकदम जबरदस्त, चूरज, 22 number, which of the following feature of MS Excel is used to quickly copy and paste content to adjacent cell in the same row or column, जैसे कभी आप देखते हो, कि यहाँ पर आपका क्या है, column है, यहाँ से इसमें अगर कोई चीज copy करना हो, तो करसर से खीच देते हैं ऐसे, तो वहाँ पे भी copy हो जाता है, चाहे column में करना हो, तो ऐसे खीच देंगे, तो वहाँ चीज खीच देंगे, तो यही चीज इसमें copy हो जाती ही, mouse से drag करने पर, उसको क्या कहते हैं, यही पूछ रहा है simple से, तो clear formatting नहीं, clear formatting में आपका जो भी format होगा text का, वो हट जाएगा simple text हो जाएगा, format printer में नहीं, format printer में एक बार जो formatting आपने text में रख लिया, वो कई बार use करना है, तो उससे use कर सकते हो, ठीक है, auto format नहीं, fill handle काते हैं उसको, क्यूंकि बाकि सब format के part है, fill handle मतलब यही से सब्धारा की fill करने का काम आएगा, तो D answer correct होगा, एक बार जितने live वो like तो जरूर करो यार, चलो, which of the following refer to the intersection of column and row in a work sheet, row और column के intersection को क्या काते हैं, एक बार जबी लोग share करो जबरदास तरीके से, बोलो हार हार महा देओ, बार बने आईए, तो जर्नल सा cell क्याते हैं भाई, column and row के intersection को MS Excel में cell कहा जाता है, which of the following shortcut key is used to paste the clipboard contained in MSWord document, MSWord document में कौन सा shortcut use करने के लिए paste का shortcut use किया जाता है, किस से paste करते हैं, control V से, ctrl V से आपका क्या होता है, paste का option होता है, चलो, यह तो सभी को पता है, control X से कट जाता है, which of the following use to create a small letter above the line of text, किसी text के small letter अगर करना हो उस पर, तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको क्या कहा जाएगा, जल्दी से बताइए, हा, गलत, देखो, एक test के ऊपर, छोटे अच्छर लिखना है, तो जब कोई चीज ऊपर लगता है, तो उसको क्या कहा जाता है, super script कहा जाता है, बंधू, super script, sub script नीचे लगता है, नीचे जो लगता है, उसको sub script कहा जाता है, which of the following shortcut is used to select a paragraph in MS Word, paragraph select करने के लिए, मैंने बताया था, क्या करोगे, triple click on a paragraph, paragraph पर अगर triple click कर देते हो, तो पूरा paragraph select हो जाता है, पूरा paragraph select हो जाता है, मैंने बताया अभी, इसलिए नहीं मैं बताता हूँ, डीटेल में बाकी option, क्यूंकि उससे मैं question बना के लाता हूँ, आप लोगों को, MS Excel किसी सेल के सुत्र में ये लिखा हुआ है, तो परड़ाम क्या होगा, तो 16, 2 की पावर 2 कारेट 3 लिखा हुआ है, तो यहाँ पर priority किसकी है, इसकी है, तो पहले इसको solve करेंगे, तो 2 की पावर 3 क्या हो जाएगा 8, और यहाँ 16 है, तो 8 डूनी 16 हो जाएगा, आंसर क्या होगा इसका, दो आंसर होगा, आंसर इसका दो आएगा, इसका आंसर दो आएगा, यह ध्यान रखना, इसकी priority हाई होती है इससे, इसलिए हम पहले उसको solve करेंगे, which of the following is true, with the reference of opening and closing document in MSWord 2007, 2007 के reference में, closing और opening document के अंतरगात कौन साइस में से true है, to close a document, click minus in the upper right corner of the window, for opening a new file, click on a new window button, the shortcut key of opening document is ctrl F, by default MSWord document content no pages when it is open, इसमें से कौन साइस सही है आपका, जल्दी से बताओ, इसमें से क्या सही है, बोला क्या सही, देखो, यह वाले, इससे आपका कोई भी opening closing नहीं होता है, यह किस के लिए होता है, minimize के लिए होता है, तो यह उससे संबंधित नहीं है वर्ड से, opening of new file, control, new window button, एकदम सही बात है, कि आप new से, control से, n से आप क्या करते हो, नया open करते हो file, यह सही है उसके रिस्पत में, लेकिन यह आपके control F से कहा open करते हो भाई कोई, यह तो shortcut की नहीं है न, control N हो, क्या है CTR plus N है, shortcut की control N, by default MS Word जब आपका open होता है, तो कोई page नहीं होता है, page होता है तो यह भी गलत है, तो B answer correct होगा, state whether the following statement is related to MS Word, are true or false, MS Word के बता रहा, कौन सा true या कौन सा false होगा, when you open a new file in MS Word, by default it has a landscape orientation, जब हम MS Word में फाइल खोलते हैं, तो उसका orientation by default landscape होता है, नहीं मैंने क्या बता है, क्या होता है, portrait होता है, landscape किसमें होता है, powerpoint में होता है, when you open a new file in MS Word, by default it has a portrait orientation, yes, यह सही है, यह गलत है, पहला आपका क्या है, false है और दूसरा आपका क्या है, true है, B answer correct होगा, C कैसे दे रहे हो तुम लोग, C कैसे होगा, B होगा न, ऐसे गलती करोगे, एकदम, बोला, consider the formula, A3 प्लस B4, इन्हें cell 5, cell 5 है कोई, इसका address जो है, cell 5, A5 है, इसमें formula लगा है, A3 प्लस B4, ठीक है, B4, यह address क्या है, A5 का address है, तो आप से बोला, अगर यही चीज, copy करके, मैं E9 में ले जाओ, E9 जो cell address होगा, उसमें ले जाओ, तो क्या होगा, देखो जब A5 है, तो A5 से यह कितना कम है, A3 और B4 है, तो उसी हिसाब से, जब हम यहाँ पर ले आएंगे, तो E9 से कितना कम होगा, जब E में लाएंगे तो, यहाँ पर हो जाएगा, E9 से आपका, यह 5 से 2 कम है न, तो यहाँ से 2 कम होगा, तो E7, और यह B जो है, कितना कम है, A कम है, तो F कितना हो जाएगा, F8, E7, यह बी को साथ में लिया है उसी तरह यहां पर यह तो एफ रहेगा साथ में अगला विचाप दा फॉलोइंग इस नॉट वैलिड चेंज केस ऑप्शन इन एमेस वर्ड अपर केस होता है टॉबल केस होता है लेकिन पास्कल केस नहीं होता है बंदू यह आपका चेंज केस में यह नहीं होता है चलो अगला विचाप दा फॉलोइंग एपिया एज पास अप दा एडिटिंग कमांड ग्रूप विदिन दा होम मेनू इन ए रिसेंट वर्जन आफ एमेस वर्ड सच एसा नहीं है दौजार दस में भी है वो चीज सोला लिख दिया तो आपको टेंशन नहीं लेना है कौन सा बोला एडिटिंग कमांड ग्रूप में होम मेनू के रिसेंट में डाला गया है तो आप जब होम में जाओगे लास्ट में एक कमांड ग्रूप एडिटिंग का आता है जहां find replace ठीक है यह सब होते हैं ठीक है, find, replace, यह सब होते हैं, वहाँ पर आपका बोल लाए है, कि किसको डाला गया है, देखो, change case उसमें नहीं होता है, यह format में होता है, font color भी नहीं होता है, format वाला भी एक clip ad में होता है, तो replace आपका जो है ना, यह find, replace उसी में है, editing वाले में ही है, find, replace और select, editing command group में जाओगे, find, replace और select का आता है option, ठीक, हाँ, तो replace वाला होता है उसमें, यह ध्यान दखना, option से कर सकते हो, अब यह एक formula लगा दिया एक्सल में, ठीक है, factorial 0, factorial 3, factorial 5 की value क्या होगी, factorial 0 की value होती, 1, 3 की value होगी, 3 into 2 into 1, और factorial 5 की value होगी, 5, 4, 3, 2, 1, ठीक है, 3 दू निच्छे, यहां हो जाएगा, 6, और यह क्या हो जाएगा, 5 factorial की value होती, 120, 120 प्लस 26 प्लस 1, 127 इसकी value हो जाएगी, ठीक है, 127 बहुत बढ़िया जबर्दस, C answer correct हो जाएगा, अगला प्रस्ण है, which of the following keyword, shortcut can be used to indent a paragraph, indent मतलब left और right में, MS Word Document, ठीक है, indent के लिए, अगर उसको indent करना हो, तो कौन सा shortcut की use करेंगे, alignment नहीं है, indent छोड़ना हो, paragraph वाले में ही indent भी आता है, मैंने आपको बताया था, increase indent, decrease indent, ठीक है, तो उसके लिए shortcut की क्या होगा, हाँ, वहुत बढ़िया, किसी ने दिया, control M से indent होता है, बाकिस सम्मे मत जाना आई लगा हुआ है तो, indent आपका किस से होगा, control M से होगा, when you open a new workbook in MS Excel, which of the following appear on the topmost portion of the screen, topmost portion screen पर क्या आपका आएगा, horizontal score bar, vertical, status bar या title bar, क्या आसोग करेगा, जल्दी से बताइए, सबसे topmost क्या होगा, जब कोई भी workbook खोलोगे तो, title bar आता है, जहां पे उस document का title लिखा होता है, in MS Word, which of the following keyword, shortcut should be used to align a paragraph in a center, center में align करने के लिए, MS Word में कौन सा shortcut की use किया जाता है, control J से justify होता है, control C से क्या होगा, copy होता है, center मत बोल लेना, control E से center का alignment होता है, control E से center alignment होगा, अगला प्राशन, what is the default horizontal alignment of text in the cell of MS Excel, ये भी मैंने कराया था, MS Excel के cell में, अगर कोई text हम लिखते हैं, तो by default alignment उसका क्या होता है, तो by default alignment उसका left होता है, किसी text का जो होता है, वो क्या होता है, left होता है या right होता है, जल्दी बताओ, text का क्या होता है by default, हाँ, by default इधर होता है text, तो by default left होता है, और number कहा होता है, number का by default right होता है, हाँ, तो क्या होगा इसका answer C, एक बार share करो सबी लोग, अब देखो इसका अंसर बताओ MS Excel फार्मूले में 4 पावर 2 कारेट 3 इसका अंसर क्या होगा देखो प्रियोर्टी सेम है तो left to right solve करेंगे इसको ठीक है इधर से मच solve करना तो left to right solve करोगे तो पहले इसको solve करो ठीक है तो इसको solve करोगे और तो विदम है चारक का स्कॉर्ण सोलार अक्यूमल है यहां पावर 3 लगा हूँ है तो सोलार का क्या होगा सोलार इंटू सोलार इंटू सॉलार ठीक है four zero nine six होता है सोला सबाब कर्यूब four zero nine six होगा बहुत बढ़ी हा तो अ आप सेम चीज लगा है तो आप left to right solve करो बार्माउस तो यही बोलता है हाँ unit disease से आप कर सकते हो what will happen when you select a cell of MS Excel worksheet and press the F2 key ठीक है वोक्षीट में अगर आप किसी cell को हो और F2 key press कर दिये तो क्या होगा the content of the cell will be deleted नहीं the background of the color of the cell will be changed नहीं the font color of the content of the cell will change the cell will be switched to editing mode यह भी नहीं होगा editing mode में चला जाएगा F2 से F2 से editing mode में चला जाएगा एक बार सभी लोग session को share कर भाई कहां चले जाते हो चलो next question typing paper उसी दिन होगा which of the following feature is used to type very small letter और नंबर जस्ट अबाव दा लाइन ओफ दा टेक्स्ट ठीक है सेम चीज पूछ रहा है आपसे सेम चीज अभी मैंने question कराया था वही प्रस्ण आपसे फिर से पूछ रहा है क्या होगा इसका answer super script होगा क्या होगा super script what is the keyboard shortcut to cut select the text in ms word cut करने के लिए क्या होता है control x use होता है ठीक है control x use होता है cut करने के लिए which of the following statement is false कौन सा इसमें से false है ऐसे question आ रहा है in ms word the same paragraph can have both left as well as right alignment क्या एक ही paragraph left और right alignment दोनों हो सकता है जल्दी से बताओ बोला कौन सा इसमें false है नहीं दोनों alignment नहीं हो सकता है एक ही paragraph पर in ms word a paragraph is created by pressing control enter control के साथ enter दबाओगे तो page break होता है ना की paragraph होता है क्या हो जागा page break हो जाता है ठीक है तो ये भी गलत है दोनों के दोनों false है both first and second false निदर नौर कहां से आ जाएगा बंदू b answer क्यों होगा वो पूछा false कौन सा है तो false ये भी है ये भी है ऐसे ही गलत करते हो तुम लोग ऐसे ही गलती करोगे which of the following view option in ms word show the content of a document as a bullet points ठीक है किसमें बोला ms word में किस वाले layout में जो आपका document होगा वो bullet point में show करेगा draft में web layout में outline में या print layout में देखो power point में बैता है एक outline view होता है वहाँ पर भी चीज़े क्या bullet के form में show करती है और कोई format नहीं होता तो वो outline view यहाँ पर भी होता है जो नीचे ज़र आपके खुले होते है view में जब जाओगे view में जब जाओगे तो वहाँ view होता है print web bullet option में दिखती है आजाओ 44 नंबर अगला प्राशन which of the following does not appear as a part of clipboard command group under the home menu in a recent version of MS Word 2016 कौन सा clipboard के अंदर इसमें से नहीं आता है format enter cut, paste यह सभी आते हैं clipboard में मैंने आपको दिखाया था वो 16 नहीं 10 में भी होता है 7 में भी होता है so hide का option नहीं होता है उसमें so or hide का option नहीं होता है बहुत बढ़िया जबरदास तरीके से आंसर दियो यह दो को NTA में question का trend यह चल ला है इस प्रकार से true and false वाला NTA में जो question का trend चल ला है भी चल ला है state whether the following statement are true or false in MS word our paragraph can have the right alignment in MS word our paragraph cannot have the same hanging position hanging position भी मैंने आप लोगों को बताया था कि क्या होता है जल्दी से बताईए इसका सही answer क्या होगा हाँ in MS word our paragraph can have the right हाँ पूरा paragraph right align हो सकता है एकदम सही है in MS word our paragraph cannot have the नहीं paragraph hanging alignment hanging मतलब एक line आपकी यहां से सुरू हुई है दूसरी आपकी यहां से होगी ऐसे होता है तो वो सभी hanging में नहीं हो सकता है तो यह गलत होगा पहला true दूसरा false हो जाएगा B answer correct होगा अगला which of the following statement is about MS word table is false बोलना which of the following statement about MS word is false कौन सा false है two or more consecutive cell of a column can be merge merge कर सकते है हाँ कर सकते हो दो को उठाओ और उसमें माता है right click करोगे merge cell हो जाएगा two or more consecutive cell of row merge कर सकते हो column को भी कर सकते हो row को भी कर सकते हो alternate cell of a row or column cannot be merge alternate cell or जो column होगा वो merge नहीं हो सकता जाहिर सी बात है एक column यहां पर है और एक छोड़के दूसरा इसको कैसे merge करोगे जब select करोगे तो आपका पूरा select हो जाता है तो यह चीज़ आप नहीं कर सकते हो यह भी सही बोला है the first and last cell of a table can be merge नहीं first और last cell भी हम merge नहीं कर सकते हैं क्योंकि जब select करेंगे तो पूरा row select हो जाएगा पूरा column select हो जाएगा तो D answer false होगा merge नहीं हो सकता है अगला 47 number निमलिखित में से कौन सा MS Excel में work sheet से इस पर दिखाई देता है अब बताओ इसमें तो वह गायव हो गया top of the work sheet in MS Excel MS Excel में सबसे top पर क्या दिखाई देगा अभी option change हो गया इसमें अब इसके हिसाब से बताओ दोखो status bar नीचे होता है जहां पर आपके number of seats से दिखाते हैं सब status bar में होता है horizontal और vertical scroll जब आपका ये सब menu वाला होता है तो यहां पर आपका horizontal होता है और इधर vertical होता है लेकिन उपर सब menu होता है न तो उसके उपर formula बार होगा option के recording क्या जाओगे D answer सही होगा A नहीं होगा सुरज status bar नीचे होता हमेशा ध्यान दखना Original और scroll bar जब आपका page होता है यहां देखो यहां title बार होता है यहां menu होता है command group होता है ठीक है उसके बाद formula होता है उसके बाद से यहां पर आपके page में आपका यहां पर skill लगा रहता है ruler जो यह scroll बार है वो यहां होता है ऐसे ऐसे तो formula बार होगा इसका answer अगला प्रस्न which of the following key is used to select a range of continuous sales in ms excel work sheet ठीक है continuous आपको अगर sales choose करना है तो इसमें से कौन सा shortcut key use करोगे हाँ बहुत बढ़िया shift से आप continuous कर सकते हो पूरा का पूरा save क्या कर सकते हो select कर सकते हो ceiling function मैंने पढ़ाया है बताओ ceiling function की value क्या होगी बैच्चो ceiling function की value क्या होगी चल्दी से बताओ seven होगा क्यों ceiling में क्या होता है जो यह दिया है इसका nearest value इससे उपर होनी चाहिए ceiling मतलब ceiling मतलब च्छत होता ना तो इसकी nearest value जो इससे उपर हो जाके देखना मैंने ceiling function पढ़ाया आप लोगो पांच का multiple जो यह ceiling होता है इसका कौन सा value multiple होगा जो इसकी cell इससे उपर value होगा रिपीट कर दे हाँ एप में class complete हो गया है एप में class complete हो गया है आपका किसी ने answer दिया पांच का multiple क्या होगा जो 7 के आसपास गिरेगा आठ सेवन का multiple है यह बताओ आठ जो है आपका वह सेवन का multiple है क्या मतला पांच का multiple है नहीं है ना भाई तब कैसे का सकते हो ठीक है यह significance वेलू होती है पांच का multiple जो साथ से उपर हो पांच कम पांच तो कम है एक वाला multiple पांच दूनी करोगे तो 10 हो जाएगा तो 10 ही आपका उसका जो सेवन के उपर वैलू आ रही है बाकी तो यह कम है यह आपका लेना नहीं क्यूंकि यह भी अगर यहां पर फ्लोर होता अगर फ्लोर होता तो अगर यहां पर कोई और वैलू होती तो उसके नीचे उसका मल्टिपल देखते हैं फ्लोर का मतलब होता है नीचे अगला पत्चास नंबर और लास्ट कुस्च्चन आपका जल्दी से बताओ इसका सही आंसर क्या होगा टाइपिंग और पेपर एक ही दिन होगा इस्टेट वेगर दफालोइंग स्टेटमेंट रिलेटेट टू एमेस वर्ड रू और फॉल्स ए डॉकुमेंट फाइल केन है बोग बूलेट एंड नंबर जाहर सी बात है पेज मार्जीन इन एमेस वर्ड डॉकुमेंट केन बी कस कस्टमाइज एकदम कस्टमाइज कर सकते हो ठीक है मार्जीन जो है आप जब डॉक डाउन करोगे तो कस्टमाइज मार्जीन आता है तो आप पेज की मार्जीन को कस्टमाइज भी कर सकते हो और बुलेट और नंबर दोलो हो सकता है तो बोथ टू होगा डी आंसर करेक्ट हो पूरे इतना समय तक आप लोग लेकिन लोगों ने तुम लोग नहीं रहा एक्जाम है इतने एड्मिशन लियो लेकिन पड़ने कोई नहीं आ रहा ऐसा क्यों है बाई एक कहावत है मन के हारे हार है और मन के जीते जीट अगर पहले ही हार मान जाओगे भूमी छोड़के भाग जाओगे तो already जो लोग हैं वो तो सरे maximum बच्चे यही mood बना लिए हैं कि हम नहीं जाएंगे exam देले यह अच्छी बात है आप दो महिने से तयारी कर रहे हो तो आप जाओ लेकिन strategic तरीके से खेल कर आओ जियस नहीं पढ़ोगे तभी भी 10 question करके आओगे गारेंटी है लेकिन यह सब पढ़ लोगे तो 24, 25, 23, 24, 25 तो भी हो सकता है इंगलिस अच्छे से पढ़ो दो ही चीज़ तो मैं बोल लाओ पढ़ने के लिए देखो descriptive के बारे में कुछ कहा नहीं सकते है थोड़ा clear हो जाएए क्यूंकि 26, 27 सबके जो आपका exam CT वाला आया है आपका mail उस सब में 26, 27 लिखा है लेकिन most of the chance है कि descriptive आपका बाद हो में होगा number of candidate जादे है इसलिए दो दिन exam हो रहा है JCA वाले या यूपी PCL वाले ना confuse हो ना JCA वालों की typing उसी दिन होगी English typing इंकी है एकदम high code की तरह पचास में 42 से ही बहुत बढ़िया देखो भाई computer का एक ही है tips computer में आप का पड़ो Microsoft Office Suite के जितने भी मैंने आपको paid class में MCQ दिया है सब कर डालो अभी मैं जितना कराऊंगे लास्ट के 10 दिन वह सब पड़ा लो और मोका मिले तो जाओ AISI के लिए question कराया हूँ देर सारा उसको भी पड़ा लो मैं बता रहा हूँ कि वहाँ एक भी धर उधर आज़े तो बताना क्या कर रही थी आरू कि class नहीं ले पाई चलो मेरा दूसरे class का time हो गया आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद बाकी बाते कल करेंगे ठीक है अभी हमें मुख्य सेविकाओं के पास जाना है तो सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद मैं छमा चाहता हूँ आप सभी से सभी लोग खुछ रहों मस्तर आओ स्वस्तर आओ और selection जरूर लेकर आओ नवस्तर मैं आसीज पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बार सेशन को जोड़दार तरीके से सेसर कर दें और एक बार सभी लोग जोड़दार तरीके से बोले नात का नाम ले बोले हर हर महादेव और सेशन क को सेर करिए कल हमने 50 question discuss कर लिया था आज उसके आगे 50 के आगे और MS Office के question को हम discuss करेंगे आवाज clear आ रही है एक बार आप लोग बता दें ठीक है एक बार सभी लोग बता दें कि आवाज clear आ रही है एक बार सभी लोग session को सेर करिए जुर्दार तरीके शेर सब कुछ clear है आडियो वीडियो तो एक बार सेर करिए और बोलिये भोले नात कीज़े क्यों सुरद जी गुड इवनिंग सुरद जी सोनी जी रितुराज जी काजल जी आयूज जी सभी का स्वागत है वेरी वेरी गुड इवनिंग PDF जो है मेरा target था 100 question ठीक है तो 100 question हो जाने दो PDF मिल जाएगी आपको सभी का स्वागत है वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी लोग एक बार session को share करिए फिर question को हम start करते हैं सिमरन जी गुड इवनिंग आयूज जी रूचिका जी दीपक कुमार जी वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी का स्वागत है सभी लोग एक बार session को share करो पचास कोश्चन कल हो चुके थे ठीक है आगे बढ़ते हैं एक क्याओन नंबर कोश्चन आपके स्क्रिन पर आ चुका है 51 कोश्चन जो है आपका ये सभी MS Office से ही कोश्चन बन रहे हैं चलिए MS Office से ही कोश्चन बने है तो इसको एक बार सभी लोगा answer कमेंट करिए क्या इसका सही जबाब होगा शिवांगी जी वेरी वेरी गुड इवनिंग आरून अरेन जी गुड इवनिंग कामनी जी गुड इवनिंग अस्वीर जी खुस रहे है मस्त रहे है स्वस्त रहे है जबर्दस्त रहे है रितिक राज जी दे रहे है ए आंसर होगा इसका एक बार सभी लोग सेशन को share करिए आसी जी नॉर्मल मिस्टर निक भी आंसर दे रहे हैं इमान सू जी गुड इवनिंग आसी जी नॉर्मल बोले हर हर महादेव चलिए वेन यू ओपें ए नुव फाइल क्या बोला है हाँ वेन यू ओपें ए नुव फाइल इन दा निवर वर्जन ओफ MS वर्ड सच एज वर्ड दुहाजार सो रह डिफॉल्ट पेज मार्जिन इस सेट एज तो आपका चाहे नुव वर्जिन हो चाहे old version हो जो भी आप file open करते हो MS word में तो आपका margin होता है पेज का वो margin कौन सा होता है वो normal margin होता है आप जाके check करना वो कौन सा margin होता है normal margin होता है ठीक है तो answer क्या दोगे normal दोगे ठीक है narrow bar में उपको set कर सकते हो customize कर सकते हो page के margin को तो बी answer देने वाले सभी लोग सही होते है ठीक है चलो अगले प्रस्न पर बढ़ते है which of the following appears at the extreme right position of a work seat in MS Excel MS Excel की जो work seat होती है ठीक है MS Excel की जो work seat होती है इस work seat में क्या आप से पूछ रहा है कि at the extreme position of a किस extreme extreme right में तो right side है extreme right position पे क्या होता है status bar नहीं यह bottom पे होता है vertical score bar horizontal score bar horizontal जो होता है status की थोड़ा सा उपर होता है menu bar उपर होता है यहाँ पर होता है menu bar ठीक है और जो आपका vertical score bar है ऐसे vertically scroll करने के लिए up down करने के लिए यहाँ पे होता है extreme right में होता है तो answer क्या दोगे be correct answer होगा be correct होगा vertical scroll bar होगा सभी लोग कहां चले गए भाई एक बार सभी लोग session को share करो जुर्दार तरीके से चलो अगला question है consider a formula dollar डी डॉलर थी प्लस डॉलर सी डॉलर फाइफ इनसे बी फोर इप दसे बी फोर इस कोपी एंड पेस्टेट टो एफ टेंट थीक है एफ टेंट वाले सेल में एफ आप टेंट जैसे लिखा रहता है ना बी और फोर बी फोर का मतलब बी क्या दरसाता है आपको बी आपको दरसाता है कॉलम क्यूंकि ABCD से लेकर XFD थब आपका क्या होता है कॉलम होता है अब उसी के बाद अगर हम बात करें तो ऐसे ये क्या दरसाता है ये रो दरसाता है तो वही आपसे पूछ रहा है कि अगर इस फॉर्मूले को हम F10 वाले सेल में क्या सेल एड्रेस होता है जो भी ऐसे लिखा रहाता है बीफो इसको क्या बोले जाता है सेल एड्रेस बोला जाता है ये भी पूछ सकता है आपसे ये क्या चीज़े है तो ये सेल एड्रेस होता है सभी के कमेंट्स हो रहे हैं क्या है एक दम बवाल मचाए हो सभी के कमेंट्स हो रहे हैं सभी लोग एक बार सेयर करो क्लास अपने टाइम पर चालू हुआ साथ बजे तो आंसर क्या होगा इसका जल्दी से बताओ F10 में पेस्ट करोगे तो एक बात को ध्यान डखना है यहां पर जो लिखा गया है आपका यह डॉलर साइन जो होता है वो वैलू को क्या करता है फिक्स करने के लिए होता है रो और कॉलम को यह कॉलम को फिक्स कर दिया यह रो को फिक्स कर दिया तो यहाँ पर आपका change नहीं होगा जब आप F10 में भी paste करोगे इस चीज़ को तो आपका formula वही रहेगा क्योंकि यह absolute cell reference है क्या है absolute cell reference होता है यह पढ़ाया है absolute relative और mix यह तीनों cell reference मैंने आपको बताया है ठीक है तो इसको ध्यान डखना यह पूछ रहा सकता है absolute cell reference है यह तो यह change नहीं होगा हाँ same as a question होगा which of the following does not appear as a part of the paragraph command group within the whole menu in a recent version of MS Word ठीक है बोला आपसे किसमे कौन से command group की बात कर रहा है paragraph command group जब आपको मैंने पढ़ाया था menu कि यह देखो यह menu है इन menu में अंदर command group होते हैं और उस command group में command होती है ठीक है तो इसमें से कौन सा paragraph के अंदर नहीं आएगा bullet भी paragraph command group में आता है multi level list भी आता है numbering भी आता है alignment भी आते हैं लेकिन change case जो होता है वो font style वाले में आता है change case जो होता है वो font style वाले में आता है तो यह आपका d answer क्या होगा इसका correct होगा चलिए आकाजी सभी c बोल है c नहीं हो सकता है numbering होती है numbering नहीं करते हो bullet के form में वही चीज़े वो बोला रहा है चलो आजओ अगला प्रस्थ नहीं है रहा what will be the result of the following ms excel formula इस ms excel formula का result क्या होगा जल्दी से बताईए yes जी सस्त्रियकाल puse जी one बता रहे है इसका answer one होगा बहुत बढ़े है rahul one answer बता रहे है और किसी का answer D answer होगा इसका इसका B होगा हिमानसु जी B सिमरन जी one बता रहे है चलो इसका सही जवाब क्या होगा प्रगती जी one बता रहे है रूचिका जी, सताक्षिश इनहा जी, चलिए, सभी लोग बता रहे हैं 1 होगा, फैक्टोरियल 5-4 लिखा है, तो यहाँ पे जो फैक्टोरियल होगा आपका 1 हो जाएगा, 1 फैक्टोरियल की वैलू 1 ही आएगी, तो B आंसर आपका correct होगा, बोला है, which of the following keyword, shortcut equivalent to Ctrl-S, to save an open file in MS Word, MS Word में, save file करने के लिए, और किस मेथड से, Ctrl-S से तो होता ही है, बाकी और किस मेथड से, आपका Ctrl-S होगा, save करोगे, जल्दी से बताईए, जल्दी से बताईए, और कैसे आप save करोगे, क्या answer दे रहे हैं सभी, D1 आ रहा है किसी का answer, B answer आ रहा है, और किसी के, शिवांगी जी D answer दे रही है, देखो, simple size में, जो Ctrl-S काम करेगा, वही आपका Shift-F12 काम करेगा, Shift-F12 से भी save as कर सकते हो, save कर सकते हो, फाइल को आ, ठीक है, Shift-F12 भी आपका वही काम करेगा, ध्यान रखिएगा, अगला प्रशना आपका है, What is the keyboard shortcut to perform paste operation in MS Word, पेस्ट किसे होता है, Ctrl-V से होता है, यह एकदम repeated question है, Ctrl-V से होता है, अगला, which of the following components of work seat, display the address of the selected cell, cell address कहां दिखता है आपको, cell address जो होता है, work seat में आपको कहां दिखता है, एक बार जल्दी से बताओ, cell address आपको कहां दिखता है, सबसे बताओ, formula bar में दिखता है, या कहीं और दिखता है, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताईए चलिए कुछ रही है मस्तर यह फॉर्मूला बार में नहीं फॉर्मूला से पहले फॉर्मूला बार वाला तो आपका यहां पर राता है उससे पहले जो होता है उसको कहा जाता है नेम बॉक्स यह जो होता है उसके बाद यहां फॉर्मूला वाला होता है वहां फॉर्मूला बा formula वाले में नहीं होता है समझ में आया चलो अगले पर आते C answer correct होगा which of the following mouse click can be used to select a paragraph in MS word MS word में कौन से mouse click में पूरा paragraph सेलेक्ट हो जागा left click तीन बार left click करोगे ऐसे जो आपका mouse बटन होता है इस पर left click करोगे तीन बार तो आपका पूरा paragraph सेलेक्ट हो जाएगा ये भी मैंने कल करा रखा था what is the smallest number of row that a table in MS word can be MS word में table की सबसे कम संख्या क्या होगी वो भी किस शीच की पूछा है आप से चोटी पंक्तियों की संख्या क्या होगी रो की सबसे कम संख्या क्या होगी जल्दी से बताओ सबसे कम रो क्या हो सकता है सबसे कम रो क्या हो सकता है जल्दी से बताइए मिनिममम एक हो सकता है ठीक है मिनिममम क्या हो सकता है यहां आजाओ इसका सॉल्यूशन क्या होगा इसका सॉल्यूशन क्या होगा इसका सॉल्यूशन क्या होगा इसका अंसर पता यह क्या होगा कि इस वाले का अंसर बताईए क्या होगा हाँ हाँ है मैस एक्सल आपके कमेंट है में नहीं दिख रहा है क्योंकि आगे का हमारा जो यंत रहे वो बंद हो चुका है इसको आप लेफ्ट से राइट क्योंकि सेम प्रियोटी यहां पे क्यों सल्फ करोंगे यहां अजाएगा इसका आप और यहां से आपका कितना आजाएगा ठीक है कि यहां भी दो गना दो चार दुनिया तो डू अपन हो जाएगा और यहां पे आजाएगा वट यहां पे पे गर ऋ-1 कर दोगे तो जीरो हो जाएगा तो इसी में डिस्टर्ब करने होते हैं ठीक चलो तो आंसर क्या होगा इसका जीरो होगा अगले question पर बढ़ते हैं तब तक आपका on हो रहा है when you enter a value in a ms excel cell and paste the enter key what will happen by default अगर आप किसी में value enter कर रहे हो cell में और आपने enter दबा दिया तो अब आपका क्या होगा जल्दी से बताओ enter दबाने के बाद क्या हाँ पहुंच जाओगे इंटर दबाने के बाद आप कहां पहुंच जाओगे इसका answer बताओए क्या होगा देखो इंटर दबाने के बाद option पढ़ लो और answer बताओ बोला है the cursor selected box will move to the upper cell the cursor selection box के पास से will move to the lower cell the cursor selection box will move to the right cell left cell light left को कुछ नहीं जाएगा सीधे इंटर जब दबाएगे वहां से तो आपका lower वाले में चला जाएगा कहां चला जाएगा lower में चला जाएगा दो मिनिट का समय दो तब तक अगले question पर आते हैं which of the following statement is are true in MS word a word can have both lower case and upper case letter हाँ जाहिड सी बात है true है in MS word the first word of a paragraph cannot be made bold ऐसा कहां हो सकता है क्यों नहीं कर सकते हो bold आप जिसको चाहो तिसको bold कर सकते हो यह बोला नहीं कर सकते है इसलिए गलत हो जाएगा तो पहला सही है only first आपका क्या है true है आपका इसमें only first आपका क्या हो जाएगा true हो जाएगा चल अब अगले question पर आते हैं comment आपके दिख नहीं रहे इसलिए आपके नाम नहीं ले रहे यह formula जब हम excel में लगाएंगे event 3 plus odd 1 तो उसकी value क्या आएगी अब आएगो अब दिखे हो तुम लोग ते एक बार भोले नात का नाम लो और share करो सब्लोग इसका answer बताईए क्या सही होगा जल्दी से बताओ 11 होगा इसका 11,13 आपके answer आ रहे हैं अच्छा event यहाँ पर जो दिया है जब भी यह function लगाओगे event value इसके बाद इसके अप्रोक्स even value क्या होगी इससे उपर तो 4 होगी event value 3 से उपर और odd value 8 से उपर कौन से होगी 9 होगी तो plus 9 plus 4 कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा तो 13 answer होगा इसका ठीक है तीन के बाद आपकी event value कौन से होगी और 8 के बाद odd value क्या होगी तो यह होगा सही 13 एकदम बहुत बने अस्सुभा अर्मान शोनी राहूल मिस्टर निक ठीक है सभी के आंसर क्या रहे हैं 13 13 आ रहे हैं अगला प्लस कॉंसीडर एक फर्मूला बी टू प्लस फोर इन असेल एवन इफ सेल एवन एवन इस कॉपी एंट पेस्टेट टू दिफोर देन वाट विल दा फर्मूला अफ दिफोर तो आग जैसा मैंने एक प्लस इसमें बताया था कि यहां कोई भी ऐसा रो और कॉलम को जैसमें एवन एड्रेस में लिखा यहां पर बी टू अगर मुझे डीफोर में करना है चीज तो क्या करेंगे देख़ो यह एसे बहा है भी तो हम क्या करेंगे डी से बहा देंगे ए और यहां से 4 यहां एक था तो एक बढ़ गया था यहां चार है तो यहां एक बढ़ यहां आपकी सीटे होती है और यहीं पर स्टेटस बाहर होता है और इधर जब जाओगे तो क्या होता है आपका जूम होता है क्यों होता है कि नहीं खोल के देखे हो कि नहीं एक्सल अक्सल जब खोल के देखे होगे तो सब पता चल जाएगा जो आपका जहां स्टेटस बाहर सीट देखो यहां पर सीट होता है वन टू थ्री और यह आपका रेडी लिखा रहता है य जूम वाला है यहीं पर व्यू होता है यहीं पर जूम होता है तो मैक्सिमम जूम अपसे अगर मैं पूछ हूँ एक्सल में मैक्सिमम जूम कितना होगा एक्सल में मैक्सिमम जूम कितना होगा हाँ status bar जिगदम 100% सही बोले हो यह होगा नहीं क्योंकि यह उपर होता है यह भी उपर होता है यह आपका horizontal इसके उपर होता है ठीक है तो यह भी नहीं होगा जो यह होता है कि maximum 400% होता है और minimum क्या होता है 10% होता है ठीक है by default कितना होता है by default जब Excel खोलते हो तो कितना होता है 100 होता है 2010 में चलो अगला प्रस्ण which of the following appears as a part of the paragraph command group within the home menu in a recent version of MS Word such as Word 2016 paragraph command group में से कौन सा है इस में से कौन सा command जो है आपका paragraph command group में दिखता है copy replace format printer या bullet bullet दिखता है बाकी सब किसमें दिखता है आपके clipboard वाले में दिखता है किसमे clipboard वाले में दिखता है ठीक है C answer इसका correct हो जाएगा अगला है state whether the following statement related to MS Word are true or false MS Word के बारे में कौन सा true or false है landscape orientation the height of the page is larger than width बोला अगर landscape है आपका ऐसे है तो बोला height जो होगी वो आपके width से जादे होगी नहीं आईसा कहा होता है यहाँ पर जो आपकी width height जो होती वो कम होती जादे नहीं होती है in portrait orientation the width of the page अगर portrait की बात किया जाए तो यहाँ पर जो चोड़ाई बोला है और larger than the height नहीं यहाँ पर कम होती है height जादे होती है तो यह भी गलत बोला है तो दोनों के दोनों गलत बोला है तो क्या answer हो जाएगा B option सही हो जाएगा B option सही हो गा एक बर सभी लोग share करिये बोलिये हर हर महा दे चलो false हाँ दोनों false हो जाएगा अगरा है which of the following keyboard shortcut can be used to insert a hyperlink कई बार यह भी प्रसनाब से examों में पूछा गया है hyperlink insert करने के लिए shortcut की क्या है तो क्या कहोगे control plus k से हम hyperlink link कर सकते है hyperlink जिसमें लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं जिस text में लगाओगे उसको hypertext बोला जाता है ठीक तो यहाँ पे control के आपका सही answer होगा अगला प्रसन वाइल printing MS Word एक मुझे और प्रसन का रवाद दो gutter margin क्या होता है यह भी कई बार एक्जामों में पूचा है gutter margin क्या होता है बताना मुझे वाइल printing MS Word document we can set the number of copy to be printed by default you will have copy of the document कितनी copy होंगी by default एक दो तीन या आठ क्या होगा अगर print करोगे तो by default कितनी copy होंगी चलो extra space for winding बहुत बढ़िया gutter margin extra space for binding page के लिए left side में ठोड़ा जाता है ठीक है बहुत बढ़िया बैतरीन है तुम लोग की knowledge यहाँ पे by default one page होगा अपीस जो है वो निकलेगा print में जब तक आप उसको set नहीं करोगे कितने चाहिए हमें यहाँ पर 71 number question देखो is a reusable sample file ठीक है एक simple file होती है जैसे बोला जैए एक demo file जिसको कह सकते हो that include a background layout coordinate forms and other design elements that work together to create an attractive finish slide show ठीक है यह एक तरह से जो पहले से predefined बना हुआ जिसमें आपका layout भी रहेगा font style भी रहेगा design भी रहेगा तो उसको क्या कहा जाता है watermark कहा जाता है animation कहा जाता है template कहा जाता है Здесьर्स कहा जाता है यह तो dictionary का काम करता है animation हम किसमें लगाते हैं slide के text में लगाते हैं transition जो होता है वो slide to slide लगता है तो यहां आप लोग सही जबाब जो दे रहा है कौन सही जबाब दे रहा है जो c option चूज किया है template जो होता है template एक बना-बना format होता है बस उसमें आप कुछ change किये बाकि उसका design उसके text font उसके color सब पहले से रहेंगे b वाले एकदम गलत है c answer correct होगा यहां पर c answer correct होगा उसको template काते है which shortcut key used to make a duplicate of a slide किसी slide का duplicate बनाना हो या कोई नई slide add करना हो दोनों का shortcut की मुझे बताओ अगर आपको कोई नई slide add करना हो तो कैसे add करोगे और duplicate बनाना हो slide को तो कैसे करोगे 72 का answer b दे रहे हैं सभी अच्छा control d से duplicate हो जाएगा एकदम साही लेकिन नई slide add करने के लिए क्या होगा वागिस तिवारी जी बता रहे हैं control n नहीं control n से नया powerpoint presentation खुल जाएगा ये इसी गलती के होजे से मैंने पूछा था control m से एक slide बना जोड़ों के और उसमें तो slide जोडने के लिए होता है control n से नयाज खुल जाएगा ना कि आप slide जोड़ पाओगे सभी लोग ध्यान देना अर्मान जी control d होगा इसका answer to set a fixed column width on the tab उसके बाद tab in the group selected your table click auto fit and select fixed column width क्या होगा इसमें to set a fixed column width on the tab in the किस group में select your table and click auto fit and select the fixed column width इसका सही answer क्या होगा बोला यहाँ पर option design या सेल साइच to set a fixed column width on the किसमें layout में जब सेल के किसी भी layout में जाओगे तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा सेल साइच ग्रूप select your table click auto fit and select the fixed column width तो यह C answer होगा layout में जाओ फिर सेल साइच ग्रूप में जाओ फिर वहाँ पर auto fit कर दोगे तो आपका हो जाएगा C answer इसका correct होगा अगला प्रस्ण है MS powerpoint view dead display only text and bullet यह आपको word में भी मैंने बताया था और powerpoint में भी जब आपका slide open करते हो यहाँ slide दिखता है और यहाँ पर आपके slide होता है और यहाँ पर एक आपका outline होता है क्या होता है जब outline पर करोगे तो सिर्फ text और bullet दिखता है तो इसी को क्या कहा जाता है outline view कहा जाता है outline view खाली बोला है title and bullet बोला है आपसे slide कहा से हो जाब एक कली पढ़ाया हो और आज ही करबर दिखर रहे हो word में यही चीज बताया हो चलो d answer correct होगा 75 number पर आ जाओ what is the correct way to refer a bracket a 10 from the seat 1 on seat 3 अगर आपको seat 1 के ठीक है a 10 को represent करना है a 10 excel address हो गया किसमे seat 3 में ठीक है आपको अगर जैसे 3 seat होती है seat 1, seat 2, seat 3 तो वही बोला है कि what is the correct way to refer to a bracket a 10 from the seat 1 to seat 3 अगर आपका कोई a 10 पर कोई चीज है ठीक है उसको आप refer करना चाहते हो seat 3 में तो वह कैसे refer करोगे कि यहाँ पर कोई क्लिक करें तो seat 3 पर पहुंच जाए ठीक है उसके लिए क्या सही होगा उसके लिए होगा लिखो के क्या seat 3 यह marks आपका दोगे और यहाँ पर लिख दोगे a 10 तो यह a 10 seat 3 से क्या हो जाएगा connect हो जाएगा refer कर दोगे ठीक है इसको answer d आपका सही हो जाएगा connection इससे बनता है आपका अगला प्रस्न है आपका which shortcut key is used to find replace in not paid replace हो कुछ भी हो find find और replace के लिए चाहे word हो चाहे note paid का आपसे पूछ रहा है तो shortcut की हमेशा क्या होगा वही होगा find replace का control h control h से हम क्या करेंगे find and replace दोनों आपको आपर मिल जाएगा हाँ चलो 77 आपका in ms excel formula which symbol specify the fix column and row row और column को fix करने के लिए कौन सा symbol use किया जाता है आपसे ये भी पूछा जाता है formula को शुरू करने के लिए कौन सा symbol use किया जाता है तो equal to का sign अगर किसी row और column को fix करने के लिए जो आपका sign होगा वो आपका dollar sign होता है कौन सा होता है बी आंसर एकदम सही जबाब होगा ठीक चल नेक्स प्रसन आपका इन MS Excel which command is used to display only the current date कौन सा command आपको current date के बारे में बताएगा पॉनेजी खुश रहो मस्त रहो स्वस्त रहो जबरदस्त रहो एक बार बोलिए सबी लोग हर हर माहा देओ और session को share करो जबरदस्त तरीके से बताओ तुरंत का आपका अगर current आपको समय और क्या दिखाना है current date दिखाना है ना यूस्ट डिस्पले only the current date तो वो आपको कौन दिखाता है जल्दी से बताइए गलत बता रहे हो गलत बता रहे हो भाई सब के सब गलत बता रहे हो कोई कारा डेट होगा formula अला पड़े नहीं हो time होगा कोई now बता रहा है कोई today बता रहा है क्या इसमें होगा सही जबाब बताओ सिर्फ date बताना है now में time और date दोनों आ जाता है और today जब करोगे न तो today में आपका क्या आएगा सिर्फ आज का क्या बोला command use to display only the current date आज का चाहिए तो today यूज करो बाकी तो के लिए date और time तो आई है और now में करोगे तो now में date और time दोनों आता है today होगा ना की date होगा चलो in ms word automatically move the text to the next when it reaches the right edge of the screen it is called ms word में जब हम automatically क्या करते है move कर देते है text को to the next when it reaches right edge of the screen it is called उसको क्या कहेंगे carriage return text wrapping इंटर या text forming जब हम लिखते लिखते जाते हैं तो फिर अगला लेटर फिर यहां से लिखना start कर देता ना जैसे edge पर पहुंचते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको text wrapping कहा जाता है वो पूरा एकदम wrap करके यहां से फिर अगले से start हो जाता है इसी को text wrapping कहते हैं in ms excel macros can be inserted using the क्या कौन से time में macros होता है design में view में layout में या developer में बताओ macros किस में होता है क्या answer दोगे इसका ms excel में macros किस में होता है view table में होता है एकदम सही जबाब दिये हो किस में होता है view table में होता है आ जाओ अगला in ms word 2010 control shift f1 is used for 2010 में control shift f1 से हम क्या करते है to print a paragraph to exit a word to choose a print command to unlock area इसका सही answer क्या होगा प्रिंट जल्दी से बताओ क्या होगा इसका control shift f1 control के साथ shift f1 दबाओगे क्या करोगे क्या करोगे क्या करोगे shift f1 में d बता रहे हैं अच्छा d होगा a होगा देखो बोला इसमें to print a paragraph किसी अनुछेत को मुद्रित या करने के to exit word to choose print command to unlock area अगर आप control shift f1 दबाओगे d होगा सभी बोलें d होगा to unlock area कौन सा unlock area करने के लिए होता है कुछ a बता रहे हैं कुछ d बता रहे कि देखो control shift जो f1 होता है यह आपका print का alternate command होता है control p का ठीक है alternate command क्या होगा control shift f1 होगा ठीक है print का alternate command होता है एक तरह से बोला जाए चलो दो मिनट रुको ठीक आ जाओ उस पे करोगे तू आपके आ जाता है आपका एक सर्च वाला इधर जब प्रिंट करोगे नहीं यहाँ पर तो यह आपका यह वाला जो पॉर्चन यहाँ पर खुल जाता हो डॉकुमेंट के बार इम बताने लगता है देखो एक बार करके एक बार करके देखो मुझे भिकुष लेकिन होता है एक एक एफ ट्व यह प्रिंट के लिए होता है ठीक है देखो प्रिंट हो रहा है कि नहीं जल्दी से बताओ कंट्रोल शिफ्ट F1 प्रिंट हो रहा है कि नहीं कि अज़र करने तो है कि आप अब यहां पर तो को सिप्याओ कुछ कुष्चन और भर यहां पर एक नहीं होना चाहिए का वो कुष्चन देखना पड़ेगा इसको क्योंकि F1 के साथ नहीं हो रहा मैंने भी सिस्टम पर देखा ठीक है या तो यहां पर हाइड जो होगा हाइड वाला होगा कुछ हाइड हो जाएगा इससे इसका प्रिंट वाला ने होगा इसको एक बार देखेंगे कंट्रोल सिफ्ट F1 से क्या होगा ठीक है तो अभी यहां पर exit word नहीं कर सकते हो option भी साथ यह गलत पेस्ट हो गया कुछ तो गलत हुआ है चाहे F1 नहीं होगा वाँ पर चाहे option उसके recording नहीं होगा इसको देख लेंगे बाद में to split a table in MS Word 2010 place your mouse pointer on the row from which you want to split the table click on the मतलब जहां से आप split करना चाहते हो table को वहाँ पे जाओ pointer को रखो उस रो पर then which you want to split the table click on the क्या tab and then click on the किस पर tab करोगे किस पर tab करोगे क्लिक ओन दा कौन सा टेब वेन देन क्लिक ओन दा जल्दी से बताओ इसमें तो यहाँ पर क्या करोगे जब आपको split करना है table को और split तो करना है तो split तो होगा ही break होगा नहीं तो layout split table होगा page layout नहीं होगा इंसर्ट या split table होगा यहाँ पर क्या करोगे ले आउट करोगे फिर split table करोगे बी आंसर करेक्ट होगा ठीक है यहाँ पर click on the layout tab and then click on the split table ठीक है आपका बी आंसर करेक्ट होगा इसका the object on the slide holding the text is card मतलब अब यह बोलना चाहिए था कहाँ पर power point में power point में power point में जो आपका slide होता है इसलिख दिया slide तो बात बराबर होई जो slide holding जो text आपका hold करता है slide उसको क्या कहा जाता है ठीक है उसको कहा जाता है प्लेस होल्डर क्या कहा जाता है डी इसका कैसे दे रहो इमेज होल्डर नहीं होगा आपका प्लेस होल्डर होगा अगला प्रशन यहां देखो what is the shortcut key to start presentation from current slide in ms powerpoint current के slide से अगर आपको presentation करना होगा slide सो करना होगा तो कौन सा shortcut कुणजी अपना होगे जल्दी से बताओ a a a a a आ रहा है कुछ लोगों का b आ रहा है presentation में current slide से अगर करना होगा तो वैसे तो आप क्या करोगे f5 से कर सकते हो slide सो लेकिन आपको किसी current position पर बैठे हो तो वहां से shift f5 से करोगे किस से करोगे shift f5 से करोगे अब यह किसका अगया dash is a system of transmitting transmitting information between electronics musical instrument यह अलग से आपका है musical instrument digital interchange is a system of transmitting information between electronics musical instrument इसमें से क्या सही होगा कि देखो यहां होगा musical instrument digital interface musical instrument digital interface is a system for transmitting information between electronics and musical instrument ठीक है जो musical instrument digital interface है वो क्या करता है वो आपका information को transmit करता है electronics से musical instrument में जो प्यानो वानो टाइप के होते हैं वो सब इसी में आएंगे 86 number question the following step are used to add or border to a paragraph in a document created using MS Word 2010 कौन सा step जो हैं यूज करेंगे to add a border to a paragraph paragraph में border add करने के लिए देखो select the paragraph text that you want to format click on the home tag click the border and setting button border command to add and remove border ठीक है कौन सा option इसमें किस sequence में चलेंगे select the option give the correct sequence of the step बताओ paragraph में अगर border लगाना हो तो कैसे चलेंगे जो भी दिया एकदम सही दिया है क्या बोला है select the paragraph text you want to format जिस भी paragraph को आपको border लगाना उसको select कर लो फिर आप home tab पर जाओ और फिर क्या करो border and setting button border command to add and remove border आपको add और remove वाले पर करना है फिर वो आपका खुल के आ जाएगा border लगा देना तो 123 आपका जो sequence है वही होगा 123 जो sequence है वही होगा in not paid which shortcut key used to access the help option help option ऐसे question mark बना रहता है ना किस shortcut की से आप use कर सकते हो help option को help option किस से आता है जल्दी से बता हो F1 से आता है या F2 से आता है help वाला F1 से आता है या F2 से आता है हां तो answer क्या दोगे F1 से आता है help help का जो आता है एक dialogue box खुल के आ जाता और यहां लिखा रहता है help ठीक है जो भी आपको help लेना नूट पैट से वह ले सकते हो which shortcut key is used to copy text formatting and then paste same text formatting एक बात ध्यानक नहीं आप इसका इसलिए पूछा है कि मालो कोई text आपने लिखा है H लिखा इसकी formatting की हो italic है पूरा bold है कोई और format में है H इसको copy किये और चार है जो formatting इसमें है जो color है सेम चीज आपका paste हो तो उसके लिए आपका shortcut की क्या होगा formatting के साथ करना है तो shift आ जाता है बस ctrl shift c से copy होगा अब ctrl shift v से वही चीज paste हो जाएगा बस a option answer हो जाएगा इसका a option answer हो जाएगा the part of chart like legend title data table data label इजर आर लौन चाट में जब जाते हो तो बार graph चार चाय पाई बनाते हो तो उसका आपका data table होता है टाइल होता है ठीक है उसके बास उसका legend होता है ये सब ही चीजे होती है वह किस्में होती है उसको क्या कह göra जाता है chart figure कहा जाता हैowe chart element कहा जाता है section कहा टाइट बोला जाता है तो वो सब चार्ट के क्या होते हैं बार गोलो चाहिए पाई खोलो वो सब element होते हैं चो data वाला हो गया चाहिए कुछ भी हो गया तो भी answer आपका सही होगा क्या लिख रहे है यार भारती जी एक्सेल फिल्ड के नाम की अधिक्तम लंबाई क्या है जल्दी से बताओ एक question पूछें यार भारती जी ने एक्सेल फिल्ड में एक नाम की अधिक्तम लंबाई कितनी हो सकती करेक्टर एक कितना हो सकता है बताओ कोई चलो यहां पर आजाओ अच्छा एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे एक्सेल के चलो एक नोने पूछ दिया मुझे याद आ गया वही चीज़ है एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे कैसे पता करोगे इसको जल्दी से बताईए बताईए फिर हम आगे बढ़ते हैं कि दो सो चपन होंगे कि दो सो चपन तुम लोग अलग दे रहे हैं सर अभी एक्सल खोलो उस पे लगाओ क्या एल ई यह और यह लगा दूसल तो वहां पर आपको मिल जाएगा कि इसकी लेंट कितनी हो सकती इसेल की दो सो चपन वो फाइल का नाम है वो क्या होगा आपका फाइल का नाम होगा चल्वाँ 32 सही है यह होगा 32767 जो होगा यह सही है इतने नंबर आफ करेक्टर इसमें हो सकता हो बड़ता बड़ता चला जाएगा और जो 255 आप बोल ले हो यह किसी भी फाइल का नाम आप जो है कितने करेक्टर में लिख सकते हो सेव करने के लिए 255 में लिख सकते हो ठीक है और रही बात जो यह कुछ लोग 16384 बोल ले हैं यह 16384 क्या है कोई बताएगा मुझे 16384 क्या है यह MX Excel 2003 कौनसा तीन में रो की संख्या है क्यों तो कॉलम की संख्या कितनी होगी तीन में कॉलम की संख्या कितनी होती है तीन में 2003 की बात कर रहा हूँ रो की वैलू या कॉलम की वैलू है रो की वैलू है या कॉलम की वैलू है बल्दी बताओ रो इन एक्सल कितना होता है 2003 में बताओ और 2003 के बाद बताओ यह पढ़ाया पेड़ क्लास देखना मेरी पेड़ क्लास देखना यह क्या है 16384 जो है आपका यह आपका कॉलम है यह साथ कॉलम है आपका और जो रो है 10,48,576 ऐसा है देख लेना इस फिगर को 10,48,576 है और अगर यह 2003 के बाद है यह 2007 वाले में है यह चीज 2007 में है और जब 2003 में जाओगे तो 55,536 आपका क्या होगा रो होगा इसमें रो जो होगा वो 55,536 है और जो कॉलम होगा वो बहुत कम होता है कॉलम कितना होता है कॉलम कितना होता है दो सो 56 जो कॉलम होता है वो आपका वो 256 होता है 65,536 नहीं 65,536 रो जो है वो आपका किसमे है वो आपका 2003 वाले में है और उसके बाद आओगे तो 10,48,586 और कॉलम 16,384 और 2003 में कॉलम की संख्यास आए 256 होता है देख लेना यह याद कर लेना पूस्ता भी है what is the minimum और maximum जोम ms word में minimum और maximum जोम क्या होता है 255 होता है यह 256 होता है एक बार clear करो 255 होता है 256 होता है मुझे तो लग रहा है 256 होता है 256 होता है आप लोग क्या है देख ले ना उसको 256 ही होता है यहाँ देखो अगर मैं बात करूँ minimum and maximum जूम word की बात कर रहा है तो word में 10 और 500% होता है और powerpoint और excel में 400% होता है तो यह b answer आपका क्या होगा correct होगा इसका b answer correct होगा 256 नहीं होता है तो तुम्ही लोग में से कुछ लोग बोल लाए 256 होता है चेक कर लो चेक कर लो 256 होता है 256 होता है चेक कर लो is a feature of microsoft powerpoint 2016 by which you can copy your animation already existing in the object from there to another object तो उसको क्या बोलते हैं बताओ वो feature microsoft powerpoint का क्या काल आएगा है जब हम किसी animation जो already exist है किसी में उसको हम copy करके दूसरे object में paste कर दें वो क्या काल आता animation repeater animation copier animation selector animation painter यह मैंने question भी करा है आप लोगों को कहां चेक की हो आसीस कहां चेक की हो किस पे देखे हो कि 255 होता है अधेंटिक जो होता है अधेंटिक जो होता है जोटकर की जाटकर हो आटका की हिस विटो होता है अधेंट जो ख क्रेंट टाइम और देट इन डॉक्यमेंट क्रेंट्ट वॉजग नोट पेड date और time आपको बताना हो तो किस shortcut की से होगा Microsoft की देखो साइट में जो भी authentication information लेना खास कर ये सब road, table, column कैसे कैसे change हुए 16 तक तो यही है और NIS में क्या change हुआ अभी उतना नहीं पता है लेकिन मुझे लग रहा है जितना इधार है उतना उधार भी होगा इसका क्या answer होगा इसमें answer बताब which shortcut की is used to enter the current time and date in a document in notepad notepad में आपको अगर current document आपको date or time करना हो तो कौन सा shortcut की अपना होगे F5 चलो ठीक है तो answer क्या होगा F5 से आप क्या करोगे note which shortcut is used to enter the current time and date in a document created using notepad ठीक है तो F5 से होगा अगरा क्या है when a typing text the right margin is faced to the insertion point will automatically return to the beginning the text this frame is called बोला जब हम type करते हैं text को right margin is faced to insertion point will automatically return to the beginning the text this frame is called drop cat word word art और या clip art वो क्या कल आएगा word wrap कल आएगा जो आपका right side में जो margin छूटता है वो रेपिंग ही कल आती है तो उसको word wrap ही कहा जाता है आट रोब तो और clip art तो ये नहीं होगा drop cat क्या होता है जब किसी का पहला letter बड़ा होता है जैसे ऐसे newspaper में देखे होगे तो उसी को drop cat कहते हैं तीन होता है by default the meaning of character operator in ms excel इसका क्या meaning होता है operator का इस operator का तो इसका meaning होता है exponential ठीक है exponential ये power होता है अगला है ये person 96 अपर clean में लिखा है तो ये क्या हो जाएगा अपर clean में यहाँ पर ये type करने वाले ने गलत लिख दिया यहाँ यहाँ पर ऐसे होना चाहिए ऐसे था अपर clean में ऐसे होगा तो इसको अपर केस में बदल देगा किस में बदल देगा अपर केस में बदल देगा तो ये clean में हो जाएगा option a si हो जाएगा यह clean में होगा उसको अपर में बदल देगा ऐसे clean में होगा ठीक है 97 देखलो ms powerpoint which of the following effect would you use to dotted appearance of a new slide through the old slide in a slide show क्या कहा जाता है powerpoint में which of the following effect would be used for dotted appearance of a new slide through old slide show जब dotted करके एक आता ना जब एक slide show से दूसरे slide show में जाते हैं तो वह अजीब सा dotted dotted करके जब आता dotted appearance दिखता है transition दिखता है उसको क्या करते हैं उसको dissolve करते हैं क्या करते हैं dissolve करते हैं which is smallest and largest font size available in the font size tool जब आपसे font size tool की बारें बात करें तो आप minimum art maximum भाबतर बोलोगे 99 the style of drawing horizontal line through each word is card ठीक है हर एक word पर मालने यहां पर मैंने name लिखा और यहां पर एक horizontal line खीच दिया तो इसको क्या कहते हैं इस cheese को क्या कहा जाता है strike throw कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है strike throw कहा जाता है the bullet style can be selected from the menu ठीक है the bullet style can be selected from the menu किस menu से करते हो view edit insert या format जल्दी से बताओ जो bullet होता है आप कहा वो किस menu से करते हो जो bullet क्या बोला the bullet style can be selected from the menu view edit insert या format क्या answer दोगे इसका देखो बुलट आपका home वाले में होता है और कहां होता है और कहीं होता है format में देखो यहां पर बोला कि किस में होगा the bullet style can be selected from the format menu कहां से format menu से आप क्या करोगे select करोगे format menu से select करोगे आप चलो तो यह 100 questions आपके रहें ठीक है इसमें क्या करोगे format menu से आप select करोगे format menu आपको दिखता नहीं है जब आप dialogue box खोलोगे न format वाला तो उसमें आपको आएगा वा डायला बॉक्स जो होता है font वाला उसमें आपको format menu आता है ठीक आजाओ तो यह आपके आपको बहुत बहुत धन्यवाद आप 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 नवस्कार मैं आसी स्पाठक आप सभी का शुआखत करता हूं आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बार सेशन को जुड़दार तरीके से सेयर कर दीजिये UPPCL और JCA के लिए Computer Special Class आपकी लाइव हो चुकी है जिसमें हम डिसकस कर रहे हैं Microsoft Office Suite के बारे में 2 session हो चुका है 100 question हम कर चुके हैं आज के session में भी 50 question होंगे तो सभी लोग जो लोग भी इस 50 question को करना चाते हैं सभी लोग session को share कर दीजिए और इसकी PDF जो है आप लोग मांग रहे थे 100 question की PDF आप आपके paid batch में लगा दी गई है वहाँ से आप जो है PDF को डाउनलोड करके पर सकते हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है very very good evening मिनू जी good evening शिमरन जी good evening दिपक जी हर हर महादो महादो का नाम लीजिए और एकबर session को सभी लोग share कर दीजिए जादे से जादे लोगों तक प्रगती जी good evening आसीज जी आसीज जी group में नहीं आपको एक class दी जा रही है जो paid और उसमें है आप लोग जो है paid वाले से डाउनलोड कर लीजिए अराना जी good evening चलिए प्रेम पाल जी हर हर महाद एक बार सभी लोग share करिए अविनव चोहान जी good evening महेश जी good evening प्रियंका जी very very good evening सभी लोग एक बार share करिए हिमानसो जी good evening सभी का स्वागत है चलिए शुरुवात करते हैं हम लोग यहाँ पर देखिए पहला आपका question आ चुका है आपके screen पर इसका answer comment करिए क्या सही जबाब होगा इसका answer comment करिए क्या जबाब होगा which of the following is not a type of section break section break का कौन सा इट प्रकार नहीं है odd page, next page, column या event page section break का कौन सा आपका नहीं है बोला है कौन सा टाइप नहीं है section break का एट पर बता इए अमिज जी बता रहे हैं B होगा A.R. भारती जी B. बता रहे हैं निर्मल जी C. बता रहे हैं सौरब जी B. बता रहे हैं अमिज जी B. बता रहे हैं राहुल जी column को बता रहे हैं चलिए देते हैं section break जो आपका जहाँ page break होता उसी मोता है लेकिन column break even page next page old page होता है break का लेकिन column break नहीं होता है तो C answer आपका क्या हो जाएगा सही जबाब हो जाएगा section break जहाँ आपका क्या होगा break page आता है जहाँ पर उसको जब open करोगे तो वही में आपका section break आता है उसी में ही पर लिखा रहाता है section break और यहाँ पर आपके option रहते हैं तो उसको जब देखोगे तो आपको पता चल जाएगा there are two type of page orientation portrait and एक portrait होता है और एक आपका कैसा होता है ऐसा होता है landscape उसको क्या बोलते है landscape mode कहते है तो दो प्रकार के आपके page का orientation होता है सभी लोग एक बार share करिए बहुत बढ़िया ए आंसर निर्मल जी, सौरब जी, राहुल जी प्रगती जी, अमिच जी सभी लोग एक के साथ जा रहे हैं एकदम सही जवाब है तीन नंबर question आपके screen पहे the status bar is display on the Microsoft Word window ठीक है, status bar कहा होता है top में, left में, bottom में या right में ये question कराए गया है तो ये bottom पे ही होता है जो status bar होता है yes जी, सस्त्रियकार आसीज जी का answer A है भारती जी का B, sony जी का C है frame जी का C है, सभी लोग इसमें C के साथ सही जा रहे हैं बोला MS Excel, what is the use of auto sum feature auto sum feature का क्या use होता है to get the total sum value of a value in the range of numeric save to get the total count of row to get the total count of save to get the total count of column जल्दी से बताए इसमें क्या सही जवाब होगा इसका सही जवाब क्या होगा to get the total sum value of a value in the range of numerical सेल, जो भी सेल आपका दिया होगा जो भी आप मालो यहाँ पर आपका सेल बना है यह ठीक है, और यहाँ पर आपने auto sum लगाया है, तो जो भी range का यह sum होगा, वो यहाँ पर आपको क्या करेगा, वो so करेगा तो a answer आपका क्या हो जाएगा सही जबाब हो जाएगा, जितने लोग a के साथ जा रहे हैं सभी लोग एक बार session को share करिए कामनी जी, सिमरन जी, आसीज जी अमित जी, निशु जी a answer होगा, d वाले नहीं होंगे column को नहीं count करता है चाहे वो row हो, चाहे column हो जो भी range आप select करोगे उसका आपका answer देगा what is the following reference type ये कैसा reference है mix reference, absolute, column या relative, कैसा reference है ये बताओ अरे याए class तो हो रही है आप कौन सी class होगी आपकी maximum तो हो चुकी है आपकी अप practice करो ये एकदम absolute है क्योंकि dollar sign column के बाद भी लगा हुआ है और row के बाद भी लगा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर two होगा, ठीक है बी two होगा, ये mix हो गया है तो ये absolute होगा, क्या होगा absolute reference होगा absolute reference होगा, ध्यान रखियेगा ठीक है absolute event 2 या 3 होगा यहाँ पर आपका छूड़ गया है यहाँ बोला है कि output क्या होगा इस excel formula का output क्या होगा जल्दी से बताइए इस excel formula का output क्या होगा जल्दी से बताइए इसका सही जवाब क्या होगा इसका सही जवाब क्या होगा I use G 4 होगा 6 का C होगा B होगा 4 होगा B आ रहा है 4 आ रहा है B आ रहा है चलो कुछ लोग बोलें 4 देको length ये क्या होता है जो भी आपके text होता है उसका length निकालता है तो यहाँ पर name में कितने character है 1, 2, 3, 4 character है न तो इसका answer क्या हो जाएगा 4 सही हो जाएगा बहुत बनिया 4 सही होगा जिसने दिया है answer 8 कैसे होगा MS PowerPoint presentation help you throw the presentation of MS PowerPoint presentation का माध्यम से किसके माध्यम से caption के माध्यम से wizard के माध्यम से font या color MS PowerPoint presentation help you throw the presentation of क्या font नहीं होगा शिमरें जी ये बोला MS PowerPoint presentation help you throw the presentation of caption का presentation करता है wizard, wizard का मतलब होता है जो predefined आपके text होते हैं as a template माध्यम सकते हो wizard में auto content होता है उसी का क्या करता है present करता है जो आपके wizard बना उसी को करता है b answer सही होगा अगला प्रस्ण है MS Word allow to user to type a text directly inside it जो MS Word होता है वो आपका किसमे जो है text को जो है लिखने के लिए आजादी देता है cable में, print में, callouts में या number only में देखो यहाँ पे जो option होगा callout होगा callout का मतलग ऐसे जो आपका बनता है कभी देखे होगे कि यहाँ पे कोई है और कुछ बोलना चाह रहा है ठीक है तो वो उसको donate करके यह वाले जो आपका symbol बनता है callout बोलते हैं इसको ठीक है इतना इसमें आप direct text लिख सकते हो तो वही बोला callout में आपका क्या होता है text आप enter कर सकते हो callout c answer होगा इसको मैंने आपको उस वाले में भी कराया हुआ है which of the following is not a page margin इसमें से कौन सा page margin नहीं है हाँ जैसे comic में होता है जैसे comic में होता था ऐसे वाला symbol किसी को बुलाने के लिए कोई कुछ बोलता है तो आप newspaper में देखे होगे तो उसी को बोला जाता है which of the following is not a page margin page margin क्या नहीं है top, left, right, center center का margin नहीं होता है center जो होता है वो margin में नहीं होता है center का top में left में margin आपका क्या page है और page का margin क्या होगा ये होगा उपर छूटा रहाता इधर छूटा रहाता और इधर छूटा रहाता यही तो margin होता है आपके 4 side में तो center में कोई margin नहीं होता है D answer हो जाएगा आजा अगला question what is the minimum number of row and column in what table can be जो वर्ड में आप table बनाते हो इसमें row और column की number of संख्या minimum क्या हो सकता है minimum एक और रो भी एक हो सकता है minimum row और column एक एक हो सकता है सोनी जी इसकी PDF आपके paid class में लगा दी गई है ठीक है आप फ्री class आपको YouTube पे जो PDF है और paid वाले बच्चों को मिले spread seat consist of जो spread seat है आपका वो क्या कंजिस्स कितने कॉलम रहते हैं बताओ 257 254 256 255 जब option में आपका ऐसे है तो समझ लो किसके बारे में पूछ रहा है 2003 के बारे में पूछ रहा है ना कि 2007 से उपर पूछ रहा है ठीक है क्या answer दोगे देखो इसमें extension भी जो 2003 की फाइल होती थी उसमें excel का extension xls होता था लेकिन अब क्या है XLX है ठीक है यह है 2007 के बाद से ठीक तो यहां पर 256 अभी कल ही हमने जिक्र किया था तो सी होगा इसका answer 256 करेक्ट होगा ठीक है यह ध्यान रखिएगा यह 256 होगा आजाओ बोला यहां पर बारे नंबर is used to expand the first letter of a paragraph into one or more line बताओ एक paragraph को एक से जादे line में expand करने के लिए इसमें से क्या use किया जाता है table यह तो नहीं हो सकता caps नहीं हो सकता drop या margin margin भी नहीं हो सकता drop cap ठीक है paragraph को जैसे newspaper में देखे होगे तो 1 से जादे line में लिखा रहता है ऐसे 1 paragraph तो यह तीन line ले लिया नो यह पूरा paragraph जब लिखा रहता है तो छीर क्या तो drop cap के वज़वन से होता है किसक्सकी वज़वन से होता है एक बार सभी लोग share कर खैक्रेंन को जरदार तरीकह से ऐसे कैसे काम चलेगा Microsoft Excel is a window based package जो Microsoft Excel window based package है क्या होता है spread set print style CT representation तो इसमें आपके spread set होती है ठीक है answer क्या हो जाएगा एक correct हो जाएगा ए आपका एकदम सही है जब अस्दर्स्त मादेओ का नाम लेक बार सेशन को share करो Microsoft Windows allow user to type a file name up to a character including spaces spaces को लेकर कितने character तक किसी file का नाम हम रख सकते हैं अभी कली हमने जिक्र किया था कली जिक्र किया था file का नाम कितने character तक हो सकता है maximum minimum एक और maximum कितना होगा minimum आपका एक हो सकता है और maximum 255 character हो सकता है 255 character हो सकता ए आउसर आपका सही हो जाएगा किसी भी फाइल का जो नाम होगा सेव करने के लिए वो अगला एदा special effect used to introduce slide in a presentation archive किसी कोई भी special effect हम जब slide में डालते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको क्या कहा जाता है जब slide to slide डालोगी किसी text में नहीं डाल ले हो तो वो कहला आएगा आपका क्या transition कहला आएगा और किसी text या image में डाल ले हो तो वो animation कहला आएगा which shortcut की are used to open the font size box font size box जो आता है उसको open करने के लिए कौन सा shortcut की लिए ते हैं कल एक question थाम लोका control shift f1 वो f1 नहीं f12 होगा control shift f12 टाइप राइटर ने गड़बर कर दिया था तो यह आपका print के लिए होता है किसके लिए होता है print के लिए होता है और जो कुछ लोग का रहे थे control f1 जो होता है न यह आपका hide करने के लिए होता है वहाँ पर एक्सल में ribbon को तो answer इसका क्या होगा control shift p के साथ आपका font का dialogue box खुल जाएगा font का dialogue box control shift p के साथ open हो जाएगा सब्सक्राइब कर सकते हो इसके लिए होता है इसके लिए होता है short का मतलब होता है आप increasing order में या decreasing order में कोई data offset कर रहे हो तो इसके लिए sorting वाला जो option होता है वो दिया जाता है आजा बोलना what is the shortcut key show and hide ribbon बारिंग Microsoft Excel वही आगया ना Microsoft Excel में ribbon को hide करने के लिए और show करने के लिए कौन सा shortcut key होगा हाँ सी में पढ़ा था ना sorting bubble sort hip sort merge sort क्यों पढ़ाएगी नहीं है सब हाँ तो यहां क्या होगा जल्दी से बताओ यहां control f1 अभी मैं बताया हूं control function से ribbon जो होता है आपका Excel में वो hide और show होने लगता है अगला प्रस्न देखो यहां पर क्या होगा what will the MS Excel output of the following function और लिखा है ऐसे और का मतलब इससे अगली value और क्या होगी इससे अगली value और क्या होगी जल्दी से बताओ 45 के बाद 46 odd नहीं होता है 47 odd होगा क्या होगा 47 odd होगा 347 होगा नहीं false क्यों आएगा false क्यों आएगी value नहीं point में तो इससे थोरी मतलब कि false आएगा बोला which of the following is a correct formula to check whether the value is cell A1 is even or odd whether the next display the according to if mod is close to event पर क्या होगी दो सो ची आए तीन सो ची आलेश जल्दी से बता देश्को लो इसका क्या होगा इसका क्या होगा ? to check whether the value is cell a1 is even or odd and whether the next is display according to. बता कौन सा होगा if mod a1 is 2 is close to 0 odd या even. ये तो नहीं होगा अगर 2 equal to 0 होजाए अगर इसकी value 2 से divide करने पर 0 आ जाएगा तो वो odd थोड़ी होगा. ये formula तो गलक हो गया. अगर 0 होता है तो even print करेगा नहीं 0 होता है odd प्रिंट करेगा. ठीक है? देखो थोड़ा मुला करो तो ये B वाला option सही होगा अगर mod a1 की value 0 होती है तो even otherwise odd. ये formula गलता है क्योंकि 0 होगा तो पहले true क्योंकि true condition होती है ये false होती है तो ये true होगा ये false condition होगा तो अगर ये condition true होई तो true वाला value निकालेगा तो 0 तभी होगा ना जब even होगा तब ये print होना चाहिए तो इसलिए ये वाला formula गलत तरीके से लिखा हुआ है हाँ करके देख लो भया नहीं भी स्वास है हमारे परता powerpoint window with out to you switching the full screen in microsoft powerpoint 2016 allow you to play a slide जल्दी से बताओ powerpoint window without to you switching the full screen in microsoft powerpoint 2016 allow to play a slide so reading view, note page, slide master या outline view बिना mode switch किया आपका full screen बोला आप powerpoint window without to you switching the full screen in microsoft powerpoint 2016 allow you to play slide so तो क्या हो जाएगा कौन सा reading view without reading view to you switching the full screen बिना reading view पे जाए हम slide show नहीं कर सकते है तो ये आपका option A हो जाएगा A हो जाएगा ठीक है बिना उसके slide show की सुविधा कौन देता है यहीं देता out of the following graphic list limit MS Word 2016 process a range of the process diagram to more complex graph organization diagram such as when diagram यह किस में होता है जैसे क्या हो गया मैंने कहा कि आपको और भी complex diagram हो गया when diagram हो गया कुछ आपके hierarchical type के हो गया entry type वो किस में होता है 3D model में shape में smart art में यहुएशंस में हाँ smart art में होता है when diagram किस में होता है smart art में होता है एकदम सही जबाब smart art में होता है जितने भी चीज़े होती है what is one thing that all formula in MS Excel have in common क्या इस में से एक चीज़ होता है MS Excel के formula में common they all give the text in the result नहीं they all give integer in the result नहीं they all start with an at the rate sign नहीं they all start with equal sign यह आपका सम्में common होता है कि जितने भी formula होंगे वो किस से start होगा equal to sign से होगा लग रहा है आप लोग को अब exam देना नहीं है इसलिए पहले जिन class में अच्छे खासे लोग थे लेकिन अब आप लोग के जो पढ़ने का मन है वो हट रहा है तो अगर आपके पढ़ने का मन हट जाएगा तो हम भी हट जाएंगे आपके पीछे से मेहनत करने में तो ऐसा ना करो आपके लिए इतनी मेहनत की जाती है कि questions को ढूड़ा जाता है previous year फिर आपको कराय जाता है तो फिर क्यों admission लेते हो तुम लोग courses में the place in MS Excel that display the content of the current sale along with the content of same sale is card बोला है कि MS Excel का वो अस्थान जो वर्तमान sale के विशे वस्तु को उसी प्रकार प्रदर्शित करता है एक तरह से बताओ किसमें the place of MS Excel that display the content of the current sale along with the content of the same sale is card उसको क्या कहा जाएगा जोको formula बार में जाओगे तो जो cell का address रगा वही cj formula में भी दिखाता है तो वो हो जाएगा formula बार a answer होगा formula बार in the run command dialogue box run command जब आप window के साथ window बटन के साथ क्या दबाते हो r दबाते हो तो ऐसे command कुल के आता है window ठीक है run command अब इसमें आप क्या लिखोगे कि आपका Microsoft word खुल जाए तो इसमें लिखोगे win word क्या लिखोगे win word तो यहां पर win word भी लिखोगे तभी खुल जाएगा win word.exe भी लिखोगे तभी खुल जाएगा ठीक है answer आपका b correct होगा 26 नमबर प्रशना आप आजएगे प्रगती जी निक जी आसी जी अच्छा इसका answer बताओ which of the following is a correct way to represent a sale c1 so that both the column and the row are absolute बताओ c1 को कैसे किया जाए कि row और column absolute हो इसमें से बताओ कौन सा सही होगा ए Mayor Absolute बनाने के लिए इसमें से कौन सा सही होगा देखो अगर आपको column को absolute बनाना है तो यह column होगा इसके आगे डॉलर लगा दो रो को लग बनाना है तो रो के आगे डॉलर लगा दो तो यह sign जहाँ होगा वही absolute होगा यह d answer correct होगा d answer correct होगा the shortcut key to enter आटो sum function आटो sum function 2000 मलब excel में लगाने के लिए क्या shortcut key है हाँ डॉलर आगे होगा आटो sum लगाने के लिए कौन सा shortcut key है आटो sum हाँ एकदम सही जब आप कौन दिया है एक पर देख ले I use the art plus equal to से आटो sum formula लग जाता है यह आपका c answer सही होगा 28th number question आजाओ to underline only word in a sentence leaving space between the word you can press मतलब जान लो जैसे यह लिखा हुआ है Microsoft word तो इसको underline करे इसको underline करे इसको underline करे इस space को छोड़कर जो word है उसको underline करने के लिए कौन सा shortcut key use करेंगे यह पढ़ाया है मैंने class में आप सभी को जल्दी से बताओ क्या होगा हाँ सभी लोग U को देखे नहीं तो U का मतलब underline होता है और मैंने यही बताया था class अच्छे से देखना एक MCQ भी जो कराया हूँगा उसमें भी यह question मैं कराया हूँ सब के सब D के साथ जा रहे हैं लेकिन सिमरन ने अपना answer बदल दिया C के साथ जा रही है डीपग जी B के साथ जा रहे है भारती जी C तो C वाले सही है control shift W होगा U के साथ मत जाओ control U से underline होता है लेकिन वो पूरा underline होता है आजाओ control shift U नहीं होगा control shift W होगा करके देखो ठीक है control U से underline होता है आजाओ in MS Word 2010 which tab consists of the option of changing background color of a page page का background color करने के लिए किस option में जाओगे बताओ इसमें क्या सही answer होगा बहुत बढ़िया page layout में जाओगे तो वहीं पर page layout के बाद आपका क्या होता है एक command group होता है कौन सा होता है page layout में जहां आपका page का color दिया होता है page background command group होता है उसी में page color होता है उसी में आपका ऐसे page बना होता है और ऐसे आपकी बाल्टी ऐसे लटकी राती है ठीक है तो वही page color होता है यह दहां दखना चलो अगले question पर आते हैं इसका बताओ file with the file extension is a word open in XML macro enabled document file macro enabled document file का extension क्या होता है जो macro होता है recording वाली file उसका extension बोला अगर enable हो तो उसका document file क्या होगा जल्दी से बताइए क्या होगा इसमें dot docm होगा dot docm जो होता है macro enable बताता है क्या बताता है macro enable in ms word control home is used किसके लिए यूज़ होता है move the cursor to the beginning of document जो cursor है उसको शुरुवाज से करने के लिए या move the cursor to the beginning of line या paragraph of line या all of the above control plus home से क्या होगा जो जोगा चलो a answer move the cursor to the beginning of the document होगा a answer आपका सही होगा इसका what does control shift plus control shift plus plus की effect इससे क्या होता है control shift plus plus से क्या हो जाएगा ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था और question भी कराया है भी एकदम सही super script लगेगा क्या लगेगा मान लोx की power square लिखना है तो super script लगे लगा तो अप्डेट दा फार्मूला इने टेबल प्रेस कोई भी फार्मूला अप्डेट करना है टेबल में तो क्या प्रेस करोगे कहां डिजाइन टेब में है औप्शन कहां है वहां पर डिजाइन है option के साथ जाउनर आई कहां गया एक ही चीज़वेट लगा के बैठे हो यहां design tab कहां है बताओ कहां design है option में जो रहेगा वो तो दा 2010 की का 2013 और 16 में design tab आया है न यहां यहां option में है design क्या मैं क्या wrong information दे रहा हूँ ये बताओ जाओ 2010 खोल के देखो 2010 खोलो एक बर यह option में क्या दिख रहा है तुम्हे design दिख रहा है साब साब page layout में जाओगे theme होता है page setup होता है page get around होता है जादे चलाक न बना करो जैसा option हो ऐसा किया करो फिर जाब बहुत जादे गया नहीं हो तो आते हूँ क्यों क्लास में HK भक्ति सागर जी क्या है बताईए क्या wrong information है बताओ बताओ क्या है क्या जानते हो कोई यहाँ पर चीजे मेंसन किया गया है कि कौन से वर्जन से पूछा गया है दिमाग घांच चरने गई है तुम्हारा आता जाता कुछ नहीं है बस कहदो करने के लिए जाना ऐसे करना हो आपर फिर एक्जामिनर तुम्हें बताएगा अच्छे से मिलेगा नंबर चलो इनको लगता है कभी वर्ड खोल के देखे नहीं होंगे मैंस वर्ड कैसा दिखता है लेटेस्ट बर्जन की बात करें वहाना बर्जन लिखा मैं कुछ लिखा ऑप्शन के अपने कॉर्डिंग आंसर दोगे कि अपने कॉर्डिंग आंसर दोगे कि आजाओ टो अप्डेट ए फार्मूला इने टेबल एक एक टाइम से मैं कुछ खूच के लाता हूं कि आपको एक्स्प्लेंड ना करना पड़े कहां कहां से कॉछ्चन बन सकता है तो अप्डेट ए फार्मूला इने टेबल ट्रेस दा कौन सा वड़नाम ट्रेस करेंगे F9 कीज के हम अप फार्मूला टेप पर दबाएंगे तो हम फार्मूला को क्या करेंगे बोला अप्डेट ए फार्मूला ए टेबल प्रेस दा F9 किसी भी टेबल में हमें अप्डेट करना होगा फार्मूला को आच्छा फार्मूला ऐसा नहीं है कि आप एक्सल में ही लगा सकते हो आप वर्ड के टेबल में भी फार्मूला लगा सकते हो लेकिन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है क्या गलत है भाई साथ तनी हमें भी बता दो क्या गलत है क्या गलत है तुम जाओ एक बार देख के आओ अगर गलत प्रूफ कर दो तो बताओ जाओ देख के आओ एक बार और यह आया हुआ कोश्चन है यह भी बता दे रहा हूँ कहां आया हुआ है देल्ली पुलिस कॉंस्टेबल दस कोश्चन आता है SSC के द्वारा वो कोश्चन है और जाओ आंसर की तुम्हें मिल जाओ अगर मुफट में तो ले लेना उन से नेक्स्ट कोश्चन वही तो बोलना हूँ कुछ लोग बिना देखें आ जाते हैं तीरमार में उनको और कुछ नहीं होता है दो फॉलोईंग टूल बास दिस्प्ले इन दवार अप्लिकेशन विंडो बाई डिफॉर्ट इसमें से कौन सा टूल बार डिस्प्ले करता वर्ड में अप्लिकेशन के बाई डिफॉल्ट फॉर्म टूल बार, फॉर्मेटिंग टूल बार ड्राइंग टूल बार और अब देखो कुछ चीज़ें यहां पर 2003 के सापेक्ष में पूछता है अभी आपको अगर मैं बता हूँ तो यहां से कोई भी आपका जो टूल बार होगा, जो भी ठेख रह disponर फॉर्म टूल बार, ड्राइंग टूल बार अभी के वर्डिन में आप नहीं पाओगे ठीके, अभी के वर्डिन में आप नहीं पाओगे, यह question old वर्डिन से है क्यों है क्योंकि अगर आपको option पता रहेगा कि आज के समय में कोई भी window में आपको by default यहां से नहीं दिखता है application window by default नहीं दिखता है यह 2003 में दिखता था किसमें 2003 में जब जाओगे तो उसमें आपको formatting toolbar दिखता है वहाँ पे tools option भी होता था 2003 में जब जाओगे न tools option भी होता था word 2003 में by default आपको जो बार दिखता है formatting toolbar एक होता था ठीक है और उसमें tools option भी होता था जो 2007 के बाद चीज़े हट गए तो 2003 का version होगा जो 2003 का version जिसके पास होगा वो देख लेगा भी आमसर होगा यह option भी 2003 के सापेक्ष में set किया गया इसलिए 2007 के कोई भी option नहीं है मतलब 2007 के बाद जो भी आपके बार है टैप बार उसका कोई भी option यहां नहीं दिया गया है कम chances हैं पूछने का बस the four type of mail merger main document are चार प्रकार के mail merger होते हैं जो mail merger होता है आपका कहा होता है यह पहले बताओ किसमें होता है mail merger mailing होता है page layout के बाद जाओगे reference होगा reference के बाद mailing होगा mailing में जब जाओगे तो वहां पर आपका merger होता है merger mail merger मतलब आप mail बना के mail merger का काम होता ही है जैसे क्या होता है एक ही document है suppose करो आपको किसी को invitation भेजना है तो आपने यहां लिखा dear यहां नाम यहां address तो इन सब चीजों को आप बदल सकते हो content तो आपका वही रहेगा कि मैं आपको invite करता हूँ इस दिन हमारी साधी है आना है जो भी चीजे होगा बाकी यह चीजे बदलेंगी तो वहां पर क्या करेंगे हम जब टेबल बनाते हैं पूरा पूरा लोगों का टेबल बना लेते हैं चाहिए आप पहले से बनाए हो excel में तो उसको आप क्या कर सकते हो अपलोर कर सकते हो उसमें तो उसमें आपका नाम content number address उसके थ्रू क्या रहेगा by default जितने भी आपके टेंपलेट बनाए रहोगे अपने आप यहाँ चेंज हो जाएगा जिसका जिसका नाम रहेगा phone number address अपने आप चेंज होता रहेगा उसका format होता है ठीक है तो यह किस कि परमन मिमें होता है लेटर के फर्म में भी होता है मेलिंग लेबलेट टेलोग के फर्म में होता है यह चार चीजे होती है डी आंसर इसका करे travelled अ dire through mail कर सकते हो यह mail merger यह आपका देखो क्या है कि यह आपका word का सवाल है we can insert a maximum number of column in ms word ms word में कितने column हो सकते हैं column मतलब आपके table में column table में कितने column हो सकते हैं maximum maximum कितने column हो सकते हैं 63 column हो सकते हैं maximum याद रखना 63 अगला है which of the following is not of the merge process इसमें से कौन सा merge process नहीं है जल दी सब्सक्राइब प्रिव्यू दा मर्ज रिजल्ट फॉर्मेट में डॉकुमेंट एडिक डाटा सोर्स आइटेंटिफाई दा में डॉकुमेंट देखो यहां पर जो बोला प्रिव्यू दमर्ज रिजल्ट मर्ज रिजल्ट जो आएगा आप जब मर्जिंग करोगे mail मर्जी तो उसको प्रिव्यू देख सकते होगी क्या क्या है किसका लेक्टर कैसे कैसे है कैसे जैसे मैंने बताया एक फार्मिट आप बनाओगे लेक्टर का आप इनिविटेशन कार्ड का के डियर यहां नेम लिख दोगे छोड़ दोगे अड्रेस लिखके छोड़ दोगे ठीक है तो मोबाइल नमबर लिखके छोड़ दोगे बाकी आप पूरा लिख दो जो भी इनिवि उसका अड्रेस आ जाएगा उसका मोबाइल नमबर आ जाएगा तो ऐसे इनिविटेशन कार को आप देख सकते हो प्रिव्यू कर सकते हो ठीक है तो यह हो सकता है फार्मेट दा में डाकुमेंट नहीं में डाकुमेंट को हम फार्मेट नहीं कर सकते हैं डेटा सोर को एडिट अभी देखो ठीक है तो भी आंसर आपका यह नहीं हो सकता है बोला थीजर्स टूल जो होता है एमस वर्ड में किसले यूज कई आया था स्पेलिंग सजेशन के लिए सिनोनम्स या एंटोनेम्स वर्ड के लिए ट्रांसलेट किया नन अब दीज तो यह जो थीजर्स होता है डिक्सनरी होता है इसमें सिनोनेम्स और एंटोनेम्स का वर्ड होता है क्या होता है आपके विलोम या परिवाची जो होता है वो चीजे इसमें होती है भी होगा ट्रांसलेट के लिए नहीं यूज होता है em s word from what does ruler ruler मतलब जो उपर ruler ruler दि Vergleich आपका यहां पे ruler होता है यह सपौर्स करो है आपके उपर के tag हो गये यह ribbon हो गया और यहीं पर आपका ruler आता है यह ruler आता है इक ruler आता होरिज़न्तल और वाटिकल ruler होते है तो वहीं बोला है कि यह ruler जो होता है वो किस लिए होता है, to set a tab, to set an indent, to change page margin, all of the above. देखो, tab को भी आप set कर सकते हो, tab की space कहां हो, तो ऐसे इसको margin से, indent भी set कर सकते हो, indent मतलब left या right बात होता है, page के margin को भी ruler से set कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, all of the above कर सकते हो, डी answer इसका सही होगा, चालिस नमबर प्रस्ट, which menu in MS Word can be used, change character size and type face, ये भी आपको नहीं मिलेगा, ये भी आपके जो हैंदे को view, tools, format, data, ये जितना भी है आपका, ये आपका 2007 का नहीं है, ये 2003 से जो पिछले version है, उनका menu दिया हुआ है, क्योंकि अभी के menu में सिर्फ आपको view मिलेगा, बाकी और नहीं मिलेगा, tools भी नहीं मिलेगा, अभी के menu में जाओगे, तो आपको tools भी नहीं मिलेगा, हाँ, उसके बाद excel में जब जाओगे, excel में जाओगे तो आपको data तो मिल जाता है, लेकिन format और tools नहीं मिलेगा, एक्सल में जाओगे, तो data तो मिल जाता है, लेकिन format और tools नहीं मिलता है, कान फटे जा रहे हैं, अब आज कम कर लो, आसुतोस, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, which menu in ms word can be used, word की बात किया है, तो word में न data अभी हमें देखने को मिलता है, न tools न format से view देखने मिलता है, तो 2003 में जो हमारा था, वो आपको क्या मिलेगा, format मिलता था, जहाँ पर आपका क्या कर से, change the character size, size के और उसके face को हम change करते थे, किसमे, format में जाके, format में जाके, ठीके, format में जाके हम size जो अभी हम लोग home में करते हैं न, text की size होईज, उसको, what is the extension of file in ms word 1907 से लेकर 2003 तक, कौन से extension होता था, 2003 तक document का extension DOC होता है, क्या होता है, DOC, और .docx जो होता है, वो किसका होता है, वो आपका 2007 के बाद से होता है, 2007 के बाद जितने version आए, और अगर आप कहें DOCM क्या होता है, तो macros, macros enable होता है, क्या होता है macros अगर enable है आपके file में और save कर रहे हो तो यह हो जाएगा तो अभी answer क्या हो जाएगा DOC हो जाएगा ठीक अगला प्रशना वाई header and footer use in ms word क्यों header footer ms word में use करते हैं to enhance the overall appearance of the document document के appear को enhance करने के लिए to mark the starting of the page to make a large document more readable to allow a page header and footer to appear on a document when it is printed किस लिए header footer हम लोग इस्तमाल करते हैं बताओ यहां देखो to allow a page headers and footers to appear on the document when it is printed भाई हम header footer इसलिए तो लगाते हैं कि जब भी हम print कराएं तो header footer है जब मालो किताब है किताब में header or footer लगा रहता है footer में आपकी information दी रहती है यहां पर page number होता है header में आपका topic नाम दिया रहता है फिर बीच में content होता है तो वो उस purpose से लिए लिए रहता है कि यह print हो ऐसा हो कि नहीं प्रिंट ही ना हो ठीक है तो the answer इसका सटीक होगा in ms word shortcut की shift or delete is used to delete the selected item permanently without placing the item in the recycle bin या copy the selected item rename the selected item नहीं नहीं होगा नहीं होगा create a shortcut to the selected item नहीं यह भी नहीं होगा यह क्या होता है shift or delete की जब दबाओगे आप तो permanently बिना recycle bin में जाए कोई चीड डिलीट हो जाती है ठीक है answer ए आपका सही जबाब होगा 44 नंबर प्रस्ण आपके screen पर है बोला what is the default number of line देखो आज word सबसे ज़्यादे word के question है word के पूरी तरह आपको maximum question में करा दिया इसके बाद वाले में excel जादे रहेगा ठीक है in the default number of line the drop और drop cap ठीक है इसमें बोला है कि जो number of line होती है जैसे drop cap जब हम लगाते हैं तो by default कितना number कितनी line लेता है लेटर कोई भी by default कितनी line लेता है वह आपसे पूछ रहा है तो by default तीन line लेता है अब maximum इसका कितना होता है maximum आपके 10 line होती है drop cap में जब जाके देखोगे वहाँ पे और drop cap कहां होता है बताओगे कोई जो drop cap है आपका वो कहां होता है जल्दी से बताओ कोई drop cap कहां होता है जब आप insert में जाओगे और text command group में जाओगे जो header footer के बगल में text command group होता है उसमें आपका word art के बगल में जहां word art रहता है न ऐसे उसी के बगल में ऐसे drop cap लगा रहता है जब उसको आप उस पर click करोगे drop cap पर drop down करोगे तो वहां none drop paid margin आता है और जब drop cap option पर click करोगे तो वहां पर आपका आता है line to drop distance from text ठीक है आंसर by default 3 होगा इसका सही अब 45 नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए अब बुकमार्क is an item or location in a document that you identify name for future reference which of the following task is accomplished by using bookmark बुकमार्क करने पर हम कौन सा काम कर सकते मताओ to mark the ending of a page of a document to quickly jump to a specified location in the document to add hyperlink in a webpage none of the list अगर आप किसी चीज को बुकमार्क किये हो कहीं जाकर तो आप क्या करोगे जो भी बुकमार्क किये हो document में उसी पर direct jump हो जाओ है ठीक है बुकमार्क का मतलब आप उस चीज पर उस text पर direct पहुँच जाओगे to quickly jump to a specific location in the document जिसको भी बुकमार्क किये हो पेज को किये हो किसी टेक्स को किये हो तो वहाँ आप पहुच जाओगे बी answer एकदम सही होगा 46 नंबर प्रस वाट इस दा maximum number of line you can set for a drop cap maximum number कितना कर सकते हो अभी हमने बात किया 10 हो सकता है maximum जो drop cap में line जो होगी वह maximum 10 हो सकता है how can you insert a sound file in your word document word document में अगर sound file insert करना हो तो किस process से insert करोगे जल्दी से बताओ word file में अगर sound आपको insert करना हो तो किस से करोगे बताओ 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 क्या होगा from insert sound menu option from insert file menu option from insert object menu option ठीक है या none of these क्या होगा इसमें से answer बहुत बढ़ा अब्जेट menu option ये टेक्स्ट वाले command ग्रूप में होता है क्या है from insert object menu option से आप कर सकते हो sound file को बोला मेक्रोस क्या होता है small program create in MS Word to automate a repetitive task by using VVA visual basic जो है array होते हैं उससे small added on a program data install afterwards if you needed then programming language that you can use the customized MS ये नहीं होता है large tools in word such as mail merger नहीं क्या होता है कोई भी आप repetitive task कर रहे हो उसको क्या करता है as a recording का काम करता है उसको record कर लिए जहां जहां यूज पड़ा वो shortcut की बना है उसको paste करते चले गए तो यह small program होता है जो create किया जाता है MS Word में जो क्या करता है repetitive task को handle करता है a answer correct हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका answer a correct हो जाएगा 49 a template store template जो होता है store किया रहता है क्या store करता है graphics text style macros customize word command setting auto text entries आजाओ यह क्या हो जाएगा all of the above हो जाएगा क्या हो जाएगा graphics भी होता है customize word भी होते है आप word को customize कर सकते हो template में हैसा नहीं जो बना है उसको बना ही रहेगा उसको अपने हिसाब से change भी कर सकते हो auto text entries भी होती है उसमें ठीक है तो यह सब ही होता है आपके template में पचास number question what do you mean by vertical separation between column वर्टिकल सेपरेशन जो होता है column के बीच में उसको क्या कहते है orientation कहते हैं गटर कहते हैं margin कहते हैं या index कहते हैं क्या कहते हैं जैसे आपका वाटिकल सेपरेशन मतलब बटिकल यह हो गया column के बीच में आप मालो page है आपका इस page को अगर दो column में किया जाए तो यहां पर आपको space दिखता है यहां से यहीं तब लिख पाते हो आप यह से यहीं तब लिख पाते हो यह space आपको इधर column में भी होता है तो उसको क्या कहा जाता है गटर, गटर margin आपके सिर्फ उसके लिए होता है printing जो आपका छोड़ा जाता है उसके लिए देखो जब column में जाते हैं जितना भी column करोगे तो यह जो space होता है यह भी margin ही कहा लाता है यह भी क्या कहा लाता है margin ही कहा लाता है c answer होगा c answer होगा margin कहलाएगा ठीक है तो यह 50 प्रस्ण हुए अभी तक हम ms word के maximum प्रस्ण आपको करा दिये हैं अब इससे जावे हमें नहीं रखता है कि आपको exam में मिलेगा ठीक है लेकिन last time एक और चीज़े मैं बोलके जा रहा जिसके पास 2007 के बाद जो भी word होगा उसके सभी menu bar को देख लेना एक बार open करके कि हर menu bar में कितने command group हैं क्या हैं कितने command group हैं कितने command group हैं और उस command group में कितने command हैं यह जरूर आप लोग देख लेना यह बहुत ही जरूरी है हो सकता है कुछ image से ही photo खीच के photo दे दे जैसे computer operator मे word art world art होता है नाтаयसे यह बना रहाता ऐसे उसी का photo खीच के दे दी अता किए क्या होता है मालों आपसे एक photo कीच के ऐसे पूछ दे किये किस चीच का symbol है सबोस करो ऐसे खीच के दे यह inacces का symbol है तो आप रहें जारूरी है आपको word उस करने में ठीक है तो इन सभी को इस बात को मैंने जो बोला कि menu option खोल लेना उसके हर command group को अच्छे से देख लेना किसमें क्या-क्या चीजे हैं ठीक है बाकी Monday कल भी class लेंगे तो कल हो सकता है हम लोग एक्सल को पढ़ाएंगे Excel की जितने question होगा वो जादे से जादे मैं कराऊंगा अभी तब mix ही करा रहा था लेकिन आप जो है थोड़ा-थोड़ा सभी के करा रहा हूँ जो बचे हुए question है ठीक है कुछ previous year है और कुछ बचे हुए question है इसमे चलिए लेकिन हाँ थोड़ी आप लोग share करो संक्या बल को ब क्या है एक महेना कोई time नहीं होता है व्य साफ ठीक है और जो JAY-C,O पहले हार मानके बैट गए हो कि नहीं पढ़ेंगे एक्जाम में इतना जल्दी हो गया तो वहीह बाथ है कहा जा सकता है कि पहले ही, अगर आप हार मान गए हो तो मन के हारे, हार है और मन के जीते, जीत वही वाली बात है अगर मन से हार मान गए हो तो भाईया पहले ही हार मान जाओगे चलिए तो एक बार ये काम जरूर कर लेना आपके पास लेपटॉप है तो ये चीज जरूर करना क्योंकि विजुलाइजेशन से कुष्टन आज काल बनने लगे हैं नए ट्रेंड में देखने को मिलते हैं चलिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद कल फिर हम लोग मिलेंगे रात्री सेवन पीम पर चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद मोहन जी तो एक बार सभी लोग सेशन को जरूर सेयर करो दोस्तों को बताओ कि हाँ यहाँ पर इतने अच्छे कोशन्स कराए जाते हैं और जो मैं अल्रेडी इतना हर एक पार्ट से कोशन्स लेकर आता हूँ कि कोई पार्ट आपका छूटे ना जी टाइपिंग ऑनलाइन होगी स्क्रीन देखकर होगी नमस्कार मैं आसी स्पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बार सेशन को सेयर कर दीजिए क्लास लाइब हो चुकिये सिमरन जी वी अर लाइब नौ जुगल प्रताप जी वेरी वेरी गुड इवनिंग आयूस जी कृष्ण कुमार पांडे जी गुड इवनिंग पारुल जी नौ लाइब चलिए शिवांगी जी वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी लोग खुश रही है मस्त रही है स्वस्त रही है अभिनो चोहान जी गुड इवनिंग, शिमरन जी गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है चलिए आज जो है आपका MS Office जो है वो समाप्त हो जाएगा फिर कल से हम लोग computer fundamental के questions स्टार्ट करेंगे fundamental जो है कि general सा hardware, software, memory इन सब को mix करके questions को करेंगे धिरेंद्र जी, गुड इवनिंग, पारूल जी, चलिए एक बार सभी लोग session को share कर दो फिर question और answer के तरफ हम लोग बढ़ेंगे शौरप 100 question की PDF लगा दी गई है नीचे जाके देखना जो आपका batch है ना उसमें लगा दिया गया है आप लोग जाके एक बार देख लो लेकिन आप लोगी संख्या बल बहुत कम है ऐसे कैसे काम चलेगा बताओ एक्जाम देना है योगेंद्र जी वेरी वेरी गुड इवनिंग श्वागत है चले लेटना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं question को देखो यह रहा पहला question आपके screen पर आ गया है इसका answer बटाई वाट इस दडिफॉल्ट लेफ्ट मार्जिन इन वर्ड शिफ ऑफिस से कितना करोगे मैक्सिमम हो गया भाई जो मार्जिन आप खोलोगे न पेज का तो यहां आपसे 2003 का पूछा है तो मैंने आपसे बता है 2007 के बाद आपको सवी वर्जन में common मिलेगा लेकिन 2003 संतानवे से लेकर 2003 तक जो है इसमें आपके सेम फीचर थे और 2007 से लेकर 2019 तक की बात करें तो मैक्सिममम फीचर इसमें सेम है पहला answer होगा 1 चलो 1 दे रहे हैं नई 2.5 बता रहे हैं योगेंद्र चलो हाँ थोड़ी सी गलबर कर रहे हो जो आपका left margin होता है default अगर जो होता है default आपका margin अगर जो खोलोगे word में तो default margin का अभी 2000 अगर हम 10 की बात करें तो सब 1111 होता है top, bottom, left, right लेकिन जब 2003 की बात करते हैं तो उस समय 1.25 होता था कितना होता था 1.25 होता था 2.5 नहीं 1.25 याद रखते हो ठीक है अगला question हम बढ़ते हैं what is the maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए हम maximum कितना font size use कर सकते हैं इसका answer जल्दी से आप लोग comment के माध्यम से बताओ कि क्या सही जबाब होगा 16, 13, 72 कुछ लोगों का रहा है 72 देखो option में ये कहीं नहीं दिया है ये बोला maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए आप कितना font size यूज कर सकते हो आपको कहीं ये नहीं दिया है कि जो font style का drop down होता है उसकी बात नहीं किया है question incomplete नहीं है आयूज जी साफ साफ लिखा है कि what is the maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए maximum font size कितना आप apply कर सकते हो ठीक है अगर question 72 के भी हाग पे पूछा तो वह formatting toolbar जरूर पूछता ठीक है 163 नहीं होता है 1639 होता है option B होगा आप उस पे मारना search करना 1639 होगा चलो हिंदी इंगलिस से क्या लेना देना है question तो बहुत आसानी है na question तो हिंदी इंगलिस से मेनू आप चूज करोगे format में कहां होता है योगेंद्र कामनी जी इंसर्ट बता रहे हैं शोनी जी इंसर्ट बता रहे हैं बिंदिया जी इंसर्ट एकदम सही जो इंसर्ट के साथ जा रहा है इंसर्ट में जब जाओगे तो सबसे last command group जो आपको मिलेगा वो symbol का मिलेगा उसी में आपका symbol का sign यह रहता है ठीक है उसी में आपका रहेगा अगला प्रशना आपके screen पर आ गया है वाज ओर्जिनली डिजाइन टू रिप्लेस वर्ड एज यू टाइप आटो करेक्ट में क्या होता है जैसे क्या होता कोई चीज लिखते हो तो वह गलत होता है तो उसको आप्रमेटिक करेक्ट हो जाता है तो वह क्या होता है ग्रेमेटिकली इंकरेक्ट होता है sought and repetitive होता है या miss spelled होता है या none of devil होता है जो autocorrect है वो किस पे काम करता है जब आपकी miss spelled हाँ सही बात है grammatically error नहीं आपकी spelling जब mistake होती है एक बार सभी लोग share कर दो हर हर महादयो का नाम लेकर जब आपकी spelling mistake होती है तो वो आपका अलग दिखने लगता है आपके mobile के keyboard में भी जब आप typing करता हो तो वही feature काम करता है तो जब miss spell होता है तो वो अपने आप वहाँ पे आजाता है spelling आप सही कर सकते हो किसी की spelling लिख रहे हो कुछ चीज भूल गए आपको कोई लेटर तो अपने आप वहाँ पर rate बन जाएगा और आप वहाँ से क्या कर सकते हो चूज कर सकते हो कि इसका सही spelling क्या होगा right click करके आजाओ in word the mailing list merge mailing की जो list होती है उसको क्या कहा जाता है data source कहा जाता है sheet कहा जाता है data sheet कहा जाता है या source कहा जाता है जब मैंने कहा था आपको mail merging करते हो तो mail merging के समय आपको एक database type कर तयार करना पड़ता है ठीक है तो उसमें आपको नाम, address, phone number यह सब लिखते हो उसी के according जो आपके merger envelope होता है जो भी होता है उसको आपको भेजना होता है तो उस चीज को क्या कहा जाता है यह आ रहा है बहुत बढ़े है जिसका answer data source आ रहा है बैतरी नहीं डेटा सीट तो आपका excel में होता है सीट जो होती है यह जो होता है डेटा सोर्स होता है यह answer सही होगा यह answer correct होगा अगला question है what is the default font size of a new word document based on normal template ठीक है default अच्छा जहां पे कोई version न दिया हो आपको तो आप answer किसको मारोगे अगर option में दोनों चीज दिया हो अभी मैंने जैसे मैं बताऊंगा आप लोगो को कि ऐसे प्रश्ण में किस option को जादे prefer करोगे suppose करो जैसे यहाँ पे यहाँ पे बोला what is the default font size of a new word document based on normal template नॉर्मल template में अगर आपका font size क्या होता है तो सबके answer 11 point आ रहा है कुछ लोग लग रहा है नहीं laptop देखते हो चाहे वर कभी खोल के नहीं देखते हो कि आपका by default font क्या होता है और मैंने पढ़ाया भी है आप लोगों को class में मैंने आपको दिखाया है कि by default जो आपका font होता है वो calibrary ठीक है यह होता है और body यहाँ पे लिखा रहता है और इसका जो size होता है वो 11 होता है यह जो आपके 2007 है उसके बाद से जितने version है उसमें होता था लेकिन समतानवे से लेकर अगर हम 2003 की बात करें तो यहाँ पे times new roman होता था क्या होता था times new roman होता था और इसका by default जो size होता था वो 12 point होता था समझ गए मेरी बात को तो यहाँ अगर version आपको नहीं दिया है और option भी देखो 12 तो दिया नहीं है अगर दिया भी रहता तो आपको maximum 2010 को मार के करना है ठीक है मतलब recent को मानना है ठीक है recent को मानना मतलब 2007 के बारे मानना है तो यहाँ 11 देंगे 11 point by default हमारा font size होता है समझ में आगे सभी को चलो अगला को है what is the default font used in MS Word 2016 क्या होगा इसमें से Times New Roman, Arial, Algarian या none of the above क्या सही जबाब होगा जल्दी से बताओ एक बार सभी लोग मादेयों का नाम लीजिए और session को share करिये भाई कैसे कम एक्जाम लगा हुआ है यहीं पर UP PCL का भी है और JCA वालों की भी computer आनी है लेकिन कोई serious नहीं है ऐसे पढ़ाई करोगे चलो DDFD Arial होगा अभी अभी मैं बता के गया हूँ और उसके बाद भी गलती कर रहे हूँ What is the default font used in MS Word 2016? 2016 पूछे 10 पूछे 19 पूछे बच्चो तो मैंने कहा 2007 से लेकर अभी तक जो version है और 97 से लेकर 2003 जो version है यह एक category के हैं और इधर वाले एक category के हैं तो कैसे आप लोग answer दे रहे हो कि Arial होगा Arial नहीं होगा none of these होगा क्योंकि answer जो होगा वो आपका वो calibrary ही होगा यह वाला ठीक है? यही font आपका होगा by default इसमें समझ में आ रहा है? चलो तो यह गलती मत करो भाई छोटी सी गलती है which indent marker control all the lines except first line ठीक है? first line को छोड़ कर बाकी में indent लगाने को क्या कहा जाता है? ऐसे indent लगता है आपका तो उसको क्या कहा जाएगा? left indent marker, first line indent marker, right indent marker या hanging indent marker हाँ, Calibri is the default font size बहुत बढ़िया है, इसको क्या कहा था? जब भी आपका front line same हो, बाकी line में आपके indent लगे हो तो ऐसे को hanging indent कहा जाता है hanging indent marker कहा जाता है, बहुत बहुत बैतरी इन जबरदस्त how many different position can you see a drop cap? drop cap मैंने बताया था, उसकी line भी बता दिया, maximum कितना होता है, by default कितना होता है ठीक है, लेकिन जब आप drop cap को choose करोगे, उस पे click करोगे, जो drop down बनके आता है तो वहाँ पे आपका एक normal करके होता है, ठीक है, और क्या होता है, एक जो होता है, आपका drop होता है एक क्या होता है, और तीसरा जो position होता है, वो margin होता है क्या होता है, margin, ठीक है, margin होता है dropped मतलब थोड़ा बीच में हो जाएगा margin मतलब थोड़ा margin के पास आपका drop cap लगेगा तो actual में आपके कितने position होते हैं पोजीशन आपके पूछा है none कोई position नहीं होता है नहीं गलत जा रहे हो ये जो none होता है none मतलब होता कि कोई position नहीं तब drop cap लगेगा ही नहीं नन का मतलब लगेगा नहीं लेकिन इन दोनों में drop cap लगता है तो इसलिए इसको position कहा जाएगा दो ही position होते हैं कितने होते हैं दो ही position होंगे हिंदी में मैं बोल दे रहा हूं देखो drop cap को drop के बोलेंगे यहां बोला how many different position कितने position होंगे मतलब अस्थान होंगे किसके drop cat लगाने के आप word खोलना word में आप जब क्या करोगे word में किसमें होता है drop cat यह बताओ जब insert में जब जाओगे तो insert में ऐसा symbol आपको दिखता है drop cat का और यहाँ पे जब आप symbol को click करोगे तो आपके सामने ऐसे खुल के आता है लेकिन पहला यह होता है कि none का none का मतलब होता drop cat मत लगाओ ती वो कोई position नहीं होगा आपका क्या होगा वो कोई position नहीं खलाता है उसके बाद से एक आपका बना रहता ऐसे और यह होता है इसको कहा जाता है आपका क्या dropped और एक आपका ऐसे बना रहता है और ऐसे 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 होता है ठीक है वो ध्यान रखिएगा एक मतलब आपका पूरा ऐसे होता और एक आपका ऐसे ऐसे होता है इसको कहा जाता है dropped इसको कहा जाता है margin in margin ठीक है क्या बोला जाता है in margin इन मार्जिन बोला जाता है तो पोजीशन बेसिकली आपके लगाने की एक यह हुआ और एक यह हुआ दो ही पोजीशन हुए आंसर टू होगा आप इसलिए मैं बोलता हूँ आपको मैनू सभी ओपन करके जरूर देखना है समझ गया न तो देख लो समझ जाओगे वीच आपड़ फालोएंगि इस इस तुक्रियेट न्यूस्पेपर स्टाइल कॉल्ण इसमें से बताव न्यूस्पेपर स्टाइल कॉलम हम किससे यूज करते हैं कैसे क्रिट कर सकते हैं फॉर्मेट कॉलम टेबल इंसर्ट टेबल या फॉर्मेट टेब या इंसर्ट टेस्ट बॉक्स जो को न्यूज कंप्यूटर नहीं है आरे कंप्यूटर होना बहुत जरूरी है यह आपको सबसे अच्छा अगर कोई टीचर पढ़ा सकता है वह मैं नहीं हूं वह आपका कंप्यूटर है सिंपल सी बात में बोल ला हूं पोस्ट की पावर कौन से पोस्ट की पावर यहां वहला विच अपड़ फोलेंग इस तो क्रियेट अन्यूज पेपर स्टाइल कॉलम न्यूज पेपर हमेशा इस तरह लिखा जाता है कॉलम में तो उसमें क्या फॉर्मेटिंग फॉर्मेटिंग कॉलम में ही लिखा जाता है इसलिए आंसर ए होगा आपका उसाजी very very good evening सभी का स्वागत है कहां late late so so जग के आ रहे हो क्या तुम लोग class में आज अगला है प्राशन कि column dialogue box can be open for कैसे open करोगे जो column dialogue box होता है उसको open करने का बोला press alt oc format menu column sub menu double click on a column space in ruler all of the above मैंने एक job profile की वीडियो तो बनाई है वहाँ पर आप जाके देख लीजिए D answer होगा एकदम सही है all of the above होगा आपका alt oc जब दबाओगे आप तो आप देखो alt oc दबाने पर क्या होगा ठीक है alt oc दबाओगे तो column की पूरी formatting आपके सामने आ जाती 1, 2, 3, 4 जो भी होता है आपके column जो होंगे किस तरह से करना वो भी होगा format menu में यह format menu ले लिया इसका मतलब 2003 की बात कर रहा है क्योंकि format menu अभी 2007 के बाद नहीं देखने को मिलता है फिर double click on column space in a ruler जहां column space in a ruler में वहां पर जाके आप कर सकते हैं यह पूरा D सही है इसका which of the following is not the part of standard office suit standard office suit का कौन सा part नहीं है database, file manager, image editor, word processor बताओ MS office suit में पढ़ते तो आप लोग maximum 3 नहीं हो लेकिन और भी चीज़े होती है जैसे MSSS है का का थो लालू की तरह बोली है अच्छा इस database जो है आपका MSSS हो गया यह भी आपका किसमे होता है आपका Microsoft office suit के अंतरगत ही आता है लेकिन file manager जो part है वो operating system का part होता है image editor भी MS editor आता है Microsoft का image editor आता है word processor भी office का ही part होता है तो B answer क्या होगा यह office का part नहीं है office suit का part नहीं है समझ गए MS office picture manager आता है कि नहीं देखो MS office picture manager यह हो गया ना वही चीज है तो image editor तो होई गया उसमें edit तो करी सकते हो image को अब यहां बोलो where can you find the draw table tool button draw table tool button हम कहां पाएंगे formatting toolbar में drawing toolbar में standard toolbar में यह tables and formatting toolbar में क्या इसका सही जवाब दोगे आप लो हाँ अभी देखो जो answer क्या दे रहे है इसका d लोग दे रहे हैं चलो इसका answer तेरा का d एकदम सही है क्यों कि जो formatting toolbar है यह आपको 2003 में मैंने कहां मिलता है लेकिन जब 2007 में आओगे तो वहाँ पर आपको insert में जो यह table and formatting toolbar है यह 2003 में इंसर्ट में जाओगे इंसर्ट के table में जाओगे और table में जाओगे वहाँ पर आपको column में मिलेगा draw table वाला part ठीक है वहाँ पर draw वाला मिलेगा देखो कुछ नहीं आपको 2003 है 2003 को देखना है तो देख लो एक बार खोल के उसकी window अगर कहीं मिले तो बहुत जरूरी नहीं है लेकिन जो 2007 के बाद कोई भी आपके पास हो चाहे 2010 हो चाहे 2013 हो सम्मे सेम चीज है क्योंकि उसका base कौन है 2007 है ठीक यह आजाओ अगला है सिमर, स्पार्कल, टेक्स्ट, ब्लिंकिंग, बैक्ग्राउंड, एसेटरा, और नौन एस यह सब क्या है सिमर, स्पार्कल, ब्लिंकिंग यह word art है font style है या text effect है या font effect है इसको आप क्या कहोगे यह चीज क्या है जल्दी से बताओ यह इसे आप क्या कहोगे word art नहीं है यह आपके text effect है ब्लिंकिंग करके जो text color छूज करते हो नए effect का यह text effect होते है word art नहीं होते है ठीक है यह कैसा है text का effect होता है कि आपको sparkling हो reflection वाला हो यह सब text effect है आप देखना हो text effect में जाके what is the shortcut key you can press to create a copyright symbol यह भी कई बार exam में पूछा गया है copyright symbol को लेने के लिए आप कौन सा shortcut key use करोगे copyright symbol कौन सा होता है यह symbol जो होता है copyright का symbol होता है तो वो आपका किस से आएगा alt ctrl c से करोगे तो copyright symbol आएगा अगला प्राशन बोला how can you assess the font size tool on formatting tool bar formatting tool bar font size जो होता है font size tool का एक dialogue box खुलता है वो dialogue box आप किस shortcut key से खोल सकते हो साहिद हमने पहले भी discuss कर लिया सुभम जी खुश रहिए मस्त रहिए स्वस्त रहिए जबर्दस्त रहिए चलो करा देंगे cushion उसके भी करा देंगे तो यहाँ हो जागा control shift p के साथ जैसे ही दबाओगे तो एक dialogue box font का खुलाएगा वहाँ आपके font size सब कुछ उसके बास एक advance यहाँ आता है ठीक है उससे भी प्रस्न कई बार दिखाता है तो वह सब dialogue box खोल के देख लेना एक बार किसमें क्या क्या होता है तो यह आपका answer होगा डी इसका बोला how can you make the selected characters super script super script बनाने के लिए आप कौन सा shortcut की use करोगे इसका सही answer बताईए क्या होगा अगला प्रस्न हो इसका क्या हो जगा इसका सही जवाब क्या हो जगा सब बोलें control safety B option एकदम सही इसको तो कराया भी हूँ तो B answer एकदम सही होगा सब लोग सही हो बोला how can you increase the font size of the selected text by one point एक point अगर selected text का increase करना हो तो आप कैसे किस shortcut की से increase कर सकते हो आचा तुम लोगों में मैंने shortcut की का PDF abbreviation का PDF वो रखवा दिया उसको जरूर एक बार देख लेना एक point increase करना हो कोई भी font size तो आप इस से करोगे ठीक है और decrease करना हो तो उससे उल्टो वाले से करोगे ठीक है अगर एक point decrease करना हो तो इस से होगा ठीक है तो answer यहाँ पर A answer correct होगा 19 नमबर बोला है what is the smallest width of a column column का कोई भी आपका जिस से मालो यह column है इस column की smallest width क्या होगी सबसे ठीक है 0, 0.5, 1 या 1.5 जल्दी से बताइए 0.5 वाले एकदम correct है 0.5 होता है how much space in minimum must be provided between columns column के बीच में column के बीच में कितना space आपका provide किया जाता है 0, 0.5 या 1 या 1.5 1 नहीं होगा इसका जो होगा वा 0 होता है जो column का space होता है कि एक column आपका यह है फिर दूसरा column उसके बीच में कहा space होता है एक column आपकी यह हो गई ना दूसरा column यह हो गया तो इसके बीच में space कहां देखने को मिलता है जैसे मालो आप दुख यह column है ऐसे row चलता है तो यह column आपका यह है यह column यह है तो column यह वाला part हो गया इसके और इसके बीच में space कहां देखने को मिलता है तो वो zero होगा बोला which of the following position is not available for font on MS Word अब बताओ यह क्या है यह कभी खोल के देखे ही नहीं होगे normal, raised, lower or centered ठीक है यह कैसे यह बोल ला है which of the following position is not available for font on MS Word MS Word के font के लिए कौन सा position आपका नहीं रहता है जल्दी से बताओ यह कैसे देखोगे control, shift, p दबाओ जब control, shift, p दबाते हो तो पूरा उसमें देख लो control, shift, p जब दबाओगे तो dialogue box खुलता है यहां लिखता है font और यहां लिखता है advance ठीक है तो font वाले में आपका पूरा font से related चीज़े रहेगा ठीक है उसमें आपका complex script रहेगा effect के part रहेंगे ठीक है और जैसे ही advance वाले पर click करोगे तो advance वाले में आपके क्या रहेंगा advance में character spacing आता है ठीक है character spacing यहां पर लिखा रहता है character spacing इसी में एक होता है drop down position के नाम से इस position पर जब आप click करोगे drop down करोगे ऐसे तो उसमें आपके तीन चीज़े दिखेंगे by default normal होता है तो normal raised allowed यह होंगी लेकिन centered नहीं होता है देख लेना करके ठीक है तो यह answer क्या होगा कि centered नहीं होगा d answer correct होगा आपका यह करके देखना advance में जाना position होता है वहाँ drop down को करना सिर्फ तीन चीज़े मिलेगा आपको बोला what is the maximum scale percentage available in scale drop down box अब यह scale drop down box क्या होता है देखो scale drop down क्या होता है कि आपको menu आपको अगर कुछ जो है ribbon आपको extra लगाना हो जो menu होते हैं उसमें तो आप file में जाना ठीक है जब file वाला option होता है ठीक है practically done चलो बहुत बढ़िया practical भी done करते रहो file वाला जब आप होता है file में जाना file पर जब click करोगे तो आपका एक ऐसा खुलके आएगा यह वाला portion यह से वे सब कुछ लिखा होता है तो यही पर एक option आता है उस option पर click करना help में help में option आएगा उस option पर click जब करोगे तो आपका क्या आता है उसी में उसी में आता है advance या customize ribbon क्या आता है customize ribbon customize ribbon करके आता है ribbon को customize कर सकते हो ribbon के customize में आपका क्या होता है main tab करके यहाँ पर खुलेगा जब आपका तो दो पार्ट में रहेगा ऐसे ठीक है यहाँ पर आपका customize कर सकते हो जो भी tab में जोडना चाहते हो तो यहाँ एक tab होता है design के नाम से किस नाम से design के नाम से ठीक है उसी में आपका एक होता developer के नाम से क्या होता developer जब developer में जाओगे तो we have जो बोला कि drop down box drop down box मतलब drop down list होता ऐसे drop down जैसे आप लोग कुछ select करते हो ना तो word में आप drop down list बना सकते हो तो वहीं बोला कि इस list में कितने नंबर और वह सकते हैं तो 200 हो सकते हैं drop down में कितने हो सकते हैं 200 हो सकते हैं इसको याद रखना ठीक है 200 list आप उसको तयार कर सकते हो how do you rearrange the data in ascending and descending order ascending and descending order में अगर आपको data मैंने का जब आप उसमें खोलना उसमें रहेगा ठीक है जब आप developer वाला open करना developer पर कले click करके ok कर देना तो आपका menu में developer दिखने लगेगा और developer पर जब click करोगे तो वहां पर आपको एक छोटा सा control में ठीक है देखो उसके बाद से control add-on जो आपका है हाँ कौन सा control में कहां दिखेगा सिम्रण जी देखो control command group होगा control command group में आपको तीन चीजे बनी रहेंगी ऐसे यहां image की size रहेगी और यहां वाली तो लिस्ट आपका बनेगा उस पर मौक लगवा देंगे ठीक है मौक लगवा देंगे भाई टेंसन काई लगवा रहे हूं अब बोला कैसे करोगे तो data को sort करेंगे अगर किसी को ascending ये descending order में हमें arrange करना हो उसको आप क्या करोगे data को sort करोगे a answer correct हो जाएगा बोला to select an entire column in ms excel ms excel में अगर पूरे column को xfd होता ना पूरा last वाला ठीक है ए से लेकर xfd तक अगर आपको select करना हो column को तो आप क्या यहां से दबाओगे shortcut की क्या होगा mock किसका computer के तरह है या पूरा जी मैं चाहता हूं कि तुम लोग खुद visualize करो उसी जो को तो यहां क्या answer दोगे पूरा अगर select करना हो एक साथ entire column को ms excel के तो आप कैसे select करोगे control arrow की से तो बहुत लंबा चला जाएगा ठीक है इसका जो होता वह होता control plus space bar लेकिन space bar है नहीं आपे तो none of the above answer होगा बच्चो हां बहुत बढ़िया control और space bar जब आप दबाओगे तो पूरा का पूरा select कर लोगे अगला आजाओ बोले to return the remainder after a number is divided by divisor in excel we use function ऐसा कौन सा इसमें function है जो आपको remainder return करता है चलो तो बहुत बढ़िया सब लोग जा रहे हैं कि mod जो आपका function होता है अगर हम 4 upon 3 करें तो यहां से जो remainder आएगा न यह वह हमें यह return करता है यह value mod जो function है तो answer c होगा इसका 26 number question आपसे बोला है concatenation of text concatenation का मतलब जैसे suppose करो क्या लिखा है यहां पर text लिखा है और can लिखा है तो concatenation एक function होता है जब हम उसको लगा देंगे equal to concatenate लगा देंगे जब यह लगाएंगे हम लोग तो क्या करेगा यह text और can को क्या करेगा एक साथ जोड देगा space खतम कर देगा तो बोला है इससे भी वही चीज़ होता है लेकिन आप तो function है नहीं वही बोला concatenation of a text can be done by using apostrophe explanation mark has या m% तो आप इसको ऐसे भी जोड सकते हो text m% marks लगा दो और can लिख दो जब इसको equal to लगाने के बाद जब करोगे यह चीज तो यह आपका जो output आएगा वह text can आएगा ऐसे आएगा जुडा हुआ आएगा तो m% भी concatenation का काम करता है d answer होगा m% comment can be added to a cell using हम किसी भी cell में मैंने आपको बताया था कोई excel particular इस पर comment कर सकते हो comment add कर सकते होगी आपको उसके बारे में कुछ जानकारी अगर जाओ कोई भी अगर data रखे हो यहाँ पर तो उस cell का data किस से related है आप comment के तरफ से उस पर रख सकते हो जब comment कर दोगे तो यहाँ red color में यह चीज़ देखने लगता है और जब इस पर cursor ले जाओगे तो वह खुल के comment आ जाएगा ठीक है तो वही आप से पूछ रहा है कि आप comment कैसे add करोगे तो comment कहा होता है comment आपका review tab में जब जाओगे वहाँ पर एक comment section मिलेगा वहाँ से आप add कर सकते हो d answer correct होगा बहुत बढ़िया जबर्दस्त अगला प्रस्न है which menu option can be used to split window in two टीक है split window का एक option होता है आप सभी में चाय वर्ड हो चाय एक्सल हो चाय पावर पॉइंट हो वह आपका कहां पर होता है कि अग्युआ कि जल्दी से बताओ वह आपका कहां पर होता है बोला है which menu option can be used to split window in two view split में होता है कहां पर पहले पूरा देखो पहले view में जाओगे फिर window में जाओगे फिर split का option होगा जाओ ऐसे करो पहले किसमें जाओ view में जाओ window में जाओ window क्या हो गया तब command group हो गया वहीं पर new window arrange all split आता एक option तो जब उस पर click करोगे तो एक आपका बार बन के आने लगता है कहां से split करना है आपको वहां से आप split कर दोगे तो पूरा पूरा page ही आपका एक तरह से बोला जाए ना इस page पर लेके आओगे split करने के बाद तो इधर का page का पूरा document ही अलग हो जाएगी window ही अलग हो जाएगी और ये window अलग हो जाएगी एक ही page में double window की तरह आपको दिखेगा ठीक है भी answer correct होगा बच्चों अगला a typical work seat has number of column कितने number of column होंगे 128, 256, 1024, 16, 1384 अब देखों यहां किसी version की बात नहीं किया ना आपसे तो आप जानते हो कि 256 column भी होता है किस में होता है 2003 में होता है हाँ वही मैं आप लोगों से बोला था कि जब वर्जन ना बोले तो आप किसको जादे वरियता दोगे तो जब आपका वर्जन ना बोले तो आप किसको दोगे बी वाले गलत जा रहे हो अटिपिकल वर्क सीट है जो नंबर अफ कॉलम 16384 होगा जब भी आपके पास कोई वर्जन पर्टिकुलर न बोले तो आप रिसेंट में जो फ्यूचर लहा है उसको प्रिफरेंस दोगे मेरी बात को ध्यान रखना अगर आपका कोई भी वर्जन नहीं कुश्चन में दिया है तो आप प्रिजेंट वर्जन को लेकर आंसर देना है जब आपके आप्शन में दोनों जरूर हो यहां पर तो लेटेस्ट वर्जन के कॉर्डिंग काम करना डी आंसर 16384 कॉलम होंगे अगला परसन how many characters can be typed in a single sale in excellent अभी साहिद हमने discussed कर लिया था कुश्चन नहीं discussed किया था लेकिन किसी में discuss कर लिया था examiner भी ले लिया तो बस ठोक देना कि भाई या क mijसे भी ले लिये काउनिया हिसाब से ले लिये हम कौट तक चले जाना भाई जब आपने वर्जन नहीं दिया तो आपके कोडिंग क्यों ऐसे आपने ले लिया या तो दोनों सही करो सिंपल सा लॉजिक या तो दोनों सही करो या रिसेंट बाकी तो जानते हो, एक्जामिनर अपने अपने उपर, अभी देखो कन्या विद्याधन योजना वाला जो है ये, जिसको लेकपाल में आया था, वो प्रस्न बहुत पुराना है, अब कारी में आया हुआ है, वीडियो में आया हुआ है, वहां आंसर कुछ और था, यहां अब तीस साथ सो सट एकदम साइज सी होगा अब आक्सीट केंड हैवे मैक्सिमम आफ ए नंबर अफ रो अब देखों मैक्सिमम नंबर अफ रो क्या होगा मैक्सिमम नंबर यहां पी वर्जन नहीं लिखा है तो दस लांक और तालीस अजार पांसो चीहतर यहीं आंसर होगा डी आंसर होगा बहुत बढ़िया बत्तिस नंबर क्वेश्चन इसमें से कौन सा पावर पॉइंट व्यू नहीं है पेज व्यू प्रिंट व्यू नार्मल व्यू आउट्लाइन व्यू यह भी होता है यह भी होता है यह भी होता है लेकिन पेज व्यू नहीं होता है पेज व्यू नहीं होता है रिडिंग व्यू होता है ठीक है A answer इसका सही होगा 32 अब इसमें सही होगा कुछ लोग यह न सोचने ना इसको गलत किये है To add header footer इने handout handout में जाकर header footer add करने के लिए कौन सा option सही होगा View में जाओ page setup करो, View में जाओ header footer करो, View में जाओ handout master में जाओ क्या होगा इसका सही जबाब जब handout में आपको header footer लगाना है, तो आप View में जाओगे और handout master में जाओगे अच्छा handout master जब करते हो, तो कुछ आपको ऐसा दिखता है, page ठीक है और उपर ऐसे header footer type का दिखेगा, तो आपसे पूस्ता by default ठीक है, by default handout tool में, handout master में आपके कितने slide होते हैं बताओ, by default handout में कितने slide होते हैं, कोई बताए गा मुझे जल्दी से बताओ, जब View में जाना और handout में क्लिक करो handout master करके उस पर जब क्लिक करोगे, तो आपके सामने जो है, इधार ऐसे कुछ बन के आजाता है इस ऐसे इधार बन के आजाता है, ठीक है, और एक आपका ऐसे बन क्या था, और यहाँ पर आपके slide ऐसे होती है तो by default कितनी slide होती है, तो by default एक page पर आपके 6 slide होगी एक page पर maximum कितनी slide हो सकती है, maximum पूस्ता है, यह तो default हो गया maximum 9 हो सकती है बच्चों, कितना हो सकता है, 9 हो सकता है अरे होगा, इसे कईसे नहीं होगा, handout master नहीं है word का नहीं है, power point है यह, mix है, यह power point है power point है power point में होता है handout master, handout master power point में होता है तुम लोग word खोलोगे तो कहां दिखेगा C answer correct होगा इसका To add header footer अच्छा सेम question हो गया है Holding down the shift key and rotate the image Will rotate in an increment of ठीक है अगर आप shift key को hold करते हो और image को rotate करते हो तो कितने से increment rotate करेगा वो हाँ maximum 9 होगा by default 6 होगा उस पर आता है slide per page तो slide per page by default 6 होता है आप maximum 9 तक ले जा सकते हो minimum आपका 1 होता है 2 होता है 3 होता है 4 होता है 6 होता है हाँ बहुत बढ़िया 15 जो दे रहा है 80 जी 15 डिगरी दे रहे हैं एकदम जबरदस्त आंसर है भी आपका सही जबाब होगा अब बोला powerpoint design template are store in a file with this extension अगर powerpoint design template को आपको store करना है तो उसका extension क्या होगा अब यह कैसे करोगे गलत जबा extension की बात कर रहा है वो भी design template की बात कर रहा है ठीक है अभी हम तुम लोग को practical बताते हैं जब आप उसको क्या करोगे save as करोगे ना किसी भी slide को कोई भी powerpoint presentation आप save as करोगे तो आपसे वहाँ पर मांता है क्या कि आप किस format में आप save करना चाहते हो file वहाँ पर presentation 1970 से लेकर 2003 का भी extension होता है XPS development भी होता है और powerpoint template का भी एक extension होता है तो जब powerpoint template के कर दोगे जब save में जाते हो वहाँ नाम लिखते हो और यहाँ पर आता ना किस format में save करना चाहते हो तो वहाँ आप जाना चूज करना powerpoint template और वहाँ तो extension नहीं दिखाएगा लेकिन जब उस file को save कर लोगे और उसके property में जाके देखोगे तो वह आपको किस नाम से दिखाएगा ppt नहीं dpt भी नहीं होगा भाई साब वह आपके .pot के नाम से दिखाएगा ठीक है और ppt तो आता है सेव करके extension देख लेना main main अब आजाओ slide sorter of a powerpoint is available on जो slide sorter वी होता है वह आपका किस में होता है slide sorter का मतलब क्या होता है न बच्चो यह आपका जो window है आपका इसी पर ही आपकी पूरी slide arrange हो जाती है क्या हो जाती है जितनी भी slide है वो उसमें कितना भी आपकी slide हो सब कुछ आपको एक ही पर दिखने लगेगा ठीक है तो यहां क्या answer दोगे जल्दी से बताओ किस में होता है slide sorter view में होता है slide sorter एकदम सही answer दी हो अगला प्रशन है how can you stop a slide show slide show को कैसे stop कर सकतो तो प्रेज दा राइट एरो प्रेज इस कैप प्रेज दा लेफ्ट एरो तो आप सिंपल सी बात है कि इस कैप वाला हम बटन दबा देंगे तो क्या हो जाएगा बार हो जाएगे अगला जल्दी से प्रशन chart can be put as a part of the presentation using insert में जाओ chart में जाओ इस में करोगे या पिक्चर में जाओगे फिर चार्ट करोगे इंसर्ट में जाओ पिक्चर में जाओगे तो आप पिक्चर इंसर्ट कर सकते हो आँ चार्ट नहीं कर सकते हो आप सीधे इंसर्ट में जाओ चार्ट वाले सेक्षन में जाओ चार्ट को इंसर्ट कर लो बी आंसर करेक्ट होगा अगला प्रशन है ellipse motion is a predefined ellipse motion क्या है आपका ellipse motion मतलब ellipse की तरह motion करेगा ऐसे motions करेगा कोई भी चीज तो वो motion जो है वो एक प्रकार का animation है किसी text पर हम लगा सकते हैं कि text rotate करें ऐसे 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 घूमें ellipse के path में तो उसको animation कहा जाता है अगला है to insert a new slide in the current presentation नई slide add करना हो तो क्या काओ के control M से करते हैं ये भी discuss कर दिया था नया presentation खोलना हो तो control M से होगा अगला प्रशन है कि which tool is used to record a presentation screen presentation जो बना रहे पूरे record करने के लिए to demonstrate a process as a part of powerpoint presentation किस पर हम जाएंगे screen recording, slide recording, video recording presentation recording किस पर करोगे पूरा presentation अगर आपको record करना हो तो कैसे record करोगे पूरा आपको что citoव बेएा कि इंगि एम उंप़ाउ में एम जड़ाएंपे नड़ा उना हो वादी आपको है जब़ाई आपको कर्ण बद़ा हो अध़र रिए पूराईफानunedına आपको करना हो आपको करोगे डी होगा चलो क्या बोलना है सब प्रेजंटेशन रिकॉर्डिंग नहीं इस्क्रीन रिकॉर्डिंग करके करोगे वहां पर आपका ओप्सन आएगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग उससे आप पूरा का पूरा प्रेजंटेशन रिकॉर्ड प्रेजंटेशन स्क्रीन टू से वैलिड मास्टर व्यू नहीं है नोट्स मास्टर और क्लाइट मास्टर श्लाइड मास्टर या हैंड आउट मास्टर कि आप इंसर्ट में जाना इंसर्ट में स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है नोट्स मास्टर नहीं यहां बोल लाँ आप से क्या वीच आप दर फॉल्विव नॉट वैलिड मास्टर व्यू ऑप्शन इन मास्टर व्यू नहीं होता है 2010 वन यू क्रिएट ए फर्स्ट प्रिजेंटेशन फाइल इन MS पावर पॉइंट वाट इस दिफॉल्ड फाइल नेम डिफॉल्ड फाइल नेम क्या होगा स्लाइड वन अच्छा कुछ भी अपने मन से कुछ भी बोल दे रहा हो तुम लोग कुछ करना बच्छे नोट्स मास्टर नहीं होता होता है भाई हैंड माउट स्टर नोट्स मास्टर ठीक है सिफ आउट फैस्तर नहीं होता है उसमें जाके देखना जाकर मस्टर टूल ही वाले में पावर फॉंट पावर पाइंट वन होगा क्या होगा Presentation 1 के नाम से फाइल होती है किस नाम से होती है Presentation 1 के नाम से Presentation 1 के नाम से फाइल होगी In PowerPoint, themes could be found under themes किसमें found होता है तो आपका design tab होता है किसमें design tab ये design tab आपका 2007 के बाद ही आया है book 1 एक्सल में होता है डिजाइन डेट होगा इसका बी आंसर करेक्ट होगा extension can be used to save a slide where one can just need to view the presentation and cannot do any editing कहने का मतलब यह है कि वो powerpoint file का extension क्या होगा जिसको अगर हम एक बार save कर लें तो सिर्फ हम उसको देख सकते हैं उसमें edit नहीं कर सकते हैं तो वो भी आपका जब save करने जाओगे तो वहाँ पे आपका option होता है जब आप save करोगे ना file का तो किस mode में save करोगे किसे view as देख सकते हैं उसमें edit नहीं कर सकते हैं edit करने के लिए double click करोगे तब वो edit mode में जाएगा वो कौन सा आपका होगा extension चलो इसमें करके देखना एक आता है power point जब उसमें आपका drop down वाला आएगा न save is तो उसमें एक है power point so के नाम से सरी इसमें आप file save करना power point so का मतलब सिर्फ आपको वो presentation so होगा उसमें आप edit नहीं कर सकते हो तो उसका जब extension देखना हो तो उस file को जब save कर लेना तो उसकी property में जाना उस file का extension होता dot ppsx dot pptx तो यह आपका simple हो गया यह तो आज़ार 7 के बाद से जितने भी version आ रहा है उसमें power point आपको अगर save करना हो power point जो save करते हो उसको open करते हो तो उसको edit भी कर सकते हो लेकिन यह file जब open करोगे तो additable mode में नहीं रहेगा वो तो वोगा वो ppsx के form में रहेगा ठीक है तो वही मैंने कहा जब sanas और वहाँ पर choose करना किस mode में करना चाहते हो से power point 100 के mode में तो यह हो जाएगा और यह 1997 से लेकर 2003 का extension है और यह जो है macro enable है मैंने बता है तहना power point को अगर आपको macro enable आपको save करना है तो pptm होगा यह macro enable हो जाएगा जैसे doc docmm था उसमे which of the following presentation view option in microsoft power point 200 so a thumbnail of our slide in your presentation to easily rearrange जितने भी आपके thumbnail है आप slide के उवर easily arrange हो जाते हैं किस view में अब वहां version लिकी दिया 2016 कोई मतलब नहीं साथ के बाद सम्में होगा ही होता है वो as slide shorter view जैसे मता है जितने भी slide है सब एक साथ आपके arrange दिखेंगे हाँ आजाओ अकला और 48 allow you to create a new presentation and open an existing presentation ठीक है यह आपका इस समय नहीं है यह 2003 में होता था यह बोलता है कि मनलब 97 से लेके 2003 वाले में यह पाया जाता था इसको कहा जाता था task pen task pen में क्या होता था right side में 2003 में getting ready करके आता था right side में आपके जो यहाँ पे आपका है presentation वाला जहां से सुरू होता है भी slide है तो यहीं पर getting ready करके आता था यहां से आप क्या कर सकते हो to create a new presentation and open an existing presentation जो आपका presentation खुला हुआ है उसी में ही आप नया एक presentation खोल सकते हो वहाँ के help से तो उसको क्या कहा जाता है task pen कहा जाता है यह 2003 में आपको देखने को मिला रहा which of the following statement is are incorrect जैसे pressing control n in Microsoft PowerPoint add a new slide to your presentation नहीं control n से slide नहीं आपका add होता है presentation can be saved as a PDF in Microsoft PowerPoint 2016 क्या PDF form में आप presentation को save कर सकते है एकदम वहाँ पर होता है मैंने वहाँ जब आप save as करोगे तो आप drop down आता है तो किसी भी format में आप save कर सकते हो तो save कर सकते हो 2016 वर्जन मलब PDF का जो save करने का वर्जन आया चाहे वर्ड में आया चाहे आपके किसी में वो 2010 से आया कि आप वर्ड की फाइल को भी PDF में direct वहीं से save कर सकते हो Excel को भी PDF में save कर सकते हो PowerPoint को भी तो यह 2007 में नहीं था है यह 2010 से feature आया था तो यह तो आपके फाइल को save करने का feature आया था तो सिर्फ second true होगा पहला false होगा only first false and only second false both false यह बोथ first and second are false आप से पूछा क्या है अच्छा कौन सा incorrect है तो पहला incorrect है पहला क्या है आपका incorrect है यह option सही होगा यह option सही होगा अब last प्रस्ण आपका screen पर यह देखो बोला टू फ्रीज दे टॉप रो इन एक्सल वाइल स्क्रोरिंग देक्स the option can be selected from the view tab in MX Excel under the window section in the fridge pen option R ठीक है वहाँ पे एक fridge pen option होता है वहाँ से अगर आप किसी भी top row को जैसे मान लोग क्या होता है कि आप top row है आपका ही है ठीक है कई चीज़े यहाँ पर लिखे हो और वो आपको जब पूरा यहाँ पर आ गए तो जब स्क्रॉल किये तो ठाक जाएगा उपर सला जाएगा तो वो दिखेगा नहीं कि कौन से यहाँ पर क्या है आपका price है यहाँ पर quantity है यहाँ पर कितना आपकी selling होई है वो सब दिखेगा नहीं तो आप data कैसे चाहा होगे तो इसको fridge करना पड़ता है तो fridge करने के लिए आप fridge pen में जाओगे और वहाँ पर क्या चूज कर लोगे fridge first row fridge आप क्या चूज कर लोगे fridge first row आप चूज कर लोगे तो आपका यह row जो है वो fridge हो जाएगा तो जब आप scroll करोगे कितना भी करते चले जाओ तो वह आपके अपने जगा पर रहगा आप जान दोगे कि हाँ इस data में क्या रखना इसमें क्या रखना है top row हाँ top row होगा top row top row होगा first नहीं top row कर लो इसको first row नहीं top row कर लो B होगा top row को fridge कर देंगे चलिए तो यह समाप्त हो गया आपका कोई दिक्कत कोई परसानी हो तो बगाए कल हम लोग mix question को करेंगे दूसरी class का time हो चुका है मैं आप सभी से विदे लेता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का श्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में जितने लोग भी मेरे से connect हो चुके हैं एक बार सभी लोग इस session को like, share और जो लोग नए है चैनल को subscribe जरूर कर लें जल्दी से इस session को एक बार share कर दें फिर हम लोग अपना session स्टार्ट करते हैं आज का session जो है mix पूरा एक practice set है पचास questions हैं आपके computer के जो most expected है उसको हम लोग आज solve करेंगे और उसकी PDF पाने के लिए आप लोग telegram ग्रुप जो है परिक्षा प्लस का जरूर जोइन कर लें वहाँ पे जो भी ये आपका ASI basis पे जो revision classes चल लें हैं आपकी उसकी PDF जो है वहीं पे मिलेंगी आसुतोज जी नमस्कार राहुल जी शहबाज जी जैक कुमार जी सभी को good evening प्रिती जी good evening राहुल चौहान जी हाई सचीन खना जी सर मैरतन लगवादो मैरतन classes ही तो चल लई है आपको revision classes मिल लई है proper हम revision classes देंगे सर पंदर दे में batch complete कर पाएंगे वो तो आप पे depend अगर आपने batch लिया देखो यहाँ पे revision पे तो मैं नहीं कहूंगा कि आपका मैं पूरा complete कराऊंगा लेकिन most expected जीज़े मैं cover जरूर कराऊंगा चाहे वो questions के माध्यम से हो चाहे जिस पे जरूरत पढ़ीगी तो मैं उसे theoretical भी पढ़ा दूँगा तो जैसे भी होगा मैं कोसिस करूँगा आपके computer के portions को कि आपके maximum question वहाँ से फस जाएं बाकी अगर आप course से जुड़े हो तो बहुत बढ़िया है अगर 15 दिन है आपके पास तो दो दो तीन तीन लेक्शर निप्टा दो या notes जो है उसको properly पढ़ डालो दोनों में से कोई एक काम कर लो एक्जाम के बाद typing में आपको almost कहा जाए तो एक मन्त मिलेगा एक मन्त का समय मिलेगा जैहिन the word of economics तो सुरुवात करते हैं हम लोग सेशन की लेट नहीं करते हैं पचास कोश्चन से आप लोगों के knowledge को भी चेक करेंगे आप कितना जानते हो कितना आपको मेहनत करने की और जरूरत है पहला कोश्चन है आसान सा कोश्चन है यह आपका किस्से है database से है MSSS से है record delete करने या MSSS से है यह कुश्चन record delete करने या table पर गढ़ना करने का सौरत्तम टूल है query, filter, form, report बताइए कौन सा record को delete करने table पर गढ़ना करने के लिए main है search करना, record को delete करना उस पर edit करना क्या भी आ रहा है sir, English में English में भी लाय करें चलिए आ जाएगा लेकिन देखो record को English में भी record कहेंगे delete को delete कहेंगे तो record delete करने के लिए table पर गढ़ना करना मतलब आपका क्या हो जाएगा calculation करना का सौरत्तम टूल कौन सा है जो tool होता है यह करने के लिए record को delete करने के लिए और table में गढ़ना करने के लिए मतलब calculation करने के लिए table में वो कौन सा tool होता है query होता है, filter होता है, form होता है यह report होता है इतना तो understanding आपकी होनी चाहिए computer और mental वाली class के लिए में फीदेनी होगी क्या app वाले बच्चों को अगर आप course से जुड़े होंगे किसी तप्तो फिस नहीं देनी है आपकी course में already है दूसरा कोई नहीं पढ़ाया जा रहा है लेकिन अगर आप किसी course से नहीं जुड़े हो तो अगर आप वो लेना चाहते हो special bias तो ले सकते हो वो आपकी इच्छा है राकेश कुमार जी good evening ए आंसर आ रहा है तो इसमें क्या होगा एक correct होगा जो लोग एक के साथ जा रहे है query एक ऐसा एक तरह से बोला जाए tool है जिसके ताथ हम search करते है ss में ठीके और उसके बसे जहां हमें data delete करना है उसे delete करते है एड करते है यह सब काम इसी में होता है ठीके तो query से होता है यह ध्यान रखना filter data को filter करने के लिए होता है anyak क्या था anyak क्या है जो anyak है वो क्या है एक memory device है एक electronic computer है search engine है electronic calculator है बताइए क्या है anyak जो है वो क्या है इसका answer क्या हो गए जे प्रेस पर escort और john markle ने इसका अविसकार किया था यह एक क्या है बी options अभी लोग दे रहे हैं बहुत बढ़िया विसाल जी A दे रहे हैं राकेश जी V हैं मनोज जी आदो जी C आंसर दे रहे हैं प्रिती जी B दे रहे हैं प्रभास वर्मा जी का नमस्कार spiritual spiritual जी का आंसर B है अभी सेख जी का आंसर B है विसाल जी सभी लोग B की तरफ जा रहे हैं एकदम आसान सा सवाल है एनिया के एक electronic computer है जो किस generation का है फर्स्ट जनरेशन का है किसका है फर्स्ट जनरेशन का है ये याद रखना ठीक है इसके अगर अविसकार आख पूछ ले आपसे कि कौन किया था तो J Presper Escort J Presper Escort और जो दूसरे थे उनका क्या नाम था John Moshley John Moshley ठीक है ये इसके अविसकारक थे नेक्स्ट आते हैं ये सब आपके notes में लिखा हुआ है ठीक है मैं बस question format एक bytes कितने bits के बराबर होता है ये हमेशा चोटे हर exam में पूछता है एक byte जो है किसके बराबर होता है 8 bits के बराबर होता है इतना तो पड़े हो न एक निबल जो होता है वो किसके बराबर होता है C answer आ रहा है राकेश जी विवेक जी एक बर जोड़दार तरीके सा आप लोग सिहर कर दे आकास जी का आ रहा है spiritual जी का C answer आ रहा है विसाल जी का C है अविसेक कुमार जी का C है प्रिती जी का C है मनीश जी का C है 4 bits होता है एक निबल में तो यहां पूछा एक बाइट की बात कर रहा है तो एक बाइट में 8 bits होंगे C answer correct होगा अपने अपने लिखते जाना कितने सही कर रहे हो intelligent terminal क्या होता है intelligent terminal है एक microprocessor है जो user द्वरा program नहीं किया जा सकता user के साथ अंग्रेजी में वर्ता लाप कर सकता है ऐसा कोई device है user से data नहीं ले सकता है बड़े CPU के उपयोग से छोटी data processing job को पूरा करता है क्या है बताओ intelligent terminal क्या है देखो यह CPU में ही एक intelligent terminal होता है जिसका काम क्या होता है processing capacity होती है D answer आ रहा है सभी का बहुत होती है नितिन पांडे मनीश जी सभी लोग D दे रहे है चलिए और किसी के answer प्रबास वर्मा जी का answer D आ रहा है नितिन जी का answer D आ रहा है एक बार आप लोग कंजूसी कर रहे हो like और share बराबार करिए ताकि बच्चे और हमसे जुड़ सकें हमानसु जी का answer D आ रहा है तो D एकदम correct है जो CPU में क्या होता है टर्मिनल होता है जिसके तहत हम क्या करते हैं जो छोटे छोटे टास्क होते हैं उसकी processing ये करता है उसी में उसी को क्या करते हैं intelligence terminal करते है computer की processor की गती किस में मापा जाता है BPS में, MIPS में, WARD में या HOTS में किस में मापा जाता है ये सब मैंने करा भी रखा है जल्दी से बताओ एकदम तेजी से answer आने चाहिए 50 question है हमें 50 question एक गंटे में cover करने है per second millions of instruction instruction per second इसका full form होता है ये आपके CPU की गती बाप बता है चलिए अगले पे आते हैं C भासा क्या है जो C भासा है वो क्या है जो C language है वो इसमें से क्या है बचाओ निम्न अस्तर की भासा है उच अस्तर की भासा है मसीन अस्तर की भासा या अस्तर की भासा है बताइए C क्या है तेजी से answer कमेंट करिए और like और share जरूर करते रहिए B आ रहा है high level language है एकदम correct है जो ये क्या है high level language है और ये किसको क्या कहेंगे और procedure based language है ये procedure based language है मतलब एक sequence में ये language लिखी जाती है और जो C++ है वो object oriented है ये क्या है object oriented object oriented है oops concept जिसको बोलते हैं यही C++ Java maximum आपके जो language होते हैं मगर ये procedure based है एक-एक step wise समझ लो तो ये क्या होगा इसका ये आपका machine का क्या है निमनस्तर उचस्तर high level language है B आपका correct होगा Windows 7 Microsoft Corporation के latest operating system में भारती भासाओं के कितने font है भारती भासाओं के font पूछ रहा है किसमें आपके Windows 7 में Windows 7 में भारती भासाओं के कितने font है जल्दी से बताओ एक बार सेयर करो इस पूरे सेशन को जल्दी से आप लोग 26, 11, 14 बता रहे हैं कुछ spiritual जी, विसाल जी, 37 बता रहे हैं ए बता रहे हैं, राहुल जी, कुमार जी ए बता रहे हैं देखो कुछ भी नहीं सही आप लोग का पहले 9 था, जो Windows 7 से पहले आपका कौन सा था, XP था, NT था, उनमे 9 था बाद में Windows 7 में आपके कितने जोड़े गएं आपके 20 फॉंट और 40 फॉंट जोड़े गएं तो ये कितना हो गया, 40 प्लस 9, 49 हो गएं टोटल ठीक है, तो अभी कितने है Windows 7 का जो latest version है उसमें भारती font अगर बोला जाए, तो 49 फॉंट है, इसको याद रखना 49 फॉंट है, D, correct answer होगा, अगला question है cut और copy करने पर selected text कहां चला जाता है, बताओ cut और copy जब हम करते हैं, तो recycle bin में जाता है my computer में जाता है, clipboard में जाता है, या desktop पे जाता है इतना तो आप option से कर सकते हो, recycle bin में कौन सा जाता है, जिसको हम shift delete करते हैं, shift delete करोगे, अगर shift के साथ अगर delete button दबा रहे हो, ठीक है, तो recycle bin में नहीं जाएगा, वैसे direct delete मार रहे हो, तो recycle bin में जाएगा ठीक है, चलिए लेंग्वेज नहीं है, लेंग्वेज का मतलम नहीं, वो लेंग्वेज से नहीं होता, वो आपके, जो भी यहां के font है न, जो भी आपकी भासा, उसके कई font होते हैं, कभी टेड़ा लिखेगा, कभी सीधा लिखेगा, उसके ओन चास font बने गए हैं, लेंग्वेज से मत जाओ, C होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, तो यहां क्या होगा, क्लिप बोर्ड में जाता है, ठीक है, जो भी आप कॉपी पेस्ट करते हो, ठीक है, कट करते हो, और कॉपी करते हो, तो वो सेव किये गए documents को किस अन्य नाम से Save करने के लिए करेंगे बताओ, अगर कोई document पहले से save है, और उसको किसी अन्य नाम से save करना है, तो कौन सा command use करेंगे, save as save new none of these क्या होगा इसका answer Save as आसुतोस जी, राकेश जी का nine का answer, a hari save aserem चलिए सभी का मनीज जी का a a a a r a s प्रवाज जी विसाल जी सभी का यह बहुत बहतरी ने बार और सेर करो फटाक दे तो एकदम सही एक से वैज ही आज का करेक्ट आंसर होगा कोई फाइल पहले से से नाम से ठीक है तो उसको दूसरे नाम से बदलना होगा तो हम से वैस अलक्स नाम दे देंगे नेक्स्ट है डॉट डी ओसी फाइल बनाने के लिए इसमें से कौन सा एप्लिकेशन यू प्रियोक्त करते हैं Microsoft Excel Microsoft PowerPoint Word Microsoft Access बताइए इसमें से डॉट डी ओसी फाइल कौन बनाता है document फाइल कौन बनाता है बहुत बढ़िया CRI MS Word MS Word बहुत बढ़िया Microsoft Word से क्या होता है DOC फाइल या DOC X फाइल बनती है यह वर्जन 2003 तक है यह 2007 के बाद के आपके मिलता है Excel में XLS या XLX ठीक है यह मिलता है PPT में PPT X या PPT ठीक है PPT या PPT X ठीक है X बाद में सम्मे जुड़ जाता है Next हम आते हैं इसमें XLS या XLS ठीक है यह तीन दो फाइल होते हैं यह आपके तीन वत तक होता है और यह 2007 से होता है अगला MS Excel में count करने का सही formula क्या है यह मैंने अभी पढ़ाया था सभी को पढ़ाया है MS Excel में अगर कोई चीज count करना हो तो उसका सही formula क्या है बताओ राओल जी बता रहे हैं बी बी अच्छा गोरब जी बी आंसर दे रहे हैं अकाजी बी राके जी अकाजी का आंसर कौन सा edits प्लस बी आंसर बता रहे हैं प्रबाजी का B आ रहा है Sparkleman B आंसर दे रहे हैं चले बह whatnot बढ़ा है तो यहाँ पर B है, एकदम सही है, count, यह इससे formula शुरू होता है, देखो यह ऐसे option गलत हो गया, क्योंकि कोई भी formula Excel में equal to के sign से सुरू होता है, तो यह answer सही हो जाएगा B वाला, वर्ड वाइड वेप की आधरना किस ने विक्सित की थी, बताये, वर्ड वाइड वेप की आधरना किस ने विक्सित की थी, टीम बर्नर्स, ली ने, Microsoft ने, Charles Beavez ने, एट और टी बेल लैम में बताईए कहां पर www किसने अविस्कार किया था डबलो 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 का वर्ड वाइड वेब का जल्दि से बताएं एफ उपरा बहुत बढ़ जब्डं गयाhu जब्ड़स टीम बार्नर्स ली ने इसका अविस्कार किया था यह कि ओगा 12 का एोगा टेलीion क्या होता है बताओ टेली टेक्स्ट हो सा टेली टेक्स्ट बोलताइब बोला जाता है क्या है टीवी पर वर्धालाव की फ्लैसिंग गतलॆ हुआ टेले क्सीन पर संदेश का टेलेक्स चापना STD code के बिना Outstation टेलिफोन के साथ स्थानिय टेलिफोन को Connect करना TV स्क्रीन पर खबरों और सूचनाओं की Text की flashing क्या होती है TeleText यह आप लोग mobile में भी तो यूज करते हो TeleText क्यों जल्दी से बताओ TeleText क्या हो है D answer आ रहा जो आप बोलना Text मतलब जो आप बोलोगे उसका Text बनना ठीक है वही टेली Text होता है तो TV स्क्रीन पर खबरो और सूचना हो हो जो सुचना ओता उसका टेक्स की फलैसिंग होना जो टेक्स्त होता है उसकी को टेली टेक्स्ट बोलते हैं ये दियान रखना डी आप का सही होगा एक्सल एक प्रोग्राम है कैसा word processing प्रोग्राम है presentation है डाटाबेस या none of दीज़ है किया होगा excel क्या है एकस्ल में डेटा तयार करते हैं क्यों करते हैं कि नहीं जल्दी से बता हो मुझा ठीस का एक तरह से अंकित जी धिजी दिवेज जी जी चुear होत और सब़े गांसर याटा बेस बहुत बढलियाट दाटाबेस इसका करेक्ट आंसर होगा क्योंकि इसमें हम row column में data को क्या करते हैं handle करते हैं तो database हो गया ms excel में जो excel address होता है जो आपका row और column से मिलकर बना होता है ऐसा cell होता है उसको कैसे represent करते हैं 1125-911-41A-821 इसमें except cell address का कौन सा जल्दी से बताओ राहुल काटरा जी c answer दे रहे हैं आकास जी का c स्पारकलमेंट डी विसाल जी का answer d डिवेज़ जी का answer c आ रहा है चलिए अंकिद भदूरिया जी का answer d प्रवाजबर्मा जी का d गोविंद जी का d ऑनसर है रिसी जी का d अज़ी है एडिस प्लस कांसर डॉंट नो अच्छा राकेश कुमार जी का C आ रहा है अरे ऐसे कैसे देखो जब XL खोलोगे तो XL में ऐसे देखो यह रोह होते हैं यह कॉल्म होते हैं ऐसे तो यह होता है यहां पर आपका क्या होता है 1-2-3 ऐसे जाता और यहां पर A, B, C, D होता है तो इसका अगर मैं कहूं इसका address क्या होगा तो इसका address क्या होगा इसका address होगा क्यूंकि किस column में है पहले column A रू कौन सा है 1 A1 ऐसे represent किया याता है column और row पहले column होगा फिर row होगा A21 ये आपका क्या होगा exact address होगा D एकदम सही होगा इसका answer क्या होगा D सही होगा ठीक है D सही होगा next हमाते है computer में end gate की basic application क्या है कली मैंने बताया था कली ये पढ़ाया था कि नहीं आप लोग को end gate का basic application क्या है जोड़ना, घटाना, गुड़ा या भाग, जल्दी बताओ कल की class में 230, 240 आ रहे हैं थोड़ा सा और improve करिए थोड़ा सा राहूल जी बस थोड़े सी जरूरत है मेनत की बस राजकुमार सिंग जी multiply करता है A आ रहा है, C आ रहा है A रहा है, गुड़ा करता है C, किसी का A, किसी का C आ रहा है ऐसे कैसे अमित कुमार जी जोड़ता है कल की class आप लोगों ने नहीं देखी है क्या, जिनके answer अगर A आ रहे है वो इसका मतलब कल की class नहीं देखी हो आप लो, कल मैंने पूरा number system और आपके logic gate को proper पढ़ाया है चलिए तो इसमें क्या होगा, end क्या काम होता है क्या करना, multiplication करना और का काम क्या होता है जोड़ना होता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, गुड़ा हो जाएगा C आपका सही होगा, 16 number 17 number, email का concept किसने developed किया था, जल्दी से बताओ email का concept किसने developed किया था, जल्दी से इसका answer क्या होगा जल्दी से बताईए ए आंसर आ रहा है सी आ रहा है रहा है रेंग टॉमिल्सन ने चलिए ए ए रहा है रेंग टॉमिल्सन रेंग टॉमिल्सन ही होगा इन्होंने 1972 में पहला मेल भेजाता और एड़ दा रेट का जो चिन होता है इन्हीं ने अविसकार किया था ठीक है मतलब इसका जो एक तरह से बोला जा चिन का चैन मेल में इसका चैन जो है इन्हीं किया था कौन रेंट एमिल्सन ने लेकिन अधिकारिक रूप से अगर बोला जाए आपसे अपचारिक रूप से किसे बोला जाता है कि इन्होंने email का मदलब वो किया डेवलप किया तो देखो main होता है option पे अगर यहाँ option rate Amazon है तो rate Amazon होगा इन्होंने पहला mail भेजा था इन्होंने क्या किया था पहला mail भेजा था लेकिन एक जो email होता है जिसमें आपका sending हो कोई message प्राप्त भी कर सके भेज भी कर सकते डिलीट भी कर सके यह सब पूरा proper function जिसने किया था उसका नाम क्या है वो आपके भारती अमेरिक बैग्यानिक थे जिनका नाम था शिवा अयूदुराई शिवा अयूदुराई ठीक है अयूदुराई ठीक है शिवा अयूदुराई नाम था इनका 1982 में इन्होंने विसकार किया था शिवा से नामी पता चलता है भारती मूल के थे अयूदुराई ठीक है सिवा अयूदुराई ने किया था इनको आपचारिक रूप से पूरा इन्होंने जो इमेल बनाया उसमें आपका सेंडिंग, रिसीबिंग, डिलीटिंग, इन बॉक्स, आउट बॉक्स सब था ठीक है? समझ गए? ये ध्यान रखना लेश्ट आते हैं, सीडी रोम डिस्क पढ़ने के लिए आपको किस की हो सकता होती है? लेजर बीम की बीमा लिखाए, लेजर बीम, मैगनेटिक निडल, साउंड कार्ड, ग्रैफिक्स कार्ड सीडी रोम जो डिस्क होता है, उसको पढ़ने के लिए लेजर बीम से हम उसमें डेटा रीड या राइट कर सकते हैं, डेटा उस पे चढ़ा सकते हैं, या पढ़ सकते हैं, ए एकदम करेट होगा, अगला कोशन है, सूचना प्रदियोगिक किसका संगठन है, ICT, जो है, ये सूचना जो प्रदियोगिक है, वो किसका संगठन है, जल्दी से बताईए, इसका आंसर क्या होगा, जो सूचना संगठन है, वो किसका है, वाडिज और व्यापार का ये अभिन अंग है, सूचना और संचार प्रदियोगिक भी कहा जाता है, DRI, इसमें क्या होता है, जो भी डेटा बेस होता है, आप जो भी जितने भी मेसेज, कॉल, ये गवर्मेंट का है, ICT, इसके अंदर ये सब डेटा रिकॉर्ड किया जाता है, सब डेटा बेस, प्रबंधन, संचार और इं मिनी फाइल में निर्देशों से आवाज पैदा करता है, ऑप्सन देखो, सिंथेसाइजर, स्कैनर, स्पीकर, सेंपलर, देखो, स्कैनर तो होगा नहीं, स्पीकर जो होगा, किसी निर्देश को, मिनी फाइल को निर्देश को नहीं आवाज पैदा करता, ये खुद नहीं कर हाँ यह होता है वो synthesizer search माना वो ऐसे होता है keyword वाला ऐसे ठीक है piano की तरह synthesizer तो ऐसे करते हैं तो एक short knit days में tuning आप जो बनाते हो music compose करने वाला तो वो एक synthesizer उसे बोलते हैं तो यही answer A होगा correct next आपका निमलिखित में से कौन सा कौन आपको presentation में एक से अधिक slide chain करने की अनुमती देता है alt click each slide shift drag each slide shift plus click each slide control plus click each slide किस से आप क्या कर सकते हो एक से जादे slide चूज कर सकते हो जल्दी से बताओ shift प्रट drag each slide नहीं नहीं अनकूर जी नहीं d d d d d आ रहा है देखो shift के साथ किसी भी अगर multiple choice करना होता है हम लोग shift के साथ करते हैं shift के बासाथ क्या करेंगे click करेंगे तो हमको choose करते रहेंगे जितने भी slide हमें choose करना है shift दगा लें और mouse पे click करते रहें तो हम उसे multiple choice कर सकते हैं धेर सारे आपके क्या करेंगे हम slide को chain कर सकते हैं एक बार में तो shift के साथ click on each slide यह सही होगा windows 8.1 किस वर्स बनाया गया था बताओ windows 8.1 किस वर्स बनाया गया था दस में 11 में 12 में या 13 में और windows 10 कब बनाया गया windows 10 मैंने कई बार question भी कराया है mcq जितने कराया है उसमें मैंने यह सब पढ़ाया है windows 10 कब बनाया गया अगस्त 2013 और बात करें तो यह market में कब आया 17 October 2013 को आया वैसे इसका निर्माण हो गया था आपका अगस्त में अगस्त 2013 में हो गया था लेकिन market में आया कब 17 October 2013 तो option D सही होगा c नहीं D सही होगा और windows 10 की बात करें तो यह कब आया दो साल बाद आया यह कब आया दो साल बाद आया और windows 7 जो है वो कब आया था तो यह 2009 में आया था यह ध्यान रखना windows 7 था यह 2009 में आया था modern नाम कहां से लिया जाता है modern democulator से module डिमाडूलेटर डिमांड से modern demodulator से या modulator demodulator से बताईए जो modem होता है वो किसे लिए बात है medium का क्या होता है? करता है modulator का काम होता है modulator demodulator नामे मॉडूलेटर पहले इसको क्या करेगा कोड करेगा इन कोड करेगा किसमें डिजिटल में उसके बाद से फिर जब रिसीविंग एंड तक पहुच जाएगा तो उसको रिसीविंग अगर लगा हुआ है मॉडम तो वो कोई डाटा रिसीब कर रहा है जैसे आप यहां से ड अदिजिटल डाटा उसके पास जाता है वह अनलोग में जो भी सूचना चाहिए वीजीब आप डावनलोड करते हो सुनते हो तो वह क्या हुआ है जब डावनलोड की हो डिजिटल फर्म में लेकिन बाद में वो कनवाठ हो जाता है किसमें आपके अनलोग फार्म में तो क्य आंसर जल्दी से बताओ एकदम जाकास तरीके से सेयर करो ताकि संख्या बल सो डेड़ सो दो सो पहुंचते जाए और एसाई तक आते आते यह संख्या बल को 500 पार पहुंचा दो इसाइ बी लोग और कुछ लोग बी के साथ है ऐगर पर किसी एक स्लाइड को दूसरी स्लाइड से अलग डिजाइन टेमپलेट देना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे बताओ एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section की में दूसरा color scheme apply करेंगे नहीं है ऐसा नहीं होगा उसी section में नहीं करेंगे तो आप क्या करेंगे इसने बोला एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section में दूसरे color scheme apply करेंगे और दूसरा क्या बोला है कि एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section में दूसरे design template apply करेंगे color से नहीं होगा चलिए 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 बहुत बढ़े आसू तो जी subscription लेना पड़ेगा क्या आसू शुरभी जी किस चीच के लिए practice set तो है 149 का है चालिश sectional है दस full land test है ले लीजिए लास्ट टाइम में सोचना नहीं है क्योंकि यह ऐसा है कि आपको selection लेना है सिर्फ सत्तर हजार यह सत्तर हजार student से आपको सिर्फ fight करना है दो shift में चार paper होने है और selection आपका पक्का है आपको सिर्फ दिमाग किसमें रखना है कि आप individual सबके cut up overall cut up जरूर पार कर लें और जो भी हो extra marks लेके हैं कम से कम 30 से 40 marks जहां तक मैं सोच रहा हूँ उसके बाद से छाटाई जानते हो कहां होगा आपकी छाटाई होगी आपके typing से आपके steno से जहां तक cover मुझे लग रही है 17 से 80,000 ही बच्चे हैं यहां भी options लाई ही होगा एक slide thumbnail select करेंगे उसी section में दूसरा template जो होगा उसको क्या करेंगे add कर लेंगे तो हमारा वो काम हो ज से कौन सा विकल्प MS Office का मानने संस्करण नहीं है Office 2000, Office Vista, Office 2007, Office 2010 जल्दी से बताईए इसमें से कौन सा विकल्प MS Office जो MS Office सूट आता है कटफ आपका जो बनेगा वो आपके एक selection के बाद बनेगा जब आपकी typing हो जाएगी न तब अलग-अलग कटफ बनेगा पहले ही अलग-अलग बना देंगे तो दिक्कत हो जाएगी आप लोग तयारी करो बस दे रखो कि मुझे सलेक्ट होना बाकी कुछ नहीं सोट जाएगा हाँ 149 में mock test है 10 full length है 40 sectional है और बहतरीन टेस्ट है और एक-एक question के आप solution पढ़ लो कम सिकम 5-5-10-10 question आपके हो जाएगे उससे चलिए इसका answer क्या होगा एक बार share करो जबा के share करो यह office vista क्या है आपका windows है vista नाम से क्या है था office vista नहीं हाए था विंडोज विस्टा आया था क्या है था window विस्टा आया था यह विंडोज था operating system था यह क्या था विस्टा operating system था ना कि office था तो यह क्या है आपका ord one out है माने संसकरण नहीं है समझ गेत इसका आंसर क्या होगा बी होगा ओफिस 2007 भी है 10 भी है 2000 भी है 13 16 सब आया है नेक्स्ट जब उपयोग करता एक्सल से वर्ड में डेटा डालता है तो रूप होता है कैसा रूप होता है क्रमबर्ण होता है हाइपर लिंक होता है पच्छात्रित होता है या पंक्ति में होता जब हम एक्सल का कोई डेटा उठाके वर्ड में पेस्ट करें तो वह कैसा बन जाएगा अंकित जी प्रेक्टिस एट परिक्षा प्लस एप गूगल प्ले स्टोर से परिक्षा प्लस एप डाउनलोड कर लो परिक्षा प्लस एप वहीं पर सब कुछ है special computer batch भी है ठीक है और आपका test series भी है और full batch भी है जो आपको उचित लगे full batch में सभी notes मिल जाएंगे अगर video नहीं देख सकते हो तो कम किसे कम notes आप at least देख सकते हो नहीं वो अगर आपका सब कुछ तयार है तो special से computer romance का वरूची के notes एक बार पढ़ सकते हो बस मैं यह का रहा हूँ अगर सब कुछ तयार है तो practice max perfect test series जोइन कर लो ए ए ए ए आ रहा है hyperlink नहीं होता है यार hyperlink तो अलग चीज हो गई hyperlink नहीं यह answer गलत देर हो एकदम गलत आ रहा भाई साब आप लो का answer बहुत अंकित हैं अंकित तिवारी जी और कौन अंकित हैं यह तो मुझे भी नहीं पता भूल गया अंकित बदोरिया थे साइड हां अंकित बदोरिया थे उन्होंने पूछा था यहां hyperlink थोरी बनेगा उसमें कोई link थोरी एक्टिबेट हो होगा तो 42, 46, 48 क्रम बन तरीके से ऐसे पेस्ट होगा ठीक है ऐसे पेस्ट हो जाएगा इसलिए answer बी सही होगा बी करेक्ट होगा चलो 28 document का सिर्षक डैस document का सिर्षक या प्रिष्ट संख्या मतलब पेज नंबर जैसी जानकारी प्रदर्सित करने के लिए प्रियोग किया जाता है इंसर्ट टेबल आटो करेक्ट थेसार्स या header और footer क्या इसमें correct answer होगा 100 नहीं पहुंचा है न तुम लोग ये गड़बड कर रहे हो 100 पहुंचाओ 100 जल्दी से आज 100 पहुंचाओ कल 200 होने चाहिए क्यों जितने लोग नए है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तिल एक्जामिनेशन तक मैं आपके साथ बना रहूंगा जितने भी most expected question है वो सब मैं कराऊंगा एक दिन में मेरा पता सकते हो सर मुझे कंप्यूटर में यह टफ लग रहा है एक बार इस पर क्लास ले लीजिए मैं जरूर लूँगा उस पर डी आर आ डी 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 एकदम सही है हेडर फूटर में आप उसकी टाइटिल भी लगा सकते हो और पेज नंबर भी डाल सकते हो फूटर पेज नंबर के लिए होता है हेडर फूटर आपका correct होगा डी correct है आउटलुक आउटलुक जो हता है मैं अपनी मिटिंग या appointment की अनुसूची बनाने की अनुमति किसी और को देने के लिए किस feature का इस्तमाल किया जाता है मासिक कलेंडर यह नहीं यह किसी को क्या करना है appointment की अनुसूची बनानी है ठीक है किसी को उसका क्या करना आपको rights देना है किसी को event manager appointments delegate access देखो किसी को क्या कर रहे हो आप अगर थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे अगर आपने नहीं भी पढ़ा इसको तो outlook में अपनी meeting और appointment की अनुसूची बनाने की अनुमती किसी और को देना मतलब किसी को आप Assess दे रहे हो किसी चीज़ का क्या दे रहे हो करेक्ट होगा डेलिगेटेड एक्सेस होगा इसका अंसर नेक्स्ट कुष्चन है आपका डी करेक्ट होगा अगार उपयोग करता पारूप चित्रकार बटन क्या है यह फॉर्मेटेड पेंट बटन ठीक है जो क्या होता है formatted paint बटन जो होता है आपका उसमें word में formatted paint बटन होता है आपका clipboard वाले में देखोगे उसी में होता है तो अगर उपयोग करता पारूप चित्रकार बटन कई बार इस्तमाल किया गया है तो वो आप कैसे बंद कर सकता है आप इसे क्लिक करके सिर्फ एक समय पर पारूप चित्रकार बटन का उपयोग कर सकते हैं पारूप चित्रकार बटन पर एक बार और क्लिक करके control कुझी दवाने और पारूप चित्रकार बटन पर क्लिक करके art कुझी दवाने और पारूप चित्रकार बटन पर क्लिक करके दो formatted paint बटन होता है उसको कैसे close करेंगे अगर वहाँ पर word खोलना आज ही जाने के बाद उस पर click करना तो ब्रस के नुमा आ जाता है कोई line select करना formatted paint पर click करना वह ब्रस के नुमा आ जाएगा उसको अटाने के लिए क्या करेंगे हम एक बार और उसी बटन पर click कर देंगे तो वह हट जाएगा option B आपका सही होगा d नहीं बी सही होगा छोटी छोटी चीज यह observe नहीं कियो तुम लोग दो मोबाइल पर open कर लो 100 पार हो जाएगा एक excel फाइल एक कारी पुस्तिका के रूप में क्यों जाना जाता है बताओ workbook इसको क्यों बोलते है excel फाइल को workbook क्यों बोलते है इसमें text और data सामिल कर सकते हैं यह संसोधित क्रिया किया जा सकता है यह कारेपत्र को और chart seat सहीत कई seat सामिल कर सकते हैं इसमें कारेपत्र को मतलब work seat ठीक है इसमें work seat और chart seat मतलब chart seat आपका जो होता है वो और भी कई जो seat होते हैं उसको सामिल कर सकते हैं इसलिए इसको क्या बोलते हैं workbook बोलते हैं हाँ एकदम सही है c option सही है इसमें work seat और भी क चार्ट सीट, टेबल सीट, ये सब कुछ हम इसमें समयित कर सकते हैं, इसलिए इसको वर्क बुक बोला जाता है, सी आप सम सही होगा, 32 नमबर, वर्ड 2000 में इस्तिमाल की जाने वाली दो बेसिक ग्राफिक्स निम्न में से कौन सी है, आटो सेप या क्लिप आट, हैडर, फुट वस्तु और चित्र बनाना, वर्तनी या व्यकरन, वर्ड 2000 में इस्तिमाल की जाने वाली दो बेसिक ग्राफिक्स निम्न में से कौन सी है, इससे पहले वो ग्राफिक्स नहीं थी, इसका आंसर बताएं, क्या होगा, हाँ, A-R-I इसका हिमान सू जी, एक बार फिर सभी लोग सेयर करो, बच्चे कहां चले गएं, A-R-I एडिट्स प्लस का, गोविन जी, यादो जी का आंसर A है, राकेश जी का A है, नैचर बाई, अवी जी का आंसर A है, मुहमद आसिप जी का B है, अर्चना जी का C आ रहा है सो हित जी का A है, अम्बेश जी का यही है सर, अच्छा, A है, आटो सेप और क्लिप आट, यह दोनों जो हैं, यह आपके वर्ड जो 2000 था, MS, ऑफिस बोला जाए जो सूट आया था, 2000 वाला, उससे यह वर्ड में क्या हुआ था, लाया गया था, वर्ड 2000 में लाया गया है इसक A option correct होगा, किस साल Microsoft Office को पहली बार release किया गया था, Microsoft Office, Office जो है न, उसको सबसे पहली बार कब release किया गया था, जल्दी से बताईए, Microsoft Office को कब release किया गया था, पहली बार, यह कुछ ऐसे question है, जो general आ जाते हैं, किसी topic से जिनका relevant नहीं होता है, 1989, नहीं, 1990 में release किया गया था, 1990 में, Microsoft Office को release किया गया था, 19 नवंबर 1990 को जारी किया गया था, ठीके, Microsoft Office को, system का main circuit board unit क्या है, system का main circuit board unit होता है, उसको क्या कहते है, computer program, control unit, motherboard या RAM, जल्दी से बताओ, क्या होगा इसका answer, अवनी स्पांडे, 90 आरा, सोहित कुमार जी, C answer दे रहे हैं, संतोज जी, CU कहते हैं, motherboard करते हैं, अमबेज जी का, answer C, विसाल जी का, अविराज दुबेज जी का, ग्यान जी का, पिंटो जी का, भी आरा है, control unit, नहीं भाई साहब, जो main circuit board होता है, उसको motherboard कहते हैं, क्या कहते हैं, motherboard कहते हैं, ठीके, motherboard, control unit, ठीके, यह किस में होता है, CPU में होता है, ALU, CU, control unit, यह किस में होते हैं आपके, CPU के पार्ट होते हैं, ठीके, तो यहाँ पर answer क्या होगा, motherboard होगा, control unit नहीं, motherboard होगा, C answer होगा, C correct होगा, confuse माँ हो, जो correct हो रहा है, उसको मैं box में कर रहा हूँ, hard disk को track में विभाजित किया जाता है, जिसके बाद इसे उप विभाजित किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, जो track होता है, फिर से इसको विभाजित किया जाता है, hard disk में, यह platters होते हैं, प्लेटर्स को, यह क्या है, प्लेटर्स हैं, और यह पूरा क्या कहाएगा, track कहलाएगा, और एक एक track को हम क्या करते हैं, इसको विभाजित करते हैं, वो क्या कहलाता है, बताओ cluster कलाता है sectors कलाता है vectors कलाता है या headers कलाता है यह पढ़ाया भी है मैंने इस पर question भी कराया है जल्दी से बताओ B होगा B B B B 34 का C आरा है sector नसीम जी का B है अभि सेख जीयकma B है गोविनाथ पांडे जीयका सेखरर आ रहा है अभि सेखिन जी मौन असीब जीयकma प्रीति दिवेदी जी है चलिए सभी लोग sector बता रहें एक दम जाहिड सी बात है यह आपके क्या होते हैं यह sector होते हैं और पूरा क्या कहलाता है ट्रेक कहलाता है तो यह क्या होगा sectors होगा भी आपका correct होगा अगला 36 नमबर निमलिकित में से computer के 4 महत्वपूर कारे का सही करम क्या है process, output, input, storage, input, output, process, storage, process, storage, input, output, input, process, output, storage कौन सा सही करम है बताइए अच्छा चलिए वो जो भी आपको वीडियो चाहिए लेक्चर चाहिए वो आप लोग क्या करना मेरे इस वीडियो के comment में करना क्यूंकि यहां का comment बाद में नहीं देख पाते है ना बहुत दिक्कत हो जाता हुगा यहां पे comment करोगे तो देख लूँगा B आ रहा है पिंटूक जी का answer B है गोविन जी का answer D है अभिसेख जी का B है सोहित कुमार जी का D है जे जी का D है B है जूम कर दो सर जूम कर दें ये लोग जूम कर दिए जल्दी से बताओ जल्दी से डी क्यान जी का answer D गोविन जी का D कुछ लोगों का सी अरे भाईया देखो पहले आप क्या करोगे कीबोर्ड से चाहे किसी से इनपुट दोगे वो इनपुट आपके कहां जाएगा CPU में जाएगा और CPU में ये इनपुट क्या होगा प्रोसेस होगा प्रोसेस होने के बाद जो रिजल्ट आएगा उसको क्या कहेंगे आउट्पूट वो मॉनिटर पे अगर सो करना चाते हो त एगा एंडवियांजर सही होगा चलो नेक्स्ट लेन के किस प्रकार कंडकर के रूप में इस्तमाल किया जाता है प्रे टू पेर में ग्रहक और सर्वर में मतलब क्लाइंट और सवर streamlined and server वाले model में या peer-to-мо-never जो आपके network होते हैं ना दो model में काम करता है computer to peer peer to peer हर एक individual को connect करना इसमें क्या होता है कोई server नहीं होता है कोई client नहीं होता सब independent होते हैं लेकिन सब एक दूसरे से क्या होते है connect होते है यह इससे connect रहेगा एकदम जाल नुमा इस्टक्चर बना रहेगा ठीक है ऐसा कुछ होगा तो यह peer to peer connection होता है लेकिन server में क्या होगा beach में एक server computer होगा इससे related आपका client का लाएगा यह client हो गया फिर यह client इस सबको handle करने वाला कौन होगा इन सबको handle करने वाला यह beach का computer होगा इधर आपका computer है इधर computer है इधर computer है सबको handle कर सकता है beach वाला server यह server based होता है तो यह land जो होगा दोनों में use कर सकते हैं c answer सही होगा c सही होगा दोनों में use होगा लेन का connection है यह तो network बनाने के लिए काम आता न तो हम कहीं भी कर सकते हैं और इसमें भी लेन से connect कर सकते हैं तो दोनों में कर सकते हैं दोनों में लेन यूज कर सकते हैं भाई सब लोग गलत जा रहे हो c correct answer होगा यह जो connection हम बनाएंगे server से यह किसके थूरू लेन केवल के थूरू ही तो बनाएंगे अचाहिए peer-to-peer भी बनाएंगे तो lane connection के थूरू ही बनाएंगे तो c answer होगा 38 number question निमलिखित में से कौन सी layers encryption और description मतलब encrypt करने के लिए और decrypt करने के लिए encoding और decoding के लिए compression के लिए कारे करती है बताओ transport layer session layer presentation layer या उप्रयोक्त सभी कौन सी ऐसी layer होती है OSI model के 7 layer होते है बताओ कौन कौन से होते है physical layer होता है इसके उपर कौन सा होता है जल्दी से बताओ physical के बाद कौन सा layer होता है data link layer होता है तुम लोग भूल गए अभी ज़स्ट ही तुम्हें पढ़ाया हूँ डाटर लियर के बाद नेटवर्क लियर होता है, नेटवर्क के जश्ट उपर कौन सा होता है, नेटवर्क के उपर आपका ट्रांस्पोर्ट लियर होता है, ट्रांस्पोर्ट के उपर कौन सा होता है, जल्दी से बताओ, प्रिजेंटेशन होता है, सेसन होता है, क्या होगा सेशन लेयर होगा उसके बाद से आपका उसके बाद से यहां पर presentation लेयर होता है उसके बाद उपर कौन सा सबसे उपर कौन सा होता है application लेयर होता है यह application लेयर होता है तो यह आपके साथ लेयर होते हैं OSI model के तो यह किसमे होता है encryption डिस्क्रिप्शन यह आपका प्रिजेंटेशन लेयर में होता है किसमें होता है प्रिजेंटेशन लेयर में होता है ठीक है क्या किसमें होता है इसमें होता है तो डेटा भीज़ा जाता है ल disagreed यहीं से पर जाएक और सी रोगा और रिसीव ऐसे हो गा दोनों दोनों में अलग-अलग एंड हो जाता है कौन पहले कौन बाद में तो यह द्यानों सीस का करेक्ट आंसर होगा 49 नंबर नीचे दिये हुए विकल्पों में से चुने इंटरनेट किस प्रकार का सिस्टम है सॉफ्ट्वेर बंडल है वेब पेज है वेब साइट है या परस्पर बताओ डी पिंटू जी पुसपेंद्र जी डी आंसर दे रहे हैं गोविन यादो जी नसीम जी सभी के आंसर डी आ रहे हैं बहुत बढ़िया अविसे खिंजी हिमान्सु गोविन देवेंत प्रभास दिवांस नाम है अच्छा अर्चना जी का असीव जी का सी आंसर है चाहितGH को इन्टरेट काते हैं श्री नेटवर्कों गजाल होता है अपस में जो कई नेटवर्क मिलकर नेटवर्क बनाते हैं उसी को farmers कते हैं डी आंसर होगा परसपर नेटवर्क होताиком चालीस नंबर कुश्थं 10 और बचे हैं निम्ण में दिए गए विकल्पों में से कौ दोब आग हैं बताओ इमेल में दो भाग होते हैं जैसे लिखा जाए बारिक्षा प्लस आइड़ दरेट जीमेल.com यह लिखा गया तो यह परिक्षा प्लस क्या होगा और दरेट के वाओ जीमेल.com क्या होगा तो बताओ उपयोग करता का नाम या street address, कानूनी नाम, phone number ये तो बेकार चीज़ है, उप्योग करता का नाम और domain नाम, नाम के पहले अक्षर और password ये भी नहीं होता है, ये थोड़ी होता है, password तो हम fill करते हैं, उप्योग करता का नाम और street address, street घर का address और वो सम्मांगता थोड़ी ये गली का address, ये क्या होगा, एक, दो, तीनों को हम cancel कर दी हैं, बचा क्या, ये क्या है, उप्योग करता का नाम, जो user है, उसका नाम है, और ये क्या है, आपका domain है, ठीक है, जैसे domain मैंने बताया था ना, .com, ठीक है, ये सब क्या होते हैं, domain होते, .info, .org, .uk, ये सब क्या है, domain है, तो इसका answer क्या होगा, परिक्षा प्लस का टेलीग्राम जोईन कर लेना जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक पे है परिक्षा प्लस का टेलीग्राम पीडियाफ के लिए पूरा लागतार पीडियाफ मिलेगा जब तक आपका ASI एक्जाम नहीं हो जाता है डैस user और computer hardware के बीच interface का कारे करता है कौन mouse keyboard operating system या internet कौन ऐसा है जो user और computer hardware के बीच interface का काम करता है जल्दी से बताओ केंटिंटरला संभी इंटरफेस को युज के लिए काम क्या करता है यूजर कि से इंट्रेक्ट करता है आपके सिस्टम gestures आर्भर से करता कोई भी यूजर मालों मैं मॉनिटर को सब्सक्राइब रहूं चाहिए प्रिंटर को एसेस करूंगा प्रिंट कमधे रहा हूं मालो मैं यह कुछ print करना है computer से तो मैं computer को print command दूँगा तो printer को access करने के लिए मैं computer को print command दे रहा हूँ तो वो command कैसे printer तक पहुच रहा है उसको ले जाने वाला एक क्या है software है जो वो software है वो कौन है operating system है और यह hardware हो गया आपका क्या printer हो गया तो इन दोनों के बीच में communication कराने वाला कौन होता है operating system होता है C answer correct होगा next आपका आते हैं 42 number computer के संबंद में batch file क्या है जो batch file होती हों क्या है वे letter जो BAT के साथ सुरू होती है वे batch में file को रखने में मदद करती है वे batchों में दिशाओं को रखने के लिए मदद करती है यह तो वैसे बगपास option भर दिया गया है वे आदेसों को एक समू में रखने में मदद करता है और उन्हें एक के बाद एक run कराता है जल्दी से बताओ batch क्या होता है operating system में batch file होती है वो क्या होती है D answer आ रहा है बहुत ही बढ़िया बहतरीन एकदम जबरदस गोविन जी, पिंटू जी, लवकुमार जी, अविराज जी, सुनील जी नसीम जी सभी का बहतरीन आंसर आ रहा है D एकदम सही है D सही है बहुत बढ़िया D वाले ये क्या करता है जो भी आप instruction देते हो ना आदेशू को उस instruction को क्या करता है ये crumb wise रख लेता है और जिसकी जैसी priority होगी वो instruction, वो process क्या करता है process चाहे instruction कुछ भी बोलो ये process क्या होगा run होता रहेगा एक एक करके अपने priority के recording तो आपका D answer correct होगा इसमें रोम में संग्रहित अस्थाई प्रोग्राम जो कि 140 रूप से computer निर्देश को निस्पादित करना सुरू कर देता है वो है रोम में एक प्रोग्राम होता है जैसे आप computer on करते हो वो run करता है और पूरे आपके system को चेक करता है बूट करता है बूट का मतला बूटिंग किसे करते हैं जब आपका operating system memory में load होता है उसी process को बूट करते है ठीक है तो वो program कौन सा होता है BIOS होता है जो रोम में होता है जैसे system on करते हो BIOS program run करता है आपके system को चेक करता है प्रॉपरली आपका system सही है RAM ओम ढिला नहीं अगर RAM ढिला है 222 की आवाज करना सुरू कर देगा चाहे हाट डिस में कोई दिक्कत है तभी भी 2222 की आवाज सुरू हो जाएगी तो ये समझ लेना कोई ना कोई दिक्कत है BIOS आपको बताता है आपके system में दिक्कत है ब्लैक स्क्रीन आजाएगा 2222 की आवाज होगी ऐसे system problem होने लगती है ये आपका सही होगा इसमें 44, computer इस्मृति में क्या होते है RAM, ROM, P-ROM या उप्योक्त सभी जल्दी से बताओ memory, इस्मृति मतलब क्या होगा memory बाता है इसको मतलब computer memory में क्या होता है RAM, ROM, P-ROM या सभी बहुत ही बढ़िया ज्वावर से बढ़िया सभी होते हूँ प्योक तो सभी D सही है, सभी रहे क्या है memory है आपकी ये अगला कुश्चन है बफर एक device storage area बफर जो होता है क्या है device storage area ये बफर जो होता है बहुत short time के लिए होता है ये जब आप कोई process है suppose लोग ये CPU है CPU है यहां आपका arithmetic logic unit होता है ALU होता है तो जब आपका hard disk से कैसे में आपका RAM में कोई भी process आपने open किया तो वो process कहां open होता है RAM में open होता है कहां? RAM में जैसे बंद होता है फिर से मालो video player है VLC उसको जैसे open करते हो तो जब वो खुलता है ना तो वो किस में खुलता है? RAM के memory में खुलता है अब उस process को process होना है CPU के द्वारा ठीक है? वो processor में CPU मिलना है चलना है उसके हर एक जो भी चीजे होंगी उसके एक एक प्रोग्राम क्या होगा? run करेगा CPU में process होगा वो सब internal आउता है आपको पता नहीं तो एक एक चीज मालो उसमें कोई player है उसका sound program जो है वो run कर रहा है ठीक है? कुछ देर बाद उसको कहा? अस्थाई रूप से store कर देगा buffer storage ये किसी में होता है कैसे memory की तरह वो भी होता है ठीक है? buffer storage होता है कुछ देर के लिए वहाँ program रख दिया जाता है फिर वहाँ से हटा लिया जाता है जैसे कोई भी instruction दिये computer को कि 2 plus 2 आपको add करना है उसने 4 add किया और अस्थाई रूप से इसको पहले buffer में रखेगा फिर बाद में ये RAM में जाएगा फिर original आपका जहाँ store करना वहाँ चला जाएगा इसे screen पर दिखाना है वहाँ चला जाएगा तो buffer एक अस्थाई होता है ये बाद में क्या होता अपने आप flash होता रहता है मतलब delete होता रहता है तो data आस्थाई रूप से store के लिए होता है ठीक है अस्थाई नहीं आस्थाई रूप से बहुत बढ़ी 100 परस हो गए बदाई हो सभी को निमलिखित में का मिलान करिए vacuum tube, transistor, IC इदर है तीसरी sprhid दूसरी zgb पढ़ी-पढ़ी-जलदी से बताओ क्या होगा इसका अंसर जलदी से बताओ क्या होगा 26 vacuum tube पहले generation में आया तो पहली prd का होगा ट्रांजिस्टर दूसरे me अ आथा और IC आपके 3 में आया था ठीक है आइसी और वेरी उसके बासे आपका क्या VLSI model ultra large scale very large scale integrated circuit और ultra large scale integrated circuit यह आए आपके चौते और पच्वे में ठीक है तो यह आपका मिलाप होगा पहले का C पहले का C कहां यह दूसरे का B दूसरे का B यह है थार्ड का यह है option A correct होगा Google की अस्थापना किस वर्स होई थी बताए गूगल की अस्थापना किस वर्स होई थी बताए गूगल जो है Larry Page और कौन है दूसरे आपके सर्जी वेरीन Larry Page द्वारा Google की अस्थापना की गई थी Mento Park California US में कब हुई थी इसकी 4 सितंबन 1998 में 4 सितंबन 1998 में हुआ था यह 1998 ठीक है Larry Page यह option B सही होगा Excel समिकराण यह देखो formula लिखा if 40 less than 10 0 1 इसका मान क्या होगा बताओ आंसर क्या आएगा जल्दी से बताओ इसका if का एक logic Excel में formula लिखा गया है तो इसका आंसर क्या होगा अरे एकदम हो जाएगा अदत थोड़ा जूम करें लो if 40 less than 10 क्या इसका आंसर होगा B 1 सब बोलने 10 अरे 10 कैसे आएगा बाई यह कॉमा है 0 लिखा है कॉमा 1 लिखा है देखो जो if का statement होता न formula वो ऐसा होता है यहां होता है condition जो भी आप condition लगा दो और यहां होगा आपका क्या true value और यहां होगा false value ठीक है यहां होता है true अगर condition आपकी true होती है तो यह value print करेगा अगर condition false होती है तो यह value print होगा तो यह condition क्या है क्या 40 जो है 10 से कम है नहीं न तो यह condition क्या होगा false होगा तो false की condition में कौन सी value print करेगा यह वाली तो answer क्या होगा D होगा 1 आपका सही होगा 0 नहीं आएगा भाई साब 1 आएगा 0 नहीं 40 कहां से कुछ लोग यह option दे रहे मतलब कुछ भी दिमाग नहीं लगा रहे हो इफ मतलब यदि 40 is less than 10 नहीं 40 less than कहां 40 तो ग्रेटर है तो यह condition false हो गई और false होगा दूसरी value print होती है तो 1 होगा इसका answer D next 49 नमबर निमलिखित का मिलान करें set 1, set 2, ntfs, fat 32, x fat ठीक है यह क्या होता है pen drive 1dm में देखो hard disk में जो आती है न यह ntfs nt मतलब windows nt में आई थी इसलिए इसको नाम ntfs रखा गया है fs का मतलब क्या होता है format drive format drive f80 का मतलब क्या होता है file allocation table file allocation table यह होते हैं flash drive में यूज होते हैं यह कहां होते है pen drive में f80 होता है जब उससे format करते हो जो ntfs था सबसे पुराना क्या है f80 32 इसमें क्या था इसकी unit क्या थी जो hard disk or disk आती थी ना उसमें maximum इसकी maximum कोई file जो होगा किसी भी hard disk में 4GB क्या लावा अगर 4GB से कम होना चाहिए कोई file 32 में उसके बाद से उसका extended वर्जन आया यह आया x80 ठीक है x80 आया ठीक है यह MS-DOS उसमें होता था MS-DOS में होता था यह आपके उसके आगे वाले में आ गया Windows 21 2000 xp में आया x80 में क्या हुआ कि यह maximum file हट गई मतलब इसका कोई कितने भी zb का file तुम रखा सकते हो और partition भी अपने हिसाब से कर सकते हो कितने भी zb का कितने भी mb का कर सकते हो ठीक है लेकिन इसमें limit था f80 32 में तो यह दोनो flash drive के लिए है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा यह extended है एक तो यह f80 32 flash drive के लिए अनुकूलित होता है था यह flash drive के लिए अनुकूलित और x fed क्या अधिकतम file size नहीं सॉरी कि देखो f80 32 से यह मैच करेगा क्योंकि इसमें अधिकतम file size कितनी हो सकती है 4gb से कम हो सकती इस से जादे नहीं हो सकती है तो यह इससे मैच करेगा x f80 क्या होगा यह flash drive से लिए अनुकूलित था यह भी था लेकिन यह अब इससे जादे मैच खा रहा है f80 32 यह जादे main role play कर रहा है इसमें कोई बाउंडेशन नहीं था और ntfs में भी बाउंडेशन नहीं था आज को जो भी हमारे laptop में hard disk का रहा है ठीक है तो यह मूल रूप से किसके साथ सुरू हुआ था nt के साथ सुरू हुआ था इसलिए ntfs बोला गया तो पहले का a third कभी पहले का a third कभी कहां है third कभी और second का c यह answer होगा ठीक है next dot rar डेको dot rar फाइलों में रार का अर्थ होता है रोसल अर्काइव रिमोट अर्काइव रिस रिडूस्ट अर्काइव रिसाइज अर्काइव रार फाइल जो होती है ना compressed फाइल होती है क्या होती है कोई भी चीज अगर हम compressed करना चाहें जिप फाइल जिसको हम बोलते हैं ठीक है यह compressed फाइल होते हैं बड़ी कोई फाइल है धेर सारे PDF है उनको जिप फाइल बना दो बहुत कम MB में जिप फाइल होती है तो उसी को RAR फाइल बोलते हैं ठीक है तो RAR का मतलब होता है रोसल आर्काइव और रिड्यूस नहीं होता है क्या होता है रोसल होता है RAR का मतलब होता है रोसल आर्काइव ठीक यह आपके 50 पूरे के पूरे कोश्चन हुए हैं 50 कोश्चन कर लिए थे आज 51 नंबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर है इसका आंसर कमेंट करिए जल्दी से सभी लोग और यह मैंने बेसिक जो लोग मेरी क् चैनल पर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहा है जो रिवीजन क्लासेज फॉर एसाइज चल लही है उसके 12 होगा बहुत ही बढ़ियां मेरे कोश्चन पढ़ने से पहले कंप्यूटर के कीबोर्ड में एफ से प्रियोग होने वाले फॉंसन बटनों की संख्या कितनी होती है जल्दी से बताओ राहुर राना जी नमस्कार एफ 12 बारा है बहुत बढ़ियां 12 बारा बारा एकदम जोड़दार तरही से करें जितने लोग आओ दस-दस से एर करो सभी को खुश कवरी मिलेगी सब के सब एसाइज में सेलेक्ट हो जाएंगे जल्दी से बताओ बारा आगा बहतरीन 12 फंसन की होती हैं जो आपके फंसन की होते हैं वो कितने हैं 12 होते हैं और यह कई बार एकजाम में पूछा भी गया है कोशन जन्रल कोश्चन है यह आपसे कोश्चन पूछा भी गया है नेक्स्ट बोल एक कंप्यूटर प्रोग्राम का एक सेट जो कंप्यूटर को अधिक कुसलता से काम करने में मदद करता है क्या है जावा, DBMS, सिस्टम सॉफ्टवेर, एप्लिकेशन सॉफ्टवेर क्या है कंप्यूटर प्रोग्राम का एक सेट जो कंप्यूटर के कारे करने में काफी मदद करता है, जल्दी से बताइए बी आंसर होगा, अंकित जी, मून जी का आंसर भी है, धननजे जी का आंसर भी है, बहुत बढ़िया, आदित चोहां जी का आंसर भी है, मौम्मत साजित जी का आंसर भी आ रहा है विकाज जी का B है विवेक जी का VRA राकेश जी का आज Edits Plus का B है राजबादुर जी का B है आज संख्याबल कितने हो जाने चाहिए डेड़ सो पार हो जाने चाहिए कल सो हो गए थे आज डेड़ सो पार होने चाहिए एक बार दोसा तरीकेस आफ लोग सहर करें System Software होगा ठीक है System Software दो होते हैं आपके main एक आपका होता है System एक होता है आपका कौन Application Software तो System Software वो होते हैं जो आपके System के साथ मिलते हैं जैसे Internet Explorer हुआ Word हुआ MS Word नहीं Word जो होता है व้ Notepad हुआ यह क्या है, system software है utility software इसमें होता है utility software जैसे आपका disk cleaner हुआ disk fragmentation हुआ तो यह सब क्या है यह आपके antivirus वाले जो मिलते हैं यह utility software होते हैं तो यह system software, application software में MS Office हो गया Excel हो गया, PowerPoint हो गया MS Office का Word हो गया Excel, PowerPoint हो गया, Chrome हो गया ठीक है, Mozilla, Firefox हो गया इतने भी application आएंगे, वो application software हो जाते हैं Java के programming language है यह क्या है, programming language वो कैसी high level language है कैसी है, high level language इसका answer भी correct होगा MS Word में F at key को तीन बार दवाने से यह घर पे जाके प्रियोग करना, मैं बोलता हूँ ना प्रियोग से जादे समझ में आता F at key को तीन बार दवाने से क्या select हो जाता है बताईए, word, sentence, page या कुछ नहीं अंकित जी, paper देखने के बाद ही हम कुछ cut-off का analysis कर सकते हैं, अभी नहीं expected cut-off, इतना जान लिजिए कि आपको कितने marks लाने हैं, सब ही को at least कम से कम 250 plus करके आना है 200 plus marks लेके जल्दी से 260 plus मान के चलो 260 plus क्यूंकि typing है, अगर typing वे पिंग नहीं होती तो और जादा तरुन जी का answer A आ रहा है अरे, syllabus से बाहर कुछ नहीं हैगा, syllabus के recording ही आएगा syllabus से बाहर कुछ नहीं हैगा ठीक है? syllabus से बाहर कुछ नहीं आएगा चलिए, 300 से उपर रहोगे तो काय चिंता कर रहे हो क्यूंकि देखो क्या है न, कि यहां पर कई categorization है क्यूंकि कुछ बच्चों के steno देना पड़ेगा तो वहाँ से fail हो जाएंगे तो फिर बच्चों को थोड़ी बुलाएंगे ठीक है, तो उस हिसाब से according होगा न, कुछ लोग commerce वाले हैं, तो उसको एक bulk में लोगों को लिया जाएगा, बाद में वहाँ से छटनी होगी, यहां से आते हैं क्या होगा, यहां पर F8 key से क्या होगा, word नहीं select होगा, F8 key से एक बार दगाओगे, तो word send होगा तीन बार दबाओगे न, F8 key को अगर 3 times आप प्रेस करते हो तो पूरा का पूरा sentence क्या होजाएगा, select हो जाएगा पूरा sentence क्या होजाएगा select हो जाता है option B correct होगा इसमें ठीक है, option B correct होगा, तो एक बार सभी लोग share और like जरूर करते रहें, B वाले सही होते है, powerpoint में presentation के लिए use करने वाला readymate style को क्या कहते हैं, जो powerpoint होता है powerpoint presentation, जो readymate style होता है, उसको हम कौन सा नाम देते हैं, जल्दी से बताइए तो इसका answer क्या होगा, इसका answer जल्दी से बताएं, क्या होगा चलिए, account वाले account काफी लोग मिले हैं, धनेंजे जी भी आ रहा है अंकी जी का answer A आ रहा है चलो A आ रहा है, किसी का किसी का B आ रहा है, theme आ रहा है slide show आ रहा है, राजबादू जी template के साथ जा रहा है, राकेश कुमार जी answer B दे रहे हैं आसीज कुमार का answer B है मून जी का answer B आ रहा है चलिए, कुछ लोग slide show में आ है slide show अलग हो गया बाई साब slide show में तो आपको जब slide को show कराना होता है न, उसके लिए होता है, मिनू बार में जाओगे तो slide show वहाँ पे होता है तो यह उसके लिए होता है picture सलाग हो गया, theme और template में confusion होना चाहिए था लोगों को, theme और template में confusion होना चाहिए था, जो आप powerpoint में presentation बनाते हो तो उसके लिए use करने वाला readymate style, मतलब जो आपके सामने यह बन के आता है न, ऐसा कुछ, यह होता है paste holder, ठीक है यहाँ पर, इसको paste holder बोलते हैं, अब यहाँ title होता है यह आपके ppt का एक present, वो है, slide है तो इस slide में अगर by default आपको कोई, क्या लेना हो presentation के लिए use करने वाला readymate style, कोई readymate style लेना है, तो उसको क्या कहते हैं उसको template कहते हैं, उसमें पूरा का पूरा है, style ही template theme तो उसके color को और उसके background को change कर सकते हैं, वो होता है template क्या हो जाएगा उसमें हर एक पूरा presentation बना रहेगा आपका हाँ, D नहीं होगा अच्छा, D है क्या template हाँ, D ही होगा, template होगा D आपका answer होगा next हम आते हैं, MS Office software package में management system भी लगा हुआ है, तो Excel, SS, Publisher या MS, OneNote जो Excel भी होता है, वो भी database होता है, लेकिन database management system की बात कर रहा है तो वो कौन सा होगा प्रियंका सर्मा जी का answer भी आ रहा है, गुलफांत जी का answer, D आ रहा है, ज्यान जी का answer B है, पौनेश विस्प करमा जी आ चुके है, MS, SS के साथ धनेजे जी का answer, SS विसाल जी का SS आ रहा है, मोहित गुरजर का B, राकेश जी का B, मोहित जी का B, इनुशत खान जी का B मौमद साज़त का answer B है, राकेश जी, B के साथ धनेजे जी, MS, SS, बहुत बढ़िया, बहतरीन एकदम, सभी लोग जान रहे हैं, यह आपका DBMS, Database Management System की तरह, क्यूंकि इसकी जो फाइले होती है, वो आपके, जो Advanced Database Management System है, जैसे Oracle है, ठीक है, SQL है, MySQL, इन सभी में क्या हो जाती है, इनकी फाइल को हम Inherit कर सकते हैं, मकलब ले सकते हैं, ठीक है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, MS, SS दो हता है, वो Database Management System है, अब बताओ, MS, Excel में Default Font और Font Size क्या होता है, इतना गौर किया हो, चाहे Excel हो, चाहे MS, Word हो, उसमें Default X है, वो, आपका Font क्या होता है, और Font की Size क्या होती है, किसी ने गौर किया है, क्या होता है, स्वागत है, RPG, आप New Student है, आपका परिक्षा प्लस परिवार में जोरदार तरीके से स्वागत है, एक बार सभी लोग इस सेशन को Share और Like जरूर करते रहें, जो लोग नए हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि ASI के basis पे जो revision classes चलने हों, आपको proper मिलती रहें, मैं last में यही कहूंगा, कि भाई या last समय चलना है आपका, और last में practice makes perfect, तो जिन्हें ASI का अभी तक practice नहीं शुरू किये हैं, at least practice शुरू कर दें, अगर आपने कहीं से test ले रखा है, तो ठीक है, वहाँ से दीजिए, नहीं ले रखा है, maximum बच्चे को test series चाहे, market में जा रहा हैं, तो 160 question के test मिल ला है, लेकिन वो 160 question गलत है, उस पे कभी मत preparation करना, 200 question पे करो और वो भी online करो, तो हमारे ही है, 149 में, 149 में 10 full length test है, और 40 आपका sectional test है, जिसे आप परिक्षा प्लस app से ले सकते हो, कहां से ले सकते हो, परिक्षा प्लस से subscribe कर सकते हो, ठीक है, चलिए, इसका answer क्या दोगे, 11 points caliper, बहुत बढ़िया, ये आपका सही है, option एस ही है, 11 जो होता है, ये word में भी होता है, और excel में भी होता है, D नहीं, D नहीं, D नहीं, 15 नहीं होता है, 11 होता है, चलिए, 11 जो होता है, calipery font होता है, by default, और size क्या होती है, 11 होती है, ये देखना, open करके, आज ही देखना, किस table में, operating system फाइलों की जानकारी रखता है जो operating system है OS है आपका किस table में आपके file का पूरा जानकारी रखता है file allocation table file index table directory index table उपर्योक तशभी इसमें से क्या answer सही होगा जल्दी से बताएं RPG अभी तो मैं ये class ले रहा हूँ एक देड़ घंटा आपकी जो भी बाकी आपका जो होगा वो marathon classes जैसे reasoning हुआ maths हुआ ये आपको मिल जाएगी Tuesday से मिलने लगेगी एक बार सभी लोग CR जरूर करें आज हमें डेड़ सो पार करना है इस सेस्न को एकदम अर्पिज जी आपकी बातों को team द्वारा जो है संग्यान में लिया जाएगा और ये कार्य जल्द से जल्द किया जाएगा संधीब बगिल जी का आंसर भी अनिल जी का D आ रहा है रुबी राओ जी का आंसर C है तरुन शक तरुन शहार D का आंसर D है पिंटू जी का C है चलिए आप लोग को जो computer में मुरे से बस ये बताओ कुछ बच्चों ने बोला आप programming language के questions करा दें मैं जरूर कराऊंगा next topic हो सकता आपका वही हो जिसके जो भी problem है जो chapter आपको दिक्कत दे रहा है आप मेरे इस video के समाप्त के बाद या नहीं जब समाप्त हो जाती है वीडियो वहाँ comment करिएगा वो topic जरूर कराया जाएगा 56 का answer B है चलिए जवद बहुत बढ़िया B आ रहा है B नहीं A होगा allocation table कल ही मैंने FAT32 की बात किया था NTFS की बात किया था ठीक तो ये सब क्या था FAT32 मतलब file allocation table होता है इसमें आपका operating system पूरे file को क्या होता है A table में allocate करके रखता है जिसको जो जरूरत होती है वो वहाँ से process होता रहता है ठीक है तो A आपका सही होगा file allocation table होगा A A correct होगा यहाँ देखो warm booting warm booting के लिए shortcut की क्या है दो प्रकार की booting होती है booting का मतलब कल ही मैंने आपको बताया था booting का मतलब होता है जब आपका operating system किस में load होता है memory में load होता है उस process को क्या करते है booting करते है booting क्या process है जब operating system आपका memory में load होता है उसी को booting process करते है तो booting दो प्रकार का होता है एक होता है warm booting ठीक है warm booting होता है और दूसरा जो होता है वो cold booting होता है तो cold booting क्या होता है warm booting क्या होता है उसके shortcut की पूछा यता है warm booting क्या होता है कि जब हम system आपका on है system आपका on है या उसको restart करते हो न तो restart को क्या करते हैं warm booting करते हैं लेकिन अदम system आपका बंद है power supply खतम है, जब power button आप दबाते हो क्या दबाते हो, power button दबाते हो और power button दबाने के बाद, आपका जब system on होता है और bios से आपका क्या होता है, operating system memory में load होता है, उसको क्या कहते हैं cold booting कहते हैं, उसे cold booting कहते हैं यह द्यान रखना तो यह कई बार पूछ दिया सकता है तो इसको ध्यान रखो इसका shortcut की क्या होता है control control plus art plus delete control plus art plus delete में कई चीज़े आ जाएंगी तो वहां से आप restart भी कर सकते हो आपका कई सी चीज़े दिखाएगा यहां पर यहां पर restart के लिए भी आएगा ठीक है उसके बास से आपका task manager भी इस पर आता है क्या आता है task manager भी आता है और भी कई process यहां पर दिखाते हैं इस पर जरूर बताया जाएगा RPG एकदम निश्यंत रही है इस पर पूरी वीडियो एनेलेसिस करके बताई जाएगी अविनास पांडे ए आ रहा है चले control art delete सही है ए वाले एकदम करेक्ट होंगे ए वाले करेक्ट होंगे और टैफ 4 नहीं control art delete के लिए warm booting होता है वहां से restart करता है और टैफ 4 करोगे डारेक्ट सट डाउन हो जाता है और टैफ 4 करके इंटर मारोगे तो डारेक्ट सट डाउन होगा ठीक है जब तक आप option नहीं चूज करोगे आर टैफ 4 दाबाने के पास आपके डायलोग बॉक्स खुलता है लेकिन वहां by default सट डाउन होता है अगर इंटर मारते हैं तो सट डाउन हो जाएगा system हाँ यह shortcut का होता है लेकिन control art task manager का भी होता है लेकिन warm booting का भी होता है वहां से आप चूज कर सकते हो कि मुझे restart करना है वहां restart का option आता है next hard disk में उत्पन error को पता लगाने के लिए किस command का use करते हैं format clear r chk dsk या disk compress बताइए hard disk में कोई error है उसको पता लगाने के लिए चाहे कोई bug file है उसको पता लगाने के लिए क्या करते हैं जल्दी से बताओ इसका क्या होगा b answer आ रहा है chk dsk b rahul जी का edit plus b rohit जी का answer b है share करते रहना आज हमें डेड़ सो पार करना है इस संक्यावल को जल्दी से answer कमेंट करो नितिन जी d आ रहा है रिसी जी का b आ रहा है रजनीज जी का d है आशिश कुपार जी का answer b है मुख्मद साजीत का answer d रूबी जी का b आ रहा है रोहितनात योगी जी का b है मुख्मद राषीत आ रहा है अविनास पांडे b के साँट जा रहा है सजाद जी b के साद आशिजी b तरुन जी d रजनीश जी B रोहितनाथ योगी जी आंसर सर सेर कर दिया है बहुत बढ़े है चलिए चलिए सर बहुत बढ़े है अरपित जी आप हमारी मेहनत को समझते है आपको कोटी-कोटी धन्यवाद आजीत कुमार निशाह जी का आंसर B आ रहा है देखते हैं देखो जब भी आप में ऐसा लगे कि आपकी hard disk में कोई error आ रहा है कभी क्या होता ने टिक टिक की sound भी आती है चाहे कोई bug file भी आपके hard disk में होता है एक error में बताता हूँ commonly क्या होता है कभी आपके system आप open करके देखते हो और कोई file खोल ले हो तो बहुत time लगता है तो इसका मतलब वो disk में कोई ना कोई error आ रहा है ठीक है कभी कभी वो disk ही gap हो जाती है partition करते हो COD में तो कभी कभी D वाला gap हो जाता है ये मेरे साथ कई बार हो चुका तो उसके लिए एक अगर software इसू होगा कोई bug कोई issue कर रहा होगा आपको डिस्क में तो आप windows की जो बटन होती windows के साथ run वाली बटन दबाना आपके सामने एक run command खुल के आएगा और इस run command में क्या लिखना chk dsk ठीक है chk dsk लिखना chk dsk इस run command में नहीं लिखना है इसमें क्या लिखना है आपको जो run आएगा ना आपका ये ऐसे run वाला box आएगा इसमें आपको लिखना है cmd command format ठीक है cmd लिखोगे तो command ms-dos का black color का command format खुल जाएगा इसमें आपको chk dsk लिखना है क्योंकि ms-dos का क्या command है और उसके बाद से windows बंद हो जाएगी जब restart करोगे system को restart करोगे न तो restart करने के बाद आपका system क्या होगा आप जैसे on करोगे तो आपकी पूरी hard disk check होती जितनी files हैं उसमें से bug file एकठा हो जाती है और delete हो जाती है सुभम जी खुश रहे हैं मस्त रहे हैं स्वस्त रहे हैं जबरदस्त रहे हैं तो answer क्या होगा इसका option B होगा next हम आते हैं powerpoint में auto content wizard start and finish के बीच कौन से step होते हैं presentation type presentation style presentation option या उप्रोप्त शभी auto content wizard start and finish के बीच में कौन से होते हैं port address और abbreviation पे भी question हो जाएंगे उस पे भी मैं questions लेके आ रहा हूँ जल्धी डालते जाओ सब topic मेरे को कुछ याद नहीं है ये जो topic यहाँ डाल ले हो मेरे वीडियो के end में डालो तब मैं कुछ उस पर react करूँगा क्योंकि ये comment मैं खोज नहीं पाऊंगा जी जरूर साजित जी जरूर चलेगी रवन सर आपके mental attitude की class जरूर लेकर आएंगे एकदम निश्चिंत रहिए आप डी आंसर आ रहा है सी आ रहा है मौमद शाजित जी आपके बातों को team द्वारा संग्यान में जरूर लिया जाएगा और mental attitude की भी classes आ रही है Tuesday से आना सुरू हो जाएंगे रवीजी नमस्कार डी मोहिद जी का आंसर आ रहा है चले और किसी का आंसर राजिव उपाध्याई जी का आंसर डी है next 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 जल्दी से मोहिद जी का आंसर डी है आंसर बंद कर दिए तुम लोग ग्यान जी का डी आ रहा है देखो ये सही है सभी auto content wizard में आपके presentation type presentation style, presentation option ये सभी होते हैं उप्रियोक्त सभी इसका आंसर होगा ऐसे आपका slide होता और नीचे ऐसे छोटा सा वराता है उस slide के just नीचे ठीक है ये notes होता है इस notes को एक नाम दिया जाता है वो क्या दिया जाता है speaker notes, slide master, hand out master या उप्रियोक्त में से कोई नहीं बताइए इसको क्या नाम देते हैं शविता जी क्या आंसर होगा इसका B होगा slide master B, अरे नहीं यार आकाजी A answer जा रहे है edits plus C का A है गोविन जी का B है संदीब जी का B आ रहा है गौरब जी का A आ रहा है मुहित जी B आसुतोष जी D के साथ शर्वा कंप्यूटर A के साथ शलीम जी B के साथ गौरब जी A के साथ मौन जी A के साथ नेचर बाई अभी D के साथ रोहित जी B मुहित कुमार B आसिस कुमार जी नमसकार चलिए यहाँ पर जो यह होता इसको यह note होता है और इस note को कहते हैं speaker note क्या कहते हैं speaker speaker मतलब हम जब हम इस powerpoint presentation को किसी board पे present करते है monitor के थूँ ठीक है तो वो notes हमें उस presentation के समझने के लिए होता है तीसलिए इसको speaker notes speaker मतलब जो बोलने वाला है तो speaker notes होता है क्या होता है speaker notes handout master में maximum कितने slide आ सकते हैं maximum यह आप लोग comment करके मुझे इस वीडियो में बताइएगा handout master में या आप आप देख लीजिएगा कितने आते हैं अरे speaker notes देखो क्या होता है यह powerpoint खोलना powerpoint में नीचे हर slide के यहाँ पर एक note आता है यह note आप जब presentation को present करोगे न यहाँ पर अपने system में नहीं एक बड़े screen पर जब presentation लेकि जाते हो laptop में और उसके बाद से उसको screen पर represent जब किया जाता है तो यह note जो होता है जो speaker होगा जो presentation दे रहा होगा उसको slide का main main point लिखा होता है मतलब यह slide है इस slide में जितना भी data है तो वहाँ पर वो point बना लेगा कि इसमें introduction है उसके बाद से discussion है थोड़ा सा तो जान जाएगा इसमें क्या है slide में इसी को देखके समझ जाएगा तो बना start कर देगा तो यही होता है speaker notes ठीक है बाकी चीजे बताना जो मैंने पूछा है A answer correct होगा Excel में किस formula या function के द्वारा column और data column का data देखो किसी column का data row में और row का data column में convert कर दिया जाता मालो जैसे ये column है ये column का data है कोई यहाँ पे है उसको आपको क्या किस में convert कर दिया जाएगा row के data में convert कर दिया जाएगा किसी भी column का data किसी row में कर दिया जाएगा मालो जैसे यहाँ पर है यहाँ पे A लिखा है B लिखा है C लिखा है D लिखा है तो इस वाले data को किस में कर दिया जाएगा कोई row में कर दिया जाए suppose करो ठीक है row में करने का मतलब कि जो A, B, C, D है A, B, C और D यहाँ पर मतलब पूरे row में आ जाए यह column का data इस पूरे row में आ जाए उसके लिए कौन सा function यूज़ करेंगे ABC, hyperlink, transpose या address C आ रहा है यह मैंने पढ़ाया भी है चलिए एक बार और share करो जोरदार तरीके से कि 100 पार हो जाए गोविन जी का C आ रहा है A है, कुछ लोगों का C C, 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 C चलो, तो यह क्या होगा किसी भी column के data को row में करना या row के data को column में करना उसके लिए एक function यूज़ होता है transpose क्या होता है, transpose C option correct होगा चलिए, अगला question MS Excel 2003 में ठीक है MS Excel 2003 में कितने row और कितने column होते हैं जल्दी से बताईए कितने row और कितने column होते हैं और 2007 के बाद कितने हैं 2007 के बाद कितने हैं इसमें बताएं रवी जी जल्दी से, नितिन जी A answer दे रहा है ग्यान गुरु जी का answer रिश्र शिंग जी का आंसर रहा है राइन्सोज अभी भी पीछे चल लाए है ऐप अकास लक्रागी का आंसर A है चलिए तो 2003 में कॉलम 256 होता था लेकिन जो रो होता था 65536 होता था यह 2003 में होता था 2007 में 1,48,576 रो होता है और कॉलम 16,384 होता है यह 2007 के 2010 में भी है तो यह चीजे हैं ठीक है लेकिन आपका 2003 से पूछा है तो आंसर A होगा आंसर A होगा D नहीं A होगा निमलिकित मेमोरी में इकाईों के उच निमन के क्रम वैस्थित करी हैं सबसे जादे से सबसे बड़ा कौम सा होगा फिर उससे फिर उससे ऐसे आपको एरेंज करना है मेमोरी है यह बताओ पीबी का मतलब क्या होता है सबसे बड़ा क्या होगा इसमें देखो पीबी का मतलब होता है पेटाबाइट और इबी का मतलब होता है एग्जाबाइट तो इसमें कौन बड़ा है पीबी बड़ा है एग्जाबाइट बड़ा है और टीवी का मतलब होगा टेराबाइट, जीवी का मतलब गीगाबाइट, और एमबी का मतलब मेगाबाइट, और केवी का मतलब किलोबाइट, ठीक है, तो सबसे बड़ा क्या होगा भाईया, एक्जाबाइट होगा, फिर पेडाबाइट होगा, फिर टीवी होगा, फिर MB ठीक है ऐसे तो 1024 MB बराबर क्या होगा 1024 MB बराबर क्या होगा 1 GB होगा ठीक है 1024 GB बराबर क्या होगा 1 TB होगा और ऐसे 1024 TB बराबर 1 PB होगा ठीक है ऐसे 1024 PB बराबर क्या होगा 1 EB होगा यह होता है चलो Next निमलिकित्म का मिलान करिए Set 2, Set 1 और Set 2 है Bits, Capacitors, Flip-Flop ठीक है बता आप किस के किस से मिलाप होगा Bits का मतलब क्या हुआ Bits का मतलब सब जानगा है Binary Digit Capacitor or Flip-Flop Capacitor S-RAM और D-RAM RAM जो होते हैं आपके दो प्रकार के होते हैं S-RAM होता है और एक आपका D-RAM होता है ठीक है S-RAM, Static RAM होता है जो सबसे Costly होता है Dynamic RAM जो हम लोग Laptop में यूज़ करते हो RAM वो D-RAM होता है जो आप Static RAM कहां यूज़ होता है कैसे as a memory जहां यूज़ करते हो Static RAM होता है तो Static RAM में क्या यूज़ होता है Static RAM में जो यूज़ होता है वो Flipp-Flop यूज़ होता है क्या होता है Flipp-Flop तो यह क्या है Electronics Devices इसलिए यह क्या होगा मांगा होगा Third का क्या होगा आपका A होगा Third का A ठीक है Third का क्या होगा A होगा और जो Capacitor होगा वो D-RAM में होता क्योंकि Capacitor जो होगा वो एक बार charge होगा और charge हो के पाद जब discharge होगा तो वही DRAM आपका क्या होता dynamic होता है यह हमेशा refresh होता रहता और यह brothers नहीं होता है static RAM refreshed नहीं होता है यह हर sequence में refresh होता है तो वह किसकी वज़ाश होता है वो capacitor के वज़ाश से होता है थीक है तो capacitor किसमे होगा DRAM में होगा तो यह क्या हो जागा second का B पहले का C और third का यह option D correct होगा option D correct होगा next mailbox email लेने के लिए कौन सा protocol उपयोग किया जाता है mailbox से email लेने के लिए जो mailbox होता है ना आपका उससे email लेने के लिए भेजने के लिए नहीं email प्राप्त करने के लिए ना की भेजने के लिए तो email प्राप्त करने के लिए कौन सा protocol उज़ होता है POP3, POP2, FTP या SMTP देखो POP जो POP होता post office protocol यह होता था इसका जो latest version आया POP2 था POP2 में कोई भी अगर mail हमें प्राप्त करना होता था चाए भेजना होता था तो उसके लिए इसको POP2 के साथ हमें किसकी जरूरत होती थी SMTP की जरूरत होती थी अभी हम जो इसका latest version है POP3 इसमें हमें हम या तो इसका help ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं दोनों काम हैं तो हमें किसी mail को प्राप्त करना है कहीं से mail box से तो हम POP3 का करेंगे इस तमाद है इसका होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल यह फाइल को अपलोड या डाउनलोड करने के लिए यूज होता है कहीं से और यह क्या होता है इसका फूल फॉर्म बता हो SMTP का SMTP का फूल फॉर्म पूछा था तो यहां पर इसका फूल फॉर्म सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होगा लेकिन mail box से email लेने के लिए भेजने के लिए SMTP का यूज होता है लेने के लिए POP3 का यूज होगा यह द्यान रखना पॉस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल यह आपका करेक्ट होगा नेक्स हम आते हैं वेब स्पाइडर जो लोग वेबसाइट बनाए होंगे वह समझ जाएंगे यहां पर वेब स्पाइडर क्लाउनर का प्रयोग निमलिखित में से किसके द्वारा किया जाता अगर आपने आपको मालो कोई प्रोग्रामिंग भी नहीं आती है और आप वेबसाइट बनाना चाहते हो तो होस्टिंग लीजिए कोड़ेड़ी से और वहां पर एक आपको बाइडिफॉल्ट प्लगिन के थुरू आप वेबसाइट क्रियेट कर सकते हो जिसका एक तरह से बोला जाए वह पैनल होता है उ और CS के बंदे होंगे तो वर्डप्रेस का इस्तमाल हो सकता आप लोग किये हो ना किये हो तो कोई बात नहीं तो जब वेबसाइट हम बना लेते हैं तो हमारे वेबसाइट को एट लीज्ट किस पर गूगल पर सर्च हो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए हम कि जो भी keyword है वो search के according आपका show करे Google पे तो उसके लिए दो चीज़े use होते है wave spiders और crawler crawler क्या करता है? crawling का काम करता है कि आपके keyword पे वो search करेगा maximum तो यह किसके लिए use होता है बताओ यह किस पर use होगा चल्दी से बताओ blogging के लिए use करते है blogging से नहीं website भी बन सकती है ऐसी बात नहीं है ठीक है? website भी परिक्षा प्लस की जो website है वो wordpress डोप पे बनी है जो परिक्षा प्लस.org है जल्दी से बताइए with coding के साथ बनी है PHP wordpress हाँ PHP के साथ है उसकी पूरी coding PHP है PHP पे depend है वो इसका अंसर क्या दे रहे हैं सभी लोग? C answer आ रहा है HTML program अरे ये program program में ना जा भाया ये आपके मैंने बताया जो आपकी website की link है उसको search में लाने के लिए use होता है तो ये search engine पे काम होता है उस पे crawling करता है ठीक है? ये spidering और crawling क्या होता है? search engine का है? B सही होगा next हम आते है Ethernet का प्रियोग निम्ण में से किस topology में किया जाता है? burst topology, ring topology, pre-topology या start topology जल्दी से बताए start topology, burst topology किस में किया जाता है? A, R, D, R, I, R, R, राहूल जी का प्रवास जी का आंसर A है B, R, I, star topology में D है वो lane होते हैं Ethernet जो use होता है ना मैंने अभी network की classes high code वाली लिया है जो public है जाके देख लेना Ethernet जो use होगा वो एक ही cable होता है वो इसी को Ethernet बोलते हैं बस टॉपलोजी में यूज होता है इससे डेर सारे आपके connect होते हैं डिवाइसेज यह इथरनेट होता है और यहां जो होता है क्या इसको क्या बोलते हैं टर्मिनेटर बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं टर्मिनेटर बोलते हैं इन सब क्या कहते हैं नोड कहते हैं तो यह बस ट अधरनेट केबल होता है इसे बोलते हैं बैकबोन केबल ठीक है नेक्स्ट यह देखो ऑप्षन जो ए है वो लिखा है सेवेंट जीप ऑप्षन भी अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो विंजिप ऑप्षन सी जो है वो लिखा है विंडरार और उप्रियोग सबी डिस्क में कम स्पेस लेने के लिए किन फाइल साइज reduceर प्रोग्राम या फाइल Kumpresor software का प्रियोग किया जा सकता है 7-zip का, win-zip का win-rar का, up-yok सभी बोल ला है, अगर किसी file को कम space करना है तो उसके लिए किस software का use कर सकते हैं, 60 का 69 है 60 नहीं 69 है D, R, R, B, R, B D, B, D आ रहा है अच्छा, सरकारी जी का B है राउल जी का D है, राजिव जी का D है, D चलिएज, गौरव जी answer D, पौनेश जी का answer, win-rar आ रहा है, अच्छा, win-rar ही होता है जो आप use करने हैं, वह ही ऐसा नहीं है, all of the above, बहुत बढ़िया यह क्या उप्रोग तो सभी होगा win-rar maximum आप लोगों के system में free source है, वह मिल जाता है, तो यह क्या होगा यह सभी क्या है, आपके compress करने के लिए use होते हैं, file को क्या करने के लिए compress करने के लिए use होते हैं next, hospital में cardiac monitor machine ठीक है, जो cardiac monitor machine होती है, जो आपके heart से related, नापती heartbeats नापती है, जो लगी रहती है monitor लगा रहता है, ICU में में किस प्रकार का operating system उप्योग किया जाता है multiprocessing, batch processing distributor या real time operating system, जो ICU में देखे हो, monitor लगा रहता है उसमें heartbeat आपका चलता रहता है blood pressure रहता है, सब कुछ saturation होता है, तो वो किस प्रकार का operating system उसमें use होता है 70 का answer D आ रहा है DA, गौरब जी का A, विसाल जी का D, राहूल जी का D nature भाई अभी D आ रहा है, सरकाई नौकरी D, प्रभास जी का answer D है, पौनेश जी का real time operating system बहुत बढ़िया, अगर real time operating system नहीं होगा पता चले वो बता कुछ और रहा है बाद का बता है, क्योंकि वहां hard beat आपके operation कोई भी होता है, operation होने के बाद, तुरंत इंसान को कहां रखा जाता है क्योंकि operation में anesthesia दी जाती है, और anesthesia में क्या होता है आपके, blood pressure बहुत तेजी से घड़ता है, और blood loss भी होता रहता है तो ये chances होते हैं कि आपके hard attack या brain hemorrhage हो सकता है आपके आपको, ठीक है, इस वजह से observing operation जैसे आपका हो जाता है, और normal blood pressure जब तक आपका नहीं पहुंचता है ठीक है, तब तक observe किया जाता है ये monitor लगाया जाता है जब आप उस critical situation से निकल जाते हैं, तब आपको OT से बाहर निकाला जाता है समझ रहे हैं, डॉक्टर तभी आपको OT से बाहर निकालता है, जब आपको देखता है कि आपकी blood pressure बाढ़ना increase हो गया, क्योंकि anesthesia देते ही आपके blood pressure down होने लगता है तो ये किस पर depend करता है real time, अगर वो real चीज़े ना बताए तब तो डॉक्टर समझी ना पाए कब उसे क्या हो गया, कैसे हो गया तो ये ध्यान रखना, तो ये real time operating system होता है next है, निमलेखित में से कौन, input और output device दोनों के रूप में कारे करता है जल्दी से बताओ, keyboard modern, printer, joystick हरेज़ी, कोशिज जरूर होगी अभी क्या है, यहां देखो मैं बता ही दे रहा हूँ, यहां input का मतलब input, output का मतलब output, इतना तो आप लोग समझ सकते हो, option देखो keyword यहां लिखा है, इंगलिस में तो इतना जान रहे हो, कौन सा input और output device दोनों की तरह behave करता है, वो सिप दिमाग में यह न रखो, कि इंगलिस दिखेगा, तभी हम बताएंगे, manage करो modem, B, R, I, B, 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 B अच्छा, राहूल जी, सुनी, G, B, answer, R, I, एक बार सियर करो, आज 100 तक नहीं पहुचे हो, एक बार जो दार तरीके से आप लोग सियर करिए, सर एक्सपेक्टेट पेपर जरूर बताया जाएगा, modem आ रहा है, modulator and demodulator बहुत बढ़िया, कली मैंने modulator and demodulator बारे में बताया था, modem जो होता है आपका, जब आप system पे, ठीक है, modem connect कर देते हो, तो ये modem आप जो भी data किसी को mail बेज रहा है, वो भी बेजता है, और कहीं से कोई data आप fetch कर रहा है, उसके थूरू fetch भी होता है, तो ये sending का भी काम कर रहा है, receiving का भी काम कर रहा है, इसलिए इसमें modulator and demodulator दोनों लगा हुआ है, ठीक है, ये data को input की तरव ले भी रहा है, मालनों यहां से, net से कोई data हम download कर रहा है, तो ये input की तरह आया, हम कोई चीज किसी को भेज रहे हैं, तो वो output की तरव जा रहा है, तो ये input-output दोरों की तरव बिहेब काता है, इसलिए option B होगा, ठीक है, चलो next, hard disk drive के read-write-read head जो होते हैं, hard disk drive में जो read-write-head होता है, कि दोवारा disk पर data के एक टुकडे, कि भौतिक अस्थान को खोजने में, लगने वाला समय क्या कालाता है, hard disk में जो head होता है, जो read-write करता है, जेको, hard disk आपका कुछ ऐसा बना रहता है, platters होते हैं ये, और यहाँ पर मालो ये head होता है, header है, ये read करता है, तो उसको बोला है कि, data के एक टुकडे को भौतिक अस्थान पर खोजने में, लगने वाला समय क्या होता है, बताओ, जल्दी से बताईए, DRI, जबों यहाँ पर कई लोग confuse होते हैं, access time, seek time और latency time, ये तीनों चीज मैं बता दे रहा हूँ, access time, किसी का answer आया देखें, अबे जी का answer सी, सुनिल जी का C आ रहा है, latency time, c, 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 confusion है, चलिए, और किसी का, DRI, access time जो होता है, seek time प्लस latency होता है, परितोष जी बता रहा है, चलिए, ये तो काना सही है, लेकिन अभी जो मैं यहाँ पूछ रहा हूँ, उसका answer क्या होगा, B बता रहा है, प्रेम पाल जी का answer, C आ रहा है, और किसी का, गौरब जी का answer B है, sir math आती नहीं है, कैसे क्या करूँ, जी, जरूर बता जाएगा, math वाले sir आपको, strategy बताएंगे अंजनी जी, प्रभास वर्मा जी, answer A, आसुतो जी, SS denied, अच्छा, B होगा, मेरा भी C है, चलो, देखो, यहाँ बोला, hard disk, live का, जो read right head होता है, दोरा disk पर, data के एक टुकडे, के भावतिक अस्थान को, खोजने के लिए, मानलो data, को कहीं खोजना है, तो उसमें लगा हुआ time क्या होता है, ठीक है, latency time होगा, पॉने जी, आपसे यह उमेजद नहीं थी मुझे, देखो, latency time क्या होगा, क्योंकि आप तो टॉपर हैं, हमारे side test series के, latency time क्या होगा, कि यह कल मैंने बताया था, यह pretters होते हैं, और इसको क्या बोला जाता है, track बोला जाता है, ठीक है, यह track होते हैं, यह जितने हैं, track हैं, यह सभी क्या हैं, track का लाएंगे, और इसमें यह किसमें बटे होते हैं, sector में बटे होते हैं, किसमें, पालो हैड आपका पहले ट्रेक पे है पहले ट्रेक पे है तो उसको तीसरे ट्रेक में जाने में जो समय लगेगा ना head आपका पहले track पे है और इसको तीसरे track में यह क्यों delete हो जा रहा है head आपका पहले track में तीसरे track में जाने में उसके जो समय लगा उस track में पहुँचने में जहां data है ठीक है जिस track में data है उस track तक पहुँचने में जो समय लगा उसको कहते हैं latency time उसको क्या गते हैं latency time काते हैं उसके बाद से मालो ये track 3 है पूरा ये अंदर वाला track जो होता है 3 है इसके किसी एक sector में इस वाले sector के अंदर ये वाला जो sector मेने बनाया इसमें वो data पढ़ा है जिसको पढ़ना है तो अब यहां से वो move करके जो यहां से जो move करके इसमें जाएगा और इसको data को read करेगा उस time को क्या करते हैं उस time को करते हैं seek time क्या करते हैं seek time और यह दोनों को अगर मिला लें तो यही कहलाएगा hard disk का assess time क्या कहलाएगा assess time ठीक है तो answer क्या होगा इसका seek time होगा क्यूंकि data को पढ़ना है वो पूरा time लें पताना है आपको यहां से यहां पहुंचने में latency time उसके बाद से जो data को सेक्टर से पढ़ते हैं वो पूरा क्या का लाता seek time का लाता है पॉनेश जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको दिल से परिक्षा प्लस टीम की तरफ से आप लोगों की क्रिपा है इसको जल्दी से जल्दी 100 और 1500 पार कराईए आज जो आपके यह संख्या बल है समझ गया इतनी record को पढ़ने के लिए जो time लगता है यह record यहाँ save है इस वाले portion में तो इसको पढ़ने वाला जो समय लगेगा उसको seek time कहेंगे और दोनों को मिला कर क्या का लाता है हमारा access time का लाता है अगले पर आते हैं IBM के सेंग जोन्स कैलिफोर्निया प्रियोग साला में इंजिनियरों ने drive का अविस्कार किया था किस floppy disk का hard disk का DVD ROM का या CD ROM का जल्दी से बताओ सेंग जोस कैलिफोर्निया के प्रियोग साला में इंजिनियरों ने कौन सा drive का अविस्कार किया था जल्दी से इसका answer क्या होगा answer comment करो बी बी answer आ रहा है अभय जी का answer बी है एक्जाम को लेकर मैंने computer और reasoning की strategy बता दी है इसी चैनल पर पढ़ा हुआ है आप जाके देख सकते हैं विसाल जी बाकी maths वाले सर कल आपको बता देंगे गोविन मौरिया जी का answer भी है अभय जी का बी है प्रेम जी का अंसर भी है गौ प्रेम जी का answer भी अकास जी कभी विसाल जी का यह अजीद जी कभी मौमार आसीब जी कभी यहां देखते हैं 1956 में IBM ने सबसे पहले hard disk का विसकार किया hard disk इन्होंने किस वाले system में लगाया था एक system का नाम था रेमेक रेमेक 305 इसमें इन्होंने inbuilt inbuilt मनलब अंदर inbuilt hard disk लगाया इन्बिल्ट hard disk लगाया जो कितने MB का था 5 MB का था 5 MB का था लेकिन यह removal नहीं था एक बार जो लगा दिया गया लग गया उसों हटा नहीं सकते थे बाद में इसको का जाए कब 1963 में 1963 में दो MB की चाहिए धाई MB की IBM ने ही removal hard disk बनाई ठीक है यह ध्यान रखना उसके बाद से पहल मार्केट में तो 1956 में ही hard disk आ गया था एक टीवी की hard disk भी 9080 द्वारा 9080 में एक टीवी की hard disk IBM के द्वारा पहली बार बनाई गई थी यह ध्यान रखना वन टीवी यहां पर आता है ठीक है यह ध्यान रखो तो यह किसका अविस्कार हुआ था उसमें hard disk डाइव का हुआ था भी सही होगा नेक्स हमाते हैं compiler प्रोग्राम कौन सी गलतियां find करता है compiler क्या होता है ग्रेमेटिकली syntax error logical error दोनों ए भी आउप्योक्त में से कोई नहीं जो compiler होता है एक interpreter होता है और एक compiler होता है इन दोनों को काम क्या होता है और दोनों में अंतर थोड़ा सा होता है कि बताओ C आ रहा है 100 नहीं पार करा यार तुम लोग मजा नहीं ला रहे हो नभुखान 73 का B आ रहा है सविताजी आंसर C आ रहा है 74 पे बहुँ चुके हैं बोत चलिए देखते हैं किसकी programming ठीक है पाउनेस का A and B पाउनेस कैसे काम चलेगा गड़बड है logical error compiler error होता है ये मुझे बताओ logical error compile error नहीं होता है जब आप compile कर आओगे कोई program C में लिखकर तो वहाँ पे जो error आएगी वो logical error कभी भी compile time में नहीं आती है वो error जो होती है वो runtime error होती है मेरे बंदू F9 से run होगा compile और तुरंत run हो जाता है ठीक लिए उसलिए पता नहीं चल पाता है लेकिन खाली program को C वाले कौन सी use कर रहे हो कोई भी अगर C programming किये होगे आप लोग तो उसमें सबसे ज़्यादे टर्बो चलता है software कौन सा चलता है टर्बो तो टर्बो में खाली compile जब कराओगे ना compile के लिए वहाँ पे आता है left button क्लिक करके तो उसमें वो सिफ compile time error syntax error होता है क्या होता है syntax error अगर आपने कैसे programming लिखना उसके syntax को नहीं follow किया है तो वो error देगा अगर logic में कोई गड़बड़ी किये हो किसी program के तो वो जब run कराओगे ना तब जाके वो run time error आएगा वो logical error आएगा तो इसमें क्या होगा A सही होगा grammatically error या syntax error जिसे काते हैं हाँ F9 टर्बो C++ ठीक नीले color वाला तो यह आपका सही होगा next आते हैं भीम एप को किसने develop किया जो भीम एप है यह आपके किसके नाम पर पढ़ा है डाक्टर भीम राव अब मेडगर के नाम पर मोदी जी ने इस भीम एप का launch किया था कब किया था जल्दी से बताओ हाँ ये तो भूली गया हमें हाँ कंपाइलर इंटर्परेटर में क्या अंतर है ये कोन क्या करते हैं जो high-level language है high-level language को किसमें बदल देते हैं machine language में बदल देते हैं Machine language में बदल देते हैं, दोनों का काम होई होता है, लेकिन जो compiler होता है, वो पूरे program को एक ही बार compile कर लेता है, एक ही बार इसको बदल देता है, लेकिन जो interpreter होता है, वो क्या करता है? एक- capitalist-line क्या करता है अब के और दलता है एक लाइन को due नज़े को उठाके किस में बदला मसीन याइब और यह पुरे कम्पाइल करके फूरे प्रोग्राम को मसीन में एक साथ बदलता है तो यह दोनों में अंतर है इंट्रेटर- लाइन बाई लाइन चलता यह पूरा होल चलता है भीम पर आता है भीम अप किस ने डेवलोप किया था कि हो गया सौपार अभी तो मुझे 99 दिख रहा है हाँ अभी 100 हो गया चलिए बहुत बढ़िया एक बार और इसे सेयर करो और अभी आपके इसको कहां तक पहुचाना है डेड़ सो तक जल्दी से पचत्तर का बी आएगा बी बी निसान जी विसाल जी 100 पार हो गया आंसर बताओ चलो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद मेरे तरफ से आप सभी को क्या लड़ू का सेलेक्शन के बाद 2017 में चलिए नहीं आप लोग गलत जा रहे हो 2017 में किया था कि 2016 में किया था 2016 गुड इवनिंग 30 दिसंबर 2016 को मोदी जी ने इसे लॉंच किया था और कहा था यह किसके नाम पर रखा जाएगा यह आपके भीम रावंबेटिकर के नाम पर रखा जाएगा और इसे करने वाला कौन है बनाने वाला डिबलब करने वाला एन पी सी आई एन पी सी आई का फूल फर्म बताओ क्या होगा नेशनल कॉर्परेशन ओफ इंडिया नेशनल नेशनल कॉर्परेशन भीम नेशनल हाँ नेशनल पेमेंट कॉर्परेशन ओफ इंडिया जो पी है नेशनल पेमेंट कॉर्परेशन ओफ इंडिया कॉर्परेशन ओफ इंडिया एक सो एक चलो एक सो एक हैं इसको डेड़ सो कैसे होगा जल्दी से बताओ डेड़ सो कैसे होगा चलो अगले पर आते हैं यह लिखा हुआ है जो दिख नहीं रहा आपको वह मैं लिख दे रहा हूँ different representation of characters यह लिखा हुआ है EDBIC यह अभी मैंने number system वाले class में पढ़ाया है EDBIC code character के कितने अलग प्रतिने धित्व मतलब different representation of character का समर्थन कर सकता है बताओ कितने कर सकता है 256 1414, 1024 या 64 अभी मैंने पढ़ाया था EBCDIC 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 यह है EBCDIC extended binary code decimal extended binary code decimal interchange code 256 ठीक है? 2 की पावर 8 होते हैं इसमें मतलब 256 8 bits का जो होता है EBCDIC extended binary code decimal interchange code ठीक है? extended binary code decimal interchange code EBCDIC तो इसके क्या होगा? E option सही होगा 256 यहां बोला निमलिखित में से कौन सा माउस एक granite countertop से लेकर carpet तक मतलब granite countertop से carpet तक कि किसी भी सता पर काम कर सकता है ग्रेनाइट लगा होता है कितना उच्छ वो होता है plane होता है जो कीचन में ग्रेनाइट लगता है पत्थर वो बोला उस पर भी और carpet भी जो इतना खुदरा होता है उस पर भी वो माउस काम कर सकता है वो कौन सा माउस है mechanical माउस optical माउस लेजर या ब्लू ट्रेक माउस हाँ चले बहुत बढ़िया पाउनेश जी साशांक सुलांकी जी लेजर माउस नहीं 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 एडवांस आ गया है जल्दी बताओ B आ रहा है 77 का D है C है सरवेश जी C दे रहे हैं बादुर जी का आंसर C आ रहा है C D, C D आ रहा है चलो देखते हैं क्या होगा ये लेजर माउस तो आभी आई रहे हैं ये सब तो खतम हो चुके हैं ब्लू ट्रेक माउस होगा ब्लू ट्रेक माउस इसमें पूरा ब्लू कलर का लाइट निकलता है और इससे निकालने वाला कौन है Microsoft Microsoft है यह wireless mouse है ठीक है लेकिन इसमें USB receiver नहीं use होता है यह ध्यान रखना जैसे बाकी और laser mouse जो होते हैं इसका wireless mouse लोगे तो इसके साथ एक USB receiver होता है ठीक है जो signal को receive करता है वो आपके system के USB में लगेगा लेकिन यह mouse जोगा यह थोड़ा महंगा है blue वाला सर्च मारना आज Google पे डालके देखना चारो तरफ blue blue ray करता है यह granite पर भी चलेगा इतने plane सता पर भी बहुत अच्छा काम करेगा और carpet पर भी करेगा तो यह blue track mouse होता है ठीक है इसमें receiver की जरूरत नहीं होती है नेक्स्ट निमलिखित में से कौन सी केबल तकनीकिक electrical signal को optical signal में परिवर्थित करती है ठीक है मतलब electrical signal को किसमें convert करती है optical में optical मतलब light में convert करती है वो कौन सी केबल होती है which of the following cable of technology convert electrical signal into optical signal coaxial, STP, UTP या fiber optics कौन सा इसमें सही होगा D, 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 D 78 का A आ रहा है प्रबास जी का D आ रहा है चलो देखते हैं क्या सही होगा A होगा D होगा नहीं यहां तो मैंने पढ़ाई रखा है optical fiber के बारे में यह network वाला पढ़ाया है जाके देखो हो तो free में पढ़ा हुआ है एटलेस इसो तो देख लो optical fiber क्या करता है electrical signal को light में convert करता है और total internal reflection के principle पे आपका information क्या करता है उस cable के थूँँ transfer होता है next एक असुरच्छित network पर data को सुरच्छित हास्तारांत्रन सुरच्छित करने के लिए जैसे कि internet क्या होता है उसमें antivirus hacking या cracking या cryptography ensure a secure transfer of data over a unsecured network such as the internet तो उस पे हम क्या apply करते हैं कि हमारा जो data होगा वो securely जाए unsecured किसी platform पे network में कोई भी data को चुरा सकता है हमारे information को ले सकता है तो उसके लिए उसकी security के लिए हम क्या करते हैं antivirus सकते हैं क्या data के साथ नहीं न वो तो हम आपने सिस्टम में physically रखते हैं hacking तो चुराना हो गया cracking क्या हो गया वह भी crack करना किसी code को crack करना होता है d क्या है cryptography मतलब data को हम किसी code में change कर देते हैं क्या करते हैं coding कर देते हैं उसकी ताकि जो भी अगर hack भी करे तो वो data से वो जानी न पाए कि क्या लिखा हुआ है मानलो मैं किसी का नाम लिख के भेज रहा हूँ किसका नाम लिख दू प्रेम जी मुझे दिख रहा है प्रेम जी का नाम है उसको मैं किसी को भेजना है प्रेम पाल ठीक है तो इसको ऐसा code कर दिया जाएगा मानलो कर दिया गया ऐसे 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 अब बताओ यह कोई पड़ पाएगा क्या यह प्रेम पाल लिखा हुआ है लेकिन जिसके पास इसकी की होगी जिसे हम क्या कहते हैं डिकोडिंग प्राइवेट की कहते हैं वो की जिसको मिलेगा वही उसे code करेगा तो जिसके end बे जाएगा वो cryptography layer में ही crypt हो जाता मतलब decrypt हो जाता इसको crypt करना और decrypt encrypt और decrypt यह दो language होते हैं आपके encrypt का मतलब होता है उसको दूसरे language में change करना जिसे कोई समझना पाए और decrypt का मतलब होता है फिर से उस language से समझने वाले language में convert करना तो यह क्या करेगा ज तो यह पूरे टेक्नोलोजी जो यह काम होता हैं क्रिप्ट और डेक्रिप्ट वो किस टेक्नोलोजी पे होता है क्रिप्टोग्राफी पे होता है नेक्स आते हैं हम लोग data packet को आगे बढ़ाने के लिए दो computer के बीच संचार पत की तलास के लिए कौन जिम्मेदार होता है who is responsible for searching the communication path between two computers forward data packets routing, datagram, transferring या इन में से कोई नहीं ये भी network में मैंने पढ़ाया है 80 का C होगा जल्दी से बताइए 20 question अभी हम लोग पीछे हैं क्या 100 करने हैं हमें तो यहां क्या होगा आपका routing होगा, routing से हम route पता लगाते हैं कि हम्हें किस route पर data को भेजना है तो route हो जाएगा next हम आते हैं प्रथम super computer का नाम क्या था जल्दी बताओ प्रथम super computer कौन सा था तो प्रथम super computer ये पहने कई बार question करा रखा है तो इसको आपको याद होने चाहिए ये इसके अविसकार कौन है सीमोव क्रे हैं ठीकए इन्हों ने अविसकार किया था और कौनसा था क्रेवन था पहला सूपर कम्प्यूटर D option सही होगा Craven एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक साथ बहुत से प्राप्ट करता हो मतलब recipient को संदेज भेजा जा सकता है वो क्या काला आता है mail merger, macromers megamers या micromers या आपके MS word में होता है ठीक है वो कौन सा होता है mail merger mail merger में एक साथ सभी के mail कर लेंगे और एक साथ mail जिसको भी भेजना होगा वो भेज देंगे या mail merger का काम होता है next हम आते है MS word में translate option किस tab में उपलब्द होता है जो translate option होता है MS word में वो किस option में होता है view में, review में, insert में या reference में यह किस ने देखा है practical करके किस में होता है review में आपका क्या होता है translate option होता है translate option जो होता है spelling checking वाला जो option होता है वो किस में होता है review में होता है MS word के ठीक है MS word में कौन सी command के लिए एक ही dialogue box होता है बताओ find go to के लिए go to replace find के लिए find clear go to के लिए तो हम जब क्या करते है control h करते है तो एक box आता है उसमें क्या क्या होता है उसमें find भी होता है उसमें replace भी होता है और उसमें क्या होता है go to भी होता है यह तीनों होते है तो उसका कौन सा होगा यह go to replace find ये एक ही में होता है ठीक, B option सही होगा ये तीनों एक ही में होते हैं next आते हैं MS word में hyperlink insert करने के लिए मानलों कोई word लिखे हैं हम word लिख दी है इस word में hyperlink लगाना है तो इस word को select करके क्या दबाएंगे, control plus K दबाएंगे तो hyperlink जो भी उस पे link लगाना हो, वो link लगा सकते हो, और वो तुरंत नीले color का हो जाएगा control K हो जाएगा बहुत बढ़िया, 20 सही होगा कई बार ये question पूछा गया है कि hyperlink कैसे insert करते हैं उसका shortcut की control plus K होगा इस question को दोखो एक से अधिक फाइलों को select करने के लिए उन सभी फाइलों वाले folder को खोले, उस file पर click करें जिसे आप select करना चाहते हैं और फिर anti mistake के रूप में क्या करेंगे एक से जादे file को क्या करना select करना है, तो पहले आप उस folder को खोलेंगे, जिसमें धेर सारे file होंगी, फिर क्या करेंगे एक file को click करेंगे, उसके बास से क्या करेंगे, और भी पूरे file select करने हैं, तो control बटन दबा के, mouse के click बटन से क्या करेंगे, हम सब file को select करेंगे, तो control कुंजी दबाय कर, hold करके रखेंगे, और प्रते एक file जिसे आप select करना चाहते हैं, उस पर click करेंगे, option A सही होगा अगला question है, अमारा Microsoft PowerPoint में handout master handout master द्वारा define किया जाता है क्या, slide formatting, slide transition, layout layout of handout या date layout handout master के द्वारा क्या define किया जाता है तो handout master जाओगे PPT में, उसको जब open करोगे तो वहाँ पे handout के क्या दिये जाएंगे layout दिये जाएंगे handout के layout दिये जाएंगे option C सही होगा अगला question है आपका Microsoft PowerPoint की slide को अधिक्तम कितना zoom किया अर सकते हैं, देखो MS Word में, Microsoft Word में zoom जो होगा maximum 500% होगा minimum आपका maximum zoom होगा minimum आपका 10% होगा लेकिन PPT की बात कर रहा है नहीं पावर पॉइंट में zoom जो होगा maximum आपका वो कितना होगा? 400% होगा और minimum आपका same रहेगा, 10% ही रहेगा तो ये क्या हो जाएगा? C आपका answer correct होगा 400%, 500% सिप MS Word में होता है PPT और Excel में नहीं Excel में भी 400 होता है next PowerPoint slide sorter किस menu में होता है? जो slide sorter होता है वो किस menu में होता है? insert, view, file या edit में जल्दी से बताओ PowerPoint में slide sorter किस menu में होता है? view में होता है confirm हो जल्दी से बताइए DRI, BRI चलो देखते हैं कौन किसका सही होता है एकदम सही है इसमें आपका क्या होगा? view menu होगा इसमें आपका क्या होता है? slide sorter होता है निमलिकित में से किस software का उपयोग remote connection के लिए किया जाता है जो telnet मैंने बताया था ना आपको telnet क्या होता है? एक तरह से remote assessing के लिए यूज होता है protocol टेलनेट प्रोटोकॉल तो वो किसमें यूज होगा? तो team viewer या ask desk ऐसा ऐसे software होते है ask desk होता है, team viewer होता है यह सब क्या होता है? जैसे मैंने बताया था यहाँ बैठे-बैठे मैं आपके system को क्या कर सकता हूँ? connect कर सकता हूँ अपने system से तो team viewer होगा next है, excel में आप negative value को positive में परिवर्थन के लिए किस formula का उप्योग करेंगे? कोई negative value minus 4 है इसको positive plus 4 बनाना है तो आप कौन सा formula यूज करोगे? तो करोगे ABS ABS का मतलब होता absolute absolute value देता है यह तो यह positive में convert हो जाएगा next हम आते हैं, answer क्या होगा? C होगा extension क्या होता है? MS Excel में default file extension क्या होगा? अभी कली मैंने बताया था XLSX होगा या XLXS होगा बताओ, कौन-कौन A और कौन B के साथ जा रहा है? A और B में confusion होगा कई लोगों को C होगा कुछ लोग C बता रहे हैं XS LX A होगा maximum लोग A के साथ, कुछ लोग B के साथ देखो, confuse नहों यह XLS जो होता था वो आपके 2003 तक होता था और सभी में चाहे वो PPT होता था तो बाद में 2007 से उपर वाले में जितने 2007 से उपर आएं उनमें X लगता गया जैसे DOC था तो DOCS हो गया उसी ताव XLS था तो इसके आगे X लग गया, तो आप्सन A सही होगा, अगला हमारा है यह देखो 4, 3, 1 decimal में है, इसको convert किसमें करना है, hexadecimal में करना है जल्दी से बताओ इसका answer क्या होगा आप्सन A, 1AF60 1BF 1DF 1, 1, 0, 1, 6 इसमें से 4, 3, 1 जो decimal में है यह, उसको hexadecimal में कैसे convert करेंगे चल्दी से बताओए तो क्या करते हैं 4, 3, 1 को हम लोग 16 से divide कर देंगे, कितनी बार जाएगा, यह 26 बार जाएगा और remainder कितना बचेगा remainder आपका बचेगा 15 फिर 16 से जाएगा यह 16 से जाएगा, तो यहां 16 होगा 0, 2 में से 1 जाएगा 10, यहां आजाएगा 10 10 आप 16 से छोटा है तो यह remainder भी 10 हुआ और 10 को English में, उसमें hexadecimal में क्या बोलते हैं 10 जो आपका शुरू होगा, वो A होगा और यह 15 क्या होगा, F होगा तो इसका क्या होगा, A, F यहां पर 16 यहां क्या होगा, देखो 16 से यहां पर देखो यहां पर होगा, एक बार जाएगा 16 हुआ, रिमेंडर कितना बचा 26 में से 16 जाएगा तो 10 बचेगा ना, रिमेंडर रिमेंडर कितना बचेगा यहां से 6 में से 6 जाएगा, 0 2 में से 1 जाएगा, एक 10 तो यह आपका 10 बचा और यहां पर आपका अब यह 1 होगा तो 1 और इसको क्या बोलेंगे 10 को B और इसको क्या बोलेंगे F तो 1 B F वाला आंसर सही होगा 1 B F यह होना वही सही होगा हाँ यह मैंने 10 लिख दिया था वो वाला ठीक है एक बार जाएगा रिमेंडर 10 होगा यहाँ पर ठीक है तो 1 B F आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा 1 B और F अगला हम आंसर आते हैं इसकैनर से संबंदित कौन सा तत्य सत्य है इसकैनर क्या करता है इसकैनर ओप्टिकल इमेज को डिजिटल इमेज में बदलता है एक दम सही इसकैनर जो होगा ओप्टिकल इमेज को किस में बदलेगा digital image में बदलेगा इसքनर digital image को optical में नहीं बदलता है ये ध्यान रखना optical को digital में दोनों ही काम करता है नहीं दोनों ही काम नहीं करता है तो क्या होगा इसका अंसर इस ही होगा अगला है निमन मैं से कौन सा operating system के बारे में सच है प्रोग्राम का संगरा जो हाडवेर संसाधनों का प्रबंद करता है एक collection of program that manage hardware resource application program के लिए system सिवा प्रदान करता है system services provided for application program hardware application program को जोडने के लिए interface है कली बताया था operating system क्या होता हाडवेर और किसको hardware और किसको जोडने के लिए application को जो भी application program है उसको जोडने के लिए ये use करा जाता है अरे हम एक गंटे में 50 question करें बताओ तो कुछ बताएं नहीं direct मैं पढ़ाता चला जाओं अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं कुछ और ना बताओं question कराता चला जाओं तो ये काम करता है ठीक है दोनों के बीच में interface का काम करता है जो operating system होता है यह application के बीच में और आपके hardware के बीच में क्या करता है interface का काम करता है साथ ही साथ ये program का collection भी रखता है जिससे hardware क्या हो उसको हम manage कर सकते हैं तो यह सभी इसके काम है, उपर के सभी इसके work है cdrw नेमने मैं से कौन सा चार्य कर सकता है बताओ जो cdrw है, इसका मतलब क्या है read और write दोनों होगा जानकारी पढ़ना या लिखना केवल जानकारी पढ़ना है, नहीं गलत केवल जानकारी लिख सकता है नहीं गलत जानकारी को पढ़ सकते हैं लिख सकते हैं और पुना लिख सकते हैं मलब पढ़ने के बार लिख सकते हैं और डिलीट करके फिर से लिख सकते हैं तो D option correct होगा 97 Photoshop में image में किसी color को select करने के लिए किस tool का use किया जाता है photosol जो use किया होंगे वो जान रहे होंगे eye dropper का use किया जाता है eye dropper से हम color को क्या कर सकते हैं use कर सकते हैं नास्ट है निमलिखित में से कौन सा application layer protocol नहीं है बताओ which of the following is not application layer protocol http यह तो आपका application layer protocol है यह protocol ftp यह भी application layer है tcp ip dns भी आपका क्या है application layer protocol है लेकिन जो tcp ip है वो कौन सा है यह transport layer protocol है transport layer protocol है जो osi model का नीचे से एक दो तीन चौथा जो layer है नीचे से वो आपका transport layer है heart of osi model इसको क्या बोला जाता है heart of osi model बोला जाता है इस layer को गूगल हैंग आउट किस का उधारण है instant messaging application का email software का video viewer का इन में से कोई नहीं गूगल हैंग आउट जल्दी से बताए क्या होगा गूगल हैंग डाउट में भी आप whatsapp की तरह whatsapp की तरह facebook की तरह message कर सकते हो video call कर सकते हो सब कुछ कर सकते हो और अपना status भी change कर सकते हो यह सब चीजे होता instant messaging application है 100 question last question नेमलेखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिये गए code से सही उत्तर चुने यह सबसे बड़ा question है last question है पहला कथन दिया है blue brain पर योजना अडविक अस्तर तक reverse engineering के माध्यम से अस्तन धारियों के मस्तिक से synthetic मस्तिक बनाने का प्रियास है समझ रहे हो मेमल का जो दिमाख है उससे artificial brain बनाने का एक process क्या है blue brain पर योजना है मतलब blue brain पर योजना के तहप एक मेमल के brain से artificial brain बनाया जा सकता है यह परियोजना है या मई 2005 में मस्तिक्स और मन्स अंस्थान brain and mind institute ने इस परियोजना की खोज की थी बताईए इसमें से कौन सा सही है इस दोनों कतन में से कौन सा सही है पहला या दूसरा पहला या दूसरा जल्दी से बताईए तो इसका क्या सही होगा यह पहला सही है जो blue brain पर योजना है उसको इसने नहीं किया था, ये गलत है, brain and mind नहीं किया है, ये एक ऐसा reverse engineering process है, जिसके तहत, mammals के दिमाग से एक artificial दिमाग बनाया जा सकता है, ये सही होगा पहला वाला, ठीक है, पहला कथन सही होगा, मतलब भी सही होगा, तो ये रहें आपके 50 questions, कल आपको दोपाहर तक उमीद है कि 100 questions की PDF with व्याख्य आपको मिल जाएगी, पहले ही बता दे रहा हूँ, 100 questions है, कितने 100 questions, टाइम आपके पास 1 hour है, तो तेजी से करेंगे, और आज का जो सेशन है, जितना limited हो सकता था कि आपसे पूछा जाए, उतना ही कराया है, ठीके, बाकी lecture तो मैंने network का पढ़ाया है, उसे जाके देख लेना, उसमें तो मैंने node निकालना, कितने cables होंगे, वो सब पढ़ा दिया, तो वो सब आने वाला नहीं है, आने वाला इन ही questions में से है, तो इसे questions के जितने, Windows आज पढ़ेंगे, Windows के बारे में इंटरनेट एक्सप्लोरर, बिंग, Microsoft Outlook या Microsoft Edge, Windows 10 की बात कर रहा है, Windows 10 में जो inbuilt ब्राउजर आता है, इंटरनेट के लिए, वो कौन सा होता है, डी होगा, चलिए बहुत बढ़िया, ए आ रहा है, विनास पंडे, इंटरनेट एक्सप्लोरर, नहीं, 7 में आता था, इंटरनेट एक्सप्लोरर, 7 में होता था, विन्डोज, ये Microsoft Edge जो होगा, वो आपका किस में आ रहा है, विन्डोज 10 में आ रहा है, विन्डोज 10 में, ये 7 में होता था, ठीक, आओ, अगले कुश्चन पे आते हैं, The first version of Windows launch in, Windows 1 कब launch हुआ था, Windows 1.1, 1.0, जिसे 1.0 बोलते हैं, Windows 1.1, 1.0 कब launch हुआ था, 90 में, 87 में, 84 में या 85 में, इसका अंसर करिए और सेशन को सियर ज़रूर करिए, 1985 में, कब हुआ था ये, 1985 option D correct होगा, पहला संस्करण Windows का, 1985 में launch हुआ था, Windows operating system विक्सित किया गया, किसके द्वारा, Microsoft द्वारा, IBM द्वारा, AT&T द्वारा, HP द्वारा, किसके द्वारा किया गया है, तो Microsoft द्वारा किया गया है, Windows का विसकार, गुट इवनिंग अंजली जी, नहीं, एच एपल का नहीं है, आओ, Which of the following is a GUI based operating system, MS-DOS, Windows, UNIX या all of these, इसमें से GUI based operating system कौन सा है, जल्दी से बताएं क्या होगा, गुट इवनिंग, इंद्रबनीश जी, UNIX होगा, इसमें से बोला है, Which of the following is a GUI based operating system, इसमें से कौन सा GUI based, graphical user interface है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, सिर्फ Windows है, Windows जो है, क्योंकि इनमें icon देखते हो, कितना बढ़िया graphical representation इसका कैसा होता है, तो Windows सिर्फ आपका क्या है, एक आपका GUI interface है, GUI मतलब कि हमारा और software का जो बीच में interface का काम करता है, हर चीजे समझने और दिखने में अच्छी लगी, वही है, which of the following is not a video conferencing tool, कौन सा video conferencing tool नहीं है, go to meeting, Cisco, web, x, Skype, Azure, बताई इसमें से कौन सा video conferencing tool नहीं है, बहुत समय तो नहीं मिलेगा, अगर आपको 0 है, नल है एकदम, तो typing तो आपको जादे समय नहीं मुश्किल से 2-5 महिना time मिलेगा, 2 महिना मुश्किल से आपको time दिया जाएगा typing के लिए, आप उसमें सिखें, practice करें, कैसे करेंगे, D होगा, बहुत बढ़िया, यह options नहीं है, अजूर जो है यह आपका क्या है, विडियो कॉन्फरेंसिंग टूल नहीं है, विच अप दा फॉलोइंग इस रियल टाइम उपरेटिंग सिस्टम, इसमें से रियल टाइम उपरेटिंग सिस्टम कौन है, Mac OS, Linux, Windows 7, Windows CE, बताएए इसमें से कौन सा, रियल टाइम उपरेटिंग सिस्टम है, विंडोस CE है, क्या है विंडोस CE, गॉंपरेटिंग इंबेड़ेड़, यह कहां यूज होता है, जो पॉकेट PC आते थे पहले, उसमें होता था, तो यह रियल टाइम होता था, पॉकेट PC हुआ, छोटे छोटे पहले होते थे, उसमें विंडोस CE, कॉंपेक्ट यूज होता था, ठीक, तो विंडोस CE क्या है, रियल टाइम उपरेटिंग सिस्टम है, यह विंडोस में, रियल टाइम उपरेटिंग सिस्टम आया था, विंडोस CE, कॉंपेक्ट एंबेड़ेड नाम था, इसका, विंडोस 95, 98, विंडोस NT, कि डैस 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 के नाम से जाने जाते हैं प्रोसेसर डोमेन नेम मोडेम ऑप्रेटिंग सिस्टम या इन में से कोई नहीं तो यह क्या है पंचानबे अंठानबे यह क्या है ऑप्रेटिंग सिस्टम है ठीक है यह सब क्या है ऑप्रेटिंग सिस्टम है कल से होगी कल से classes current वाली होंगी विंडोज 8 operating system was followed by आठ किस आठ जो है आठ के बाद कौन फॉलो हुआ आठ के बाद कौन सा आया विंडोज 8 को कौन फॉलो किया बताईए विंडोज 8 को कौन फॉलो किया जल्दी से बताएं विंडोज 8 को कौन फॉलो किया टेन फॉलो किया बहुत बढ़े हैं विंडोज 10 आया एट के बाद 9 नहीं आया था 10 आया था सीदे application को छोड़े बिना program से exit करना क्या कालाता है application को छोड़े बिना program को अगर exit कर जाते हो तो file, edit, copy, close तो क्या होगा इसमें close होगा क्या होगा close होगा D option correct होगा इसमें एक बर session को जोड़दार तरीके से share कर दें D सही होगा बहुत बढ़िया प्रतिभा जी, आकास जी, सभी के D आ रहे है next है Microsoft 10 किस वर्स पारंब किया गया था जल्दी से बताईए मैंने एक बार करा रही है इसका अंबेश जी इसका answer बताईए 10 number question आपके screen पर है D 2015 चलिए A आ रहा है, किसी का C आ रहा है प्रिया जी का 2015 आ रहा है रवी जी का D है सिर्वास्तो जी का A आ रहा है कपिल जी का D है आकास जी का 2015 है बहुत बढ़िया 2015 29 दिसंबर 29 जुलाई 2015 में Windows 7 का विसकार हुआ था ठीक है Microsoft Corporation के नविंतम Operating System Windows 7 में भारती भासाओं के कितने फॉंट है ये भी कुश्चन हो चुका है तो कितने फॉंट है 49 से पहले 9 होते थे बाद में आपके 40 और जोड़े गए तो 49 फॉंट है जो भारती भासाओं से रिलेटेड है 49 फॉंट है ठीक है ये याद रखना कई बार ये कुश्चन पूछा भी गया है Which of the following is a cloud storage service provided by Microsoft Microsoft के द्वारा cloud storage कौन सा है iCloud, OneDrive, ID Drive या Dropbox जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए इसमें से कौन सा है क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का B आंसर आ रहा है OneDrive चलो देखो ये क्या है iCloud जो होता है ये Apple का है किसका है? Apple का है OneDrive किसका है? Microsoft का है ठीक है ये भी सब हैं आपके Dropbox भी Dropbox एक company है उसका cloud storage होता है ठीक है? तो ये दिहार रखना आंसर क्या होगा? OneDrive Microsoft का होगा बहुत बढ़िया सभी लोगों ने B आंसर दिया Which of the following cannot be done via disk cleanup? जब disk cleanup करते हैं हम लोग जो आपके operating system में एक utility software होता है तो remove temporary web files remove temporary windows file empty the recycle bin change the power option तो बोला जब हम कौन सा ऐसा काम जो disk cleanup नहीं करता है इसमें से option जल्दी से बताएं क्या होगा? तेरा का answer D होगा प्रदीप जी D answer दे रहे हैं अच्छा चलो देखते हैं क्या सही होगा? क्या गलत होगा? घंशाम जी चली एकदम हट गये हम बोलो तो बाहर चले जाएं यहां से तेरा का answer change the power option सही बात है power option को change नहीं करता है बाकी आपके जो भी temporary windows file होंगी उनको delete कर देगा और temporary web files होंगी जो आपके website जब open करते हो तो कुछ ऐसे unwanted files जो होती है वो आपके store में आ जाती है तो उनको delete करता है और ये भी file delete होता है recycle bin भी अगर आप में कुछ file पड़ी है उसको भी clean कर देगा लेकिन power option को नहीं change करता है तो D answer सही होगा अगला है Windows 10 में निमलिखित में से कौन से control panel item उपयोग करताओं को computer पहले से install किये गए program को install करने देती है Windows 10 निमलिखित में से कौन से control panel item उपयोग करताओं को कंप्यूटर पर पहले से इंस्टाल किये गए प्रोग्राम को अनिस्टाल करने देती है बताईए प्रोग्राम, सिस्टम और सुरच्छा हार्डवेर और धोनी उप्योग करता का खाता यह होगा यूजर एकाउंट नहीं नहीं ऐसा नहीं है बोला विंडोस 10 में निमलिखित में से कौन सी कंट्रोल पैनल आइटम उप्योग करताओं को ठीक है कंप्यूटर पर पहले से इंस्टाल किये गए प्रोग्राम में अनिस्टाल करने देती है किये गए प्रोग्राम को अनिस्टाल करने देती है तो वो क्या होगा वो प्रोग्राम होगा वो कुछ नहीं होगा वो प्रोग्राम होगा जो आपको Windows 10 के program control panel item से तीक है अनिस्टॉल प्रोग्राम अम अनिस्टॉल कर सकते हैं कंट्रोल पैनल प्रोग्राम से windows 7 में कौनसी Shortcut की चैनित वस्तू के लिए Shortcut मेनू प्रदर्सित करती है बताए possess बिश्मिये ुए Windows 7 में कौनसी Shortcut की चैनित वस्तू या item के लिए Shortcut मेनू प्रदर्शिक करती है शिफ्ट एफ पूर कंट्रोल एफ 10 शिफ्ट एफ 10 या आल्ट एफ 12 इसका जल्दी से क्या बालना है कि सर इन सेम विंडोज वी केन इंस्टॉल्स टू इंडोज विंडोज आप अलग-अलग ड्राइब में दो विंडोज कर सकते हो मैं ठीक है मैं सिस्टम जब लिया था तो मैं अपने सिस्टम में दो विंडोज रखता था विंडोज 7 एंड विंडोज 8.1 ठीक है तो एक ड्राइब में मेरी C होती थी एक में D होती थी जब पावर आउन करोगे तो पूस्ता है कौन सा स्टार्ट करना चाहते हो तो एक सिस्टम में दो विंडोज हो सकती तीन विंडोज हो सकती चार विंडोज हो सकती जितने ड्रा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा कि जो आपका कोई भी चैनित आइटम है उसका सौटकट बनाना है ठीक है तो सौटकट आपका तुरंद बन जाएगा सिफ्ट एफ टेन विंडोस 7 में विंडोस 10 में जाके ट्राइब कर लेना कंट्रोल एफ टेन से क्या होगा कंट्रोल एफ टेन से क्या होगा बताए कंट्रोल एफ टेन से कोई बताएगा क्या होगा चार सर चार को पेपर है अधार पर एनिलेसिस क्लास लगवा दीजिए और एक मेरेथन भी चलिए इस पर देखा जाएगा इस पर आपके एनिलेसिस पता चल जाएगी कंट्रोल एफ टेन क्या होता है जो मिनिमाईज करने के लिए होता है जो विंडोस खोलेंगे उसको मिनिमाईज के लिए होगा कंट्रोल एफ टेन Windows 8 में Windows plus X shortcut की का प्रियोग pop-up menu को परदर्सित करने के लिए किया जाता है जिसमें क्या समनिज होता है Create, View, Control Panel या Open Windows plus X दबा दें Windows की जो होती है उसमें Windows के साथ X दबाएंगे तो क्या आएगा एक pop-up ऐसे बनके आएगा जो Control Panel में जितने भी आपके वो होते न Item की जो भी Settings होती है जो भी कर सकते हो वही आपके उसमें दिखाएगा तो Answer क्या हो जाएगा C हो जाएगा Control Panel हो जाएगा इसका अगला यह क्या है यहाँ देखो Match कराना है यहाँ पर थोड़ा एक साथ सट गया है यहाँ पर यह 1 है यह 2 है और यह 3 है Match कराना Desktop पर Right Click करें तो क्या होगा Refresh करने के लिए Task Bar पर Right Click करें Windows Start Button पर Right Click करें तो क्या किस से क्या क्या आएगा जल्दी से बताइए जल्दी से बताइए कौन किस से Match करें Desktop पर जब Right Click करते हो तो Refresh कर सकते हैं तो पहले का A का Second हो जाएगा उसके पास टास्पार पर Right Click करें तो उसके Property को जान सकते हैं गुड़ को जान सकते हैं तो B का 3 हो जाएगा Windows पर Start बटन पर Right Click करके सट डाउन कर सकते हैं मतलब यह Option आते हैं जैसे Right Click करो तो बंद कर सकते हैं C का First हो जाएगा तो A का Second, B का Third, C का First, Option B सही होगा अगला Microsoft द्वारा Windows के निमलिखित संस्करणों में से कौन सा संस्करण जारी नहीं किया गया जल्दी से बताओ Windows के किस संस्करणों में से कौन सा संस्करण जारी नहीं किया गया एक बर सियर जरूर कर दें सविलो 9 बहुत बढ़े Windows 9 नहीं आया था बाकि सब आये थे अगला है Windows 7 में चैनित वस्तू आइटम को हटाने और इसे Recycle Bin में ले जाने के लिए महत्वपूर संयोजन का प्रयोग अवश्यक रूप से किया जाता है Recycle Bin में ले जाना है Ctrl X Shift Plus Delete Ctrl D Alt Delete जल्दी से बताओ देखो वैसे डिलीट कर देते हो वैसे डिलीट जो बटम होती है न उससे डिलीट बटन दबाद होगे तब भी क्या हो जाएगा डिलीट बटन दबाद होगे तो Recycle Bin में चला जाता है लेकिन यहां डिलीट नहीं है तो यहां क्या दोगे आंसर Ctrl Plus Delete Shift Plus Delete से और Recycle Bin में नहीं जाएगा Recycle Bin में Shift Plus Delete से नहीं पर्मानेंटली डिलीट हो जाता है जैसे Shift Plus Delete डबाओगे किसी पर तो पूछता है कि इसको पर्मानेंटली डिलीट करना चाते हो तो हां पर्मानेंट हो जाएगा Recycle Bin में जा नहीं जाएगा कि फिर से दुबारा आप रिस्टोर कर सको तो आंसर क्या होगा इसका C होगा Windows 8 में Screen Saver Setting में कितने टैब होते हैं बताइए Windows 8 के इंटरनेट हो चुका है एक बार जाके देखिए मैंने करा चुका कितनी बार इंटरनेट करा है कितने होते हैं एक होता है इसमें Windows 8 में Screen Saver Setting में एक टैब सामिल होता है Who owns the Windows Operating System Windows Operating System किसके द्वारा अधिकरण किया गया है Microsoft द्वारा D सही होगा अगला कुश्चन है Windows 3.0 संसकरण जाड़ी किया गया था 90 में, 91 में, 92 में या 93 में जल्दी से बताइए कब जारी किया गया था तो 3.0 आपका 90 में आया था 1990 में Which of the following accessories program in Windows कौन से accessories program है Word, WordPad WordPad नहीं WordPad होगा एल अटा दो यहां से WordPad, VLC Player, Paint, Notepad क्या पूचा Is not a accessory program कौन सा Windows में सहायक प्रोग्राम नहीं है बताओ WordPad, VLC Player, Paint यह Notepad इसे तो हम लोग अपना इंस्टॉल करते हैं पहले से कहां आता है पहले से WordPad रहता है Paint रहता है Notepad रहता है यह नहीं है यह हम अपने सहूलियत के लिए प्लेयर काते हैं Microsoft का प्लेयर होता है वीडियो प्लेयर Slow चलें का है 50 questions है भाईया अभी आपकी GS की class live हो जाएगी यदि आप Windows 98 को Windows XP से बदल दे तो आप वास्तों में क्या कर रहे हो अप स्टार्ट कर रहे हो अप्ग्रेड कर रहे हो अपडेट कर रहे हो या पैच कर रहे हो या इन में से कोई नहीं जवाब आप लोग दीजिए जवाब दीजिए अप्ग्रेड अप्ग्रेड चलिए C, R, A, Answer B, B देखो तीनी दिन मुस्खिल से बतने हैं जितना जादे questions कर लोगे पतल चलिए आज मैंने 50 questions है आज कर नहीं पाओ तो कल फिर कैसे करोगे जितना questions कर लो PDF भी तो मिल जाती है उसे भी पढ़ लेना तो ये दो-दो बार हो जाएगा एक बार यहां कर लोगे एक बार PDF से पढ़ लोगे तो चीजी एक्दम दिमांग में फिट हो जाएंगी तो क्या होगा इसका अफग्रेड होगा क्या होगा बी ऑप्शन करेक्ट होगा अभी जो यूपीटेट का पेपर लिख हुआ है जितना question मैंने practice में CDP का कराया था वो सभी कि सभी आये थे उसमें दिब्याजी खुस रही है मस्त रही है स्वस्त रही है विंडोज उप्योग करता का प्रियोग करके विक्सित किये जाते हैं क्या interface का प्रियोग करके X Windows किये जाते हैं GUI नद देजना अक्सर यह क्या होता है bitmap display type का होता है bitmap display जो एक तरह से interface का काम करता है interface का काम करता है किसके बीच में user और user और software के बीच में एक तरह से बोला जाए यह interface का काम करता है based on किस पे होता है इसी टेकनिक पर आपका bitmap display टेकनिक इसमें क्या होता है कि pixels के क्या होते हैं matrix बने होते हैं चोटे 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 पिक्सल्स के आपके मैट्रिक्स बने रहेंगे ऐसे, उसी को बिट मैप बोलाया था, इसी पर GUI का आविस्कार हुआ था, इसी प्रिंस्पल पर, टेलिग्राम पर मिलती भाई, PDF, C option करेंट होगा, इसका ध्यान रगना अगर एक कोश्चन कहीं आता है तो, यह कोश्चन पूछा गया है, निमलखित में से कौन सा सौफ्ट्वेर, एप्लिकेशन की आम विसेस्ता, विसेस्ता नहीं है, बताईए, menu, windows, help, search, इनमें से कोई ने कौन सा software, application की एक आम विसेस्ता नहीं है इसमें से कौन से software की एक आम विसेस्ता नहीं है जल्दी से बताईए windows नहीं है, बाकी help है, search है, menu है windows आपकी उसकी विसेस्ता नहीं है B option होगा अगला, word program के घटकों में सामिल होते है title bar, ribbon, status bar, view, document, workspace word program के घटकों में सामिल होते है window के घटकों में browser के, explorer के, website के या इनमें से कोई नहीं तो क्या answer दोगे इसका window के घटकों में word program के जो window होता है घटकों में क्या सामिल होता है आपका, ये subtitle bar, ribbon, status bar option क्या होगा, window अगला, which of these is a boot loader for windows 10 boot loader इसमें कौन सा use होता है windows 10 में, boot loader मतलब जब आप system को boot कराते हो जब आपका operating system memory में load होता है, तो उस समय एक loader काम करता है program होता है, ये boot loader उसका एक generic नाम होता है उस boot loader को क्या करते हैं इससे पहले windows 7 में दूसरा होता था लेकिन 10 में, ऐसा नहीं है सबसे पहले जो एंटी में, windows एंटी जब आया था उसमें ये boot loader use हुआ करता था तो उसमें कुछ खामियां थी जिसको दूर करने में इतने साल लग गए मगर बहतरीन था वो तो जब 7 अबन चलें तो उस समय आपका अलग था हाँ, boot MZR जो था ये 10 में यूज होता है और NT LDR जो था ये 7 में यूज होता था boot loader ये ध्यान रखना The instant messaging application that comes in a windows operating system is call ततकाल messaging application जो windows OS में आता है उसे क्या कहा जाता है एक बार share करो और ये संख्या बार 100 के पार करिए जल्दी से current question 12 plus ही होंगे 12 से 15 के बीच में है प्रदीब जी का अंसर A है, MBS जी का A है, विसाल जी का D है चलिए रवी जी आप contact करिए नंबर पर जो दिये जा रहे है नीचे नंबर है संस्था का उस पर contact करिए आप DRI साज़द जी का अंसर A रहे है इजार अंसारी जी ग्यान जी का अंसर भी घंस्याम जी का अंसर A रहे है Microsoft Outlook उसके लिए नहीं होता Talk कुछ नहीं होता Chat नहीं होता है Windows Messenger होता है Windows Messenger होता है उसके लिए A आपका Correct होगा Computer के छेक्त्र में प्रियुक्त Windows को निमलिखित में से कौन से बेहता रूप से व्यक्त करता है Windows की Definition से बता आईए Windows खुली जगा है जो Computer के भागों में उसे ठंडा करने के लिए लगाये जाते है नहीं ये गलत है Windows Software प्रोग्राम है जो जटिल गणती प्रस्नों को हल करने के लिए होता है सी बोला है Windows Graphics User Interface Software है जो आइकन चिन्नों को बड़े पैमाने पर प्रियोग करता है ये गलत है ये कोई Windows गड़ेती प्रस्नों को थोरी हल करता है वो तो Calculator एक प्रोग्राम होता वो होता है ये सही है Graphical User Interface है Windows जो आपके आइकन जो चिन्ने होते हैं वो काफी उस पे होते हैं उन्हें पर काम करता है Windows hardware नहीं है तो ये भी गलत हो जाएगा C correct होगा अगला question है Which of the following is not a setup type in Windows निम्न में से कौन सा Windows का एक setup प्रकार नहीं है पार्सल, नन अब दीज, टीपिकल, कस्टम जल्दी से बताईए इस में से Windows का कौन सा setup टाइप नहीं है जो partial होता है इसका मतलब है कोई argument को fix करके नया function बनाना होता है ठीक है किसमें डर लग रहा है इसमें ये partial नहीं है बाकी आपका सभी है ये तो खतम है टीपिकल और कस्टम जो होते है सेटप होते हैं Windows के ये आपका होगा अगला question which of the following Windows utility is used to display the driver, folder, files on your computer system निमलिकित मैं से किस Windows utility का उपयोग करके computer system पर drive, folder, file को परदरसित करने के लिए किया जाता है Windows explorer का, notepad का MS explorer का, internet explorer का क्या answer होगा कल Excel ही कराएंगे कल Excel कराएंगे उसके बाद MS Office कराएंगे ठीके, word कराएंगे उसके बाद से आपका PPT करादेंगे पावर पॉइंट प्रिजेंटेशन मैच में डर लग रहा है, अरे डरो मत डर के आगे जीत है मैच में जितना कोसिस करो, अगर मैच बाकी अच्छा करने की कोसिस करो लेकिन मैच में इतना करो कि 10, 12, 15, 12 कोश्चन तक हो जाए चलिए, एक बार सभी लोग सियर करें सभी का अंसर A आ रहा है, बहुत बढ़िया Windows Explorer पे करोगे, तो वो आपके सिस्टम के जितने भी folder हैं, files हैं, SS, quick SS एक नाम से आता है, वो सब आ जाएगा अगला कोश्चन, जब किसी Windows सिस्टम में एक फाइल को उसकी समगरी को सहेजे बिना संपादित और बंद किया जाए, तो क्या होता है, file recycle बिन में चलिजाएगी, समगरी को सहेजे बिना फाइल बंद हो जाएगी जब तक समगरी सहेजी नहीं जाएगी, तब तक file बंद नहीं होगी file को सहेजने के लिए, उपियो करता input के लिए एक dialogue box दिखाई देगा बताइए, क्या होगा, अगर आप directly कोई file पे काम कर रहे हो MS Office Word पे, और उस file को save नहीं किया और direct close button दबाओगे, तो आपको क्या करना होगा क्या होगा, DRI बहुत बढ़े है, देव जी, जितेंद्र जी, अंबेश जी, घंस्याम जी सभी का answer DRI एक दम जाहिर सी बात है, यहीं होगा जैसे उस पे दबाओगे, तो एक dialogue box आ जाता है कि अगर करना होगा नहीं तो नो, ठीक है, तो आप उस पे करते हो, यह, अगर करना होगा, नहीं तो नो, ठीक, तो option D, dialogue box आ जाता है बहुत बढ़े हाँ, 282 marks, बहुत अच्छे marks है Microsoft Windows में Notepad का उपयोग किस लिए किया जाता है, चित्र बनाने के लिए नहीं भाई साब असर होगा, केवल टेक्स्ट डॉकुमेंट बनाने के लिए, केवल टेक्स्ट डॉकुमेंट बनाने के लिए देखें कटफ के बारे में आप लोग मत पूछिए कटफ जब तक आपके पेपर का अस्तर नहीं देखा जा सकता है कोई भी चीज डिपेक्ट नहीं किया जाएगा पेपर दिस दिन आप लोगों का 4-5 को हो जाएगा हम बच्चों से बात कर लेंगे एक बार पेपर कैसा था उसकी एनलेसिस कर लेंगे तब ही जाके कुछ बताएंगे क्या हुआ अंकुर जी सर कंप्यूटर कैसे पढ़ें अरे मैंने बताया है कंप्यूटर की स्टेडिजी वहां जाओ बस वही वही टॉपिक पर मेन बना लो और जीतने मैंने MCQ इधर 7-8 आठवी क्लास है उस आठव क्लास में मैंने 100 किसी में 50 किसी में 65 ऐसे कोश्चन कराएं उसको रट मारो मतलब एक बार पढ़ जाओ ठीक है पढ़ जाओगे तो वहां से कोश्चन काफी मिल जाएंगे नेमने में से कौन सा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम से सम्मंदित नहीं हो सकता है और बाकी जो लोग टेस्ट से नहीं जुड़े हो अभी भी टाइम है 149 में 10 टेस्ट है और इस 10 टेस्ट के जो कम्प्यूटर वाला पार्ट है ना अगर आपको कम्प्यूटर से डर लग रहा है उसके कोश्चन पढ़ो और उसकी व्यक्ख्यां पढ़ो धेट सारे आपके टॉपिक क्लियर हो जाएंगे चलिए यहां क्या अगर निम्ड में से कौन सा विंडोस ऑपरेटिंग सिस्टम से सम्बंदित नहीं हो सकता है प्रोटेबल, जिवाई सपोर्ट, मल्टि टास्किंग, ओपेन सोर्स तो विंडोस से ओपेन सोर्स सम्बंदित नहीं हो, ओपेन सोर्स यह नहीं होता ओपेन सोर्स का मतलब जिसका सोर्स फाइल, सोर्स कोड जिसका होता है वो ओपेन होता है सबके लिए, उसे ओपेन सोर्स कहते हैं Windows open नहीं है Windows नहीं यूनेक्स है Linux है इन सब के जो मेन ओर्जिनल फाइल होती है वो ओपन होता सब के लिए कोई भी इंडस्टी उसको लेकर अपने हिसाब से जो भी उस पर फीचर्स डालना चाहती है डाल सकती है लेकिन विंडोस को नहीं है टाइपिंग कहा से सीखिए टाइपिंग के लिए तो आप लोग बेटर जानोगे देखिए टाइपिंग इंस्टीट जो होंगे उनको पकड़िए वहां से आप टाइपिंग अच्छा कर सकते हो जहां के होंगे आप वहां पर टाइपिंग इंस्टूट होते हैं वहाँ पर जाएए वह आपको बहतरिन करेंगे विंडोज एप्लिकेशन के सम्मंद में ओल एका फूल फॉर्म क्या होता है ओल एका फॉल फॉर्म क्या होगा जबदी से बताईए 37 नंबर कुश्चन का आंसर जबदी से बताएं क्या होगा एक बर्सियर ज़रूर करेंगे 100 से कम नहीं होने चाहिए OLE का फॉल फॉर्म क्या होगा जबदी से बताए B आंसर आ रहा ओबजेक्ट लिंकिंग एंड इंबेडिंग होता है इसका फॉल फॉर्म ऑबजेक्ट ऑनलाइन तो कभी दुनिया में नहीं हो सकता है विंडोस में ऑबजेक्ट लिंकिंग इंबार्किंग नहीं होता है इंबेडिंग होता है इसलिए सही है थर्टी सेवन का अंसर भी 38 का फाइल का नाम में दो भाग होते हैं प्रात्मिक नाम और दूसरा क्या होता है गूर्ण विसेस्ता प्रकार या विस्तार एक्सդेंसन क्या होता है जैसे हम कुछ भी लिखें कोई फाइल बनायए तो परिक्षा के नाम से बनायां बात शको क्या पोलते हैं एक्सटन एउसको कौन सी all the tapes and go directly to the desktop कौन से shortcut से हम सभी tab को hide करके direct desktop पे जा सकते हैं control windows windows up arrow windows D windows K जल्दी से बताईएं इसमें क्या सही होगा देखो windows अभी cut-off मैंने पहले बता दिया cut-off आपका एक overall बनेगा typing के बाद आपका अलग-अलग cut-off बनेगा D होगा चलो windows D से हम क्या करेंगे जो भी tab खुले रहेंगे वो छिप जाएंगे सीधे desktop पे पहुंच जाएंगे तो यह आप दिमाग लगा के भी कर सकते हो control और windows windows के की के साथ आते हैं देखो windows प्लस के से क्या होगा quick जो quick access होता न quick action जिसको बोलते हैं search का उसमें आ जाता quick action आ जाता है windows के के साथ windows अप arrow से क्या होता है windows अप arrow से अगर आपका windows छोटा है तो उसको बड़ा कर सकते हो ठीक है windows आपका छोटा है तो बड़ा हो जाएगा तो windows अप arrow से down arrow से छोटा हो जाता है तो windows अप arrow से आपका जो भी आप window खोले हो पूरे windows में आ जाएगा छोटा करना है तो down फॉलोइंग डिवाइस एट्स इन जिवाई बेज्ड ओएस निम्न उपकरंट जिवाई पर अर्धारित ओएस में सहायता देते हैं कौन साथ कीबोर्ड टैच पैड माउस आल अफ दीज क्या इसका करेक्ट आंसर होगा जो आपका बोला है कौन से मतलब डिवाईस हैं जो जिवाई बेज्ड ओपरेटिंग सिस्टम में क्या करते हैं सहायता देते हैं सभी होगा सी होगा अल अफ दीज यह सब उसी के बेज्ड पे होता है टच पेड हुआ की वोड हुआ है सब आपके जिवाई बेज्ड हैं एक वस्तु को माउस से क्लिक करके उसे अस्थनांतृत करने को कहा जाता है क्लिकिंग ड्रेगिंग शिफ्टिंग ड्रॉपिंग क्या कहा जाता है जब mouse click करके उसको खीचते हैं तो उसको क्या बोलते हैं drag कर रहे हैं क्या कर रहे हैं माउस को drag कर रहे हैं कोई file उठा के ऐसे खीच के अलग कर दिये desktop पे तो dragging का लाएगी नेमलिकित में से किसका प्रयोग icon के दोरा computer system को command भेजने के लिए किया जाता है देखो दोही प्रकार के इंटरफेस होते हैं एक GUI होता है एक कौन सा होता है CLI होता है command line interface जो DOS में होता है Unix में होता है नेमलिकित में किसका प्रयोग icon के दोरा computer system को command भेजने के लिए किया जाता है इसमें बताए क्या होगा command किसमें भेजा जाता है गलत आप लोग समझ रहे हो यहां बोला निमलिकित में से किसका प्रयोग जो icon जब आपको icon चीजे दिखती है तो इसका मतलब वो GUI है तो जब हम icon पे क्लिक करते हैं तो वो icon किसको Windows को command भेजता है वो system को command भेजता है किसको open करना है ठीक है तो यहां GUI ही होगा यहां पर GUI होगा command नहीं होगा क्योंकि जब icon दिख रहा है तो icon का मतलब ही हुआ कि GUI आपके system में है अगला Windows user interface निमलिखित में से क्या कालाता है Windows user interface निमलिखित में से क्या कालाता है CUI, GUI, WUI, MUI तो GUI कालाता है graphical user interface Windows explorer user interface को कितने भागों में विभाजित किया गया है जल्दी से बताईए बोला ना Windows explorer user interface को कितने भागों में विभाजित किया गया है तो दो भागों में विभाजित किया गया है Windows हाँ तो क्या पूछना चाहते हैं आपके semester में computer and computer programming था तो आप क्या हमसे पूछना चाहते हैं वो तो बताएं Branch कौन सी है ये बताईए अगला क्या है The Windows operating system would be a failure without a क्या Windows operating system interface के बिना एक विफलता होगी किसके बिना The Windows operating system would be a failure without a scanner modem mouse webcam मेकेनिकल ब्रांच हैं आपने फिल कर दिया है चल यह सी आ रहा है माउस देखोड़ विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम उड़ भी a failure without a किसके इंटरफेस के बिना माउस के हम अपरेटिंग सिस्टम नहीं चला सकते हैं किसी तरह से बिना चुहे के ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं चल सकता है आपका C होगा विच ब्रांड अफ कंप्यूटर फर्स्ट यूज दा कंबिनेशन अफ जी यू आइड माउस टुगेदर एक साथ किसने कौन सा ब्रांड का कंप्यूटर था जो दोनों को एक साथ निकाला IBM ने बैबेच कंप्यूटर ने या Macintosh ने या Microsoft Windows ने किसने सबसे पहले GUI के साथ माउस इंबेडेड निकाला था IBM नहीं होगा Machine Tosh होगा Machine Tosh C होगा देखिए उसमें आपका जो माना गया था Diploma के बारे में जिक्र किया गया था EC के बारे में ठीक है तो Diploma in CS या EC बोला गया था तो जहां तक यह है कि BTEC वालों को भी लिया गया अगर आप Mechanical से हैं और आपने Computer as a Subject पढ़ा है One Year तक ठीक है क्योंकि एक जगा ये भी था कि अगर आपके विशय में कहीं भर किसी भी Graduation डिगरी में आपके एक साव तक Computer as a Subject रहा है तब भी आप Eligible हो तो आप Eligible हो उससे टेंसन न लो A small pictorial representation of software on the screen is called Tool Map Logos Icon जो Software इस्टॉल करते हो तो उसका एक आजाता है न बनके उसको क्या कहते हैं आइकन कहते हैं क्या कहते हैं आइकन कहते हैं लोगो नहीं कहते हैं यार आइकन कहते हैं उसको Computer के भास हम लोगो वह हम जानते हैं लोगो है लेकिन उसको लोगो Computer की भास हमें नहीं आइकन बोगते हैं उसको उन्चास Windows Operating System has कितने मानक में जो आइकन होते हैं मानक आइकन वह ऐसे तो बहुत होते हैं मानक आइकन कितने होते हैं बताए परिए सर मेरा Computer के मार्प सीट में कुछ अल्फवाबेट्स गलत है क्या document verification होगा प्रोब्लम होगी नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा क्या आल्फाबेट स्कलत है वो एक बार मुझे बताईएगा इसमें चार मानक होते हैं ठीक है मानक जो अगर आइकन बोला जाए तो चार मानक होंगे डॉकुमेंट पहला दूसरा जो होता है वो एक बार आप दिखा दीजिएगा उसके बाद से मैं कुछ बता हुआँगे अजो था आपका मीनुबार यह मैन होते हैं आइकन बस मतलब इनको मानक आइकन बोला जाता तो चार होते हैं लास्ट कोशन विन्डोस सिस्टम में किसी फाइल का नाम बदलने की प्रक्रिया का वड़ान अच्छी तरह से निम्न में से कौन सा विकल्प करता है फाइल आइक पर राइड क्लिक करें और रीनेम विकल्प को चुनें क्या इसमें सही होगा इसका अंसर बताइए बोला विंडोस सिस्टम में किसी फाइल का नाम बदलने की प्रक्रिया का बड़ा अच्छी तरह से निम्निमें से कौन सा विकल्प करता है तो फाइल आइकन पर राइड क्लिक करेंगे रीनेम विकल्प को चुनेंगे ये सही होगा बाकी आपके फाइल आइकन पर लेफ्ट क्लिक करने से नहीं होगा फाइल आइकन पर राइड क्लिक करें और कॉपी विकल्प को चुने से नाम नहीं बदलने वाला डबल क्लिक से भी नहीं होने वाला ओपन हो जाएगी फाइल तो D आपका सही होगा अब ये आपके 50 कोश्चन पूरे हो गए कुछ छूटा तो नहीं था इसमें 50 ही थे न बीच में कुछ स्किप तो नहीं हुआ है चलिए पचास आपके कोश्चन पूरे हो गए है एक दो एक्स्ट्रा करा दें अभी जियन्स के आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएगी पीडियाफ किस नाम से है पीडियाफ देखी यह पीडियाफ तो यह आपको कल विंडोस के नाम से मिलेंगी बाकी क्लाब प्रेक्टिस 1, प्रेक्टिस 2, प्रेक्टिस 3 के नाम से मिला है कल जो है हम लोग वर्ड को और एक्सल्स को पढ़ेंगे राम राम लवीजी चलिए पहला कुश्चन आपके स्क्रीन पर है इसका आंसर कमेंट करिए क्या सही उत्तर होगा इसको सही क्रम में आपको लगाना है बोला है कि विंडोस 7 में विंडोस 7 में एक फोल्डर बनाने के लिए नेमने चर्णो को सही क्रम में वस्थित करें पहला है टाक्स बार फाइल एक्स्प्लोरर आइकन पर क्लिक करें या टैप करो होम टैप पर न्यू फोल्डर बटन पर क्लिक करें या टैप करें जहां पर आप फोल्डर बनाना चाहते हैं वो ड्राइब या फोल्डर खोलें खाली जगा पर एंटरप्रेस अथवा टैप करें, चैनित नए फोल्डर नाम के साथ एक नए नाम लिखे, आपको क्रम बताना है कि सबसे पहले क्या काम करेंगे, इसका आंसर बताईए क्या सही होगा, सबसे पहले काम कौन सा आप करेंगे, इसका आंसर बताईए, ए होगा, सबसे पहला आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला काम ये वाला करोगे, जहां पर आप फोल्डर बनाना चाते हैं, क्योंकि आपको क्या करना है, फोल्डर बनाना है, तो जिस प्लेस पे आप फोल्डर बनाओगे, वहाँ पे आप फोल्डर बनाना चाते हैं, वो ड्राई भी आप फोल्डर खोलें, तो सबसे पहला स्टेप होगा, सी, ऑप्सन में देखो, ठीके, option में देखो कोई C से state होगा या और कोई चोगा, पहले taskbar पर file explorer आइकन पर click करें, पहला option क्या होगा A होगा, C नहीं होगा, पहले A होगा क्योंकि file explorer चाहे window explorer जब open करोगे तो वहीं पर आपका क्या दिखता है drive दिखते हैं, उन drive में आपको folder बनाना हो, तो पहले A, दूसरे नंबर पर C तो दूसरे नंबर पर C कहाँ पर A और C यहाँ है A और C यहाँ है, बाकी option cancel हो जाएगा, अगला क्या है, अगला आप क्या करोगे कि home tab पर new folder button पर click करें, जो उपर आता है वहाँ पर new folder आता है उस पर करके आप new folder बना सकते हो, तो B option पहले होगा, ठीक है, 1, 2 और यह तीसरे नंबर पर होगा B वाला तो B option कौन सा यहाँ पर है, इसमें नहीं है तो यह answer सही हो जाएगा A, C, B, E, उसके बाद से चैनित नए folder का नाम करोगे फिर इंटर मार दोगे, यह option लास्ट में, मतलब D आपका लास्ट में होना चाहिए हाँ, एकदम exam की खोपड़ी में छेद कर देना चलिए एक बार सी air कर दें, सभी लोग सेशन को like जरूर करें यहाँ पर answer क्या होगा C answer correct होगा, पहले task bar पर, जो task bar होता है नीचे, ठीक है जो नीचे होता है, और यहाँ start बटन होता है यहाँ file explorer खोलोगे उसके बाद से, जिस drive में folder बनाना होगा, उसको open करोगे C, उसके बाद से क्या करोगे उपर bar में आता है new folder, home वाला जो होता है उसके new folder टिक करोगे नया बन जाएगा, उसका नाम करोगे enter मारोगे, folder बनके तैयार हो गया तुक्का कैसे लगा है पता चलेगा, बताएंगे उसको तुक्का लगाने का काम कैसे करेंगे windows explorer में निमलिखित में से किसमे change icon view सामिल होता है जब windows explorer जैसे दब आप the PC होता है आपका desktop पे icon होता है PC वाला ठीक है, उसको जब open करोगे तो आपका explorer खुलता है और explorer खुलता है, उसमे home होता है, view होता है, share होता है तो जब view button पे जाओगे तो वहाँ क्या होता है आपका तो वही पूला है विंडोज एक्सप्लोरर में निमलिखित में से किस में change icon view सामिल होता है किस में होता है, address बार में होता है title बार में होता है navigation बार में होता है या menu बार में होता है किस में होता है जो home होगा share होगा view होगा, उसको क्या बोलेंगे वो सब क्या है आपके D, D, R, A मिनाक्षी जी, प्रिया जी, प्रतिभा जी सभी का अंसर D, R, घंसयाम जी स्वीटी जी, सभी का अंसर D सभी लोग कंजूजी न करो, एक बार सेहर जरूर कर दो, तो यहाँ मीनू बार होगा क्या होगा मीनू बार, मैं एक फोटो से आपको दिखाऊँगा, यह फोटो आपको क्लियर हो रहा होगा, यहाँ देखो यह फोटो देखो, जब आप खोलोगे, फाइल एक्स्प्लोरर तो यह क्यों कैसे सवाला आएगा यह आपके क्या होते हैं, यह navigation pen होता है, क्या बोलते हैं इसको, navigation pen बोलते हैं navigation pen आप किसी भी जगह पर जा सकते हो navigate कर सकते हो, इसके लिए होता है ठीक है, यहाँ देखो, view में जाओगे तो medium icon, small icon list, detail, ऎसे आपके change हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ navigation pen दिया हुआ हैं इसको क्या बोलेंगे यही आपका क्या होता है मेनू होता है क्या होता है मेनू होता है उपर आपका क्या होता है टाइटिल बार होता है ठीक है और यह क्या होता है यह जो होगा यह होता है एड्रेस बार क्या होता है एड्रेस बार होता है ठीक है अरे 65,000 के अप्रोक्स फॉर्म है कितनी बार एक ही चीज आप लोग पूछते हो चलो इसका अंसर बताईए क्या करेक्ट होगा विंडो के किस हिस्से में फॉर्वर्ड और बैकवर्ड बटन है मिनू बार में, टैटल बार में नेविगेशन पैन में या एड्रेस बार में किस में फॉर्वर्ड और बैकवर्ड बटन होते हैं सी होगा इसका अंसर क्या होगा थार्ड का अंसर क्या होगा मेरिट जो मैंने पहले बताया आपको मेरिट जो पहले सभी की एक बनेगी उसके बाद सभी की टाइपिंग होगी उसके बाद से अलग-अलग मेरिट बनेगे बी आंसर होगा बी होगा चलो देखते हैं कितने लोग सही होते हैं इसमें फारवर्ड और बैकवर्ड जो बटन होता है वो एड्रेस बार के पास होता है अभी मैं दिखा रहा हूँ एड्रेस बार के पास होता है देखो अभी ये फीगर था ये देखो यहाँ पे क्या है ये फारवर्ड है ये बैकवर्ड है यहाँ पे ऐसे एरो बना होता है तो यह address bar है न पूरा उसी वाले में होता है यह पूरे को address bar बोलते हैं यह पूरे panel को तो उसी में यह forward और backward होता है वही पूछ रहा है कि कहां पे होता है तो यह menu bar में नहीं कहां गया address bar में होता है किस में होता address bar में दी आपका correct होगा अगला question कभी system खोल के देख भी लिया करो Windows 10 में जब आप desktop पर इस PC जो इस PC का आइकन होता है पर दाया क्लिक करते हैं तब कितने विकल pop-up में आते हैं जैसे दाया करेंगे क्लिक करेंगे तो आपके पास pop-up में खुल के आएगा उस pop-up में कितने होंगे कि इसका answer वदा यह क्या होगा बी answer होगा साथ खुल के आते हैं तुशार जी बहुत बहुत धन्यवाद चलिए अभी देखते हैं क्या सही होगा कितने आइकन खुल के आपके सामने आते हैं नहीं पता देखो जब आप विंडोस 10 में जब आप डेक्स्टॉप पे 10 PC दपीसी पे option क्लिक करते हैं तो आपके सामने 10 खुल के आते हैं चेक करना क्या खुल के आएंगे 10 आएंगे 10 चीज़ें आपके सामने खुल कर आती हैं क्लिक करके देखना विंडोस 10 जिसके पास होगा तब PC पे क्लिक करना राइट क्लिक करोगे तो जो डायलाउग बॉक्स करके आएगा उसमें 10 चीज़ें आएंगे दिखा दें अरे यहां पर कहां से दिखा दें है निसा देखो हाई है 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 लाएं है लाएं देखो यह रहा दिस PC पर करोगे यह दिख रहा है देखो यहां देखो जब ऐसे दिखाने लगए तो कम कोश्चन्स हो पाएंगे एक ओपेन दूसरा पिन टू क्विक एसेस मैनेज पिन टू स्टार्ट मैप नेटवर्क डिवाइस डिसकनेक नेटवर्क क्रियेट सॉट काट डिलीट रिनेम अन प्रोपर्टी तो कितने होग साथ नहीं होगा दस होगा देखो मैंने ओपेन किया है यहां पर स्क्रीन सॉट लिया है पीसी का चलिए जल्दी से बताइए यह सही है साथ नहीं होगा आप लोग करेक्ट कर लीजेगा विंडोस 10 की बात कर रहा है जब विंडोस एप्लीकेशन को न्यूनिकृत किया जाता है तो यह विंडोस अपरेटिंग सिस्टम के डैस पर एक छोटा आइकन के रूप में प्रकट होता है कहां मेनू बार में, टस्क बार में, टैटल बार में या स्क्रॉल बार में कहां पर होता है इसा बताईए इसका आंसर बताईए 5 नमबर कुश्चन जब हम विंडोस डालते हैं तो विंडोस का एक आइकन जो है छोटा सा बनके आता है कहां पे आता है बनके बहुत बढ़िया जो नीचे आपका टास्क बार होता है तो यहाँ पर देखे होगे, ऐसे Windows का आइकन बनके आता है, तो वही इसको क्या बोलते हैं, टास्क बार बोलते हैं, जो नीचे होता है, उसको क्या बोलते हैं, टास्क बार बोलते हैं, यह देखो, यह तास्क बार है, यहाँ पर दोखो Windows बनके आता है, यहाँ पर, क्या आता ह होता है कुछ लोगों के इंगलेस में कुछ डिफॉल्ट रूप से विंडोस में उपयोग करता द्वारा बनाई सभी फाइलों को कहा संग्रहित किया जाता जो भी फाइल अगर आप बना रहे हो चाए वर्ड की चाए किसी की भी जब उसको कंट्रोल एस डवाओगे सेव करने के लिए तो वो कहां पर जाके सेव होगा जल्दी से बताईए और एक बार सेर जरूर करिए बताईए इसका अंसर क्या होगा अब एक दिन है तो किसी का तो त्याग करना पड़ेगा आपको यद्वन्सी जी रोहित जी हाँ पेपर ऑनलाइन होगा बी आंसर होगा इसका आंसर पताईए डिफॉल्ट रूप से जब विंडोस में कोई भी फाइल कहां सेव होगी कि माई फाइल में माई डॉकुमेंट्स लोकल ड्राइब डेक्स्टॉप किस भी होती है बहुत बढ़िया डॉकुमेंट्स सी आ रहा है सभी का किसी का बी है किसी का सी आ रहा सी नहीं होगा लोकल ड्राइब कहां से आ जाएगी जब तक आप चूज नहीं करोगे कि कहां आपको save करना है particular folder पे तो by default वो पहले आपका my document ही खुलता है भी आपका correct होगा आपको अलग से choose करना होगा जब तक कहो तब तक practice कराएंगे एक से अधिक खुली windows के बीच नेविगेस करने के लिए कौन सा shortcut इस्तमाल होता है जैसे आपने कई सारे tab खोल लिए है तो कैसे हर एक tab पर जाओगा उसके लिए shortcut की क्या होगा जल्दी से बताओ क्या होगा एक बार सभी लोग से यह जरूर करिए और like जितने लोग like हो वो live हो वो लोग like नहीं किये हैं तो कंजूसी न करो भाई पैसा तो लगता नहीं है गूड इवनिंग निशी जी प्रतिवा जी का अंसर C है मुनिश जी का अंसर D.S. और निगेटिव मार्किंग है नहीं है चलिए किसके किसके साथ जाती हुई है कि सभी एक ही दिन दोनों पेपर पड़ गया है बच्चों का यह आएगा कंट्रोल प्लस टैब अंकित कुमार्जी कंट्रोल प्लस टैब के साथ जा रहे है एकदम सही है कंट्रोल प्लस टैब से जो भी आप खुले विंडोज होगा अगर रेप्टॉप के साथ में हो कंट्रोल टैब दबाओ स्विच करेगा क्या होगा हर एक टैब आपको बन के आ जाएगा उस पे जिस पे जाना होगा आप जा सकते हैं ठीके आल्ट प्लस सिफ्ट से क्या होता है लेंग्वेज चेंज करते होंगे आप लोग टैपिंग करते होगे तो अगर शिफ्ट दबाते हो तो इंगलिस हिंधी चेंज होता है तो आज शिफ्ट से होता है ठीके चलो आपका साथ है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोश्िन पे देखते हैं या आठी में होगा वो बहुत आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछा है डेक्स्टॉप पे अगर कोई नया फोल्डर बनाना है तो उसके लिए सॉटकट की क्या होगा जल्दी से बताईए उसके लिए सॉटकट की क्या होगा यहां तो कंट्रोल सिफ्ट एन आया बाकी ओप्सन देखलो एन नहीं है मतलब न का मतलब ही न्यू होता है तो यह न्यू कंट्रोल सिफ्ट एन दबाव गोई तो डेक्स्टॉप पे न्यू फोल्डर बन जाएगा कंट्रोल सिफ्ट ए-फ के लिए चेंज कर दोगे क्या फंट फंट करने के लिए होता है चेंज फंट चेंज फंट पंट कंट्रोर सिफ्ट के कंट्रोल सिफके लिए यह ano is what में MS वर्ड में MS office में what जब खुलोगे उसमें एक काउंट करता है कितने word है control shift g करोगे तो यह count वाला आ जाएगा कितने pages हैं कितने word हैं कितने आपकी line हैं सब बताएगा ठीक है और browser में यह browser में क्या होगा यह browser में find का काम करता है find यह search बहुत सकते हो control alt t का मतलब क्या होता है control alt t का मतलब होगा कि आप word में ms word में क्या करोगे कहीं भी sign लगाना होता है न tm वाला इस tm की sign को लगाने के साथ किसी के साथ लगा सकते हैं मालो किसी company का नाम लिखे परिक्षा प्लस ठीक अब इस पर tm लगाना है उपर देखे होगे tm लगता है तो ये tm ट्रेड मार्क लगाने के लिए क्या लग कर सकते हो control alt प्लस t करोगे तो tm लग जाएगा उपर समझ गए एक बार सीहर करो जब समझ गए तो answer क्या होगा इसका एक correct होगा नया फोल्डर के लिए control shift n होगा अगला विंडोस 7 में screen saver को बदलने के लिए निम्न चर्णो को सही करम में विस्थित करिए सबसे पहले क्या करेंगे साथ में आपको screen saver बदलना है तो बोला है appearance and personalization स्रेणी को चुनेंगे start menu से control panel खोलेंगे personalization area से change screen saver चुनेंगे ok पर click करेंगे screen saver select करेंगे पहला क्या होगा सबसे पहला क्या करोगे सबसे पहला करोगे start menu से control panel खोलोगे उसमें से क्या करोगे a choose करोगे appearance and personalization चुनेंगे उसके बाद से कहां जाओगे personalization area से change screen saver चुनोगे ठीक है तो क्या क्या हो गया b a c b a c आपको मिलना चाहिए क्यूं चलो तो किसमें है b a c b a c इसमें भी है b a c इसमें भी है और इसमें इसमें नहीं है उसके बाद से क्या करेंगे screen saver को select करेंगे फिर ok बटन दबाएंगे तो e और d होगा option b आपका सही होगा यह नहीं सही होगा अगला question है windows 7 में जब आप desktop पर right click करते हैं जब 7 पर right click करोगे तो pop up menu में sort by आता है ना कि कैसे जो भी desktop के icon है उसको sort कैसे करना चाहते हो date से, name से, size से तो उसमें विकल्प को सामिल नहीं करता है कौन सा विकल्प नहीं होता है name, size, item type या author name कौन सा नहीं होता है बताइए यह नहीं होता है जब आप desktop पर right click करोगे तो वहाँ पर आता है sort by मतलब पूरे desktop के icon वो कैसे sort करना चाहते हो D होगा, D होगा चलिए coolest अंकित जी D दे रहा है, गौरब जी, घंस्याम जी, A दे रहा है प्रतिभा जी, D बता रही है D, author name नहीं होता है क्लिक करके देखना है यह सब यहाँ पर क्या क्या होता है, name होता है size होता है item होता है, item type और क्या होता है, date modify होता है, मतलब date के according भी आप set कर सकते हो कौन सा folder नहीं बनाया हो, यह होता है author नहीं होता है, यह दियान रखना D correct होगा, A नहीं, यह तो होता है नाम से, size से item से कैसा है, उस सब को आप sort कर सकते हो file fragmentation का मतलब है कि एक file जब तक यह defragment नहीं है, worth है, सुकुचित किया गया है, RAM non-contiguous अस्थानों में संग्रहित है disk में non-contiguous अस्थानों में संग्रहित है जो आपकी fragmentation file होती है वो कहा होती है, इसी के लिए defragmentation किया जाता है जल्दी से बताइए यह किसमे होता है हम disk defragment करते हैं तो disk होता है न तो इसका मतलब जो fragmentation होगा वो कहा होगा, disk में होगा इसमें क्या होगा, कि जो मालो यह आपकी disk है, यह space है मालो, space है, आपके disk के जो भी space यह है एक space मालो, यह disk का space है अब कोई भी file आपका कोई यहाँ पढ़ा है, कोई यहाँ पढ़ा है कोई यहाँ पढ़ा है, कोई यहाँ फाइल पढ़ी है कोई यहाँ, कोई यहाँ, ऐसे पढ़ी है मतलब randomness पढ़ा है तो इसमें क्या होगा किसी file को system को read करने के लिए SS time जादे लगता है क्या लगता है? SS time जादे लगता है, increase हो जाता है इसलिए आप समय समय पर अपने system को कोई भी चीज open करना है कोई भी file तो उसको defragment किया करो जब defragment कर दोगे ये utility software होता है आपके windows में इससे क्या होगा कि सभी file एक विवस्थित crum में आ जाएंगी एक hierarchical order में आ जाएंगी, जिस order में उनको रखा जाएगा उस order में ये file एरेंज हो जाएंगी तो ठीक है, जिसके जैसे, तो यहाँ पर SS time जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा समझ गए? ठीक, ये दिहान रखना अगले question में आते हैं Windows 7 में desktop पिष्ट भूमी छवी को बदलने के लिए सही क्रम में निम्न चर्णों को वेवस्थित करे पिष्ट भूमी छवी मतलब background, पीछे का background बदलना है desktop को खाली जगां पर right click करें Windows के निचले बाएं कोने में desktop पिष्ट भूमी विकल पर click करें personalized चुनेंं किसी एक picture पर click करें, save बटन पर click करें क्या होगा तो सबसे पहले क्या करोगे सबसे पहले कौन सा option चूज करोगे सबसे पहले करोगे desktop की खाली जगा पर right click करोगे जैसे right click करोगे तो वहाँ पे क्या आईगा आपका वहाँ पे personalize आएगा उसको चुनोगे A और C होना चाहिए A C इसमें नहीं A C इसमें नहीं इसमें नहीं तो answer B आपका सही हो जाएगा फिर window के निचले बाये कोने पर desktop प्रिस्ट भूमी होगा set background वाला उसको choose करोगे desktop background उसके बास D number पर किसी एक pictures को select करोगे और उस पर save button दबादोगे तो पीछे का background आपका change हो जाएगा तो A C D B A C B D आपका option सही होगा 13 number है नीचे वे चरण दिये गये हैं जो Windows 7 के operating system में आपके password को set या बदलने में मदद करते हैं अनुपलब चरणों में से एक विकल्प को पाचाने जो नीचे दिये गये चरण तीन में प्रस्न चिन को बदल देगा आपको बताना या दिया है आपको क्या क्या करना है लेकिन एक जो थाड़ है वो step गायब कर दिया गया तो वही आपसे पूछा है कि क्या होगा अभी option में दिखाऊंगा बोला click the start button and then click control panel start button पर करो उसके बाद से control panel पर जाओ control panel क्लिक करने के बाद user account and family safety को open करो जब control panel खोलते हो तो control panel में यहाँ धेर सारे आ जाते हैं ठीके यहाँ पर install वाला आ जाएगा ऐसे सभी के बने होते हैं उस पर click करोगे तो user accounts and family वाले पर वहाँ पर आप choose क्या करोगे then choose change your windows password उसके बाद से क्या करोगे वही third option आपसे पूछ रहा है तो यहाँ option है choose insert password choose create a password your account or change your password choose reset password choose remove password तो क्या choose करोगे choose करोगे create password of your account और change करना है तो change password यह choose करेंगे तो यहाँ पर third में क्या होगा choose password में choose new password या create a new password वह अला करेंगे फिर हम password को type करेंगे फिर ask retype then same password and confirm new password box type a hint remind your password and click the create password button आपका password बन जाएगा तो इसका answer be correct होगा अगला है windows 10 में तारीक समय बदलने के लिए सही क्रम में चर्णों को यह अस्थित करें एक बार share सभी लोग करें windows 10 के तारीक को बदलना है तो क्या करोगे सबसे पहला समायोजित तारीक समय चुने स्क्रीन के निचले दाई और समय पर right click करें एक दम पहला step I होगा नीचे जो आपका task बार होता है यहाँ पर देखे होगे तो time देखाता है यहाँ पर जब right click करोगे तो date और time change हो जाएगा तो B option सबसे पहले होना चाहिए बी option सबसे पहले किस किस option में है बी option किस में सबसे पहले है ठीक है इसमें है इसमें है बाकी तीन option में है उसके बाद से क्या करोगे समयोजित तारीक और समय चुनेंगे बी के बाद ए होना चाहिए उसके बाद से क्या करेंगे आपका जो setting pop up window आएगा उसे बाई और दिनांग और समय टैब चुनेंगे उसमें आपका जो pop-up बिंडो आएगा तो उसमें date और time का टैब चुनेंगे समय दर्ज करें और change कर दें यह करोगे या change तारिक समय के अंतरगत change पर click करें सही बात है तो उसके बाद से क्या करोगे E पर होना चाहिए मतलब change तारिक और समय के अंतरगत change पर click करें उसके बाद समय दर्ज करें और change दबा दें तो यह आपका set हो जाएगा B, A, C, E, D हो जाएगा C option होगा पहले B, फिर A उसके बाद से C करोगे उसके बाद से E करोगे, फिर D पर कर दोगे, change दबाया होगे तो change हो जाएगा अगला question है इन में से कौन सा power विकल्प नहीं है जब आप power button पर click करते हो तो उसमें से कौन सा आपका नहीं है, यह है shutdown यह है slip यह है hibernate, यह logout इसमें से कौन सा power विकल्प नहीं है power विकल्प logout नहीं है बाकी आपके power विकल्प है D आपका correct हो जाएगा 16 नमबर question आपके desktop का एक special area जो आपके सब ही चलने वाले program और उनके windows पर नजर रखता है लगतार अपने चलने वाले program के लिए icon दिखाने के लिए खुद को update करता है जो भी आप desktop में special area होता है जो आपके सब ही चलने वाले program तो चलने वाले आपके desktop पे जो भी program होगा तो वो यहाँ पर task bar में क्या होता है so होता है वो क्यां so होता है task bar में so होता है option b सही होगा इसका अगला question है निमलिखित बारों में से कौन सा word processor में right interface का भाग नहीं है किसमें word processor में menu bar, toolbar, formula bar, title bar तो word processor में formula bar नहीं होता है यह ध्यान रखना यह कहां होता है excel में होता है worksheet वाले में होता है formula bar, word processor में नहीं होता है बाकी menu bar होता है toolbar जो उपर होता है title bar जिसमें title लिखे होते हैं डॉकुमेंट का नाम लिखते हो टाइटिल बार होता है तो इसका क्या हो जाएगा सी आपका होगा यह नहीं होता है अगला है यह देखो ऐसा कुछ दिखता है आपको के ऐसा कुछ दिखेगा यान देखो यह क्यूं सेस होता है टूल बार होता है क्यूं कैसे हाइग अञाय यह पूरे होते हैं एक क्या हो गए है इन पूर헤को रेबन काते हैं नरेगा होते हैं और एक इक पार्ट जी में फॉणंट का एक ग्रूप हो गया paragraph का group हो गया style का group हो गया यह आपके क्या हो गए menu हो गया क्या हो गया हो मेनू होते हैं home insert page layout यह सब होते है यह होते अगला question कि Microsoft Windows उपयोग करता को रिक्तस्थान सहीत संपरित्यों को तक file नाम टाइप करने की सुविधा देता है कितने digit तक कितने तक आप फाइल का नाम टाइप कर सकते हो जल्दी से बताईए देखो मिनिमम एक और मैक्सिमम 255 तक आप इस पेस रिक तकस्थान के साथ भी 255 तक किसी भी फाइल का नाम कर सकते हो उससे जादे नहीं वर्ड 255 वर्ड तक ए होगा लिबरा ओफिस करा दें अब इतना समय कहा है किस तरह का प्रकम लिबरा ओफिस आपका पूछेगा नहीं है MS ओफिस ही पूछेगा सलेबस में आपके साथ साथ दिया है MS ओफिस ओफिस जो दिया है वो पढ़ो न का है किस तरह का प्रकम छोटे फाइल बनाता है जिसका internet पर अस्थानांतरंट त्रणत ही होता है छोटा फाइल किसे होता है compression से fragmentation से encapsulation से उप्युक्त मैं से कोई नहीं encapsulation जो होता है न यह ups का एक concept है ups लौगई जब पढ़ोगे जैसे c++ और zava में जो ups होता है उसमें encapsulation आता है, encapsulation मतलब capture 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 का या मतलब हो गया capsule के अंदर capsule के अंदर क्या हो आफ डेटा होना किसी को encapsulation करता है capsule के अंदर data होना है ठीक है उसी को करते है encapsulation fragmentation मैंने आपको बता दिया compression क्या होगा कि file को compress किया जाता है उसके size को reduce किया जाता है क्या होता है size को reduce किया जाता है ठीक है तो यह होगा जब भी हमें किसी बड़ी को कहीं भेजना होता है नेट के थुरूत उसको कंप्रेश करते हैं हाँ एसस मॉडिफायर चलो यहां आ जाओ और यूज फाइल एक्स्टेंशन एम्र का फूल फॉर्म क्या है जल्दी से बताईए एम्र का फूल फॉर्म क्या होए adaptive multi यह क्या है यह audio extension एक फाइल होती एम्र उसका फूल फॉर्म adaptive multi रेट है सी ओप्षन करेक्ट होगा binary फाइलों के लिए कौन सा फाइल extension प्रयों किया जाता है .bak .bat .bf .bin जल्दी से बनाईए क्या होगा इसका आंसर एक बार सभी लोग जोरदार तरीके से सेयर कर दें सेशन को यह मैंने स्ट्रेटरिजी बता रखिए दुर्गेश जी आप पर इक्षा प्लस पे जाईए कर सकते हैं कंप्योटर में बिन होगा डी आंसर आ रहा है पिन टु जी सभी का बिन आ रहा है तो एकदम सही है बाइनरी बाइनरी फाइल का एक्स्टेंशन यहीं है नहीं पढ़के जाओगे तभी दिमाग काम करेगा कि बीन ही होगा बाइनरी के लिए बी एके क्या होता है बी एके किसके लिए होता है डॉट बी एके फाइल किसके लिए होता है बी एके फाइल किसके लिए होगा जल्दी से बताओ बैक बैक आप अ कॉपी फाइल ठीक है यह बैक आप फाइल की कॉपी बनाने जब बनाते हैं तो उसको डॉट बी एके होता backup file की, जब उसकी copy बनाते हैं, तो backup file होता है .bat किसके लिए होता है, बता हो यह batch file होता है, यह batch file होता है DOS operating system में command execute करने के लिए command execute करने के लिए batch file होता है DOC, मतलब MS-DOS operating system में .bakf क्या होता है, यह आपका backup file होता है यह backup file का extension होता है और यह backup file के copy का extension होता है यह ध्यान रखना है हाँ, तो यह bin जो होगा binary file का extension होता है यह आपके file का मैंने बता दिया निमलिकित में से कौन सा file, name extension ingit करता है कि file किसी अन्य file की backup copy है किसी अन्य फाइल की backup copy के लिए कौन सा बताएगा .bak के जो बताएगा वो backup के copy को बताएगा ठीक है एक बार share करो 100 पार हो जाएगा एक दम जोड़दार तरीके से share करिए D आपका correct होगा अगला question .bac.doc.html किसके उधारन है extension के domains के database के protocol के तो इसा पढ़ा चुका यह नहीं होता है domains ऐसे नहीं होता है .com होता है .ta in होता है .uk होता है . moonlight और जी होता है यह डॉमेंग होते हैं ठीक है डॉमेंग सिस्टम अब एक्स्तेंसन ओते हैं यह क्या होता ही फाइल का एक्स्तेंसन होता यह आपका होगा चलिए बहुत बढ़िया साधना जी पॉनेश जी बहतरीन आगे आते हैं तुम लोग को बोलें सेयर करने के लिए तुम लोग कम कर देते हो बाहर चौविस नंबर कोशन निमलखित में से कौन सा इमेज फाइल एक्स्टेंशन नहीं है अब इसके फुल फॉर्म भी लिखते जाओ ये भी पूछता है इसके फुल फॉर्म भी पूछेगा आपसे कौन सा इमेज फाइल एक्स्टेंशन नहीं है जे पीजी का फुल फॉर्म भी बताते जाओ जॉइंट फोटोग्राफी एक्सपॉर्ट ग्रूप ठीक है जॉइंट फोटोग्राफी एक्सपॉर्ट ग्रूप जॉइंट फोटोग्राफी एक्सपॉर्ट ग्रूप जी आईएफ का फॉल फॉर्म क्या होगा जी आईएफ का फॉल फॉर्म क्या होगा जल्दी से बताएए ग्राफिक इंटर्चेंज फॉर्मेट ओके PNG का फॉल फॉर्म क्या होगा Portable Network Graphics WAV का फॉल फॉर्म क्या होगा WAV Audio File Format ठीक है और यह क्या है जब Audio आ गया है इसका मतलब यह Audio File Format है ना कि Image का File Format है तो D इसका आपका Answer Correct हो जाएगा अगला Question PDF का पूर्ण रूप क्या होता है PDF का पूर्ण रूप क्या होता है जल्दी से बताइए PDF का फूर्ण रूप क्या होता है Portable Document Format कौन सा Option होगा Portable Document Format Option D Correct होगा Option D B नहीं Portable Document File है यह File नहीं होता है Format होता है इससे Confuse हो जाओगे अग्जाम में बहुत बढ़िया है चलिए एक बर सभी लोग सियर करें 1500 पर आप पहुचाना है आज आज आईए Alignment बटन किस पर होता है Status बार पे Formatting टूल बार में Standard टूल बार में या इनमें से कोई नहीं जो alignment होता है वो किस में होता है Left Alignment, Right Alignment, Center Alignment Justify यह सब कहां पे होता है तो यह होता है Formatting टूल बार में किसमें उसको क्या कहते हैं क्योंकि वो format करते हैं किसी चीज को सुधारना अलंकरित करना सजाना उसी को formatting कहते हैं तो वो क्या होगा Formatting टूल बार में तो question आसानी से कर ले जाओगए यहां आते हैं MS Word 2007 में undo, redo विसेस्ता को कितने बार प्रियोग कर सकते हो 200 बार, 300 बार, 1500 बार या 100 बार 100 कितनी बार तक वो redo हो सकता है कितनी बार तक undo हो सकता है जल्दी से बताओ क्या होगा इसका answer 100 होगा D, 100 answer होगा 100 बार हम उसको undo या redo कर सकते हैं 300 बार नहीं redo निमलिखित द्वारा किया जाता है redo किसके किस shortcut की द्वारा किया जाएगा बताओ, Ctrl Z, Ctrl Y undo होता है इसके द्वारा, Ctrl Y के द्वारा redo होता है, B आपका सही होगा Ctrl Z से undo होता है ctrl z से undo होता है ctrl y से redo होता है ठीक है तो answer b आपका correct होगा computer में reboot करने के लिए या task manager खोलने के लिए या sit down करने के लिए कौन सा command दिया जाता है ctrl alt delete shift strl shift strl कोई नहीं होता है ctrl shift delete ctrl alt shift ctrl alt tab कौन सा आप लोग reboot करने के लिए करते हैं use जल्दी से बताईए यह मैंने एक बार करा भी रखा है आप लोगों को क्या होगा ctrl alt delete करोगे to task manager reboot भी हो जाएगा सब कुछ open हो जाता है ctrl alt delete से आगे आते हैं windows के लिए google chrome web browser में एक नया टेब खोलने के लिए chrome browser में जब नया टेब new tab खोलने के लिए कौन सा shortcut use करोगे alt n, ctrl t, alt ctrl t alt ctrl t मैंने बता हैं किस के लिए होता है tm के लिए होता है ठीक है या alt t क्या करोगे तो इसमें option b सही होगा ctrl t के साथ हम करेंगे दबाएंगे तो browser में नया टेब खुल जाएगा क्या खुल जाएगा नया टेब खुल जाएगा b सही होगा a नहीं b ctrl t से नया टेब खुलेगा b होगा सबी लोग गलत जा रहे हो alt t नहीं होगा ctrl t होगा दबा के देखना आज file खोलने के लिए shortcut क्या है अगर कोई file पहले से आप save कियो उसको open करना है तो कैसे करोगे alt के साथ o या control के साथ हो तो control के साथ control o से open होता है ठीके control s से save होता है control x से क्या होता है cut होता है c से copy होता है v से paste होता है ठीके ये तो है general सा है u से underline होता है b से bold होता है और i से italic होता है ये सब general चीज़े हैं जो याद रखो अगली question है match करना है control B क्या होगा bold होगा make a text bold control U underline control P print करने के लिए shift F3 क्या करेगा change case of later upper case lower case में किसी later को बदलना है छोटे और बड़े later में तो उसके लिए shift F3 दबाएंगे तो देखो A का fourth B का नहीं A का third A का third B का fourth C का second और D का first option C correct होगा C correct होगा समझ गया अगला question print menu प्रदर्शित करने के लिए क्या होगा tab P, shift P, art P, control P confusing के लिए question बना दिया गया है जल्दी से बताइए दिपेंदर जी क्या suggestion मांग रहे है इसके बाद मांगेगा एक बार share आप सभी लोग कर दें प्रतिवाजी का answer DR है बहुत बढ़े है control P से हम क्या करते है किसी भी फाइल को print command देते है control P होगा text को elective बनाने के लिए इटेलिक बनाने के लिए क्या कौन सा होगा control I होगा use underline ठीक है मैंने बता ही दिया था control T किसमें ब्राउजर में नया टैब खोलने के लिए control L control P प्रिंट करने के लिए होता है तो इटेलिक के लिए control I हो जाएगा Windows Explorer में File Explorer को खोलने के लिए shortcut की कौन सी है जब File Explorer direct आप कैसे खोल सकते हो Windows प्लस E Windows प्लस W मतलब Windows की जो Windows की होती है न आप कैसे उसको प्लस E के साथ या W के साथ या O के साथ या control प्लस O के साथ File Explorer कैसे open होगा जल्दी से बताएं कमेंट करके क्या इसका correct answer होगा E होगा Windows के साथ E जब करोगे तो आपका क्या हो जाएगा File Explorer खुलेगा Windows के साथ W करोगे तो क्या करोगे इसका प्रयोग सेटिंग को ढूडने के लिए किया जाता है इसका प्रयोग सेटिंग को धूडने कि लिए किया जाता है ठीके सेटिंग को सर्च के लिए होता है इसका जाने का ओपन फाइल करने के लिए होता है इसका कुछ नहीं होता है किसी डॉकुमेंट में Insert Hyper Link Dialog Box को परदर्षित करने का shortcut की कौन सा है मैंने पहले भी बता रहा है कि Ctrl H से आप क्या कर सकते हो Hyperlink बना सकते हो और किसी text में अगर Hyperlink लगाना है मालो कोई भी परिक्षा प्लस लिखा है यह text लिखाना इसको select करो यहाँ से ठीक है और इस पे Ctrl प्लस H दबा दो और इस पे कोई link लगा दो तो यह Hypertext हो जाता है क्या इसको बोलते है Hypertext बोलते है इसमें Hyperlink लग गया ना तो Hypertext का लाता है तो Ctrl H होगा L से Left Alignment होता है ठीक आजाओ ए सॉरी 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 Ctrl H नहीं होगा Ctrl H नहीं होगा क्या होगा Ctrl K होता है Ctrl H नहीं Ctrl K होता है ठीक है Ctrl K होता है यह ध्यान रखना Hyperlink के लिए Ctrl H किसके लिए होता है Go to Replace Find and Replace के लिए Find and Replace के लिए होता है Ctrl H जो box बन के आ जाता है ऐसे ठीक है एक से बार होता है जिसको आप Find करो और जिसको replace करना चाहते है और replace कर दो यह आ गया control के होगा यहाँ shortcut कुंजी alt enter किसके लिए प्रियोग किया जाता है एक program से दूसरे तक जाने के लिए चैनित item की property देखने के लिए अलग window में नया tab खोलने के लिए system का बल पुरुवक shutdown करने के लिए shutdown के लिए alt f4 use होता है इसके लिए alt plus f4 use होता है उस पे भी आपको मांगता है कि पहले आप सभी file close कर लें फिर आप बंद कर सकते हैं तुम लोग कंजूसी कर रहे हो share नहीं कर रहे हो share करो एक बार सभी लोग तो यहाँ क्या होगा यह आप किसी भी कोई भी file चूज करना चाए folder चूज करना उस पे alt के साथ enter दबा देना तो क्या हैगा property वाला dialogue box आ जाएगा तो उसके बारे में बताएगा property बताएगा उसकी ठीक है उसकी property बताता है चैनित item की property बताएगा B अगला question एक windows की keyboard पर कौन सा बटन की चल रहे program के सहायता प्रिष्टी मतलब help page को खोलता है जो भी आप program open कियो जो भी application open कियो किस से आप help ले सकते हो help dialogue box किस से खुल के आता है तो f1 से खुल कर आता है किस से आता है f1 से समझ गए f1 से आपका क्या होता है help बटन खुल के आता है f2 से क्या होता है f2 से किसी का rename कर सकते हो किसी भी चीज का rename कर सकते हो f10 से क्या होगा जगो f10 जो होगा आपका जो भी program open की हो उसमें activate active जो होगा एक तरह से बोल सकतो active menu वार्सो करेगा जो active menu होगा उसमें जो भी application कुरे f10 दबाए तो जिस menu बे होगे उसको दिखाएगा ये active menu है f11 क्या होता है f11 क्या रोल क्या होगा इसका अंसर बताएए f11 ये f f11 क्या बताओ run command नहीं run command कहां खुलता है f12 से वो तो windows run command जो होता है run window जो होती है वो तो windows windows प्लस r से खुलता है ठीक है f11 कभी कभी boot operation में use होता है किसी किसी system में depend करता है f11, f12 ठीक है f11, f12 boot operation में use होने वाले है full screen पे भी होता है चलो तो full screen और boot operation पे भी use होता है चलो next यह क्या है यह देखे यह क्या है जल्दी से बताईए यह दिख रहा है यह कैसा dialogue box है यह dialogue box कौन सा dialogue box है इसको क्या बोलते हैं f12 save के लिए होता है और booting के लिए भी होता है जब खुल जाएगा तो save जब आप कोई नया windows डालने है तो f11 किसी किसी में system में f11 किसी में f12 ऐसे काम करता है find and replace बहुत बढ़िया तो यह क्या है find and replace और टेक्स को ढूणना select किये गए टेक्स को delete करने के लिए टेक्स को ढूणने में टेक्स को बदलने में टेक्स को ढूणने और बदलने में option D होगा ढूढने और बदलने में होता है काम अगले Question पे आते हैं Windows Run Search Box के माध्यम से Microsoft PowerPoint एप्लिकेशन को खोलने के लिए निमलखित में से कौन सा निस्पादन योग फाईलों का पुरियोग किया जाता है मतलब Run Command में PowerPoint प्रिजेंटेशन खोलना है तो क्या Command यहां डालोगे जल्दी से बताओ जब Windows के साथ Windows बटन के साथ R दबाओगे तो एक Run Command आपके आद बनके आ जाएगा इस Run Command में यहां क्या डालोगे कि डारेक्ट आपका PowerPoint प्रिजेंटेशन खोल जाए जल्दी से बताइए डालोगे Power PNT क्या डालोगे पावर PNT यह भी डाल दोगे तभी भी खुल जाएगा .exe भी लगा दोगे तभी भी खुल जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता है Power PNT से खुलेगा यह option सही होगा अगला है इन में से कौन सा MS Office का वैद extension नहीं है MS Office का वैद extension कुछ question इसमें है बाकी कल Office और Excel दोनों साथ रहेंगे जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा MS Office Office बोला है किसी particular पर नहीं बात किया है DOCX यह होता है .POT template जो होता है यह मैंने पढ़ाया है पढ़ाते वक्त template किसमें PPT का जो template होता है उसका .POT होता है एक्सलेसम जो होता था यह 2007 में एक तरह से इसको क्या बोल सकते हो macro enable worksheet extension है यह macro enable worksheet extension है इस से file अगर save करतो हो XLSM से यह 2007 से उपर जितने भी version है ठीक है यह 2007 में होता था वह XLS तो होता ही था तो XLSM मतलब कि आप 2007 से उपर बे अप्ग्रेड वाले version में भी उस file को असानी से open कर सकते हो ठीक है PPTLL जो होता है यह valid नहीं है बाकि सब MS Office के bad extension है valid extension है लेकिन यह नहीं option D option D आपका गलत extension है print होने पर आपका प्रलेख document कैसा दिखेगा यह पहले ही देखने के लिए जिस window को खोला जा सकता है उसे कहा जाता है print preview, printer window, print demo, print viewer print से पहले उसे देखने के लिए कि हमारा document कैसे print होगा जब control P दबाते हो ना तो वो दिखता है ठीके, वहाँ पे तो एक दिखता है यह दिखता है तो वो आप अपने desktop पे ही अपने laptop पे ही देख सकते हो कि कैसा दिखेगा उसके लिए क्या option होता है print preview होता है यह form में भी आप जब online form आप लोग भरते हो तो आता है कि आप स्कॉलर सी भर रहे हो चाया form भर रहे हो कि print preview करके देख लो कि आपका form कैसा दिखेगा उसके बाद से final submit मारो ठीके? तो A होगा option 43 number question multimedia software समनेता समलित नहीं करते हैं what document, dhvani, chitriya, video, sequence जो multimedia software जो होते हैं वो क्या नहीं समलित करते हैं जल्दी से बताइए देखो multimedia में documents नहीं use होते हैं द्वani, chitra, video, sequence यूज होते हैं लेकिन documents यूज नहीं होते हैं इनका use नहीं होता अगला question है spread sheet के visualization के लिए निम्न में से कौन सा ucz current नहीं है जो spread sheet होती है जो excel की spread sheet होती है उसके visualization के लिए कौन सा उसमें नहीं सامलिल होता mail merger mail murder जो होता है एक साथ कई लोगों को mail भेजने के लिए ये आपके msword में होता है किस में होता है msword में ये excel seat में नहीं होता बाकि आपके होते हैं लक्ष की तळाज छटाएं इसको sorting बोलते हैं इंगलिस में ह looks अगला कोश्चन है सिर्शक टाइटल केस के मामले में प्रतेयक अक्षर अपर केस में convert किया जाता है एक वाक में हर सब्द capital किया जाता है वाक के सुरुवात में प्रतेख सब्द को capital किया जाता है lower case और uppercase इसी के भी प्रीत में बदला किया जाता है बताइए इसमें क्या होगा देखो टाइटल केस में जब टाइटल के केस में जाते हैं तो जो भी वार्ड लिखेंगे हम ठीक है मालन मैंने लिखा वार्ड तो डबलू कैपिटल होगा बाकी यह होगा डॉकुमेंट लिखा तो डी कैपिटल होगा बाकी सब आपके small होगे तो एक वाक के हर सब्द कैपिटल किया जाएगा एक वाक में हर सब्द कैपिटल किया जाएगा या क्या होगा क्या अंसर होगा इसका सुरुवाती सी वाला प्रतियक सब्द का कैपिटल किया जाएगा मतलब जो भी सुरुवात होगा उसको पहला अक्षर जोगा कैपिटल में होगा सी होगा मेल मर्जर घटक किसका है मैंने बता दिया अगला कुश्चन है इसको बताओ क्या सही है इसमें क्या हो गया है जैनब को जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा जूम करें MS Word 2007 की निमलिखिश सौटकट कुंजियों पर विचार कीजिए Ctrl Shift ये arrow लगा है चैनित font को एक बढ़ाता है Ctrl Delete करसर की दाई और किसे सब्दो को मिटाता है Ctrl E रेखा तथा चैनित सब्दो टेक्स्ट को स्क्रीन के केंदर पर सरेखित करता है Ctrl L लिंक इंसर्ट करता है तो अभी आप लोगों ने पढ़के आया इसमें से गलत आपको छाटना है कौन सा गलत होगा गलत छाटना है कौन सा सही है इनमें से कौन सा सही है सही चानना है तो सही एक दो तीन है ये तो नहीं होता है Ctrl L नहीं Ctrl K से लिंक इंसर्ट होता है ctrl L से left alignment होता है तो एक दो तीन आपका सही है एक दो तीन आपका कहा है यहाँ पर c ctrl E से रेखा तथा चैनित सब्दों का text की screen के केंद्र पर सरेखित करना होता है केंद्र में ले जाये जाए तो ctrl E का इस्तमाल करते हैं ठीक है और shift के लिए change font जो है increase करता है अब दस वाली class बस आपके होने वाली run command में डायलोग बॉक्स में command Microsoft Word क्रमादेश application program आरम कर देगा जो run command होता है उसमें क्या आप डालोगे कि आपका MS word open हो जाएगा बताईए word open करने के लिए powerpoint का तो बता दिये थे word open के लिए लिए क्या command डालोगे जल्दी से बताईए बहुत बढ़िया बहुत ही बढ़िया ये जनर्नल कोश्चन कई बार पूछा गया है इसके लिए हम लोग win word डालते है win word .exe या win word कुछ भी डाल दो चलेगा बी option correct होगा निमन में से कौन सी ms word की अंतर निहित सुविधा नहीं है लाइव stream spell check sub the course अनुवाद इसमें बताईए क्या किसकी सुविधा नहीं है ms word की सुविधा नहीं है spell check होगा की sub the course होगा जो साब word में live stream थोरी मिलता है यह आपका गलत होगा बाकी spell checking dictionary वाला पूरा process यहां आता है यह क्या हो गया मेरा system में error क्यों आ गया आप सभी को वीडियो दिखाई दे रही है एक बार कमेंट से बताएं आप सभी को वीडियो दिखाई दे रही है अगला कोश्चन है निमलिखित में से कौन सा खंड विच्छे section break का प्रकार नहीं है section break का प्रकार नहीं है last question हाँ दिख रहा है चलिए बहुत बढ़िया मेरे स्क्रीन पर नहीं आ रहा है कोई बात नहीं आप लोग के कमेंट दिख रहे है स्क्रीन आए वे मेरी निमलिखित में से कौन सा खंड विच्छे section break का प्रकार नहीं है odd page next page column या event page section break का कौन सा प्रकार नहीं है कि दिखो यह सब section break के इसे हैं odd page next page even page column नहीं है सी आपका नहीं है section break का जब हम page को break करते हैं उस section में जब जाएंगे तो even page में करना चाहते है odd में करना चाहते है next page तो इस टाइप से होता है तो यह आपका सी कॉलम नहीं होता है उसमें section break में ठीक है सी आपका तो यह रहें पचास कल हम लोग अधा कि ब्राउजर के अंदर question यह था कि अगर आपके धेड़ सारे windows खुले हो ठीक है तो हम कैसे switch करेंगे किस shortcut की से तो alt tab से करेंगे किसे करेंगे alt tab से अगर किसी browser के अंदर धेड़ सारे tab open हो तो browser में tab switching कैसे करेंगे browser में tab जो switch करते हैं वो किसे करते हैं control प्लस टैब से करते हैं तो जो question था उसको देख लीजिएगा वो साइध windows switch पूछ रहा था और मैंने browser आ रही है जैराम जी की विने चौहां जी राधे राधे जन्नत जी फैजल जी चलिए आप लोगों के support का बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही हमारा भी support आप लोगों को मिलता रहे का बस आप अपना प्यार ऐसे बनाएं रखें जैराम जी की आ रही है यहां आते हैं अगले question पे अब हमारा word शुरू होता है देखते ही कितना आप लोगों को knowledge है क्योंकि आप को typing भी करना है चाहे हो high quote वाले हो चाहे ASI वाले हो तो word तो चलाई ही होगे चलाई हो तो देखते ही कितना knowledge आप के पास है which among the following method is used to insert clip art in MS word MS word में क्ली पार्ड में क्या insert किया जाता add picture command insert object command insert file command insert picture command क्या करते हैं जल्दी से बताईए क्या correct होगा इसका answer है मन जी खुश रहें मस्त रहें स्वस्त रहें अनुराग जी का answer डी आ रहा है आ रहा है सब कुछ चलिए बहुत बढ़िया सभी लोग एक बार सेर जरूर कर दें संख्या बलाज 200 पार होना चाहिए चलिए तो क्या होगा insert clip art में ms word में हम क्या insert करते हैं insert हम लोग picture करते हैं क्या करते हैं insert picture command होगा add picture मत मार देना गलत हो जाओगे insert में insert करेंगे insert picture command बी नहीं होगा object command नहीं होगा डी option करेक्ट होगा डी वाले एकदम सत्य होंगे देखो यह होता है यहां पर जब जाओगे किस में होता है insert यह भी आपसे पूच सकता है कि insert जो होगा वो किस में आपका home के बाद insert होता है यहां पर टाइब हो उसी में यहां पर clip पार्ट होता है देख रहे हो पिक्चर के बगर में clip art होता है यहाँ पे करोगे तो pictures हम insert कर सकते हैं इसमें कुछ आपके generally picture होते हैं icons होते हैं उनको हम insert कर सकते हैं तो D आपका correct होगा अगला question है इसका answer बताइए Microsoft Word दस्तावयेज के सभी अक्षरों को अपर केस के अक्षरों में बदलने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जा सकता है अगर कोई भी later लिखा है आपको सबको अपर केस में बदलना है तो आप कैसे करोगे जल्दी से बताइए सभी सामगरी चुने और so hide बटन पर क्लिक करें नहीं सभी सामगरी का चैन करें और ctrl x दबाएं नहीं यह तो cut हो जाएगा सभी सामगरी का चैन करें और ctrl u दबाएं यह underline हो जाएगा ctrl e दबाएं मतलब सभी select हो जाएगी font menu में change case सूची में अपर केस विकल्प चुने ठीक है font menu में जाके change case सूची में अपर विकल्प चुने तो आपका सभी अपर केस में हो जाएगा बहुत ही बढ़िया सभी का draw का d आ रहा है घंस्याम जी हमंत जी मुनिस बिटकॉइन जी d आंसर दे रहे हैं मौमद फैजल जी d आंसर दे रहे हैं प्रभव मिस्त्रा जी d आंसर दे रहे हैं कविता जी का आंसर d है निसी जी का आंसर d है अनुराग जी का भी d ही आंसर आ रहा है बहुत बढ़िया सभी लोगों ने काम किया है d ही होगा ये कुछ आपको ऐसा दिखेगा कुछ ऐसा दिखेगा देखो यहाँ पे जब जाओगे होम में तो होम में जो यह फॉंट वाला होता है इस फॉंट वाले में यहाँ होता है आपका क्या इससे होगा इससे आपका फॉंट इंक्रीज या डिक्रीज होगा ठीक है इन दोनों से यहाँ पे जो होता है यहां lower case, upper case आता है इस पर जैसे drop down भी click करोगे तो यह खुल के आएगा upper case में करना चाहते हो lower case में करना चाहते हो किसमें जिसमें भी करना होगा वो आप कर सकते हो अगले question पर आते है राम राम विवेक जी अगले question है which among the following method can be used to write align a text alignment से question पूछ रहा है अगर alignment आपको अगर right में करना हो तो कौन सा shortcut key अपनाएंगे control i से मैंने बताया था italic हो जाता है ठीक है, z से undo हो जाता है j से क्या होता है, justify होता है क्या होता है, justify हो जाता है क्या alignment है, बीच बीच में एकदम ऐसे हो जाएगा पूरा वो justify होता है, right से क्या होगा right alignment होगा, option d आपका correct होगा शुरुआज से d ही d मिल ला है आज d ही d मारो चलिए, तो सभी लोग एक बार like भी कर दो भाई, कंजूसी मत करो live जितने हो like में जरूर बदलो the feature date fills up form etc automatically with preset values ठीक है, इस card क्या होता है जो भी आपका form होता है, automatic fill हो जाता है, कभी कभी आप देखते होगे कभी कोई चीज mail में जाओ, चाहे कहीं भी registration करते हो तो automatic आपका mail जो होता है, कभी fill की होगे तो वो आ जाता है, आपका password आ जाता है, कहीं भी जैसे form home होते हैं, वहाँ पर जो डाल दी है तो automatic आता चला जाता है, बस आपको inter मारना होता है तो वो किस feature के कारण होता है, auto fill, instant fill, filler या fill up जल्दी से बताईए यह होगा, यह होगा, यह होगा, यह होगा, बहुत बढ़े है सभी का answer, यह आ रहा है, गौरव, एश्वर, घंश्याम्ट, तिक्षा, तुलसीदास, कपिल जी, मुनीज जी सभी लोगों ने यह answer दिया, बहुत ही बढ़े हैं, बैतरीन, यह होगा आर्टो फिल से क्या होता है, वो आर्टोमेटिक अपना भर जाता है देखो, यह example है, instant फिल का क्या होता है, जब हम तुरंत फिल करेंगे ठीक है, मालो form आपके सामने आया, उसमें हम name डाल ला है, अपना email डाल ला है देट अब बर्थ डाल ला है, तो वो हो गया instant fill, फिलर क्या होता है, फिलर में आपका ऐसा कुछ लिखा होता है जिसमें कुछ भी लिखा रहेगा, फिलर जो होगा, यह आपको दिख नहीं रहोगा clearly एक्चुली क्या होता है फिलर में कुछ भी लिखा रहेगा जिसका अर्थ नहीं मिकलेगा कोई भी ऐसी जैसे डेमो वेबसाइट पर चले जाओगे वेबसाइट वर्डप्रेस चाहिए किसी भी किसी का जो डेमो आता है ना वर्ड में कुछ वर्ड का अगर डेमो लिखके तो मैं कैसे बताऊं आप हमारे दुस्मन नहीं भाई कोई यहां भी मेरा दुस्मन नहीं है आप अपना नाम दो लिख दीजिए तो ना आपके लेक्टर मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं ठीक तो यह ध्यान रखिएगा अगला दूवेज यहां देखे दू टाइप पेज इसमें बताइए अभी भी आपने अपना नाम नहीं लिया आंसर ए दे रहे हैं तो मैं कैसे जानूँगा आप नाम क्या लिखे हैं 000 मुझे दिख रहा है सब्तों उसमें कि सब्सक्राइब आप सब्सक्राकinky ने अंसर एे रहे हैं लेंडे लेंडिस्केप होगता बहुत बढ़त बड़े हैं एक के फिए उतने सब्सक्राइब Math 65 के 65 ही एपियर होंगे तो अच्छा आपका 80 सिर्वास्तो नाम है चलिए सिर्वास्तो जी आपसे हमारी कोई दुस्मनी नहीं है कि नेक्स्ट इसका अंसर बताएं Microsoft Word 2016 में देखो यह कभी-कभी ऐसा लिख देता 2016-2013 तो कंफ्यूज नहीं होना ऐसा कुछ नहीं फीचर होता है वह कंफ्यूजन के लिए लिखता है कि अरे आप सोचो करें 2016 तो हमने पढ़ा ही नहीं हमें तो 2007 पर पढ़ाए थे एक्चुली मैक्सिमम फीचर जो कोश्टन्स पूछा जाएगा वह 2007 में भी होगा 2016 में भी होगा दस में भी होगा शिक्स कसी होगा बोला मैक्रोसफ वर्ट दो या 16 में नेमन में इसे कौन सा विकल्प एक वैद मेनू आइटम नहीं है इंसर्ट होम रिव्यू या टूल्स कौन सा नहीं होता है जो मेनू होता है उसमें कौन सा आपका ऑप्शन नहीं होता है इंसर्ट होता है होंके जस्ट बगल में रिव्यू कॉंप बोलाइक रिव्यू नहीं होता है भाई साब एक बार MS Office अगर दे हुए सिस्टम तो खोल के देखो टोपलोजी की कॉश्टन मैंने करा दिया है जैंजी नेटवर्क के कॉश्टन पढ़े हुए कोई भी मैनू नहीं होता है अगला कोश्चन है किस वाक के सब्दों के बीच रित अस्तान स्पेस को छोड़ते हुए केवल सब्दों को रहांकित करने के लिए आप Microsoft Word में क्या दबाएंगे क्या थे सॉट कट की यह ध्यान रखना अंडरलाइन एक अलग चीज हो गई अगर अंडरलाइन की यह कहे जा तो यह पूरा अंडरलाइन करने के लिए करने के लिए कौन सा सौट कट की अपना आ जाएगा जल्दी से बताईए जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या होगा कि डी आंसर होगा कंट्रोल सिफ्ट यू नहीं करके देखो करके देखो क्या कंट्रोल सिफ्ट यू काम करेगा नहीं होगा जब को control use underline होता है control shift w से आपका क्या होगा कि space को छोड़ कर बाकि जो letters होंगे उनको underline करेगा c option सही होगा c option सही होगा अच्छा, comment पर ज़्यादे intention ना दें, चलिए भाई साब आपका भी बात मान लेते हैं shortcut kunzy, combination microsoft 2016 में text का double underline करने के लिए क्या use होता है, double underline करना हो तो answer क्या होगा, जल्दी से आप लोग एक बार इसका comment करके बताएं कि क्या सही होगा अरे, ARO, ARO का exam तो बोली गया 14 तारिक से start है आपका c is right answer, इसका बताइए इसका correct answer बताएं क्या होगा B answer आ रहा है B आ रहा है, चलिए और देखते हैं क्या सही होगा तो यहाँ अगर double underline करना है तो control shift के साथ D लगाना है, क्या लगाना है? control shift के साथ D लगाओगे तो किसी भी आपके उसमें double underline हो जाएगा Microsoft Word जैसे कुछ अनुप्रियोग application में कारे करते समय, अगर R tab 4 दबाने का क्या परड़ा मिलेगा application से बाहर हो जाओगे कुछ नहीं होगा, वर्तमान document सेवा हो जाएगा या दूसरी चल रहे है running अनुप्रियोग जो application है उस पर switch कर जाओगे जल्दी से बताए, इसमें क्या correct होगा, एक बार से जरूर कर दें कि आप लोग R tab 4 अगर वर्ड आप खोले हैं और R tab 4 दबा दिये तो वो क्या हो जाएगी windows आपका बंद हो जाएगा, आप वहाँ से बाहर चले जाएगे ठीक है, इसलिए जब भी आपके काम होते हैं सब क्या करते हैं, जल्दी जल्दी चलिए, अगला question 10 number डैस का प्रियोग paragraph के पहल अक्षर के एक से अधिक line में फैलाने के लिए किया जाता है बताएगे, पहले अक्षर को एक से जादे line में फैलाने के लिए कौन सा इसमें से use होगा table, caps, drops, caps या margin जल्दी से बताएगे, इसका correct answer क्या होगा A होगा, चलिए तो यहाँ पर बोला यार आप जब भी news में देखते होगे कोई ऐसा होता है कि धेर सा मतलब बड़ा सा जादे बड़े में लिखा रहता है जैसे times, लिख दिया तो T बड़ा होगा, बाकी छोटे होगे तो उसके लिए बोला dash का प्रयोग paragraph के पहल अक्षर को एक से अधिक line में फैलाने के लिए किया जाता है, तो इसको बोला जाता होता है, अगला question, what is the shortcut key of center align selected text, selected test के लिए center align किस से होता है, जल्दी से बताइए, control C से तो copy होगा, E से क्या होगा, E से ही आपका center align होगा, center align E से होगा, F से क्या होगा, find window खुल जाती है और H से, क्या होता है, find and replace वाली window खुलती है, और go to वाला भी रहता है, ठीक है, यह control H से होता है, इससे सिर्फ find वाला आएगा, उपर ऐसे आपका अगर खोले हो, तो यहां पर आपका find option आ जाता, अगला question, in MS word, you can display the find and replace dialogue box by pressing which of the following function key, किस function key को दबाने से, आपका क्या आ जाएगा, function key में पूछ रहा है, कि find and replace dialogue box आ जाएगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताए, A answer आ रहा है, B answer आ रहा है, सर इस्टोने में बाबू के लिए दोनों अलग-अलग merit बनेगी, हाँ, गुड इवनिंग दिपेंदर जी, खांसर आ गया है, क्लास में हमारे, वाह, B answer दे रहे हैं, चले, B answer दे रहे हैं सभी लोग, B होगा, या आपका A होगा, ये इसमें से confirm करो, B होगा या A होगा, function key से अगर find and replace वाला कर रहे हो, तो F5 आपका सही होगा, F5 से क्या होगा, आपका find and replace का dialogue box, खुल के आपके सामने आ जाएगा, ठीक है, F5 से, control F4 से क्या होता है, control F4 से आपका जो है, जो भी document होगा, वो कहीने कहीं save करने के लिए, बंद करने से पहले save करने के लिए आएगा, अगर save है, तो direct आप बाहर हो जाओगे, F4 से भी, और control F4 से भी, यहाँ आजाओ, in Microsoft Word 2013, what is the shortcut key of print preview, ठीक है, print preview के लिए आपका shortcut क्यों क्या होगा, print preview मतलब print देने से पहले आपका, कैसा दिख रहा है, जो भी word document है, उसके लिए आप print preview का कौन सा दोगे, जल्दी से बताइए, इसका answer क्या होगा, हाँ, क्या होगा, इसमें, control F2 होगा, F2 जैसे दबाओगे, control के साथ, तो आपका print preview आ जाएगा, control के साथ, F2 से print preview, तो shortcut की जरूर याद कर लो, 2 से 3 question जरूर रहेंगे shortcut की से, और shortcut की कहा में जादे use होता है, word, excel, the usual option of text alignment in text editor are, ठीक है, text editor में usual alignment कौन सा होता है, mainly, आपका general center alignment होता है, right होता है, left होता है, justified होता है, ठीक है, यही alignment होते है, D option correct होगा, ठीक है, D option क्या होगा, correct होगा, अगले question पे आएं, font का आकार, box खोलने के लिए किन shortcut कुंजियों का प्रियोग करते हैं, बताइए, font का अगर, font वाला box खोलना है आपको, dialogue box, तो किस shortcut कुंजि से आप करोगे, odd P, control P, odd shift P, या control shift P, जल्दी से बताएं, क्या correct होगा, जल्दी से बताइए, क्या correct होगा, D होगा, C होगा, अच्छा, चलो देखते हैं, क्या सही होगा, DD आ रहा है, control shift P वाला सही होगा, control shift P दबाओगे, तो font का dialogue box खुल के आल जाएगा, आपके सामने, ठीक है, यह ध्यान रखना, in Microsoft Word, what will the effect of control space bar on a selected portion of text, किसी selected portion पे, अगर हम control के साथ space bar दबाएंगे, तो क्या प्रभाव पड़ेगा, move the cursor to the end of the document, दस्तवेज के हंत में cursor ले जाएगा, moves the cursor to the beginning of the document, changes case upper to lower, और lower to upper, case में बदल देगा, यह clears are formatting on the selected text, क्या होगा, किसी भी text को, अगर किये हो, और control के साथ space bar दबा दिये, तो क्या होगा, A option आ रहा है, शौरब जी, एक बार सभी लोग जोड़दार तरीके से, सभी लोग share करें, और जितने लोग live और like जरूर कर दें, राज चोहान आंसर D दे रहे हैं, शौपना जी आंसर A दे रहे हैं, D clear all, अच्छा, A, D, R, A, Manoj जी का, सिर्वास्तो जी, पूरा नाम भूल गया मैं फिर से, नास्ट का पता है, D answer दे रहे हैं, A, B, C, D, कुछ भी हो जगा, अच्छा, किसी ने पूरा दे दिया, यहां क्या होगा, जैसे माल लो, मैंने कुछ भी लिखा, moves लिखा, moves, the cursor, और इसको मैंने bold कर दिया, ठीक है, मैंने moves को bold कर दिया है, suppose करो, इसमें कोई formatting कर दी है, थोड़ा अच्छा दिखने के लिए, formatting क्या होती है, अच्छे दिखने के लिए, italic, italic कर दूँ, उसके बास से, इस पूरे word को select करके, मैं control के साथ, space bar दबा दूँ, तो जानते हो, क्या होगा, यह सब bold, रोल्ड हट जाएगा, यह original format में आ जाएगा, जो by default आपका font होता है, calibre 11 number font, उस पे यह आ जाएगा, ठीक है, यह ध्यान रखना, तो यह होगा, clear all formatting, जितनी formatting होगी, उसको clear कर देगा, उस रोख के, अब next question पे आते हैं, in MS Excel 2016, what is the shortcut key launch to open dialogue box, dialogue box खोलने के लिए कौन सा की होगा, वैसे तो open का, वैसे तो control O होता है, control plus O, लेकिन function key में कैसे करोगे, function key में, cancer, बहुत बहुत धन्यवाद, इसका answer बताइए क्या होगा, MS Excel 2016 में open dialogue box खोलने के लिए, function key का कैसे यूज़ करेंगे, कौन सा होगा, बहुत बढ़िया, बी जो answer दे रहे, control के साथ, F12 जब दबाएंगे न, F12, तब हमारे पास open dialogue box खोल के आता है, ठीक है, open dialogue box खोल के आता है, कि किसको आपको open करना है, F12 के साथ, अगला question, चलो, Microsoft Word दस्तवेज में, text पर लागू किया जा सकने वाला, सबसे छोटा font आकार कितना है, radio Microsoft Word में टेक्स्ट पर लागू किया जा सकने वाला सबसे चोटा font आगार कितना होगा इसमें बता हिए सबसे कम से कम सबसे चोटा font आगार क्या होगा लो 91 सबसे चोटा fauna नहीं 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 गलत गलत जा रहे ह। एक तरफ से गलत जा रहे ह। जो लोग डी के साथ जा रहे हैं अच्छा जो लोग 8 के साथ जा रहे हैं जो 8 दे रहे हैं जो आपका यहां पर font वाला आता है न यहां font होता है यहां drop down होता है तो यहां से जब drop down करोगे तो यहां पर 8 आपका लिखा रहता है और हैं maximum 72 दिखाता है minimum 8 दिखाता है लेकिन 72 दिखाता है लेकिन minimum range font की जो होती है वो one होती है one use कर सकते हैं हम इसको type करके यहाँ पर one लिखेंगे तो one font में वो आ जाएगा ठीक है answer क्या होगा D होगा ऐसे ही maximum जो 72 दिखाता है लेकिन maximum जादे होता है अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि उससे related questions है यहां आते हैं इन Microsoft Word 2013 which of the following menus देखो अभी 2016 दा कहीं 2013 कर दिया तो यह सिर्फ confusion कि बच्चा सोचे रहे 2013 तो हम पड़े नहीं है ठीक है which of the following menus include insert row and column in table देखो किसी भी table में मालो यह table है ठीक है यह table है अब तुम्हें फिर से किसी row की जरूरत है यह column की जरूरत है एक extra row की जरूरत है उसको insert करने के लिए आप किस पर जाओगे या तो आप right click करके right click करके आप वहां से insert कर लो आता है insert row या column ठीक है या किस menu में जाकर करोगे यह आपसे पूछ रहा है तो वो कौन सा होगा design होगा insert होगा layout होगा या page layout जोगो page layout में तो अलग होता column होता है page layout में आपका अलग होगा insert में क्या मिलेगा आपको table मिलेगा अगर आपको table insert करना होगा तो आप insert menu खोलोगे तो बगल में ऐसे यहाँ पर बना होता है table उसके बासे इधर page layout वाले section होते हैं जव उस table से table को बना लोगे तो मालनों उसमें और तुमहें row या column की जरुवत पड़ेगी तब तुम्हें कहां जाना पड़ेगा तब तुम्हें layout में जाना पड़ेगा c correct होगा c correct होगा और इस table की design करना होगा color roller करना होगा इसका border order set करना होगा तो उसके layout में design होता वहाँ जाओगे देखो यहाँ पे है यह figure मैंने दिखा दिया आपको यह figure देखो देखो यहाँ पे जैसे ही insert table पे आओगे और table पे klik करोगे klik करोगे तभी tano gun k飯 जो टेवल आपके सामने बनेगी न ड को दोकुमेंट मे should click करोगे माउस से तो आपके सामने खुल कंग आएगा वैसे नहीं दिखेगा तब आपके सामने layout खुल के आएगा और इस layout में आप insert कर सकते हो देखो insert left insert below insert above जो भी insert करना हो आप insert कर सकते हो यहां design का है चलिए अगले question पर आते हैं इसका answer पता ही क्या होगा इन PDF अच्छे से पढ़ लिया करना PDF में कुछ डिटेल में भी चीज़े होती है इन Microsoft Word 2013 विच मेनू include table row heights to change the height of the row ठीक है अब अगर उसके height row को change करना हो तो यह किस में होगा जल्दी से बताईए यह सब किस में होगा जब हम table पर click करेंगे तो उसमें जो भी change करना होगा height weight में row column जो भी यह सब layout में होगा यह सब layout में होगा see ही होगा इसका answer अगला question है how will MS word respond in case a word is immediately repeated यदि एक सब्द तुरंद पुनारवित हो जाता है तो MS word में किस प्रकार अनुक्रिया होगा मालो आप लिख रहे हो और दो वर्ड एक ही जैसे लिख गया तो MS word में क्या होगा यह देखे होगे कि इसके नीचे ऐसे तरंग सी line बन जाती है जिसको क्या करते हैं red line बन जाती है 2500 ग्रीड वेवई लाईंडर अन्डरद लीपीटेड रोल नहीं घृठ यही बनेगा और या Init 130 या क्या करेक्ट होगा B option correct होगा इसमें, अगले question पर आते हैं, which of the following features are available in Microsoft, Microsoft में कौन कौन से feature होते हैं, check the document for spelling and grammar, यह होता है, आप कर सकते हो, header footer लगाने के लिए होता है, page number डालने के लिए होता है, यह भी होता है, protect the word document with password एकदम, आप document को protect कर सकते हो, आप जब जाओगे कहाँ पे file वाले section में, त वहाँ आता है, protect document, ठीक, तो वहाँ अपना जो भी document होगा, उस पे password लगाके कि कोई भी अगर खोले, तो password मांगे उससे, तो सभी हो सकता है, तो first, second, third, option D correct होगा, all correct होगा, अगला, what is macro, यह question हमें इसा पूछा गया है, कई एक्जामों में पूछा गया, macro क्या है, तो macro क्य है, small add-on program that are installed afterward of you need them, एक छोटे end-on program है, मतलब add-on करने के लिए, जो आपको उनकी हो सकता पढ़ने के बाद अस्थापिक किये जाते हैं, दूसरा बोला है, उच लेवल का programming भासा है, C बोला है, निम्न लेवल की programming भासा है, मतलब नीचले अस्तर का low level का, third, आपका last बोला, small programs created in MSWord to automatic repetitive task by using VBA, ठीक है, अब बताओ, क्या होगा, D होगा, बहुत बढ़िया, इसमें क्या होता है, यह ध्यान रखो, मालनो macro, यहां समझो, कोई table है, किसी employee का, किसी के company का data, आप feed कर रहे हो, क्या क्या आया है, क्या नहीं आया है, इंपर्डे basis पे कि यहां quantity है, क्या आया है, कितना rate है, total कितना हुआ, यह सब आप कर रहे हो, तो आपको ऐसे table हर एक, मालनीजी, एक particular किसी के लिए बना रहे हो, किसी brand के लिए, दूसरे brand के लिए ऐसे बनाओगे, फिर तीसरे brand के लिए बनाओगे, तो आपको table उतना ही करन है, आपके table में यही सब रहे हो, quantity, rate, कितना है, total कितना हुआ, तो यह बार-बार बनाना ना पड़े, तो आप macro on कर दोगे, अपने word में, ऐसे ही Excel में भी कर सकते हो, यहां पर macro on कर दोगे, तो जो task एक बार कर रहे हो, वो record हो जाता है, और जब record हो जाता है, तो बार-बार की बना लो, वो automatic आप अपने हिसाब से बना सकते हो, उसका कोई general set cut की नहीं होता है, आप खुद set कर सकते हो, कि आपको याद रहे, और जहां जहां ऐसे table की जरूरत पड़े, तुरंत उसको paste करते जाओ, तो आपका task क्या हो जागा, जो repetitive task है, वो कम हो जाएगा, कम समय में आप जल्दी से ये data तयार कर लोगे, उसके लिए होता है, तो ये option D सही होगा, VVA का full form क्या होगा, कोई बताएगा, ये जो visual basic application होता है, क्या होता है, ये एक परकार का visual basic application है, ये बियान रखना, अगले question पर आते हैं, what is the smallest and largest available font on formatting toolbar, देखो ये formatting toolbar की बात कर रहा है, जो formatting toolbar होता है, उसमें font की size कितना minimum और कितना maximum दिखाता है, अभी बात किया मैंने, जल्दी से बताएँ, इसका correct answer क्या होगा, आठ और 72, प्रभाव मिश्रा जी का answer आ रहा है, आठ बातर, विसाल जी का आठ बातर आ रहा है, बहुत बढ़िया चलिए, देखते हैं कौन सही ह आठ बातर जोगा, वो correct होगा, मैंने अभी बताया, minimum 8 दिखाता है, और यहां देखा हो जोगा है, तो बहतर दिखाएगा आपको, ठीक है, तो यह answer सही होगा, C वाला, अगला question, what is the range of the smallest and largest font size available in the font size tool on the formatting toolbar, ठीक है, इसमें, formatting toolbar में क्या होता है, तो यह भी same question आगया, 8 से 72 होता है, same question, छोड़ो, Microsoft Word 2016 में, एक ही question को कई परकार से पूछ सकता है, यहां देखो, 2016 लिख रहे हैं, confuse करने के लिए, Microsoft Word 2016 में, तालिका में, column की new term और अधिक्तम संख्या कितनी होती है, जो word, चाहे 16 हो, चाहे 10 हो, ठ उसमें बहुचा जा रहा है आपसे, की column जो table हम insert करते हैं, तो वहाँ पर जाओगे, तो यह होता है, manual करने के लिए, manual table बनाने के लिए, ठीक है, जब manual table पर click करोगो, वैसे यह होता है, आप choose करोगे, कितने row, कितने column, एक manual पर जाओगे, तो आपके सामने dialogue box खुल के आएग dialogue box में, यहां रिखा रहेगा column, और यहां रिखा रहेगा row, और इसका ऐसे बना रहेगा box, और इस पर रहेगा ऐसे, तो उस पर select कर सकते हो कितने, तो maximum इसकी range कितनी जाएगी, वही पूछ रहा है, column की maximum range कितनी जाएगी, जल्दी से बताइए, देखो, maximum range कितनी जाएगी, maximum range जाएगी, 63, 63 column आप ले सकते हो, इससे जादे नहीं ले सकते हो, और minimum तो एक रहेगा ही रहेगा, ठीक है, minimum का एक, maximum का 63, row की बात करें, तो minimum तो एक हो सकता है, लेकिन maximum, ये नहीं पूछ सकता है, क्योंकि देखो, बहुत कम chances ये पूछे, लेकिन मैं maximum बता दूँ, तो 3, 2, 7, 6, 7 होता है, 3, 2, 7, 6, 7, ये maximum rows होगा, maximum rows, 32, 760 होगा, ठीक है, ये मैंने खुद निकाला है, आप निकाल सकते हो, ये range डालना उसके बाद नहीं जाएगा आगे, कौन सा, हम लोग MS, office यूज करते हो, 10 या 7, देखो, ये मैंने screenshot भी ले लिया, जब मैंने निकाला था, तो उसका screenshot भी ले लिया, ये देखो, इसकी maximum range 63 होगी, ठीक है, और इसकी 32,760 उसके बाद नहीं जाएगा, ये, हाँ, हमारी वीडियो खांसर भी देख रहे हैं, आजाओ, next, next आते हैं आप, Microsoft Word में Home Type के तहट, font सुविधा में उपलब सबसे बड़ा font आकार क्या होगा, अब बताओ, मैंने वहाँ पे नहीं इसलिए बताया था, कि दिखता तो हमें, टूल बार में जो है, वो minimum 8 दिखता है, और यहाँ पर, और यहाँ 72 दिखता है, तो का maximum font size कितना होगा, वो बोला है, चलिए, इसका आंसर बताइए, D होगा, धर्मेंदर जी, सुमिज जी आंसर सी दे रहे हैं, बहुत बढ़िया सरवेजी, बहुत अच्छा स्कूर है, 10 नमबर टेस्ट दिये हैं, बहुत बहतरीन आपका स्कूर है, सलेक्षन आप लोगों के पक्के हैं, जिन बंदों के 240 से बाब माक्स आ रहा हैं, एकदम निश्चिंत रहो, ठीक है, सी, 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 सबका सी आ रहा है, एकदम जायर सी बात है, सी करेक्ट है, मिनिमम एक होगा, मैक्सिमम 1638 होगा, फॉर्ण साइज, ये ध्यान रखना, ये कुश्चन पूछा गया है कई बार, सी करेक्ट होगा, अगला, इन MS वर्ड, by pressing which of the following की कम्बिनेशन, अब पेज ब्रेक कैन बी इंसर्टेड, किस से पेज ब्रेक कर सकते हैं, तीनी ओप्शन दिया इसमें तो, कंट्रोल एफवन, सिफ्ट इंटर, या सिफ्ट एफवन, बताओ किस से पेज ब्रेक कर सकते हैं, एक ओप्शन छूट गया इसमें, कंट्रोल एफवन, सिफ्ट इंटर, सिफ्ट एफवन, कंट्रोल इंटर कर लो, ठीक है, ओप्शन डी, कंट्रोल इंटर, किस से आप, किस की वर्ड से आप पेज ब्रेक लगा सकते हैं, जल्दी से बताइए, सिफ्ट इंटर नहीं, कंट्रोल इंटर होगा, जो लाश में मैंने लिखा, कंट्रोल इंटर लगा, जब दबाओगे, तो आपका पेज ब्रेक होगा, कंट्रोल इंटर के साथ, पेज ब्रेक होगा, दिपेंदर जी हमसे मिलना आ जाईए, लखना हो, सेक्टर आठ में आ जाईए, स्वागत है आपका, अच्छा, डी ओप्सन यहां खसक आया था, इसका, कंट्रोल इंटर, 39 नंबर कुश्चन पर आते हैं, सिर्फ गोटू मेनू का बताना है आपको, गोटू के लिए साथ कट क्या होगा, साथ कट की, जल्दी से बताएं, गोटू के लिए साथ कट की क्या होगा, ctrl g होगा सिर्फ go to आएगा कि आपको किस page में go to का काम क्या होता है ठीक है आप कहां किस page में जाना चाते हैं go to कहां जाना चाते हैं तो ctrl g आपका correct होगा d options आई होगा which of the following is a default tab stop in word जो आपका tab कहां पर जाके stop होता है default tab stop कहां होगा मद्य में दाहिना बाएं या दसमलो यह कुछ भी option मने गया है तो बताओ आपका जो tab होता है वो कहां जाके stop होगा जल्दी बताओ क्या होगा जब आप tab सुरू करते हो तो कहां से सुरू होता left side से नो तो वहीं पर stop होता हो वहां से आगे बढ़ता है तो C होगा यह change भी हो सकता है इसे आप change भी कर सकते हो अगला question shortcut की shift plus tab is used for shift or tab किसलिए यूज किया जाता है move forward through the tabs move backward through the tabs move forward through the options move backward through the options shift plus tab किसके लिए यूज होता है किसके लिए use होता है backward जाने के विकल्प में कि माध्यम से पीछे जाने के लिए होता है D option correct होगा backward जाने के लिए होता है C नहीं D होगा D D D D D D D D D होगा backward जाने के लिए होता है shortcut की shift plus tab इसका क्या होता है उसका मतलब क्या होता है MS Word में change the word to its synonyms सब्द को उसके परिवाची सब्द में बदलना alignment of word नहीं यह नहीं होता है change in graphics in word यह भी नहीं होता है mail merger भी नहीं होता है mail merger अलग से होता है इसका काम मान लो कुछ भी है उसका अलग से कोई word आप use करना चाहते हो अपने document में English का चाहे हिंदी का तो वो आप क्या करोगे सब्द कोस में जाओगे सब्द कोस का मतलब यह सब्दो का बंडा उसके अलग से दूसरा word जो अच्छा लगे low frequency word हो वैसा आप डाल सकते हो आपकी जो भी लिखे हो तो यह होगा synonyms उसका लगाने के लिए होता है अगले कोश्चन पर आएं चलो तैंटीज नंबर इनमेस वार्ड एलाव दर यूजर टुटाइप टेक्स्ट डिरेक्स्ट इंसाइड इट किसमें केबल में प्रिंट में केलावड में या नंबर्स ऑनली में यह बोला है कि MS वर्ड में किसमें डिरेक्टली यूजर्स टेक्स्ट को लिख सकता है according to the option केबल तो कुछ होता नहीं है उसमें प्रिंट कुछ और होता है प्रिंट तो option होता है क्या होता है कि देखो इसको धर से पुछो काल आउट्स काल आउट्स मतलाव अभी जब जाओगे इंसर्ट करने तो कुछ ऐसे बनके आते हैं सिंबल यह देखो यह cartoon है यह बाई साहब है ठीक है यह कुछ बोले यह इधर कोई और है इन्होंने कुछ बोला था हम लोग ऐसे सिंबल करके दिखाते हैं न इनको कि यह बोल ला है ऐसे छोटा सा यहां पिंग रहता है इसी को बोलते हैं काल आउट सिंबल ठीक है तो इसमें आपको MSWAT डारेक्ट टेक्स्ट लिए क्या करता है सुविधा प्रदान करता है इसी को बोलते हैं सी आपका करेक्ट होगा अगला यह आपके उसमें होते हैं जब सेप में जाओगे सेप इंसर्ट सेप में आओगे वहां होगा वाट इस दा सॉटकट की फॉर मेकिंग दा सेलेक्टेट टेक्स्ट सब क्रिप्ट इन MS वर्ड आपको सब स्क्रिप्ट लगाना होगा तो कैसे लगाओगे इसका अंसर बताइए सब स्क्रिप्ट लगाने के लिए क्या करोगे सी होगा कंट्रोल सिफ्ट नहीं कंट्रोल जो c दे रहा हो वह सूपरिस्क्रिप्ट लगेगा सबस्क्रिप्ट लगाना मतलब नीचे अगर कुछ भी लिखना हो इसके नीचे कुछ ऐसे लगाना हो तो उसके लिए कंट्रोल प्लस गवल्टू के साइन से सबस्क्रिप्ट लगेगा a control shift plus control shift और equal to से super script लगेगा जैसे यहाँ पर super script लगाना हो square लगाना हो तो ठीक है तो a होगा इसका answer जब सब script आए और super script आए तो c होगा चलिए एक बार सभी लोग share कर दे 200 पार हो जाएगा in word you can create bullets with किसके किसके bullets बनाए जा सकते हैं word में numbers के roman numbers के all of these या letters के जल्दी से बताईए bullet किसके किसके होते हैं जब आप कोई भी चीज bullet में लिखते हो माल लो कि अच्छा लगे एक, दो, तीन या आप dot dot भी कर सकते हो या alphabet से भी लिख सकते हो ठीक है तो वो सब क्या होता है सब ही होते हैं आप roman number का भी कर सकते हैं use, letters का भी कर सकते हो, number का भी कर सकते हो all of these हो जाएगा 36 number Microsoft Word 2016 में word count में सामिल नहीं है क्या, जब word count आपका होता है, उसमें क्या नहीं सामिल होता है pages, character ठीक है, no space character with space या sentence, क्या नहीं सामिल होता है देखो, ये सब सामिल होता है character जब नहीं कोई space नहीं होता, वो भी होता है character with space जो space के साथ character होते हैं, वो भी बताता है सिर्फ sentence नहीं बताता है कि कितने sentence हैं word बताएगा, ठीक है character बताएगा, लेकिन sentence नहीं बताएगा ये ध्यान रखना, D आपका पर आते हैं इसमें बताओ in Microsoft Word 2013 which of the following are incorrect steps for creating a table table insert करने के लिए कौन सा incorrect step है बोला है click on insert click on table and select the table which of the following is incorrect step click on the insert click on table draw the table click on the insert click on the table insert the table या click on the insert click on the table move the cursor बताईए इसमें से कौन सा गलत है insert table के लिए जल्दी से बताएं डी अरे नहीं भाई आप जब जाओगे उस पर insert table पर click on the table करोगे तो mouse से भी cursor खींच कर आप table बना सकते हो ठीके? या draw table करोगे तभी भी बना सकते हो move the cursor करोगे बन जाएगा लेकिन पहला select the table नहीं होता है insert the table होता है select the table नहीं होता है insert the table होता है ये पहला आपका गलत है समझ गए अगले question पे आते है How do you proceed to print only page 2 and 3 of set of 10 pages अगर 10 page का कोई document है और आपको सिक 2 और 3 page चाहिए print में तो कैसे करोगे जब control P दबाते हो तो वहाँ range आता है एक तो होता है all का दूसरा होता है page ranges तो page ranges में डाल दो सिर्फ 2 और 3 तो वही print होगा option A correct होगा option A correct होगा चलो अगला एक निश्चित कॉलम की चौड़ाई सेट करने के लिए डैस टैब पर डैस समू में अपनी तालिका का चैन करे आटो फिट पर क्लिक करें और निश्चित कॉलम चौड़ाई का चैन करें डिजाइन सेल साइज ले आउट फिक्स कॉलम वेट ले आउट सेल साइज पेज ले आउट सेल साइज क्या होगा इसमें जल्दी से बताएं इसमें क्या करेक्ट होगा अभी मैंने बताया कि यहां क्या बोला है चौड़ाई हो उसकी हाइट हो कुछ भी हो किसी भी टेबल में सेल का कुछ किसी का भी कॉलम का तो उसके लिए हम ले आउट में जाते हैं ले आउट में जो सेल साइज होगा वहाँ पर जाएंगे तो ची आप्सन करेक्ट होगा अगला बात्चित संच्छप BBL का पूर्ण रूप क्या है BBL का फुल फॉर्म क्या है जल्दी से बताईए BBL का फुल फॉर्म क्या है जल्दी से बताएं BBL का फुल फॉर्म क्या होगा बी बैक लेटर होता है क्या होता है बी बैक लेटर विच अप दा सॉटकट की इस यूज़्ट टू बॉट्टम अप दा वर्ड डॉकुमेंट किसी भी आप डॉकुमेंट पे हो ठीक है आपका कुछ भी आप यहां पे लिखे हुए हो और डाइरेक्ट आप नीचे आना चाते हो तो किस बटन से आओगे बताओ कंट्रोल एंड से नीचे आओगे और कंट्रोल प्लस होम से कहा जाओगे सब से उपर चले जाओगे कंट्रोल के साथ एंड बटन दबाएंगे कंट्रोल के साथ एंड बटन दबाएंगे कंट्रोल के साथ एंड आल्ट के साथ नहीं सौटकट की वाला पीडिएफ आप लोगों ने रट नहीं रटा नहीं लग रहा है what includes a series of predefined graphics is card that can be inserted into the word जिसमें predefined क्या होते हैं अपके predefined graphics होते हैं उसको क्या बोला अब इने बता आ था clip art उसमें पहले से ही कुछ pictures होते हैं जो predefined graphics होगा उसको insert करना है word में तो कहां से करेंगे clip art से करेंगे अगला है what is the use of drop care feature in ms word वही फिर से drop cap का आ गया तो to drop all the capital letters सभी capital letters को drop करने के लिए नहीं to begin a paragraph with a large drop initial capital letter paragraph की शुरुवात बड़े draft initial capital letter के साथ करने के लिए to automatically begin each paragraph with capital letter नहीं to automatically begin each paragraph with small letter नहीं नहीं यहां पर पहले letter को बड़ा capital letter में लिखने के लिए से drop cap का यूज किया जाता है चोवालिस नंबर question in a Microsoft word if you are keeping typing the features dash features will automatically move you the next line ठीक है Microsoft word में अगर आप feature type करते रहें तो अपने आप अगली लाइनों में चला जाएगा वो क्या होता है text wrapping new line border adjustment या left वो होता है text wrapping जब आप text wrapping कर जाते हैं तो image के साथ ठीक है suppose करो क्या होगा image के साथ एक feature बन जाएगा आप ऐसे ऐसे लिखें फिर next में नहीं आएगा यह रहा यह देखो यहां पर होता है text wrapping यहां कुछ है आप लिखते चले जो अपने आप सब कुछ adjust हो जाता है इतने इसके layout होते हैं इतने इसके layout होते हैं text wrapping के अगले question पर आते हैं the selected portion of text is card किसी text का चैनित भाग कहा जाता है मालो इसने portion को मैंने select कर लिया select किया तो इसको क्या कहा जाएगा computer के language में क्या कहा जाएगा जल्दी से बताइए block का जाएगा 45 का बहुत बढ़िया किसने answer दिया block पापा की छिपकली बहुत तेज है यह चिपकली जी यहां होगा block answer ठीक है c आपका correct है इसको क्या कर दिया गया देखो block कर दिया गया तो यह धान रखना formula तो है नहीं function है नहीं method है नहीं तो क्या answer होगा यह option elimination से कर सकते हो अगर ऐसे आ जाए और यह exam में ऐसा question आया है windows 10 के notepad में editing करते समय F5 की दबाने पर क्या होता है notepad की बात कर रहा है वर्तमान दिनांक और समय प्रविष्ट हो जाता है कुछ नहीं होता है notepad window refresh हो जाता है और संची का फाइल का जैसे जो फाइल है फाइल का नाम प्रविष्ट होता है क्या होगा notepad में अगर F5 की दबाऊगे जनरली आप desktop पे हो अगर F5 दबाते हो तो क्या होता है आपका refresh होता है ठीक है लेकिन आप notepad में हो तो दिनांक और समय क्या हो जाएगा छप जाएगा आपका समझ गए दिनांक और समय क्या हो जाएगा आपका छप जाएगा अगले कोश्चन पर आते हैं यह कोश्चन दिख रहा है तुमने वो को यह कोश्चन दिख रहा है इतना बड़ा सा कोश्चन है जल्दी से बताओ PDF कल मौर्णिंग में आपको मिल जाएगी कहां पर मिलेगी टेलिग्राम पर परिक्षा प्लस टेलिग्राम बोला है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है MS Word के footnotes और endnotes के बारे में चलो नहीं दिख रहा है तो अब क्या किया ज़े नहीं दिख रहा है तो बहुत कोशिस किया उसने एक ही पेज में सब लगा दिया बहुत बड़ा कोश्चन था यह कोश्चन आपका computer operator में आया हुआ था कहां आया था computer operator में computer operator का जो paper हुआ था 17 में ASI के बादी जस्ट हुआ था तो उसमें आया था बोला footnotes और endnotes के बारे में कि सौरफ जी सेक्टर राट हाँ कल pdf मिल जाएगा बोला footnotes और endnotes के बारे में क्या सही है बोला both footnotes and endnotes print the comment the end of the page जो footnotes और endnotes होते हैं वो comment माध्यम से page के अंतिम में लगाए जाता है भी बोला footnotes are used to mention comment about a text at the end of the corresponding page while endnotes are used to print the comment at the end of the documents तो इसमें क्या होगा इसमें यही सही होता है देखो footnotes में और endnotes में याद रखना क्या होता है footnotes में कभी कभी lucent आप लोग पढ़ते हो तो एक single page में आपका जो भी चीज़े हैं और कहीं star लगा देता है उस star को नीचे वो describe कर देता है कि इसका मतलब यह हुआ तो यह single page पर एक page पर यह क्या है इसका footnote है क्या का लाएगा footnotes का लाएगा अगर single page पर end में कोई चीज लिखी जाती है उस paragraph के बारे से कुछ detail चाहे कोई भी सब तो वो footnote का लाएगा और जब यह पूरा document आपका मानलों तीन page का document है ठीक है और तीन page का document खतम हो गया तो यहाँ जो बनेगा वो सभी document के उपर के बारे में लिखा रहेगा तो इसको बोलेंगे end notes ठीक है तो यह confusion ना हो है कि footnotes और end notes सेम होता है नहीं अलग होता है पूरे document के बारे में जहां बात किया जाया और यह document के end page पर होगा और यह हर page पर आप footnote लगा सकते हो तो बी answer इसका correct होगा बाकि इसके कल PDF मिल जाएगी तो वहाँ से आप लोग देख लेना 48 नंबर question आपके पास which of the following are the types of alignment allow in MS word तो सभी होते हैं यह option कुछ अलग दिया है इसमें option देना चाहिए था all of the above एक होना चाहिए left align, right align, center, justify सब होता है ठीक है आप से पूछता है कि justify का shortcut की क्या होता है justify के लिए अगर shortcut की कहा जाए क्या होगा किसी भी text को justify करना होगा alignment में तो shortcut left और center का तो जानते हो justify का क्या होगा लकनों में sector 8 आ जाओ कल्यान मंदप के पास हाँ जे होगा जे है तो justify मतलब जे जायर सी बात है control के साथ control के साथ यह question कई बार आ चुका है तो यहाँ पर answer यह जानतों क्या होगा all होगा सभी होते हैं तो यह option नहीं दिया होगा in microsoft word the hypernation option in available under hypernation option एक होता है किसके अंदर होता है जल्दी से बताओ view में होता है insert में होता है margins में होता है यह page layout में होता है hypernation किस में होता है page layout में होता है hypernation मालो आपने कुछ लिखना यहां से start किया और यहां खतम हो रहा है wor यहां आ गया यहां hypernate लग जाएगा डी यहां हो जाएगा तो यह बताएगा कि इसी का part है word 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 जैसे हम लोग लिखते समय जब last में जाते हैं तो नीचे last word what is the hanging indentation hanging indentation क्या होता है option है the second and all the following lines of a paragraph has more indentation value the first line the first line of the indent क्या होता है यह पहले जान लो indentation क्या होता है कि मालो आपने यहां से line सुरू किया paragraph की आपने लिखा ठीक है फिर अगले जो line होगी वो यहां से start किया फिर यहां से start किया paragraph की line फिर same मतलब ऐसे तो देखो यह क्या है यह indent हो गया और इसके नीचे की line है इससे अलग indent है ठीक है तो यह हैंगिंग indent कालाती है क्या कलाती है hanging indentation कालाती है जब आपके उसके एक line को छोड़के बाके सभी line है उससे अलग indent हो और फिर दूसरा paragraph यहीं से सुरू हुआ तो same indent पे आपने सुरू किया फिर ऐसे start किया तो यही क्या कालाएगी hanging indentation कालाएगी ठीक है तो इसमें क्या सही होगा इसमें आपका पहला सही होगा the second and all the following lines of the paragraph has more indentation value the first line पहले लाइन से जादे दूसरे लाइन के indentation होती है समझ गये ए होगा चलिए तो यह रहें पचास question कल इसकी PDF पाने के लिए चलिए तो पढ़ लेते हैं कुछ जान लेते हैं भगवान भरोसे मार्सोसती का असिरवाद रहा तो कल questions मिल जाएंगे आप सभी को भी आंसर होगा चलिए millions instruction पर सेकेंड आपका क्या होगा इसका correct answer होगा तो एक बार सा भी लोग जोड़दार तरीके से session को जरूर सेयर कर दे millions instruction पर सेकेंड क्या होता है computer के speeds होती है मिप्स अगले question पर आते हैं यहाँ पर binary से आपको किस में convert करना आक्टेट में convert करना बाइनरी टू आक्टेट करना इसको तो आक्टेट में convert करना मैंने बताया था जबदी से बताओ इसका क्या correct answer होगा जिसका भी लखनाओं में है दिक्कत हो रही है आप दिये गए नंबर पे एक बार संपर कर लीजेगा आपको जरूर सहता मिलेगी इसका answer बताइए क्या होगा second का C होगा सर्वेज जी चलिए C वाले देखते हैं दिप्ती जी आंसर सी दे रहे हैं सर्वेज जी सी आंसर दे रहे हैं और आसी जी सी दे रहे हैं और एकदम cool mind से रहो paper एकदम आप जो पढ़े हो उससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला और एकदम ध्यान रहो कि इस बार ठीक है नोकरी ले लेनी है questions एक भी छोड़ना नहीं अगर आप 200 के 200 questions अभी strategy सर ने बताया आलोक सर ने उसे सभी लोग देख लो 200 के 200 questions आपको attempt करने अगर आपने कर लिया जिन बच्चों ने 200 questions को पढ़ लिया उनका selection पका है राजा जी पूरम तो आप opposite में है चार बाग के आसपास में हैं पाच को बनारसी में है चलिए इसका answer क्या होगा binary to update करना है इसमें तीन-तीन का binary बनाते है ना तीन-तीन वाले को तो तीन ये हो जाएगा फिर तीन ये हो जाएगा तीन ये हो जाएगा और उसके पाद से तीन 3 यह होगा फिर 3 यह होगा last वाला एक छोड जाएगा तो 101 क्या होता है पांच होता है क्योंकि 100 क्या होगा binary में चार होता है three which में तो 1015 होता है पांच किसमें दिख रहा है ? 5 लास्ट में इसमें दिख रहा आंसर C होगा, बहुत बढ़ी हाँ अगले question पर आते हैं vacuum tubes were replaced by transistor in vacuum tubes transistor से replace होगया किस generation में, 4th generation में 1st generation में, 2nd generation में या 3rd generation में, जल्दी से बताईए इसका आंसर क्या होगा C होगा बहुत बढ़े हैं Second Generation में सानोक सुधन शचीन जी, गोविन जी, मैंग जी दीपती जी, सभी का अंसर आ रहा है C ही correct होगा Second Generation में होगा First में vacuum था Third में आपका क्या था Third में आपकी IC आती है उसके बासे VLSI आता है Very Large Scale Integrated Circuit आती है ठीक है, उसके बास Ultra Large आता है Fifth Generation में ULSI, Ultra Large Scale Integrated Circuit अगले पे आते हैं What name has been given to the first supercomputer made in India इंडिया का पहला supercomputer किस नाम से जाना जाता है आकास के नाम से, परम के नाम से, अरजुन के नाम से या सिधार्थ के नाम से पहली PC जो है, वो सिधार्थ के नाम से जाना जाती है लेकिन पहला सूपर कम्प्यूटर जो है वो परम के नाम से जाना जाता है परम सूपर कम्प्यूटर CDEK ने बनवाया था CDEK पूने CDEK पूने ने पहला सूपर कम्प्यूटर परम बनाया था अगला कुश्चन चार बिट्स के एक त्रित समूग को क्या कहा जाता है फोर बिट्स इस इक्वल टूदा चार बिट किसके बराबर होता है ए आरा है निब्बल चलो बहुत बढ़िया यह सभी जानते हैं चार बिट ए आप्सन नहीं होगा निब्बल होगा चार बिट एक निब्बल के बराबर होता है जो फोर बिट्स होता है वो वन निब्बल के बराबर होता है यह जनरल सा कोश्चन है इसको हमेशा याद रखना इस कोश्चन में गलती नहीं होना चाहिए बोला है इसमें से कौन से secondary storage device है hard disk, ram, floppy disk या compact disk इसमें से secondary storage device कौन कौन से है रवी पटेल जी चलिए निब्बल आ रहा है सभी का सभी लोग मस्थ मस्थ खाना खाओ कितने लोग traveling कर रहे हैं अभी अभी कितने लोग travel में है एक दिन पहले ही आप लोग को अपने जो भी आपका exam city वहाँ पहुंच जाना चाहिए था ताकि exam से पहले travel ना करें exhaust ना हो आपकी body कितने लोग पहुंच चुके हैं अपने अपने station पे अपने city में C answer आ रहा है चलिए बहुत बढ़िया इसमें एक तीन और चार hard disk secondary है floppy disk भी है RAM primary memory होती है यह क्या होती है primary होती है secondary नहीं होती है compact disk है तो 1,2 और 4 1,2,4 किसमे हैं 1,2,4 आपका option A में है option A correct होगा C नहीं तीन आपका primary storage होता है secondary नहीं गोरगपुर जा रहे हैं आपको कल जाना है एक दिन पहले आप लोग पहुंच जाओ कोई बिवस्था बना लो कोई ना तरिष्टदारी ढूण लो दोस्त ढूण लो ताकि आपको exhaust न पहले लो paper देने जाना है cool mind से रहो एक HDMI type A HDMI type A होता है port जो होते हैं type A type B होता है connector में कितने pin होते हैं 18, 19, 25 या 20 बताइए अच्छा कल आपको जाना है सुना लिजी कहां है आपका center रिता रितु जी अच्छा आप सुबह बनारस के लिए रवाना होंगी अतीश सिंग जी इस train में हैं बहुत बढ़िया चलिए आप सभी को मेरा आशिरवाद है कि आप सब के सब double star और single star जरूर बने क्योंकि ये ASI में जो बच्चे हमारे यहां से परिक्षा प्लस से connect हैं परिक्षा प्लस से पढ़े हैं उन सब के उमीद है कि वो सभी select होंगे बस आप लोग cool mind से paper देना और सबसे बड़ी बाद फर्स्ट फेस तो आप सब ही के निकल जाएंगे maximum chances है maximum लोगों के निकल जाएंगे लेकिन second के लिए आपको एक दम chance नहीं मिलेगा within one month में आपका सब कुछ हो जाएगा अनुज जी बता रहे हैं लखना हो जा रहे हैं और बस में हैं अलीगड में है center इसका answer बताइए क्या होगा कितने ports होते हैं तो इसमें 19 port होता है HDMI type 1 में जो cable होता है HDMI port होता है वो आप किसी भी smart TV आती है ना उनको आप किसी से भी connect कर सकते हो अपने laptop से connect कर सकते हो camera से connect कर सकते हो उसके लिए होता है mini HDMI camera में होता है बाकी में आपका जो main micro HDMI होता है वो आपके इसम में होते हैं तो वो 19 pin का होता है HDMI port जो होता है बरेली से प्रेयागराज बहुत बढ़िया चलिए in boolean algebra a bar a plus b का hole bar क्या होगा किसके बराबर होगा जल्दी से बताए boolean algebra में यह किसके बराबर होता है इसको अगर हम तोड़ेंगे तो इसको लिखेंगे a into a bar मतलब यह से multiply होगा then off का क्या होगा a bar into b bar ठीक है a bar into b bar तो यहां answer क्या होगा इसका यह a bar into a जो होता है वो 0 होता है boolean algebra मैंने function पढ़हा रखा है जो class देखे होंगे तो यही आपका बचेगा a bar into b bar तो यह आपका correct answer होगा a bar into b bar अगले question पर आए यह रहा parallel port usually are not used to connect parallel port किसे नहीं connect किया जाता है modem से, scanner से, printer से, cd rider से बताइए किसे आपका parallel port नहीं connect होता है parallel port जो होगा वो पिछली बार पूछा था उसका figure दिखा के आज मैंने port वाला PDF जो टेलिग्राम पे डाला है उसमें से सभी के figure देख लेना यह parallel port होता है उससे scanner, printer, cd rider आप क्या कर सकते हो connect कर सकते हो modem नहीं कर सकते हो modem नहीं कर सकते हो a आपका इसमें correct होगा a correct होगा एक बर सभी लोग share जरूर कर दें कंजूसी ना करें which of the following is responsible for resembling receive packet at recipient computer निमलिखित में से कौन प्राप्ट करता computer में प्राप्ट packet को पुना सहियोजित करने के लिए जिम्मेदार होता है IP, TCP, TCT IP बोग या नाइधर TCP नौर IP क्या इसमें correct होगा जो बोला इसमें कि which of the following is responsible for resembling receive packet at recipient computer मालो इसने data को send किया इस computer ने तो यहाँ पे जो receive करने वाला उसमें proper तरीके से जो data आपका send हुआ है वो proper receive हुआ कि नहीं यह किसकी जिम्मेदारी होती है वो TCP की होती है अगर proper कोई भी segment नहीं आता तो वो acknowledgement signal भेज कर इससे मांगेगा कि आपका यह वाला miss हो गया data ठीक है तो TCP होगा यह ध्यान रखना नहीं सिर्फ B होगा B होगा D नहीं B होगा सिर्फ TCP होगा TCT लिखा है TCT कुछ नहीं होता है यहाँ आजाओ Internet Explorer was launching Internet Explorer कब launch किया गया था 1998, 1997, 1994, 1995 बताइए 1995 में launch हुआ था D answer करेक्ट होगा 1995 में पापा की छिपकली आपका पेपर कब है 1997 में नहीं 1995 में जितने भी MCQ के PDF गये है 13-14 क्लास उसको देख लीजिए जो extra PDF मैंने टेलिग्राम पे डलवाए है कल आज ports का डलवाया है उसको एक बार देख लीजिएगा कि देखने में port कैसा दिखता है बाकी कुश्चन आसान आएंगे बिंदास रहो the network is overloaded with the enormous data sent by many computers within the networks the inability of network to deliver the data is torn as जब एक ही बार network में जो धेर सारे computer connect है अगर data भेजने लगते हैं तो क्या हो जाता है बहुत सारे data हो जाते हैं तो उस समय जो आपको network को data भेजने में कि कहां जाए network को inability होती है उसको क्या कहा जाता है नेटवर्क के अंदर बहुत से कंप्यूटर द्वारा भेजे के भारी मात्रा में डाटा के अत्यधिक भार भर जाने पर नेटवर्क डाटा नहीं दे पाता है उसे क्या कहते हैं एसस कंट्रोल कंजेशन एरर प्रोपोगेशन या डेटलॉग मग है कि जब धीर सारा आ जाएंगा तो क्या हो जाएगे ट्रैफिक हो terrifying लग जाता है तो जाम इसमें किसका मतलब होता है कंजेशन का मतलब होता क затते हैं सीने में congestion हो गया है सीना जाम हो गया है ठीक है तो ऐसे क्या हो जाएगा network भी आपका congestion हो जाएगा jam हो जाएगा भी डी नहीं पूजा जी deadlock नहीं deadlock अलग condition है deadlock process में होता है CPU में deadlock होता है जब CPU scheduling पढ़ते हैं हम लोग वहाँ deadlock अकर होता अगर कोई process line में लगा हुआ है और उस process को time नहीं मिला तो deadlock condition में चला जाता है ऐसे होता है आपका भी पेपर कली है second shift में है अच्छा first shift वाले बहुत कम मिल ला है मेरे class के बाद GS की class होगी रमान सर की ठीक है which of the following option act as a barrier between local area network and the internet निम्न में से कौन सा विकल्प local area network और internet के बीच barrier के रूप में कारे करता है SQL, Hashing, firewall या cross server scripting वो कौन सा है जो एक barrier है local area network और internet के बीच में तो वो कौन सा होगा लैन और internet के बीच में barrier का काम करता है वो आपका firewall होता है क्या होता है firewall होता है यह ध्यान रखेगा firewall internet से और जब लैन से आप connect होता है internet के तुरू ठीक है तो वो firewall आपके protection का काम करता है कि कोई भी unwanted चीज आपको system में गुस के आपका जो personal data है वो चोरी ना कर सकते है उसके लिए firewall होता है एक तरह से अगला question है disk cleanup tool है क्या है antivirus utility compression tool desktop publisher तो यह क्या है एक तरह सा utility है utility software है disk cleanup disk cleanup क्या है utility software है क्या हुआ किसके बारे में बताना है कि देखो हैसिंग जो होता है हैसिंग जो होगा यह यहां sorting और हैसिंग हम data को sort करने के लिए data structure में यूज करते हैं हैसिंग ठीक तो बड़ा चीज हो गई उस पर अभी नहीं आपको जाना है हैसिंग मतलब यहां देखो data को sort करना और हैस करना वह होता है कि एक साथ data को sorting करके उसको फिर से rearrange करके रखना data structure में आप अगर data structure पढ़े होगे तो आपको पता होगा the abbreviation of जम नहीं पढ़े तो अभी दिमाग पर लूड मत डालो लास्ट टाइम में the abbreviation of OSI stand for अभिशेक जी आपका फर्स शिफ्ट में है तो बंदू आप संस्था के नंबर पर एक बार अपने नंबर ड्रॉप कर दीजिएगा ताकि आप अपने बंदू जो सेकेंड बैच में हैं उनकी help कर सकें open system internet नहीं होता है पापा की छिफकली मैंने कई बार इस question को करा रखा है अभी भी गलत दोगे तो सही में बता रहे हैं कि क्या बता है ऐसे question करोगे binary class लगी हो यह number system मैंने पढ़ाया है detail में उसको जाके देख लीजिए CRI अरे यार तुम लोग तो गजब हो OSI मॉडल मैंने पढ़ाया था बताओ OSI मॉडल का क्या होता है कि इंटर कनेक्शन सी ओडवलन इसमें होगा इंटर कनेक्शन open system interconnection यह का सङ्य होगा बाकिया और कोई नहीं operational system interface नहीं होता है open system interconnection होता है OSI का फूलल के झिवी के आजम ओपन शिश्टwrांट कनेक्शन ओथा है कि कनेक्शन नहीं इंटर कनेक्शन open system interconnection co double n होगा वहाँ पर double m जहाँ लिखा है वहाँ double n होगा interconnection c नहीं होगा operational system interface नहीं होता है SI के साथ layer होते हैं यह सब पढ़ाया है और उसके बाद last moment मैं इसी गलती करोगे तो कैसे काम चलेगा अगले question पर आते हैं the removal of error form a program किसी भी program से किसी भी program से error को find करके उसको remove करना क्या कहलाएगा troubleshooting, error handling, debugging या patching जल्दी से बताओ क्योंकि error handling में सिर्फ error रूणा जाता है उसको सुद नहीं किया जाता है बोला है removal of error form a program इस काल मतलब किसी program से तुरूटी हटाने को का कहा जाता है error handling अलग चीज हो गई वो प्रोग्राम में नहीं होता है लेकिन debugging जो एक process होता है debugging का मतलब कि आपको error धूणना होगा फिर जब धूण लोगे तो उसे हटाना ही क्या का लाएगा error handling काल आता है तो उसी के अंदर आता है तो removal of error error को remove करना है आपको तो उसे ढूड़ोगे उसके बाद से उसको remove करोगे जो error आता है तो पूरा process किसमें आएगा debugging में आता है debugging process में आता है error को identify करोगे उसे analyze करोगे क्या है फिर error की location जानोगे फिर उसे सही करोगे यह सब process क्या है debugging में आता है उसी में handling भी आ जाता है which of the following statement is true for valid email address email address के लिए कौन सा valid है कौन सा statement is true for valid email address email address are not case sensitive email address are not unique email address can have hyphen as a first character space are allowed between character in email address कौन सा email address के लिए true है space allow नहीं होता यह जान लेकना space allow नहीं होता है email address में email address can have a hyphen as a first character नहीं पहला character hyphen नहीं रख सकते हो symbol रख सकते हो लेकिन hyphen नहीं रख सकते हो email address are not unique unique होता है एक जैसा सभी का नहीं होगा कि आप भी उसी नाम से बना लोगे email address unique होता है यसलिए जब address जालते हो email address तो बोलता है यह नाम मौज़ूद नहीं है यह try कर सकते है तो unique होता है email address are not case sensitive यह case sensitive नहीं होता case sensitive मतलब अगर आपका email कुछ भी हो जैसे मालो परिक्षा plus परिक्षा plus at the rate gmail.com है तो इसको capital में डालो चाहे small में डालो p-a-r-i-k-s-h-a-p-l-u-s at the rate gmail.com यह कुछ भी डालो यह आपका परिक्षा plus वाला ही खुलेगा चाहे small में डालो चाहे capital में डालो यह case sensitive नहीं होता है case का कोई अंतर नहीं पड़ता है चलिए तो आपका answer क्या होगा यही true है 18 का प्रियोग करके पहले अक्षर को एक से अधिक line में file आने के लिए किया जाता है बताईए किसका प्रियोग करके table का caps का drop caps का या margin का प्रियोग करके paragraph के पहले अक्षर को एक से अधिक line में file आया जाता अभी मैंने बताया था जब क्या कराया था हमने MS Office Word कराया था आपको सी आंसर होगा बहुत बढ़िया drop cap कम से कम याद तो है तुम लोगों को कुछ लोग तो भूली जाते है drop cap होता है अगर कुछ भी दिखना हो तो सब पहला लेटर बढ़ा हो जाएगा बाकी सब छोटे हो जाएगे न्यूस पेपर में अप्तर दिखते हो गए अगला कुष्चन है विच ब्रांड अफ कम्प्यूटर फर्स्ट यूस्ट यूस्ट तु कम्बिनेशन अफ जिवाई और माउस टुगेदर यह भी मैंने बताया था आपको यह कौन सा ब्रांड था इसका आंसर बताईए कौन सा था मैसिन्टोस मैसिन्टोस मैकिन्टोस यही आपका ब्रांड था जिसने पहले जिवाई के साथ माउस का कम्बिनेशन निकाला था अरे ऐसा नहीं होना चाहिए तब तो छोड़ दो न देखो विच आपडिसीस क्रिप्टिंग लांग मिल्ट्ष इसक्रिप््टिंग लैंग्वेज कौन सी है इस में से बताईए इस में से Depois इस क्रिप्टिंग लैंग्वेज कौन सी है बता ये स्क्रिप्टिंग लेंगवेज कौन सी है इसमें से क्या आंसर आ रहे हैं आपके डी आ रहे हैं साइड हो जाईए आरे भईया लो साइड हो गए अभी साइड है बोलो तो सेसा नहीं छोड़का चले जाएं पास्काल स्क्रिप्टिंग लांगवेज है अच्छा नमस्कार रवी प्रेंका जी सी है से चलो सी सार्प बता रहे हैं स्क्रिप्टिंग लांगवेज नहीं स्क्रिप्टिंग लांगवेज जो है आपका वो कौन सा है पर्ल है सी सार्प नहीं है यह स्क्रिप्टिंग लांगवेज होती है scripting language का मतलब जब आप इसे आप लिखोगे तो क्या होता है इसमें automatic ये run करता रहता है जो आपका पर्ल लेंग्वेज है जब आप इसके code लिखोगे तो ये scripting language वो होती है जो automatic programming language होती है जो run time system automatically execute करते रहते हैं जो भी task होता इनके program में वो automatic execute करते रहते हैं ठीक है ये run time क्या होता है आपका पर्ल आपका सही होगा मेरा system बहुत slow चला है चलो तपाल इसका सही होगा अगला question which of the following HTML code is not valid dismiss कौन सा HTML code valid नहीं है बताईए HTML code का मैंने PDF आपको दिया था अब तुम्हीं लोग जानो 131 लोग 137 लोग live है और like शिफ 78 है क्या मैंने किसी का खेत काट रखा है या किसी की भाईस खोल लेके का आ गया हूँ मैं जल्दी से बताईए जल्दी से ज시 से istजाइ हम जल्दी से अताईए जलदी से ठे लोगल गएा है जलदी से लोगींझ मैं66 जलदी से जलदी से लोगवाए ऑ़़ग A answer होगा, B होगा, A होगा, चलो देखते हैं कौन सी फालतू की बात करना है, बताइए कोई फालतू की बात हम भी कर लें, इसमें आंसर आप सभी लोग क्या दे रहें इसका जो बोल आएगे, HTML कोड नहीं वैलिड है, वो आपका कौन सा है, D option जो दे रहे हैं, वो लोग एकदम करेक्ट होंगे फ्रेम सेट कॉलम, ये जो है आपका सही नहीं है, 16% और 84% इसमें आपका ये आपका जो option दिया है, फ्रेम सेट कॉलम, इसके लिए ये नहीं यूज किया जाता है, HTML कोड इस नौट वैलिड, ये वैलिड नहीं है, ठीक है, पूरा पूरा कॉलम्स नहीं लिखा जाता है, ठीक है, पूरा का पूरा कॉलम्स नहीं लिखा जाता है, ये वैलिड नहीं है, इसमें क्या है, the formula, C3, C4, C5 has been copied from cell C7 to E7, इसका अंसर बताइए क्या सही होगा बोला है C3, C4, C5 has been copied from cell C7 to cell E7 अगर यह यह C7 को 5 को C7 cell से E7 cell में copy किया गया है जब cell selector E7 cell में होगा तो formula बार क्या परदर्सित करेगा जब C7 E7 में अगर होगा selector उसमें जाएंगे तो क्या आपका सोग करेगा इसी को copy किया गया ना B answer होगा A answer होगा C होगा चलो यहाँ देखो बात उसमें कुछ नहीं करना जिस cell में जाएगा वही रूप ले लेगा E3, E4, E5 किसमें गया है? E7 वाले में गया ना तो जो चीज़ यह select करके वहाँ पर जा रहा है तो वो ऐसे ही जो cell का होगा जो column होगा उसके coding बदल जाएगा E3, E4, E5 जो C था ना यह C3, C4, C5 था वो E3, E4, E5 हो जाएगा अगला question है RDBMS data is stored in RDBMS data कैसे store किया जाता है? बताईए RDBMS data कैसे store किया जाता है? Table के form में चलो यह पता है कोई भी data होगा तो वो एक तरह से table में ही handle किया जाता है तो यह सही है table के form में होगा अगला है निमलिखित में से कौन सा विकल्प निमलिखित कतनों की सत्यता को सबसे अच्छा वड़न करता है Microsoft PowerPoint slide का orientation portrait के रूप में sit नहीं किया जा सकता इसलिए यह गलत हो जाएगा उसके land इसके portrait तो हम करी सकते हो manual होता है आप page setup कर लो तो यह हो सकता इसलिए गलत हो गया प्रिष्ट संक्या Microsoft PowerPoint presentation slide के उपरी भाग में डाली जा सकती एक दम डाली जा सकती है कहीं भी डाल सकते हो उपरी नीची कहीं भी कर सकते हो तो पहला गलत दूसरा सही होगा C correct होगा राम राम Class C IP address use bits for network ID यह फिर पूछ लिया Class जो C होता A, B, C तो C में network ID के लिए कितने bits का उपयोग किया जाता है जल्दी से बताईए network ID के लिए कितने bits का उपयोग किया जाता है 24, 32, अरे नहीं A में देखो क्या होता है 4 octet होते है 88 bit के 4 octet होते है तो यह क्या आपका होगा 4 octet में जो last का होगा वो सिर्फ क्या होगा network होगा वो सिर्फ network का होगा ठीक है वो octet सिर्फ network का होगा बाकी host का होगा B वाले में क्या होगा 2-2 का होगा यह host address होगा यह host होगा यह network होगा C में क्या होगा C में आपका 3 जो है C में आपका क्या हो जाएगा एक आपका host network होगा बाकी आपके क्या हो जाएंगे बाकी आपके network address हो जाएंगे तो 8, 8, 16, 8, 3, 24 24 bit होगा option C correct होगा 24 होगा अगला the full form of PDF भी पढ़ाया था क्या होगा प्रोटेवल डॉकुमेंट PDF का full form क्या होगा प्रोटेवल डॉकुमेंट जल्दी बताओ format ठीक है प्रोटेवल डॉकुमेंट फॉर्मेंट PDF का full form होता है अगला file नहीं होता है उस दिन भी तुम लोग file ही बोल रहे थे convert 11010 to octel किसमें बदलना है octel में बदलना है इसको 11010 को octel में परिवर्तित करना है क्या होगा इसका octel में परिवर्तन करो क्या होगा कैसे करना है octel में परिवर्तन अक्टेल में परिवर्तन कैसे होगा देखो तीन तीन बीट बोला था मैंने तीन बीट इसको ले लो आगे के तीन बीट बनाने के लिए यहां जीरो कर लो तो जीरो वन जीरो क्या होगा यह जान रहे हो दो होगा देखो 2 किस में है इसमें है तो 32 आंसर हो जाएगा क्यों 32 आंसर हो जाएगा 3 3 bit haktate में 3 bit more representation होता है hexa में बोलेगा तो 44 bit को लेके बनाना पड़ेगा hexa में बोलेगा तो 44 को लेना पड़ेगा अगर 3 में कमी आ रहा है तो आगे यह 0 कर लिया करो ठीक तो यह थ्री हो जाएगा यह टू हो जाएगा असान साइब कि आई सी चिप द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर जाना जाता है एपल प्रथम वैस सासवसी आई बीम सोरा सो बीस आई बीम सिस्टम तेरह सो साथ क्या सही होगा आई सी चिप द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है आई बीम सिस्टम तेरह सो साथ जो है वह आई सी से बना पहला डिजिटल कंप्यूटर है IBM system 1306 अगला question है वेर वाज दा फर्स्ट कंप्यूटर इंडिया इंस्टॉल पहला इंडिया का जो पहला कंप्यूटर है इंडिया में कहां इंस्टॉल किया गया था Tata Institute of Fundamental Research बंबई, Indian Statical Institute कोलकत्ता, Computational Research Laboratory CRL पूने Indian Railway New Delhi कहां पर इंस्टॉल किया गया था पहला कंप्यूटर भारत का 1905 में 1955 में Indian Statical Institute को कत्ता में इसे स्टेबिलिस किया गया था भी आप्सान सही होगा कोलकता बहुत बढ़िया अगला question है इन वीच अब दा फॉलोइंग एसेस टेकनलोजी do the station share the bandwidth of the channel in time slot time slot में कौन बाढ़ता है TDM में time division multiple SS frequency division multiple SS code division multiple SS होता है ठीक है तो C option correct होगा कैसे memory is used to transfer the data between किसके बीच में processor and the input device main memory and secondary memory processor and output device main memory and processor processor मुकि स्मृति से या प्रोसेसर के बीच में तो answer क्या होगा इसका कि जो कैसे memory होती है देखो मालो यह प्रोसेसर यह डाटा आके प्रोसेस होगा यह आपका है main memory RAM OM है जो है ना और इनहीं के बीच में होती है कैसे memory चोटे चोटे कैसे memory लगे होते हैं रेजिस्टर memory होते हैं तुरंट वो किस में खुलता है RAM में खुलता है फिर उसके जो भी उसके प्रोसेस होंगे उस application के वो तुरंट कहां प्रोसेस होने लगेंगे चलने लगेंगे प्रोसेसर इसको मिल जाएगा ठीक है तो यह चीज सिदे किसको मिलेगी कैसे को मिलेगा कैसे इसको transfer करेगा फिर यह जैसे हो जाएगा फिर RAM को आपस आएगा किसके थूँ यह बीच में जो आपके कौन होते हैं सबसे fastest memory जिस वो बोला जाता है कैसे memory रेजिस्टर memory वही तो यह main memory और प्रोसेसर के बीच में काम करते हैं नहीं वाइस आप प्रोसेसर और इंपुट डिवाइस नहीं यह RAM और प्रोसेसर के बीच में कैसे memory काम करती है कि यह ध्यान रखना हाँ यह तो बात सही है computer कितना भी पढ़लो कम ही रहेगी आजाओ syllabus ही आपका बहुत broad है भाई साब syllabus बहुत broad है बस भगवान से दुआ करो जितना पढ़ें उतना आजाए डैस perform internet protocol blocking to protect network from unauthorized access अनाधिक्रित उपयोग से network की रक्षा करने के लिए internet protocol को अवरुद करता है कौन firewalls, proxy server, routers या VOIP firewall का क्याम क्या होता है कोई भी unauthorized access आपको करना चाहता है उससे रोगता है firewall होगा यह hardware और software होता है लेकिन अभी हम लोगों में software ही होती सिस्टम में जब आप बड़े-बड़े super computers और mainframe computer पढ़ोगे तो उसमें hardware में भी आते हैं computer keyboard shortcut control-K का प्रियोग किया जाता है फिलहाल सक्रिय कारिकरम को बंद करने में start menu को खोलने में चुने गए part text के लिए hyperlink लगाने में तो link लगाने का काम किस में होता है control-K से होता है सी answer सही होगा अगला question है यह भी मैंने पकड़ा दिया था valid range of port जो आई एन्ने के द्वारा valid range of port है वो क्या है यह पढ़ाया वह question है इसको गलत मत करना valid range of port क्या है पूजा पांडे जी इसका answer बताए कौसल जी सी बता रहे है रितो जी सी बहुत बढ़िया चलो याद तो है कम से कम इतना याद है बहुत ही बढ़िया 0 से 101023 तक valid board address है यह बताओ कौन सा IP address का है किस class का IP address है 14.23 से start हुआ है न तो पहला class A कहां से कहां तक लेता है जो class A IP address होता है वो कहां से कहां तक होता है class A की IP address कहां से होगा 1 से 126 1 से 126 class A होगा 128 से लेकर कहां तक 101 क्यानवे तक यह class B होगा यह class A होगा और उसके बास से 192 से लेकर 223 तक यह class C में आएगा कहां आएगा जिसका पहला octet पहला octet का यह मैं बोलना हूँ जिसके पहले octet में 1 से लेकर 126 तक रहे वो समझ लोग class A है 128 से 192 रहे तो class B है 192 से 223 रहे तो class C है और 224 से 229 तक 224 से 249 तक रहे तो यह class D है ठीक है समझ गए और उसके बास से 240 से लेकर 254 तक लाश्ट 254 तक यह आपका class E है 5 class होते हैं यह सब reserve रखे गए हैं इन्हीं सबका use होता है maximum तो यहां पर आपसे पूछा है तो देखो 14 है न तो वह 26 के range में आएगा इसका मतलब कौन सा class होगा class A होगा क्लास A का है what is disk assess time मैंने disk assess time बताया था disk में platters होते हैं और यह आपके क्या होते हैं इनको क्या बोला जाता है और यह आपके कई sector में divide होते हैं कई sector में divide होते हैं तो जो assess time होता है वह उस track तक पहुचना जिसमें data है आपका और उस track से उस sector में पहुचना मालो इस sector में data रखा गया है तो यहां तक महुचने को काते हैं latency time यहां तक के काते है seek time तो seek और latency time मिलकर क्या काता है assess time होता है अगला question है सीडी जो डॉस में अगर सीडी कमांड जो होता है डॉलर से भी कहीं represent किया आता है अचाय से सीडी भी बोल दे तो इसका main मकसद क्या होता है returns to home directory returns to parent directory root directory चाल डारेक्टरी सीडी जब लगाओगे तो यह क्या करेगा सी होगा इसका answer चलो देखते हैं क्या सही होता है नहीं देखो ए होगा home directory जो भी home directory होगी उसमें चला अगता कमांड लगा के देखना कमांड पॉर्मेट खोलके सीडी का फॉल फॉर्म क्या होता है यह मेकेनिकल वाले जादे अच्छे जानेंगे काइड लैब होता था यह जहां यह लोग क्या करते थे 3D डिजाइन करते थे कार की एरो प्लेन की वह उसमें डिजाइनिंग होती है तो computer added design होता है क्या होता computer added design CAD का फॉल फॉर्म होता है चालिश नमबर कोश्चन वाट डिस्क डिस्क डिफ्रेग्मेंटर डू डिफ्रेग्मेंटर क्या करता है पूट्स अ फ्रेग्मेंटर पीस ऑफ डिस्क तोगेदर अलाव फाइल टो बिस्टर अक्रोश्च पार्टिशन किप ट्रेक अफ द फ्रेग्मेंटर पोर्शन रिमूब होल्स अन दिक्स पर बेटर उतिलाजेशन अफ डिस्क स्पेस क्या करता है यह बताये यह मैने बताया है बोलाना रिमूब होल्स होल्स का मतलब कंप्यूटर लगम अन्यूस डिस्क ब्लॉक सेक्टर ऑन दिक्स पर बेटर उतिलाजेशन अफ डिस्क स्पेस फ्रेग्मेंटर पीसेश को डिस्क टुगेदर करता है और क्या और किसी क्या अंसर कुछ लोगों के D आ रहे हैं कुछ लोगों के A आ रहे हैं देखो रिमूब होल्स अन्यूज डिस्क स्पेस जो अन्यूज डिस्क स्पेस है उनको क्या करेगा एक प्रॉपर बनाएगा on the disk for better utilization of disk space डिस्क स्पेस को जो भी unused है उनको होल को रिमूब करेगा बग फाइले हटाएगा यह सर्फ पैकेट के रूप में जो होते हैं वह आपका देखना डिफ्रेग्मेंट करके देख लेना कलर में आएगा आपका रेड और कलर में ऐसे बनके आएगा जो इस्पेस रेड में साइद होगा वह रेड कलर में जो होता हो साइद खाली स्पेस होता है फिर जब डिफ्रेग्मेंट कर दोगे उसको तो उसको रिमूफ कर दिया जाता ह defragmentation क्या होता डिक्स defragmented do puts a fragmented piece of the dix together नहीं remove the holes जो un-disk block होते हैं जो sector होते हैं disk में उसको better utilize किया जाता है उसको हटाया जाता है unused जो आपके block होते हैं sector होते हैं उसको हटाया जाता है ताकि वो आपके used में आ सके broadcasting mail to multiple unrelated recipient is used done under broadcasting a mail to a multiple unrelated recipient is usually done under BCC2 या CCC ऐसा आपको broadcast करना है जाकि आप के बारे में कोई जान ना पाए कि ये कैसे आया है BCC से करते हैं BCC का full form क्या होता है ये बताओ BCC का full form क्या होता है जेखो यहां बोला broadcasting of mail to multiple unrelated recipient is usually done under जो जिनको भी भेजना है जितने भी recipient है उनको mail भेजना है तो वो उनको ना पता चले कि ये mail किसको किसको भेजा गया है ठीक है ये mail किसको किसको भेजा गया है वो recipient को आपको पता न चल पाए कि ये mail किसको किसको गया है उसके लिए क्या यूज करेंगे BCC करेंगे blind carbon copy क्या होता है blind carbon copy इसमें पता नहीं चलेगा कि यह mail किसको किसको गया है यह एक program है इसका answer बताना है आपको read and initialize i to 1 while root lie i is less than n increment i end while stop what is the following is correct correct कौन सा होगा इसमें से read number n and print the integer counting up to n minus 1 read number n and print the integer counting up to i read number and print the integer counting up to n plus 1 read number n and print integer counting up to n तो output क्या होगा देखो यहा होगा i i को आपने 1 दे दिया जब while loop आपका चलेगा तो 1 n ठीक है यह n कुछ भी हो सकता है माल लो हम अभी माल ले n माल ले 10 suppose करो n की value हमने 10 माल लिया i को हमने 1 दिया है तो अब increment i की value increment हो रही मतलब i पे प्लस प्लस हो रहा है इसका मतलब यह हुआ i की value बढ़ रही है क्या 1 जो है 10 से कम है हाँ कम है तो बढ़ेगा तो बढ़ेगा तो फिर से loop में जाएगा फिर से वही loop चलू होगा तो i की value हो गई 2 अब 2 क्या 10 से कम है हाँ कम है तो अब i की value 3 हो जाएगे फिर 3 10 से कम है हाँ कम है तभी बढ़ेगा फिर 4 आएगा यह भी 4 भी कम है हाँ कम है 5 भी कम है कम है 6 भी 7 भी 8 भी जब 9 में आओगे तभी भी कहेगा क्या कम है ठीके अब इसकी value 10 हो गई ठीके अब इसकी value जैसे 9 आएगा suppose करो 8 गया तो value इस पे 9 हो गई जब 9 आया तो 9 यहाँ चेक होगा कि 9 is less than 10 एकदम सही है कि 9 अभी less than 10 है जैसे आगे जाओगे I++ हो जाएगा I की value कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी ठीक है I की value 10 हो जाएगी अब फिर से जब यह चेक करेगा कहेगा 10 is less than 10 है नहीं यह condition false हो गया मतलब कि क्या हो जाएगा आपका यह loop यहाँ से निकल जाएगा यह loop यहाँ से निकल जाएगा end while हो जाएगा तो आप से पूछ क्या रहा था इसमें कि what of the following option is correct इसमें से क्या correct option है तो अभी हम देखें बोला read number and print the integer counting to n-1 कहां तक यह print करेगा इससे बताओ अगर इससे print करना होगा तो यह कहां तक print करेगा यह तो गला था ना है read number and print the integer counting up to i i तक नहीं करेगा n-1 तक भी नहीं करेगा 10-11 तक थोरी जा रहा था और n तक भी नहीं print करेगा जल्दी से बताइए n-1 बहुत बढ़िया देखो यहां पर जब आपका क्या होगा increment हो गया 9 था 9 गया उसके बास नो भी check हुआ कि नहीं है तो 9 तक तक प्रिंट हुआ लेकिन जब फिर आपका print हुआ तो फिर 10 increment होगा 9 तक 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 बढ़के गया 9 चेक हुआ condition 9 आपका print हो जाएगा उसके बास से यह 10 आपका बढ़ जाएगी इसकी value तो 10 चेक होगा और जब सही होगा तभी तो print करेगा इसलिए वो 10 प्रिंट नहीं होगा 10 प्रिंट नहीं होगा इसलिए n-1 तक जाएगा कहा तक जाएगा n-1 तक जाएगा क्योंकि n की value हमने 10 लिया लेकिन print कहा तक होगा सिर्फ 9 तक print होगा print कहा तक होगा 9 तक होगा यह ध्यान रखना क्या हुआ print सिर्फ n-1 तक होगा यह ध्यान रखो क्या होगा इसका अंसर correct a होगा क्या बोलना है अब सेख जी जल्दी बताइए 42 नंबर कोश्चन बड़े से छोटे क्रम में निमलिखित को arrange करना है बताइए बड़े से छोटे में जाना है इसको तो मैंने बाद सबसे बड़ा TB होता है उसके बाद GB होता है उसके बाद MB होता है D correct होगा हाँ N की value से एक कम जाएगा जो लूप होगा What is macro? Macro में मैंने बता रखा था यह small program created in MS Word automated repetitive task by using VBA VBA का यूज़ करके हम repetitive task जो करते हैं table का मैंने example लिया था उसको हम reduce कर सकते हैं macro के साब से ठीक है अगर हमें कोई भी एक ही task perform करना है कई बार MS Office में तो उसका हम macro बना लेंगे तो हमारी वो task क्या हो जाएगा effort उस पे कम हो जाएगा Windows 7 Control R delete से क्या होगा Control Panel खुलेगा Task Manager My Computer या Windows Explorer Task Manager ओपन होगा ठीक है Direct shutdown भी होगा यह भी आता है तो Control R delete से क्या होगा Task Manager होगा Virus क्या है बताइए एक Virus क्या होता है Computer Device में जो Swank को Copy कर सकता है और उपयोग करता है कि अनुमती या जानकारी के बिना Computer को संक्रमित कर सकता है Computer की Logger है जो Swank को Copy कर सकता है और उपयोग करता है कि जनकारी के साथ कंपियोटर को संक्रमित कर सकता है एक प्रोग्रा में को कॉपी कर सकता एक क्या इस में थे क्या प्रोग्राम होता है जो उपयोग करता कि और जंकारी के भीना कम्प्यूटर को संक्रमित करता है connection of n node in mast apology mast apology में मालो एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है तो सब का connection किस से होगा एक दूसरे से होगा सब एक दूसरे से connect होंगे तो यह mast apology होता है में mast apology में कितने cable होंगे अगर 4 node हैं 1, 2, 3, 4 4 node हैं तो cable कितना use हुआ 1, 2, 3, 4, 5 total 6 cable, node है 4 cable कितने हुए है, use 6 हुए है, तो वही पूछ रहा है कि अगर node में पूर्ण रूप से जोड़ा जाए, तो मेस टोपलोजी में network के cable की संख्या कितनी होगे तो इसमें मैंने पढ़ाया था n-1 upon 2 होता है ये cable की संख्या, देखो अगर 4 है, तो ये 6 node है, आपको न, दिख रहा है तो अगर यहाँ 4 रखें, 4-1 क्या हो जाएगा, 5 ठीक है, यहाँ upon 2, 2-2 नी, 4 4-1 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा ठीक है, तो 3-4 को 12 हो जाएगा 12 upon 2, मतलब 6 आजाएगा तो number of cable कितना आजाएगा 6 और यहाँ पी भी देखो, 6 cable तो यूज हुआ है, अगर मैं इसमें node, 4 सिस्टम को जोडने के कहूँ तो इस formula पर रखोगे, तो 4 और 4-1 कितना हो जाएगा 3 upon 2, तो 2-4 2-3, 6, तो 6 cable आया तो वही इसका formula बन जाता है जितने आपके ये node हैं उनसे, क्या होगा N into N minus 1 upon 2 क्या होगा, इसका formula होगा क्या निकालने का, number of cables निकालने के लिए Mastopology का ये formula है Mastopology का ये मैंने paid batch में पढ़ाया है जो paid वाले होंगे उनको पता होगा Making a heading visible even while scrolling Excel can be done by using Excel के scrolling करते हुए उपियोग करके heading के दिर्सिमान बनाया जा सकता है fridge pen से मैंने बताया थाना कि heading को scroll करते हुए भी दिर्सिमान बनाया सकता है option A correct होगा fridge pen से identify the correct order stage of data processing data processing के सही करम को पाचानी है data पहले क्या होगा input से stage पे आएगा फिर उसकी processing होगी फिर कहां जाएगा output होगा और उसके बास अगर output stage आप नहीं लेना चाहते हो तो उसको store कर दिया जाएगा data को तो answer क्या हो जाएगा D होगा पहले input होगा फिर उस पे process होगा फिर उसका result आएगा फिर उसे store कर दिया जाएगा memory में D correct होगा next है Microsoft powerpoint handout header footer जोडने के लिए आपको nymn में से click करना होगा view slide master पे view hand handout master पे handout item पे या non master पे तो view में जाकर handout master पे click करना होगा अगर handout में क्या डालना चाहते हो header footer जालना चाहते हो तो view में जाओ handout master में click करो वहाँ से आप header footer डाल सकते हो पच्चास नंबर कोश्चन और लाश्ट कोश्चन असकाई 8 जो आपका क्या है यूनिक कोड कोड होता है हर करेक्टर के लिए जो आप CPU कीवोर्ड से करते हैं इंटर करते हैं उसका बाइनरी में कोड होता है तो उस 8 बिट का होता है तो इसका मैक्सिमम कहां तक कितने लेटर तक को यह कोड कर सकता है तो कहां तक होता है यह 2 की पावर 8 2 की पावर 8 मतलब 256 करेक्टर को इसमें कोड किया जा सकता है 0 से लेकर 255 इसका रेंज होता है तो 0 के include कर लोगे तो कितना आएगा 256 करेक्टर को code किया जा सकता है तो ये आपके 50 questions है मैं hope करता हूँ मालक्षमी सार्दे से मैं prayer करता हूँ यही कि ये question में से आपको कुछ न कुछ question मिली जाए ठीक है जितने भी questions कराएं जितना PDF टेलिग्राम पे दे दिया गया उससे आपके maximum question आ जाने चाहिए ये मेरा जहां तक अनुमान है ठीक है तो सभी लोग एकदम cool mind से must must खाना खाओ और पूरी नीद लो 8-9 घंटे की और कल भिड़ जाना पेपर के साथ बस एक बात ध्यान रखना कुछ भी हो जाए question छोड़ना नहीं है कुछ भी हो जाए question छोड़ना नहीं है नीद नहीं आ रही है अरे नीद लो अगर इतना टेंसन ले लोगे तो दिक्कत हो जाएगी binary conversion मैंने करा रखा ये